हेलो गाइस, मैं आपका भाई दोस्त educator of economics Love Kaushik स्वागत करता हूं आपका chanakya batch में। और दोस्तों आज की क्लास में Business Economics का बहुत ज्यादा important chapter that is theory of demand and supply आपको कराने वाला हूं। एक ही क्लास में इस चैप्टर की तीनों units with MCQ questions cover up कराऊंगा, यानी पूरी तसल्ली एक ही वीडियो में। सबसे पहले दोस्तों स्टार्ट करेंगे यूनिट वन जिसका नाम है law of demand and elasticity of demand. फिर यूनिट टू आएगी थ्योरी ऑफ कंज्यूमर बिहेवियर और फिर यूनिट थ्री आएगी supply. लेकिन मैं चाहता हूं यूनिट वन स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ ऐसे इसके अंदर के कॉन्सेप्ट्स करा दूं जो कॉन्सेप्ट करने के बाद आपको ये यूनिट इजी लगेगी। लेकिन ये कॉन्सेप्ट ऑलरेडी इस चैप्टर का ही पार्ट है, लेकिन एक तरीका होता है समझने का, तो पहले उसको समझना चाहिए, उसके बाद इस चैप्टर पे जाना चाहिए। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कुछ टाइप्स ऑफ गुड्स के बारे में। वैसे तो अनलिमिटेड टाइप्स ऑफ गुड्स होती हैं, लेकिन इस चैप्टर के हिसाब से आपको पांच टाइप्स ऑफ गुड्स के बारे में पढ़ना ही पढ़ना है। कौन कौन सी देखेंगे जरा। नंबर वन पे सब्सटीट्यूट गुड्स, जिसे कंपेटिंग गुड्स भी बोलते हैं, फिर complementary goods, normal goods, inferior goods और गिफेन गुड्स। एक एक करके इनको जानेंगे तो काफी हद तक हमारा चैप्टर का पोर्शन भी इसके साथ कवर अप होता रहेगा, टेंशन मत लो इस चीज की। नंबर वन पे बात करेंगे हम सब्सटीट्यूट गुड्स की। दोस्तों सब्सटीट्यूट गुड्स वो गुड्स होती है जो एक दूसरे की जगह पर आसानी से इस्तेमाल हो जाती है, जैसे कि चाय और कॉफी। चाय नहीं मिली तो कॉफी, कॉफी नहीं मिली तो चाय। तो चाय और कॉफी के पेयर को बोलेंगे सब्सटीट्यूट गुड्स। नहीं तो आप सोच लो पेप्सी और कोका कोला, या फिर पेप्सी और थम्स अप, या स्प्राइट और माउंटेन ड्यू, ये कोल्ड ड्रिंक्स भी अपने आप में सब्सटीट्यूट है, एक नहीं मिली तो दूसरी से काम चल जाता है। यानी सब्सटीट्यूट गुड गुड्स का पेयर होता है, जोड़ा होता है, सिंगल नहीं, मतलब जोड़े में जो गुड्स होंगी एक दूसरे को रिप्लेस कर रही हैं, रिप्लेसमेंट वर्ड से कनेक्ट कर पा रहे हो ना, हाँ, एक नहीं मिली तो दूसरी, दूसरी नहीं मिली तो पहले वाली से काम चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। इन गुड्स को बोलेंगे सब्सटीट्यूट गुड्स। तो बहुत आसान भाषा में आपके लिए डेफिनेशन लिखी है सब्सटीट्यूट गुड्स की। These goods are those goods which can be easily used, Jin goods को हम बहुत आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं in place of each other, in place of each other. तो दोस्तों इसका एग्जांपल टी एंड कॉफी भी है और पेप्सी एंड कोका कोला भी है, और जो तुम्हारा मन करे वो छत्तीस एग्जांपल क्रिएट हो सकते हैं। मॉड्यूल के अंदर एक क्वेश्चन भी गिवन है, दो गुड्स का पेयर दिया हुआ है, पूछा हुआ है कि कौन सा उसमें से सब्सटीट्यूट गुड्स है, तो बहुत आसानी से आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। चलो कोई बात नहीं।
इसमें आगे बढ़ते हैं। इसको सिर्फ इतना ही करना है क्या? नहीं नहीं, इसको थोड़ा और डिटेल में करना है। तो डिटेल इसकी यहां एक्सप्लेन करने जा रहा हूं जो आपके काम की है। देखो दोस्तों, सब्स्टिट्यूट गुड्स के केस में मान लेता हूं मैं बात कर रहा हूं पेप्सी की और कोका कोला की। तो आप ये मान के चलो कि पेप्सी को हम एक्स बोलते हैं, कोका कोला को वाई बोलते हैं, ठीक है जी। तो मैं आपसे इन दोनों के बीच में एक रिश्ता होता है प्राइस और डिमांड को लेकर, उसकी डिस्कशन करने जा रहा हूं। मान लो पेप्सी भी दस रुपए की आती है, कोका कोला भी दस रुपए की आती है, ठीक है, कोई ना कोई इस कमोडिटी को खरीद रहा होगा इस प्राइस पर, कुछ तो क्वांटिटी इनकी मार्केट में बेची जा रही होगी, खरीदी जा रही होगी, कुछ तो हो रहा होगा, राइट। लेकिन एकदम से क्या होता है, कोका कोला का प्राइस बढ़ जाता है। सिर्फ कोका कोला का प्राइस बढ़ा है, पेप्सी का प्राइस उतना ही है। तो यार लोगों को क्या लगता है कि कोक महंगी हो गई है और कोक की जगह पर हम पेप्सी को इस्तेमाल कर सकते हैं, तो क्यों ना इसको छोड़कर अब हम इसके पीछे भागे। तो जब कोक का प्राइस बढ़ जाता है तो पेप्सी की demand, demand को मैं डी लिख रहा हूं, एक्स मैंने इसलिए लिख दिया क्योंकि इसको एक्स बोल रहा था, तो पेप्सी की डिमांड बढ़ जाती है। तो देख रहे हो, सब्स्टिट्यूट गुड्स के केस में जब किसी और का प्राइस बढ़ता है तो किसी और की डिमांड भी बढ़ जाती है। चलो इतनी बात नहीं, और थोड़ा अंदर घुसते हैं। मान लो पेन का कलर चेंज करता हूं, अब अंदर की बात करते हैं। कोका कोला सस्ती हो गई, दस रुपए की आती थी पहले और वो सस्ती हो गई। तो यार लोगों को लगता है ओहो कोका कोला सस्ती हो गई, पेप्सी वाले लोगों को लगता है यार इसकी जगह पर हम कोका कोला तो खरीद ही सकते हैं, तो वो लोग कोका कोला की तरफ भागते हैं, कोका कोला की डिमांड बढ़ा देते हैं। तो फिर पेप्सी के साथ क्या होता है, बाबा इसके बंदे यहां शिफ्ट कर गए ना, तो पेप्सी की डिमांड कम हो जाती है। देखो नॉर्मली हर कोई जानता है प्राइस बढ़ता है, जिसका प्राइस बढ़ेगा उसकी डिमांड तो कम होगी, नॉर्मली ऐसा ही होता है। लेकिन सब्स्टिट्यूट गुड्स के केस में हम चेक करते हैं किसी और का प्राइस बढ़ता है तो उसकी सब्स्टिट्यूट गुड की डिमांड बढ़ जाती है, और अगर किसी और का यानी किसी सब्स्टिट्यूट गुड का प्राइस कम हो जाएगा तो इसकी दूसरी सब्स्टिट्यूट गुड की डिमांड भी कम हो जाएगी। ये रिलेशन होता है। अब बच्चा अंदर ही अंदर सोच रहा होगा सर उल्टा भी तो हो सकता है, मतलब क्या यार पेप्सी का प्राइस बढ़ गया तो कोक की डिमांड बढ़ेगी क्या? हाँ बिल्कुल बढ़ेगी भाई। और पेप्सी का प्राइस कम हो गया तो कोक की डिमांड भी कम हो जाएगी क्या? हाँ बिल्कुल कम होगी भाई, टेंशन मत लो, ऐसा भी होता है। चलो ठीक है जी, ये तो हो गया सब्स्टिट्यूट गुड। लेकिन अब मैं आपको मिलवाना चाहता हूं सेकंड वाली गुड यानी कॉम्प्लीमेंट्री गुड से। तो दोस्तों कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स, वैसे कॉम्प्लीमेंट्री शब्द आपने सुना होगा, रेस्टोरेंट में जब जाते हैं तो बोलते हैं ना बताओ जरा खाने के साथ कॉम्प्लीमेंट्री क्या है, तो वो रेस्टोरेंट वाला बोलता है खाने के साथ तुम्हें मिलेगी सलाद कॉम्प्लीमेंट्री, खाने के साथ तुम्हें मिलेगी चीनी सौंफ, मिश्री, गुड़ कॉम्प्लीमेंट्री, सब्जी कॉम्प्लीमेंट्री नहीं मिलेगी। तो कभी-कभी कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब होता है फ्री में क्या मिल रहा है साथ में, राइट। अम, लेकिन यहां पर वो मतलब नहीं है। economics में कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स का मतलब ऐसी गुड्स का पेयर है, ऐसी दो गुड्स हैं जो इस्तेमाल हो तो एक साथ इस्तेमाल हो, वरना वो किसी काम की ना हो। यानी ऐसी दो गुड्स जिनको एक साथ यूज किया जाए वो गुड्स कहलाएंगी कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स। चलो जी आ जाते हैं कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स पे आपके लिए। जैसे कि यहां लिखी है definition, these goods are those goods which are used together, together या फिर जॉइंटली, जिनका जॉइंटली या फिर टुगेदर मतलब एक साथ यूज हो रहा हो। फॉर एग्जांपल कार और पेट्रोल। कार और पेट्रोल तो यार बहुत ट्रेडिशनल एग्जांपल है, सच बोले बाबा। कार और उसका फ्यूल, कार बिना फ्यूल के नहीं चलेगी, चाहे पेट्रोल वाली हो तो पेट्रोल के साथ ले लो। कार और डीजल, कार और सीएनजी, इलेक्ट्रिक कार भी आ गई अब तो। तो मतलब कार, कार बिना फ्यूल के नहीं चलेगी, तो कार और उसका फ्यूल मैं बोल सकता हूं बाबा कॉम्प्लीमेंट्री गुड है, यानी ये एक दूसरे को पूरा करती हैं। दो मिलेंगी तभी किसी की demand सेटिस्फाई होंगी। कोई अकेला बंदा कार खरीद लेगा, उसके अंदर फ्यूल नहीं डलवा सकता, वो कार किसी काम की नहीं है। कोई अकेला बंदा फ्यूल खरीद लेगा, कार नहीं है उस पर, तो फ्यूल किस काम का है? किसी का घर जलाएगा क्या पेट्रोल से? नहीं। ओके रिपोर्ट है। जैसे कि आप पेन की बात कर लो, पेन है उसके अंदर रिफिल होता है, तो पेन बिना रिफिल के किसी काम का नहीं है। आप खाली पेन की बॉडी खरीद के कुछ नहीं करोगे और खाली रिफिल खरीद के भी आप कुछ नहीं करोगे। तो पेन और रिफिल दोनों मिलकर बनाते हैं कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स। अच्छा, रिफिल के अंदर क्या होता है? इंक। तो रिफिल और इंक ये दोनों भी मिल, मिलकर बनते हैं कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स। आपका मोबाइल फोन बिना बैटरी के नहीं चलेगा, बैटरी होती है उसमें, तो मोबाइल फोन और बैटरी दोनों मिलकर बनते हैं कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स। तो बात करते हैं कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स की, ठीक है, फिर आऊंगा दूसरी गुड्स पे। दोस्तों मान लो दो गुड्स कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स है, एक का नाम है एक्स, आप मान सकते हो कार, ठीक है, और दूसरा है उसका फ्यूल जिसका नाम है गुड वाई, दोनों कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स है। तो इस केस में मेरा यह कहना है कि अगर एक का प्राइस बढ़ जाएगा, मान लो प्राइस ऑफ वाई बढ़ गया, पी वाई मैंने इसको लिख दिया, मान लो पेट्रोल महंगा हो गया बाबा, तो यार जब पेट्रोल महंगा हो जाता है ना, तो पेट्रोल से चलने वाली कार लोग कम खरीदते हैं। पता है क्या बोलते हैं यार, पेट्रोल महंगा हो रहा है बाबा, डीजल वाली कार खरीद लेंगे, सीएनजी इलेक्ट्रिक कुछ खरीदेंगे, पेट्रोल वाली नहीं खरीदेंगे। तो पेट्रोल महंगा होने से पेट्रोल वाली कार की demand यानी demand ऑफ एक्स, ये एक्स है ना, ये कम हो जाती है। पेट्रोल सस्ता हुआ तो पेट्रोल वाली कार की demand बढ़ जाएगी। शाना बच्चा बोलेगा सर उल्टा भी करके दिखाओ, उल्टा भी कर लो बाबा। मान लो मैं यहां बोलता हूं एक्स का मतलब कार है ना, कार महंगी हो गई तो लोग कार महंगी हो गई तो कम खरीदेंगे, कम खरीदेंगे तो ये डिमांड फॉर पेट्रोल भी कम हो जाएगी, यानी पेट्रोल कम बिकेगा। ओके, हाँ, अगर कार सस्ती हो गई तो मान लो कार का प्राइस कम हो गया तो, तो कार ज्यादा खरीदेंगे लोग, कार ज्यादा खरीदेंगे तो पेट्रोल भी ज्यादा बिकेगा, पेट्रोल भी ज्यादा बिकेगा। यानी कान यहां से पकड़ो यहां से पकड़ो, बात एक ही है। नहीं, कान यहां से पकड़ो या यूं घुमा के वहां से पकड़ लो, पकड़ा जाएगा नहीं, लेकिन बात एक ही है, कान तो पकड़ा गया ना। हाँ, तो मेरा ये कहना है कि in case of complementary goods एक का प्राइस बढ़ता है तो दूसरे की डिमांड कम हो जाती है। अब इसको थोड़ा डेप्थ में देख लेते हैं। कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स और सब्स्टिट्यूट गुड दोनों को एक साथ लेकर चलूंगा। इधर सब्स्टिट्यूट गुड थी और इधर मैंने कॉम्प्लीमेंट्री गुड करा दिया। अब देखो दोस्तों, पकड़ लेते हैं नंबर वन पे, ये समझने की चीज है, सब्स्टिट्यूट गुड के पीछे पड़ जाओ, इसका कॉन्सेप्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये कहता है कि एक का प्राइस बढ़ेगा तो दूसरे की डिमांड बढ़ जाएगी, यानी दोनों गुड्स के अंदर पॉजिटिव रिलेशन है। जब रिलेशन पॉजिटिव होता है तो इसको राज्य हम पॉजिटिव रिलेशन भी बोल देते हैं और डायरेक्ट रिलेशन भी बोल देते हैं। किस चीज में? In case of substitute good, एक के प्राइस में और दूसरे की डिमांड में पॉजिटिव रिलेशन है। ठीक है जी। इसके बाद फिर मैंने आपको कराया कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स का केस। कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स का केस। अब यहां पर बोलते हैं कि एक का प्राइस अगर बढ़ेगा तो दूसरे की डिमांड कम हो जाएगी, पेट्रोल महंगा होगा तो कार कम बिकेगी, बिल्कुल सही है। तो यहां पर नेगेटिव रिलेशन है। अब नेगेटिव रिलेशन का मतलब क्या होता है? उल्टा रिलेशन, एक बढ़ रहा है दूसरा कम हो रहा है, अपोजिट चल रहे हैं ना, इसको अपोजिट रिलेशन भी बोलते हैं, इसको हम इनवर्स रिलेशन भी बोलते हैं, इसको हम इनडायरेक्ट रिलेशन भी बोलते हैं। Indirect relationship between price of good one and demand for good two. ठीक है जी, दोनों के बारे में ऐसे ही पढ़ा है। अब देखिए दोस्तों, सब्स्टिट्यूट गुड की बात करता हूं। जब मैं सब्स्टिट्यूट गुड का ग्राफ बनाऊंगा तो इसका ग्राफ आपके मॉड्यूल के हिसाब से बना रहा हूं। एक्स एक्सिस पे लिखूंगा किसी कॉमोडिटी की क्वांटिटी, यानी दो गुड है तो एक्स पे मैंने लिख दिया डिमांड फॉर गुड एक्स, और वाई एक्सिस पे मैं लिखूंगा प्राइस ऑफ वाई। तो प्राइस और डिमांड में पॉजिटिव रिलेशन है, हैं? ऐसा तो होता ही नहीं। अरे होता है, सब्स्टिट्यूट गुड के केस में होता है, क्योंकि यहां दो गुड है ना, एक का प्राइस और दूसरे की डिमांड। तो इसका ग्राफ ऐसा बनता है, ये पॉजिटिवली स्लोप्ड है, मतलब कहने का क्या मतलब है इसका, मान लो इसका कोई पॉइंट पकड़ लो, ये पॉइंट ये बोल रहा है कि अगर प्राइस P1 है किसी भी आइटम का, मान लो ये मैंने लिख दिया यहां पर कोक का प्राइस P1 है, तो कुछ ना कुछ demand तो हो रही होगी पेप्सी की भी, पेप्सी यहां पर है तो demand मान लो डी वन है। तो राज्य अगर गलती से कोका कोला का प्राइस बढ़कर पी टू हो गया, मतलब महंगी हो गई, तो देखो dot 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 dot, तो कोका कोला महंगी होने से लोग कोका कोला नहीं खरीदेंगे, किसको खरीदेंगे? पेप्सी को। पॉजिटिव रिलेशन शो करता है और उल्टा भी हो सकता है, मतलब इसको कम करेंगे तो कम भी जा सकते हैं। तो कुल मिला के आपसे पूछा जाए तो ऐसा पॉजिटिव रिलेशन यानी डायरेक्ट रिलेशन होता है एक के प्राइस में और दूसरे की demand में। प्राइस किसी और का होना चाहिए, demand किसी और की होनी चाहिए, फिर से बता रहा हूं, ठीक है जी। आ जाओ जी कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स में। कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स में नेगेटिव रिलेशन होता है, तो इसलिए अगर मान लो मैं यहां पेट्रोल का प्राइस दिखाने लगा और इधर कार की demand दिखाने लगा, कार को मैं एक्स बोल रहा हूं, राइट, तो अपना जो कर्व यानी डायग्राम बनेगा वो ऐसा बनेगा। इसका कोई भी पॉइंट क्या बोलता है, मान लो ये पॉइंट है, मान लो पेट्रोल इतने रुपए का है, कुछ भी अमाउंट हो सकता है असलियत में तो। चलो जी, तो यहां पर कुछ ना कुछ कार तो बिक रही होंगी, मान लो कार इतनी बिक रही है। कहते हैं अगर पेट्रोल सस्ता हो गया, गुलाबी रंग से कर देता हूं, पी टू हो गया, मतलब यहां से यहां कम हो गया, तो देखो टक्कर मारी कर्व पे, पेट्रोल के सस्ता होने से कार ज्यादा बिकने लगेंगी। यस इट इज पॉसिबल, समझ रहे हो। तो यहां पर एक जो demand का डायग्राम बनाया है मैंने, demand कर्व बनाया है, इसको बाद में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा जब बेसिक बेसिक चीजें बताऊंगा। तो वो कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स के केस में demand कर्व डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है और सब्सटीट्यूट गुड्स के केस में demand कर्व अपवर्ड स्लोपिंग होता है। ओके रिपोर्ट है दोस्तों। क्या है, अगर आपको लगता है कि मैं बहुत धीरे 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 बोल रहा हूं तो आपके पास फैसिलिटी अवेलेबल है, आप स्पीड इंक्रीज कर सकते हो। आपको लग रहा है बहुत तेज बोल रहा हूं, मतलब स्पीड बहुत फास्ट है, तो आप स्पीड स्लो भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलो जी ये तो हो गया। मैं कह रहा था आपको टाइप्स ऑफ गुड्स कराऊंगा, दो गुड्स के पीछे इतना उलझा दिया, अब इतना क्या कराऊंगा, ये बहुत जल्दी हो जाएंगी दोस्तों। हम आते हैं नॉर्मल गुड्स पे। नॉर्मल गुड्स राज्य क्या होती है? देखो जी, जैसा नाम है वैसा ही काम है। नॉर्मल गुड्स नॉर्मल ही होती है, यानी किसी कमोडिटी के माथे पे नहीं लिखा कि वो नॉर्मल है, ये हर इंसान पे डिपेंड करता है कि उसके लिए नॉर्मल क्या है। अच्छा तो बताओ ना कैसे पता लगता है कि वो कमोडिटी नॉर्मल है या नहीं है? तो मैं बताता हूं। अगर दोस्तों आपकी जो भी इनकम है, इनकम के बढ़ने की वजह से आप जिस चीज को ज्यादा खरीद रहे हो वो चीज नॉर्मल है। इनकम के कम होने की वजह से आप उसको खरीदना कम भी कर दोगे। खरीदने का मतलब demand बोल रहा हूं मैं अभी यहां पर। तो इनकम के बढ़ने पे जिसकी demand बढ़े और इनकम के कम होने पे जिसकी demand कम हो, उन चीजों को बोलते हैं नॉर्मल गुड्स। तो नॉर्मल गुड्स वो गुड्स होती है जिनका पॉजिटिव यानी डायरेक्ट रिलेशन होता है इनकम और demand के बीच में। दैट्स इट. इसका एग्जांपल, एग्जांपल तुम 36 बना सकते हो, तुम्हारे लिए अलग होगा, शायद मेरे लिए अलग हो सकता है। तुम बोलोगे यार मेरी इनकम बढ़ेगी तो मैं फुल क्रीम मिल्क ज्यादा पीऊंगा, तो आपके लिए फुल क्रीम मिल्क क्या हो गया, नॉर्मल गुड। मैं बोलूंगा मेरी इनकम बढ़ेगी तो मैं टोन्ड मिल्क ज्यादा पीऊंगा, तो मेरे लिए टोन्ड मिल्क क्या हो गया, नॉर्मल गुड, है ना। ऐसे ही हो सकता है। ओके रिपोर्ट है, कुछ भी चीज हो सकती है। असलियत में तुम एग्जाम्पल दोगे तो नॉर्मली जिंदगी में क्या होता है, चीनी, चावल, वीट, कुछ भी एग्जांपल दे सकते हो इसका। फिर होता है जी इंफीरियर गुड्स। इंफीरियर को बोलते हैं, सही शब्दों में बताऊं हिंदी में तो घटिया। जो घटिया क्वालिटी की चीजें होती है वो होती है इंफीरियर गुड्स। इंफीरियर का मतलब ही घटिया है। अब यार क्या घटिया क्या बढ़िया, वैसे तो पर्सन टू पर्सन पे डिपेंड करता है। हो सकता है जो तुम्हें घटिया लगता हो वो मुझे ना लगता हो, और जो मुझे घटिया लगता हो वो तुम्हें ना लगता हो, हो सकता है ना, ये सच्चाई है, ये सच्चाई है। लेकिन चलो मॉड्यूल पे आ जाते हैं, बुक के हिसाब से देखते हैं। कहते हैं घटिया नाम कैसे पता लगेगा? बाबू ऐसे पता लगेगा जब तुम अमीर हो रहे हो, यानी जब आपकी इनकम बढ़ रही है, अमीर हो रहे हो इसका मतलब, तो तुमने जिसको छोड़ दिया, जिसकी demand तुमने कम की, वो तुम्हारे लिए घटिया चीज थी। फॉर एग्जाम्पल मान लो एक दाल है जो सस्ती आती है, राजमा है वो महंगी आती है। आप अमीर हो गए, आपने राजमा खानी शुरू कर दी, छोले खाने शुरू कर दिए, पनीर खाना शुरू कर दिया, छोड़ा किसको? दाल को। तो दाल बेचारी आपके लिए इंफीरियर हो गई, समझ गए? अगर इनकम कम हो जाए, बंदा गरीब हो रहा हो, तो वापस वो अपनी औकात पे आ जाता है, वापस दाल पे आ जाएगा, उसको पनीर राजमा छोले छोड़ने पड़ेंगे, दाल की demand ज्यादा कर देगा। तो इंफीरियर गुड्स वो गुड्स होती है जिसका नेगेटिव यानी इनडायरेक्ट रिलेशन हो इनकम और demand में। इसका एग्जांपल क्या दोगे? इसका एग्जांपल तुम कोई भी इंफीरियर क्वालिटी में, जैसे कि मैं खाने की बात करूं तो नॉर्मली हम क्या खाते हैं, वीट और राइस, है ना। एक मोटा अनाज होता है, मोटा अनाज कोर्स ग्रेन बोलते हैं, C O A R S E। क्या होता है वो? बाजरा, जवार, मेज, मेज मतलब मक्का जिसको भुट्टा भी बोल देते हो, हाँ कॉर्न बोल देते हो, ठीक है, वो चीज इंफीरियर गुड्स में आ जाएंगी। खाना खाने के लिए हम बेसिकली उनका यूज कम ही करते हैं, राइट। अब आएगा लास्ट वाला, गिफिन गुड्स। देखो जी गिफिन गुड्स का जो टाइटल है, पहली बात तो ये एक इकोनॉमिस्ट है रॉबर्ट गिफिन, रॉबर्ट गिफिन, उनके द्वारा दिया गया है। तो गिफिन का मतलब कुछ नहीं होता, गिफिन किसी का नाम है। देखो गिफिन गुड्स आई कैसे, पहले तो ये समझो। गिफिन गुड्स एक सिचुएशन के हिसाब से क्रिएट हुई है, असली जिंदगी में इसका कोई एक सीधा एग्जाम्पल नहीं होता। रॉबर्ट गिफिन ने ब्रिटिश वर्कर्स पे स्टडी की, बहुत पुराने टाइम की बात है। वर्कर्स को एक बहुत गरीब कैटेगरी में माना जाता था, तो पुअर लोगों पे स्टडी की, ये मान लो पुअर मतलब गरीब लोगों पे स्टडी की, ब्रिटिश वर्कर्स पे, आप सही समझोगे आप इसका मतलब। और कहते थे, इन्होंने कंपेयर किया कि ब्रिटिश वर्कर के सामने दो चीज है, मीट यानी नॉनवेज आइटम और ब्रेड। ब्रेड का मतलब आप रोटी मान लो, अब वो ब्रेड भी रोटी ही होती है, ठीक है, एक बहुत अलग ही थॉट में सोचे तो, ठीक है। चलो जी, कहते हैं इनकी इनकम बहुत कम होती है, ठीक है, और ये बेचारे अपनी इनकम का एक सब्सटैंशियल पोर्शन, सब्सटैंशियल का मतलब होता है बहुत अहम हिस्सा, ब्रेड को खरीदने में खर्च कर देते हैं। अब मीट महंगा है, ब्रेड सस्ता है, वर्कर भी गरीब है, ये ब्रेड खाते हैं, ब्रेड लो क्वालिटी खाना है। खाने के लिए बोले तो जिस चीज से पेट भरा जाता है, अमीरों के मामले में मीट, चिकन या पनीर ये हाई क्वालिटी चीज है, ब्रेड गरीब खाते हैं ये माना जाता है, तो लो क्वालिटी चीज हो गई, ठीक है। अब इसको खाते हैं, कहते हैं अगर ब्रेड महंगा भी हो गया, ब्रेड का प्राइस बढ़ भी गया, तो भी इनको ब्रेड ही खानी पड़ेगी, ठीक है, तो भी इनको ब्रेड ही खानी पड़ेगी क्योंकि मीट बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव है। अच्छा, तो बंदा बोलेगा ब्रेड का प्राइस बढ़ गया, ठीक है, वो जितने पहले ब्रेड खाता था क्या उतनी खाएगा? नहीं नहीं, जब ब्रेड का प्राइस बढ़ जाता था तो इनको डर रहता था, मतलब स्टोरी है ये असली की, ठीक है, डर रहता था कि यार, डर साबित करता हूं कैसे, वो ब्रेड की प्राइस बढ़ने पे डिमांड भी बढ़ाते थे। डर क्या था? ये कहते थे रॉबर्ट गिफन कि एक गरीब बंदा कभी-कभी मीट खाता है और वैसे ब्रेड खाता है, तो वो थोड़ा सा पैसा यहां खर्च करता है और ज्यादा पैसा यहां खर्च करता है, ठीक है। जब ब्रेड महंगी हो जाती है ना, तो ये पैसा भी हटा के यहां स्विच कर देता है वो, और कहता है भाई मीट को छोड़ दे तू, इस पे ही आ जा, ये और महंगा ना हो जाए। तो प्राइस बढ़ने पे भी इनकी डिमांड बढ़ा देता है, समझ रहे हो? मतलब ये तो बहुत ही अजीब सी हरकत हो गई। और मान लो अगर ब्रेड का प्राइस कम हो गया तो बाबा वो इसकी डिमांड भी कम कर देगा। क्यों? क्यों कम करेगा? वो कहते थे ये सस्ता हो गया ना तो भाई कुछ पैसा बचेगा उससे मीट खा लेंगे। तो बोलता है कि गिफिन गुड्स ऐसी गुड्स होती है जिसका प्राइस के साथ, क्या बोले, प्राइस के साथ डायरेक्ट रिलेशन होता है, ठीक है जी, ओके जी, ओके जी। लेकिन एक बात कह रहा था रॉबर्ट गिफिन, कह रहे थे अगर दोनों में कंपेयर करो तो यार ये ब्रेड को घटिया ही माना जाता है, घटिया मतलब इंफीरियर ही माना जाता है। अगर वो बंदा अमीर हो गया, यानी बंदे की इनकम बढ़ गई, अमीर हो गया, तो वो सबसे पहले ब्रेड को खरीदना बंद करेगा और मीट की तरफ जाएगा। अब बहुत बड़ी स्टडी हो गई यार, क्या करें फिर इसके चक्कर में। तो सुनो ना, पूरी बात सुनो, ठीक है। इनकम से रिलेशन भी दिखा दिया इसने। तो गिफिन का, यानी जो हमारे गिफिन भाई साहब थे, ये गिफिन गुड्स के बारे में दो बातें बोलते थे। कहते थे गिफिन का प्राइस के साथ पॉजिटिव रिलेशन है और इनकम के साथ इसका नेगेटिव रिलेशन है। गिफिन गुड कौन? ब्रेड। उनके केस में ब्रेड थी। आज के जमाने में कोई भी कमोडिटी बन सकती है। अगर आप भी इस तरीके का फील करते हो किसी के बारे में, कोई गरीब आदमी होना चाहिए पहली बात तो, और वो अपने इनकम का बहुत सारा पोर्शन उस घटिया चीज पे खर्च करना चाहिए। घटिया है तो उसको इंफीरियर भी बोल सकते हैं।
यानी गिफिन गुड्स इंफीरियर गुड का एक एक्सटेंशन है। घटिया चीजों के साथ अगर ये दोनों बातें हो रही हो, भाई घटिया चीजों के साथ ये तो होता ही है, इनकम बढ़ने पे लोग उसको कम खरीदते हैं क्योंकि घटिया है, इनकम बढ़ जाएगी तो बढ़िया आइटम पे जाएंगे, वो मीट पे जाएंगे, ये तो होता ही है। अगर ये भी होने लग जाए घटिया चीजों के साथ तो वो गिफिन गुड्स बन जाएंगी। तो पेपर में एक क्वेश्चन आता है, बताओ प्राइस और demand का डायरेक्ट रिलेशन किस केस में होता है? इसमें चार ऑप्शन होते हैं, मैं दो बताऊंगा। Option A substitute goods, option B Giffen goods. बच्चा कंफ्यूज होता है, भाई क्या करना है यहां पर, सब्स्टिट्यूट गुड में ही पॉजिटिव रिलेशन है, गिफिन में भी पॉजिटिव रिलेशन है, दोनों ही सही होने चाहिए। पापा गिफिन गुड सही होगा, क्यों? सब्स्टिट्यूट गुड में क्या होता है, प्राइस किसी और का होता है, demand किसी और की होती है, तो किसी और के प्राइस और किसी और की demand में पॉजिटिव रिलेशन है। पेप्सी का प्राइस बढ़ेगा तो कोक की demand बढ़ेगी। गिफिन गुड में खुद का ही प्राइस है, खुद की ही demand है। ब्रेड का प्राइस बढ़ रहा है तो भी उसकी demand ज्यादा हो रही है। किस वजह से ज्यादा हो रही है? क्योंकि उसको लग रहा है कि बाबा मीट से पैसे हटा और ब्रेड में ही लगा, क्योंकि ब्रेड और एक्सपेंसिव हो सकती है। अरे थ्योरी है भाई, उसके दिमाग में चल रहा था। रिबर्ट गो, रिबर्ट गॉफन बोल रहा हूं, <laughs> रॉबर्ट गिफिन ने इस चीज की थ्योरी बना के डाल दी और आपके कोर्स के अंदर डाल दी। ठीक है जी, तो चलो उस्ताद अब शुरुआत करते हैं अपना demand का चैप्टर। ठीक है जी, demand के चैप्टर की स्टार्ट करते हैं। अब तुम सोचो चैप्टर में आपका जन्म हुआ है और बहुत सारा टॉपिक हम कवर अप ऑलरेडी कर चुके हैं, बीच में आएगा आपको दिखाई दे जाएगा। यार demand क्या होती है, सबसे पहले बच्चे के दिमाग में आना चाहिए, क्या मैं कुछ खरीदना चाहता हूं, ये demand है। भाई मेरे पास आ जाए लैम्बोर्गिनी, मर्सिडीज, ओडी, बेंटले, ये demand है क्या? आईफोन 17 आ जाए मेरे पास, ये demand है। लुई, रोलेक्स, ज़ारा, हम्स, कोई लग्जरी आइटम मेरे पास आ जाए, ये demand है क्या? नहीं, ये तो कुछ सिर्फ डिजायर है आपकी, ये सिर्फ सोच है। demand का मतलब होता है औकात भी होनी चाहिए। demand को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करता हूं, आप जिंदगी में कभी इसका मतलब नहीं भूल पाओगे। अलग अलग किताब में अगर कुछ अलग थियरी भी लिखी हुई है तो आप सब सिंक कर दोगे, मतलब एक साथ लिया होगा, जी हां इस बात से रिलेट करोगे। देखो जी, demand का मतलब क्या होता है, आप किसी चीज की इच्छा कर रहे हो वो तब demand बनेगी जब आपकी औकात भी हो उसको खरीदने की। सिर्फ इतना, सिर्फ इतना नहीं, सिर्फ इतना नहीं, यह भी बात पूरी नहीं हुई, क्योंकि मेरी गली के बाहर एक परचून की दुकान है, वहां पर लाला है, वो लाला की परचून की दुकान में लाला बहुत बड़ा करोड़पति आदमी है, लेकिन लाला ने कोई महंगी गाड़ी नहीं रखी अपने पास।
देखो जी, लाला सोचता भी है महँगी गाड़ी ले लूँगा, उसकी औकात भी है कि महँगी गाड़ी ले लूँगा, लेकिन राजे वो तैयार नहीं है, वो इतने पैसे खर्चने के लिए विलिंग नहीं है, उसकी विलिंगनेस नहीं है। तो जिस चीज के बारे में तुम सोचते हो कि ये मेरी हो जाए, उस चीज की औकात भी होनी चाहिए, और औकात होने के बाद आपका मन भी होना चाहिए कि मैं उसको लूँगा। अगर तीनों चीजें सेटिस्फाई होती हैं किसी कमोडिटी के लिए तो आप कर रहे हो demand, नहीं तो बाकी सब सपना है, समझ रहे हो, इच्छा है। यार कोई सोचता है यार मेरी यार फलाना लड़की से शादी हो जाए, यार मेरे उस फलाना लड़के से शादी हो जाए, ये सेलिब्रिटी वो सेलिब्रिटी, सोचने से कुछ नहीं होता, पहले खुद की औकात भी होनी चाहिए। और मान लो अगर औकात है, हो आप अंबानी, तो फिर आपकी इच्छा भी होनी चाहिए, होनी चाहिए ना, तब माना जाएगा कि demand है, समझे। चलो जी, नॉर्मली है ना, एक बात कही जाती है कि जैसे जैसे कोई कमोडिटी जिंदगी में महँगी होती है, लोग उसको कम खरीदने की इच्छा जताते हैं। प्राइस बढ़ने से demand कम होती है और जो माल सस्ता होता रहता है लोग उसको ज्यादा खरीदना चाहते हैं। नॉर्मली ऐसा ही होता है। जैसे कि मैं आपको एक टेबल से समझाता हूं। मान लो यहां मैंने प्राइस लिखा, प्राइस किसी चीज का बढ़ रहा है 10 20 30, तो जो इसकी demand है ना, ये एक इमेजिनेशन से ले रहा हूं वैल्यूज, ये तुम कुछ भी ले सकते हो, ठीक है। Demand कम हो रही है 300, 200, 100, यहां क्लियर है कि प्राइस के बढ़ने पे demand कम हो रही है। तो राजी देखो, प्राइस बढ़ा, demand कम, ओके, इतना सेटिस्फाइड है, इतना आता है। इसके बाद अब मैं ले चलता हूं तुम्हें demand की डेफिनेशन पे। डेफिनेशन ऑफ demand भाई यहां दी हुई है। अब चलो जी उस टेबल को रिलेट करूंगा। तो डेफिनेशन ऑफ demand, demand का मतलब क्या है? तो demand किसी भी कमोडिटी की क्वांटिटी है या क्वांटिटी ऑफ अ गुड और सर्विस है दैट बायर्स आर विलिंग, जो बायर खरीदने की इच्छा आ, मतलब विलिंग इच्छा है उनकी, खरीदना चाहते हैं, सहमति है भाई, खर्च कर देंगे पैसा वो, और औकात भी है, ठीक है, to purchase at various prices during a given period. मतलब वेरियस प्राइस क्यों लिखा है यहां पर? क्योंकि कवि इकोनॉमिस्ट कहना चाहता है कि अलग अलग प्राइस पर मैं अलग अलग क्वांटिटी खरीदने का इच्छुक हूं। लैम्बोर्गिनी 10 लाख की है, 10 लाख की 10 करोड़ की है, तो मान लो मैं 300 खरीद लूंगा। लैम्बोर्गिनी 20 करोड़ की हो गई तो मैं 200 क्वांटिटी खरीद लूंगा, 30 करोड़ की हो गई तो मैं 100 क्वांटिटी खरीद लूंगा। At various, at different prices मैं लैम्बोर्गिनी की क्वांटिटी खरीदना चाहता हूं। मैं जीरो तो नहीं कर रहा क्वांटिटी कहीं पे, खरीदना चाहता हूं भाई, तो मैं उसकी demand कर रहा हूं। Yes, this is the definition of demand. लेकिन इसमें एक चीज पकड़ लो तुम, प्राइस 10 20 30 हुआ, demand 300 200 100 हुई।
एक पॉइंट पकड़ लो, कोई पर्टिकुलर पॉइंट। मैं आपसे पूछता हूं, बताओ बीस रुपए पे कितनी demand है? बीस रुपए पे demand है राज्य दो सौ की, है ना। तो किसी पर्टिकुलर स्पेशल प्राइस पे तुम कोई एक demand को पकड़ के बैठ जाओ तो इसको बोलते हैं क्वांटिटी डिमांडेड। तो आपको कोई पूछेगा demand और क्वांटिटी डिमांडेड में फर्क क्या होता है, तो राज्य demand वो क्वांटिटी होती है जो अलग-अलग पॉसिबल प्राइसेस पे घूमती है दिमाग में, इतना प्राइस हो गया तो इतना खरीद लूंगा, इतना प्राइस हो गया तो इतना खरीद लूंगा। क्वांटिटी डिमांडेड वो क्वांटिटी है जो एक स्पेशल प्राइस पे टारगेट हो रही है। बता भाई बीस रुपए प्लेट छोले भटूरे कितने खाएगा, बता भाई चालीस रुपए का ब्रेड पकौड़ा है कितने खाएगा। ये चीज क्वांटिटी डिमांडेड है। इसलिए हम जब भी टेबल बनाते हैं तो यहां पर हम क्वांटिटी डिमांडेड लिखते हैं, एक स्पेशल प्राइस के सामने स्पेशल क्वांटिटी, ठीक है, क्वांटिटी डिमांडेड लिखते हैं। Special price special quantity, special price special quantity. इस पूरी सारी क्वांटिटी के इस पूरे कॉम्बिनेशन को बोलो तो ये demand कॉम्बिनेशन है, नहीं अकेले अकेले को टारगेट करो तो वो क्वांटिटी डिमांडेड है। चलो जी बहुत बढ़िया। यहां बोला है डेफिनेशन of demand में बहुत प्यारे प्यारे शब्द लिखे हुए हैं, मोर देन जस्ट डिजायर, यानी demand का मतलब सिर्फ डिजायर नहीं है, डिजायर से बहुत ऊंची चीज है। जैसे कि इट इन्वॉल्व औकात, एबिलिटी भी इन्वॉल्व होती है इसमें, ability to pay and willingness to use that means for a purchase. यानी जो आपके पास पैसा है, मींस का मतलब होता है economics में रिसोर्स, जो आपकी औकात में रिसोर्स है, मनी है, आपकी विलिंगनेस भी होना चाहिए कि आप उसको यूज करके माल खरीद लो, ठीक है जी। अगला लिखा है क्वांटिटी डिमांडेड, ये सेम होता है, बस फर्क क्या होता है इसमें कोई एक गिवन प्राइस होता है। गिवन मतलब कोई एक पर्टिकुलर प्राइस पे आप demand को टारगेट, क्वांटिटी को टारगेट कर रहे हो, वो क्वांटिटी डिमांडेड कहलाएगी। और डेफिनेशन में फर्क देखेंगे आ, तो सिर्फ इतना ही आएगा, always expressed at a given price. यानी अगर मैं बात बोलूं demand की डेफिनेशन में से ये वेरियस वर्ड हटा दूं और यहां पर्टिकुलर लगा दूं तो वो क्वांटिटी डिमांडेड की डेफिनेशन बन जाएगी। लेकिन आपको कौन सा थ्योरी में लिखना आ रहा है, आपके ऊपर तो, आपके पास तो एमसीक्यू आएगा, ठीक। चलो जी, बोल रहा है एक demand को इफेक्टिव होने के लिए, demand को एग्जीक्यूट होने के लिए, परफॉर्म होने के लिए क्या चीज जरूरी है, इसके एलिमेंट्स गिवन है। तो पहला, आपकी इच्छा जरूरी है कि आप उसको चाहते हो, आपके पास उसको खरीदने के लिए रिसोर्स होना चाहिए, मतलब मीन हो, मीन्स होने चाहिए, पैसा होना चाहिए, और आपकी इच्छा भी होना चाहिए कि आप इस पैसे को खर्च कर सको। तो desire alone is not enough, फिर दोबारा लिखा है desire alone is not enough. सिर्फ सोचना भाई मैं उससे शादी कर लूंगा, सोचना जरूरी नहीं है, औकात भी होनी चाहिए और विलिंगनेस भी होनी चाहिए। It must be backed by the purchasing power, यानी बैक्ड का होता मतलब होता है सपोर्ट। आपकी सोच की, आपकी सोच must be supported by your purchasing power. आपके पास उतनी परचेजिंग पावर है नहीं है, पैसा खर्चने की औकात है नहीं है, इससे सपोर्ट होनी चाहिए आपकी सोच, तब उस सोच को बोलेंगे demand. Demand बोलो या क्वांटिटी डिमांडेड बोलो, ये सारे फ्लो कॉन्सेप्ट होते हैं। पेपर में बड़ा ट्रेंडिंग क्वेश्चन रहता है।
कि demand, quantity demanded, flow concept है या नहीं है। देखो जी, eco के जितने भी कॉन्सेप्ट हैं उसको दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, एक होता है स्टॉक कॉन्सेप्ट, एक होता है फ्लो कॉन्सेप्ट। आपको बताऊं, जिस भी कमोडिटी को या जिस भी कॉन्सेप्ट को, पूरी economics में बता रहा हूं, चाहे वो माइक्रो economics हो चाहे मैक्रो economics हो, जिस भी कॉन्सेप्ट को पर यूनिट ऑफ टाइम पे मेजर किया जाता है, जैसे कि मान लो पर वीक या पर मंथ या पर ईयर के हिसाब से जिस कॉन्सेप्ट को भी कैलकुलेट किया जाता है वो सारे कॉन्सेप्ट फ्लो हैं, वो सारे कॉन्सेप्ट फ्लो हैं। जिस कॉन्सेप्ट को किसी भी एक एग्जैक्ट टाइम पर कैलकुलेट किया जाता है वो सारे कॉन्सेप्ट स्टॉक होते हैं। जैसे कि मैं एग्जांपल दूंगा, एग्जैक्ट टाइम का एग्जांपल क्या है, तुम बता दो भैया मैं 4 बजे आऊंगा, 4 ओ क्लॉक, आपने डिफाइन कर दिया टाइम। तुम बता दो मैं संडे आऊंगा, मतलब तुमने एक 4 बजे भी एग्जैक्ट टाइम है और मुंह से बोलकर क्लियर कर रहे हो टाइम को, संडे आऊंगा, संडे भी क्लियर टाइम है। आप बोल रहे हो मैं 31 मार्च 2032 को आऊंगा, एग्जैक्ट टाइम है। आप या तो बताओ किस घड़ी वाले टाइम पे आओगे, या डे बताओ, या आप डेट बता दो, एग्जैक्ट टाइम बता रहे हो। लेकिन आप बोल रहे हो भैया मैं हर हफ्ते में एक बार आ जाऊंगा, हर महीने में एक बार आ जाऊंगा, पर ईयर में आऊंगा, तो आप एग्जैक्ट चीज नहीं बता रहे। जैसे कि मैं आपको असलियत का एग्जांपल देता हूं, अकाउंटेंसी में तुम बैलेंस शीट बनाते हो, जब तुम बैलेंस शीट बनाओगे तो बैलेंस शीट के ऊपर लिखते हो एज ऑन 31 मार्च फलाना ढिमकाना ईयर, तो बैलेंस शीट अपने आप में एक स्टॉक कॉन्सेप्ट है। जब तुम पी एंड एल अकाउंट बनाते हो तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के ऊपर आप लिखते हो फॉर द ईयर 2026, 27, 28 जो भी लिखते हो, फॉर द ईयर लिखते हो ना, मतलब फुल ईयर के लिए लिख रहे हो। तो एग्जैक्ट टाइम जहां डिफाइन होगा वो स्टॉक कॉन्सेप्ट और जहां डिफाइन नहीं होगा वो फ्लो कॉन्सेप्ट। demand के केस में, supply के केस में, इवन नेशनल इनकम कैलकुलेट कर लो, जीडीपी कैलकुलेट कर लो, वो सारे कॉन्सेप्ट हमारे फ्लो कॉन्सेप्ट होते हैं। यहां पर एग्जैक्ट टाइम डिफाइन नहीं होता, ठीक है। बट इसका इतनी ज्यादा डेप्थ में एक्सप्लेनेशन नहीं दी हुई, बस ये क्वेश्चन आ जाता है कि बताओ demand स्टॉक कॉन्सेप्ट है या फ्लो कॉन्सेप्ट है, तो answer it is flow concept, क्योंकि हम demand में कभी भी एग्जैक्ट टाइम यहाँ बता नहीं रहे, बस बोल रहे हैं कि गिवन पीरियड ऑफ टाइम के अंदर बात कर लेंगे भैया, during a period of time के बाद बात कर लेंगे, 2 दिन में इतना माल खरीद लेंगे, 10 दिन में, पर वीक, पर हफ्ते, पर मंथ इतना माल खरीदते हैं, ऐसे कुछ कहने की बात है, बस दैट्स इट। अब दोस्तों मैं आपको कुछ ऐसे ऐसी चीजों से रूबरू कराना चाहूंगा जिसकी वजह से किसी भी कमोडिटी की demand इंक्रीज भी हो सकती है और डिक्रीज भी हो सकती है। This is very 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 important topic.
ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है उस्ताद। मतलब मैं कराने जा रहा हूं आपको डिटर्मिनेंट्स ऑफ demand. डिटर्मिनेंट्स का मतलब होता है फैक्टर अफेक्टिंग demand. ऐसी चीजें एक एक करके पॉइंट डिस्कस करेंगे, ठीक है। ऐसी चीजें जिसकी वजह से demand कभी-कभी बढ़ भी सकती है और कभी-कभी कम भी हो सकती है, तो उन सभी फैक्टर्स को हमें डिस्कस करना है। दस फैक्टर हैं टोटल मिला के, और वो कैसे दस फैक्टर बनते हैं ये क्लैरिटी ले लेते हैं। पॉइंट नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। देखो दोस्तों, लिखा तो ऊपर एक शॉर्ट डेफिनेशन ऑफ demand भी है, ये मैं करा चुका हूं। अब मुझे आपको कराना है ये फैक्टर्स डिटरमाइनिंग demand. मॉड्यूल में इसको लिखा हुआ है व्हाट डिटरमाइंस demand, उसके नीचे फैक्टर लिखे हुए हैं। पॉइंट नंबर वन, किसी भी कमोडिटी का प्राइस यानी पी कहते हैं, प्राइस और demand के अंदर नेगेटिव रिलेशन होता है। प्राइस बढ़ता है तो demand कम हो जाती है, यस। प्राइस कम होता है तो demand बढ़ जाती है, यस। नॉर्मली ऐसा होता है। हाँ, स्पेशल केस अलग होते हैं, लेकिन नॉर्मल बात कर रहे हैं हम, नॉर्मली ऐसा होता है, यस। ठीक है जी। फिर यहां कवि बोलना चाहता है, कवि यानी इकोनॉमिस्ट बोलना चाहता है, कहता है कुछ रिलेटेड गुड्स होती हैं। अब आपको याद आएगा मैंने क्या कराया था, कुछ रिलेटेड गुड्स होती है। रिलेटेड गुड्स क्या होती हैं? वो गुड्स जिनका आपस में कोई टांका भिड़ा हो, है ऐसा क्या होता है? वो गुड्स जिनका आपस में कोई रिश्ता हो, है ऐसा कुछ होता है? जी हां, रिश्ता मतलब चाचा ताऊ का रिश्ता नहीं, गुड्स चाची ताई नहीं लगती एक दूसरे की। जब एक कमोडिटी का प्राइस दूसरे की demand को बदल दे, जैसे कि सब्स्टिट्यूट गुड्स के केस में बदल देती है और कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स के केस में भी बदल देती है, तो ये दोनों गुड्स को बोलते हैं रिलेटेड गुड्स। तो यार रिलेटेड गुड्स दो तरीके की होती है, एक होती है सब्स्टिट्यूट यानी पेप्सी कोक, एक होती है कॉम्प्लीमेंट्री यानी कार पेट्रोल। अब मैं बोलूं चप्पल और कार, चप्पल और कार ये क्या है? ये कुछ नहीं है, ये रिलेटेड गुड है ही नहीं, क्योंकि ना तो ये कॉम्प्लीमेंट्री बन रही है ना ये सब्स्टिट्यूट गुड्स बन रही है। समझ रहे हो क्या बोल रहे हो? मम्मी और चप्पल, मम्मी और चप्पल एक, एक साथ, मम्मी चप्पल मारती है, पापा डंडा या बेल्ट, कमेंट में बताओ। <laughs> ठीक है, प्यार करते होंगे, अब तो तुम अच्छे कोर्स की तैयारी कर रहे हो, तो ठीक है जी। तो यहां पर इसको एक्सप्लेन किया गया है, और ये चीज मैं आपको पहले एक्सप्लेन कर चुका हूं कि सब्स्टिट्यूट गुड के केस में एक का प्राइस बढ़ेगा तो दूसरे की demand बढ़ जाएगी, और उल्टा भी पॉसिबल है। कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स के केस में एक का प्राइस बढ़ेगा तो दूसरे की demand कम हो जाएगी, नेगेटिव रिलेशन होता है, उल्टा भी पॉसिबल है। तो यहां सेकंड नंबर का पॉइंट लिखा था प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स, ठीक है। मैं इसको आर लिखता हूं क्योंकि बीच में ये आर मुझे अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो नंबर वन पे बताया कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स जैसे कि टी एंड शुगर, हाँ चाय के अंदर चीनी, ठीक है, हो सकता है। और दूसरी होती है सब्स्टिट्यूट गुड्स, इसकी क्लैरिटी मैं आपको दे चुका हूं, कौन किससे पॉजिटिव रिलेशन है, कौन किससे नेगेटिव रिलेशन है, ठीक है जी। थर्ड नंबर का बताया है आपकी इनकम, डिस्पोजेबल इनकम।
अच्छा पहले डिस्पोजेबल इनकम का सही मतलब बता दूं आपको, इनकम क्यों नहीं लिखा, डिस्पोजेबल इनकम क्यों लिखा है? चलो बता देता हूं भाई, बता देता हूं राजा, बड़ा काम बढ़िया से बताना है। मान लो आपकी सैलरी, आपकी इनकम है सौ रुपये आपने कमा लिया, गलती से क्या हुआ, आप आ रहे थे, चालान कट गया, कार चला रहे थे, सीट बेल्ट नहीं लगा रखी थी, सरकार ने दो रुपए का चालान काट दिया। अब तुम बोलोगे दो का चालान होता है क्या? भाई तो सौ की इनकम होती है क्या? बस ये बनोगे, ये एग्जाम्पल है। तो आपके पास कितने बचे? 98, ठीक है जी। फिर सरकार बोल रही है टैक्स भी दो भाई, तुमने सरकार को एक रुपए का टैक्स दे दिया, अब कितना बचा? 97। जितना पैसा ये बचा है इसको आप खर्च कर सकते हो खुले दिल से, आपकी मर्जी है खर्च करना है या सेव करना है। लेकिन आपने जो कमाया था इस पे मर्जी नहीं थी, इस पे जोर नहीं था, जोर इस पे है, इस पे जोर है। अभी तो तुम बच्चे हो, मतलब स्टूडेंट हो, अगर तुम बड़े होते ना, पता क्या बोलते, बीवी भी टैक्स काटती है। <laughs> तो इतना पैसे पे तुम्हारा जोर है अभी हाल फिलहाल, तो जिस पैसे पे तुम्हारा जोर है वो तुम्हारे डिस्पोजेबल इनकम है, यानी the income which is ready for consumption, consumption के लिए तैयार है। ये सिर्फ उन लोगों के लिए बात बता रहा हूं जो मैरिड नहीं है। मैरिड लोगों के लिए बताऊं क्या होता है। अभी तो इस पे बैठी है एक, ठीक है, 97 है ना, अब बच गए तुम्हारे पास, वो कहेगी 50 इधर ले आओ, अब 47 बचे, इसको खर्च करो, तो 47 के लिए डिस्पोजेबल इनकम होती है। खैर इसको हटा दो, इसको मैं मिटा दो, इसकी कोई भी क्लिप बना के कहीं पे भी डालेगा नहीं भाई, पहले बता रहा हूँ, समझ रहे हो? हम्म, ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं जी। हम तो पॉइंट पे थे अपने डिस्पोजेबल इनकम पे। तो राजे डिस्पोजेबल इनकम के साथ क्या बात होती है? डिस्पोजेबल इनकम बोलती है नॉर्मली क्या होता है, जनरली ऐसा होता है कि अगर इनकम इंक्रीज होगी तो demand भी इंक्रीज हो जाएगी। तो increase in disposable income generally increase the demand. जैसे कि नॉर्मल गुड्स में आपने देखा है, नॉर्मल गुड्स में क्या होता है, demand बढ़ जाती है भाई अगर इनकम बढ़ गई तो, लेकिन पनौती लगती है घटिया चीजों में। घटिया मतलब इंफीरियर, इंफीरियर गुड्स में उल्टा होता है। कैसे? घटिया चीजें तुम खा रहे हो, तुम हो गए अमीर, तो आप घटिया चीजें नहीं खाओगे, इसकी demand को कम कर दोगे। अमीर होने पर घटिया चीजों की demand कम हो जाती है। तो इंफीरियर गुड्स के केस में demand कम हो जाती है अगर इनकम बढ़ गई तो। ओके ओके, इतना क्लियर है। लेकिन दोस्तों पेपर के अंदर क्वेश्चन आया हुआ है, तो ध्यान रखना, जनरली इनकम और demand का पॉजिटिव रिलेशन होता है, लेकिन इंफीरियर के बारे में बात करें तो नेगेटिव रिलेशन होता है। बोलेगा गिफन के बारे में बात करो ना, तो वो भी नेगेटिव हो गया। चलो जी अब आते हैं अगला। अच्छा इसको क्या बोलूंगा मैं, इसको बोलूंगा आई, शॉर्ट में बोल रहा हूं मैं आपको, लर्निंग ट्रिक सिखाऊंगा, मैं सिखाना चाहता हूं कि आप याद कैसे करोगे इस चीज को। अगला पॉइंट आ गया जी, टेस्ट एंड प्रेफरेंस की बात कर लो। इसको मैंने टी बोल दिया। जो जो चीज आपको टेस्टी लगती है आप उसकी demand ज्यादा करोगे, जो टेस्टी नहीं लगती उसकी demand कम करोगे। टेस्टी कैसे भाई?
टेस्टी कैसे भाई? जो चीज ज्यादा फैशनेबल होगी, मॉडर्न होगी, उसकी demand जनरली ज्यादा रहती है ना। तो लिखा है modern and fashionable goods have higher demand. लेकिन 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 कुछ मजेदार बातें हैं जहां से पेपर में क्वेश्चन आता है, मैं स्टार मार्क भी करूंगा इसको। देखो ये सेकंड वाला पॉइंट, ये कहता है कि कुछ एक्सटर्नल आइटम भी होते हैं, एक्सटर्नल इफेक्ट भी होते हैं, जैसे कि demonstration effect, bandwagon, snob, Veblen भी होता है, मैं कर दिखाऊंगा, वो भी तुम्हारी demand को अल्टा पल्टी कर देते हैं, बदल देते हैं, और बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर्स है बाबा वो, अरे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है राज्य। अब कराऊंगा उसको, उसको करना है ना ढंग से, पेलेंगे जरा इनको। देखो जरा चार तरीके के इफेक्ट है। पहले मैं बता दूं, इनकी वजह से तुम्हारी demand बदल जाती है। ये टेस्ट एंड प्रेफरेंस वाले पॉइंट के अंदर इसकी एक्सप्लेनेशन दी हुई है। हम दिल से करेंगे पहले एक्सप्लेनेशन, समझेंगे, क्योंकि यहां से क्वेश्चन आने के चांस बहुत है। चलो जी, डेमोन्स्ट्रेशन और बैंड वैगन दोनों का मतलब लगभग एक जैसा दिखाई देता है। इसको बोलते हैं कॉपी करना। क्या बोलते हैं? कॉपी करना। जब तुम किसी दूसरे को देखकर खुद उस ही चीज की demand बढ़ा दो जो वो दूसरा कर रहा है। जैसे कि मान लो जो लिपस्टिक कटरीना इस्तेमाल करती थी ना, वही प्रियंका चोपड़ा ने करने इस्तेमाल कर दी। जो प्रियंका चोपड़ा लिपस्टिक इस्तेमाल करती थी ना, वही आलिया भट्ट ने कर दी। तो एक दूसरे को देखा देखी में ये demand बढ़ा रहे हैं ना ये, है? अब देखो कॉपी करने के भी दो तरीके होते हैं। आप किसी को कॉपी क्यों करते हो? या तो यार वो तुम्हें जेलेसी फील करा के गया है, जेलेसी फील करा के गया मतलब चिढ़ा के गया है कि ये देख, प्रियंका बोलती है देख ये लिपस्टिक मेरे पास है आलिया, तेरे पास नहीं है। तो आलिया को जेलेसी फील हो गई, आलिया ने भाई demand बढ़ा दी, demand बढ़ा दी। तो जेलेसी फील करोगे और demand बढ़ा दोगे तो बोलेंगे कि आपके ऊपर डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट आ गया, तुम्हें वो डेमो देके गई थी, देख देख नाना पाटेकर देख, तेरा खून मेरा खून सेम है। चलो कोई नहीं, एक्टिंग होती रहेगी, बात दूसरी है, ठीक है। चिढ़ा के गई है, जेलेसी फील करा के गई है, तुमने demand बढ़ा दी, ओके। लेकिन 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 अब बात करेंगे किसी दूसरे वर्ग के लोगों की। यार आजकल है ना जैसा चल रहा है, मतलब तुम्हारी शादी होगी, तुम खाना खिलाओगे, पार्टी दोगे? देंगे भाई, क्यों नहीं दोगे? क्यों देते हैं यार, शादी जब होती है खाना खिलाते हैं, पार्टी क्यों देते हैं? क्योंकि सब देते हैं, सब देते हैं इसलिए। हाँ, तो बैंड वैगन इफेक्ट का मतलब यह है कि जैसा सब कर रहे हैं वैसा ही मुझे करना है, समझ रहे हो? जैसा सब कर रहे हैं वैसा ही मुझे करना है। अगर तुम इस सोच के हिसाब से कॉपी कर रहे हो, this is called, this is called भेड़ चाल। भेड़ चाल का मतलब पता क्या होता है? भेड़ का ना एक ग्रुप होता है, शिप का ग्रुप होता है, जहां पर एक सबसे आगे वाला भेड़ जा रहा होता है ना, अरे मतलब नहीं सही जा रहा है गलत जा रहा है भाई जाओ, एक कूद रहा है सारे कूद जाएंगे।
समझ रहा है? तो एक के पीछे जब जनता लग जाती है ना तो वो जनता बोलते हैं भेड़ चाल। तो जैसा दूसरे लोग कर रहे हैं वैसा भी तुमने शुरू कर दिया, तो किसी चीज की डिमांड बढ़ा दी ना, तो भेड़ चाल हो गई। ओके, तो दोनों में कॉपी किया तुमने, यहां पर कॉपी किया चिढ़के, चिढ़के कॉपी किया ना, है ना, कोई चिढ़ा के गया। यहां पर तुम भेड़ चाल में फंस गए, क्योंकि यार सब लोग कर रहे हैं भाई मैं भी कर लेता हूं, सब लोगों के पास आईफोन है मैं भी ले लेता हूं, सब लोग CA Wallah से पढ़ रहे हैं मैं भी पढ़ लेता हूं। हम्म? होता है, इट हैपन्स, रियल सोसाइटी में ऐसा हो रहा है, हो रहा है ना। ठीक है जी, चलो जी अगली बात आ गई स्नोब इफेक्ट और वेबलेन इफेक्ट। तो देखो जरा, स्नोब इफेक्ट का मतलब होता है शाना बंदा। शाना, थोड़ा साफ लिखो क्या, साफ ही लिख दो यार, चीता ही कह दे, शेर नहीं कह रहा तो। शाना बंदा, ठीक है। और वेबलेन इफेक्ट का मतलब होता है हवाबाजी। तुम बोल रहे हो सर क्या कर रहे हो, कैसे पढ़ा रहे हो सर, हमने तो सोचा भी नहीं था कि ऐसे भी पढ़ सकते हैं क्या। तो सुनो जरा, देखो जी, शाना बंदा बिल्कुल इन दोनों के अपोजिट चलता है। शाना बंदा क्या करता है, जो दुनिया कर रही है वो ऐसी कम तैसी करा है, मैं तो करूंगा ही नहीं। अच्छा, शाणे बंदे में किसको डाले, कौन सी हीरोइन है रे वो, कृति सेनन। कहती है अरे तुम कोई भी लिपस्टिक यूज करती हो, मैं नहीं करने वाली। हो गई ना शाणी बंदी। तो शाना बंदा वो है भाई, दुनिया ले रही है आईफोन, सैमसंग, वीवो, ओप्पो, ये लेगा टोपो। शाना बंदा है। मान लो इनने ले लिया दुनिया से हटके वर्च्यू, वर्च्यू बहुत महंगा फोन है भाई, ठीक है, नॉर्मली अमीर लोग ही खरीदते हैं इस फोन को, हमें पता भी नहीं होता, है? ठीक है। फिर वेबलेन, वेबलेन इफेक्ट का मतलब अब देखो ना ढंग से देखो, तुम्हें कोई चिढ़ा के गया, तुमने ज्यादा सामान खरीद लिया, तो सोचो तुम्हारे ऊपर डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट आ गया, तुम्हारी डिमांड बढ़ गई है। दुनिया को देखकर तुम्हें चिढ़ा के नहीं गया कोई, तुमने दुनिया को देखा, सब लोग ऐसा कर रहे हैं तो मैं भी ऐसा करूं, सब लोगों के घर में ये पर्टिकुलर ब्रांड की वॉशिंग मशीन है तो मेरे घर में भी यही होगी क्योंकि यही अच्छी है, है? तो इसलिए तुमने किसी कमोडिटी को खरीद लिया तो तुम्हारे ऊपर बैंड वैगन इफेक्ट आ गया। तुम वैगन में जैसे पहिए में घूम गए, समय के पहिए में जैसे सब कर रहे हैं वैसे तुमने कर लिया। स्नोब इफेक्ट, तुम शाणे हो, जैसा दूसरे कर रहे हैं मेरे को वैसा करना ही नहीं है भाई, थोड़ा अलग करेंगे, शाना बंदा। लेकिन ये शाना बंदा क्या होता है ना, ऐसा मतलब शाणे बंदे का थोड़ा डिफरेंट है। यहां पर सब लोग महंगा महंगा माल खरीद रहे हैं, तुमने कूड़ा खरीद लिया तो तुम शाणे बंदे नहीं हो। <laughs> शाना बंदा यहां पर उसको बोला गया, सब कुछ भी खरीद रहे हैं, तुमने उससे महंगा ही खरीदा होगा, महंगे की बात भी यहां पर मानी जाएगी। वेबलेन इफेक्ट का मतलब हवाबाजी, तुम्हें किसी से कोई मतलब नहीं है, सब ऐसी कम तैसी कराएं, अपन तो ब्रांडेड माल पहनेंगे, अपने को कोई लेन देन नहीं है, अपन एक्सपेंसिव चीजें खरीदेंगे। एक्सपेंसिव मतलब वो डिलक्स आइटम जो प्रेस्टीज।
इज्जत के लिए खरीदे जाते हैं। बाबा अपना जूता भी होगा लुई विटॉन का, अपना सूट भी होगा अरमानी का, अपने हाथ में घड़ी भी होगी रोलेक्स की। है? ऐसा भी टाइम आएगा क्या? यो ब्रो आएगा। तो वो टाइम में बोलेंगे आपके ऊपर वेबलेन इफेक्ट आ गया। देखो दोनों के अंदर एक खास बात बोली हुई है, आईसीआई के मॉड्यूल में पेपर में क्वेश्चन बन सकता है। कहता है वेबलेन इफेक्ट का मतलब सीधा सीधा प्राइस से है, प्राइस से है, किससे? प्राइस से। महंगी चीजों को खरीदना, महंगी चीजें यहां भी खरीदी जाती है, लेकिन इसका रीजन तो महंगा ही है, ठीक है। इसके बारे में लाइन लिखी है देखो, आ, ये बैंड वैगन तो बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा कि दूसरे खरीद रहे हैं तो आप भी खरीद रहे हो। लिखा है यहां पर, आ, यहां पर लिखा है, आ, हाँ क्या लिखा है, demand for a commodity is increased due to the fact या due to the reason that others are also consuming the same commodity, इस वजह से तुम उसको खरीद रहे हो। लेकिन इसके बारे में देखो, स्नोब इफेक्ट के बारे में देखते हैं। वी रेफर एक्सटेंट, एक्सटेंट का मतलब होता है लेवल, वैसे स्नोब इफेक्ट का मतलब हम समझते हैं to which the demand for consumers good is decreased owing to the fact that others are also consuming the same commodity. ये कहता है मैं डेमोन्स्ट्रेशन और बैंड वैगन का उल्टा हूं, जो सब खरीद रहे हैं मैं उसको नहीं खरीदूंगा, उसकी demand डिक्रीज कर दूंगा, कम खरीदूंगा, मैं खरीदूंगा कुछ नया, हाँ मैं दूसरों से अपने आप को डिसएसोसिएट कर दूंगा। जैसे लोग भेड़ बने हुए हैं, भेड़ों के ग्रुप को बोलते हैं हर्ड, मैं उस भेड़ से अलग चलूंगा, कॉमन हर्ड से अलग चलूंगा। कॉमन हर्ड कहां होती है? कॉमन हर्ड होती है राजे बैंड वैगन या फिर डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट में। यहां स्नोब इफेक्ट में वो टूट जाती है, ठीक है। ऐसा बोलते हैं when a product becomes common among all, जब एक चीज दुनिया में कॉमन बन जाती है, बहुत लोगों में कॉमन बन जाती है, तो कुछ लोग शाणे होते हैं, क्या करते हैं, वो उसको खरीदना बंद कर देते हैं। तुम्हें भी कोई ना कोई मन में एग्जाम्पल ध्यान आ रहा होगा, अपने यारी दोस्ती में, रिश्तेदारी में भी हो सकता है, है वो थोड़ा अलग ही हटके चलता है, ठीक है। फिर लिखा है highly priced goods are consumed by status seeking rich people. कुछ लोग हैं जो स्टेटस के लिए बहुत महंगी महंगी चीजें खरीदते हैं, तो बोलते हैं उन लोगों पर वेबलेन इफेक्ट आ गया। वेबलेन इफेक्ट एक इकोनॉमिस्ट का नाम था थॉर्स्टेन वेबलेन, अमेरिकन इकोनॉमिस्ट थे, ये सब इकोनॉमिस्ट के नाम ही है। इसके अंदर एग्जांपल आ गया, बहुत महंगी महंगी कारें, ज्वेलरी, डायमंड, ये सब आ गया। लेकिन तुम बोलोगे सर स्नोब इफेक्ट और वेबलेन इफेक्ट में डिफरेंस तो समझा दो, टाका क्या है समझ नहीं आ रहा, दोनों में महंगा है। महंगा तो है, इसमें तो अपनी मर्जी से महंगा है, इसमें दूसरों की वजह से महंगा है। महंगा लिखा नहीं है लेकिन मैं बता रहा हूं महंगा है तो महंगा है, क्योंकि आगे आएगा, आगे मटेरियल में दे रहा है, यहां नहीं एक्सप्लेन कर रहा, आगे आएगा, आगे आएगा, मैंने पहले बता दिया। ओके, लिखा है यहां पर this point is to be noted, star mark कर रहा हूं। हम्म, पॉइंट नोट करना है, the difference between snob effect and Veblen effect. Point note कर लेना कि फॉर्मर, फॉर्मर मतलब पुराना, पुराना मतलब स्नोब, पहले ही लिखा है ना इसलिए पुराना। Former is a function of consumption of others. ये फंक्शन का मतलब तुम यहां रिलेशन मांग लो भाई, रिलेशन मान लो कि इसका रिश्ता दूसरों के कंजम्पशन से है, दूसरे कंजम्पशन कर रहे हैं इसलिए मैं नहीं खरीदूंगा, मैं खरीदूंगा कुछ नया, मतलब स्नोब इफेक्ट, ठीक है। लेकिन वेबलेन इफेक्ट का सीधा सीधा ये लेटर है ना, ये इंग्लिश देखो, एंड द लेटर मतलब Veblen effect, latter is a function of price. Veblen का रिश्ता सीधा सीधा प्राइस से है, महंगे ही आइटम को खरीदना है। स्नोब और वेबलेन दोनों की सोच अलग है, लेकिन दोनों हैं महंगे, रीजन अलग है। अब देखो ना, आपने इस वजह से रोलेक्स की घड़ी पहनी है क्योंकि दूसरे नहीं पहनते, तो आपके ऊपर स्नोब इफेक्ट आ गया। लेकिन अगर आपने इस वजह से रोलेक्स की घड़ी पहनी है कि आप अपने आप को हाई फाई दिखाना चाहते हो, स्टेटस अपना बढ़वाना चाहते हो, तो आपके ऊपर वेबलेन इफेक्ट आ गया। कहानी रीजन अलग अलग है भाई। तुम दूसरे को कॉपी कर रहे हो, मान लो दूसरे को कॉपी कर रहे हो, इधर आता हूं, दूसरे को कॉपी कर रहे हो, रीजन क्या है? तुम उससे चिढ़कर कॉपी कर रहे हो तो तुम्हारे ऊपर डेमो इफेक्ट है। अगर तुम उससे ऐसे ही कॉपी कर रहे हो नॉर्मल रेंज में जैसे सब करते हैं, तो आपके ऊपर बैंड वैगन इफेक्ट है। समझ रहे हो? तो भैया ये जो पॉइंट्स थे हमारे, हम्म, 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 फैक्टर अफेक्टिंग demand कर रहे हैं, कहां गया कहां गया कहां गया, अरे ताऊ, टेस्ट एंड प्रेफरेंस वाले, इसके अंदर ये जो डेमोन्स्ट्रेशन, बैंड वैगन, स्नोब और वेबलेन लिखा नहीं था लेकिन मैंने अब लिख दिया। ओके, ये चारों के चारों इफेक्ट आपके हो चुके हैं। कितने फैक्टर हो गए? चार फैक्टर हो गए। पांचवें नंबर पे आ जाते हैं कंज्यूमर की एक्सपेक्टेशंस, भविष्य को लेकर कंज्यूमर की एक्सपेक्टेशन। जैसे कि मैं अपनी बता देता हूं, दूसरे की तो छोड़ो। मुझे लगता है कि कल यानी नियर फ्यूचर में पेट्रोल का प्राइस बढ़ जाएगा, कल पेट्रोल महंगा हो जाएगा, तो मैं अपनी बाइक की टंकी फुल करा लेता हूं, कोई कराए ना कराए मैं कराता हूं। तो लगता है कि अगर फ्यूचर में प्राइस बढ़ जाएगा तो करंट यानी प्रेजेंट में demand भी बढ़ जाती है। भाई कल क्यों लूंगा मैं पेट्रोल, आज ही ले लेता हूं। लगता है कि कल पेट्रोल सस्ता हो जाएगा तो मैं अभी demand कम कर दूंगा। क्यों? कल ही भरवाऊंगा ना, आज क्यों भरवा रहा हूं, कल ही भरवाऊंगा, कल सस्ता हो जाएगा तो। तो पॉजिटिव रिलेशन होता है, लिखा है, रंग बदल के बताता हूं। एक्सपेक्टेशन अबाउट फ्यूचर प्राइस या फिर कोई इनकम या फिर supply, आने वाली चीजों के बारे में अगर आपको लगता है कि प्राइस बदलेगा या आपकी इनकम बदल जाएगी या जो कमोडिटी है उसकी शॉर्टेज हो जाएगी, ऐसा कुछ supply में लगता है, तो आज की demand आपकी बदल जाती है। जैसे कि positive expectation lead to higher demand. अगर आपको लगता है कि भविष्य में <clears throat> सब कुछ बढ़ जाएगा, आपकी सैलरी कल, ये भविष्य मतलब ये नहीं बोल रहा, देखो गलत बोल रहा है, फ्यूचर में दस साल बाद तो इनकम बढ़ेगी यार, नहीं, इसको नियर फ्यूचर लिखना चाहिए था। नियर फ्यूचर का मतलब कल और परसों की बात है। कल तुम्हारे पास पांच लाख रुपए आए तो तुम आज ज्यादा सामान खरीद सकते हो, ठीक है।
कल पेट्रोल का प्राइस बढ़ेगा तो आज तुम पेट्रोल की demand ज्यादा कर सकते हो भाई, नहीं तो दस साल बाद तो बढ़ेगा ही पेट्रोल का प्राइस, इसका मतलब ये थोड़ी आज खरीद लोगे, तो फ्यूचर नहीं नियर फ्यूचर, यानी कल या परसों बस जस्ट, तो demand बढ़ जाती है। अगर तुम्हारी नेगेटिव एक्सपेक्टेशन है तो फिर demand तुम कम कर दोगे, ठीक है। ओके रिपोर्ट है, एग्जाम्पल भी दिया भाई आपके लिए, कोई दिक्कत नहीं है। कितने पॉइंट हो गए बाबा? पांच पॉइंट हो गए। उसके अलावा कुछ अदर फैक्टर्स भी होते हैं। अदर फैक्टर जैसे कि पॉपुलेशन साइज, एक एक करके बताता हूं, यहां लिखता हूं पॉपुलेशन, मैंने ऐसे लिखा है शॉर्ट में, पॉपुलेशन बढ़ेगी, देश में जनसंख्या बढ़ गई तो देश की टोटल demand भी बढ़ जाएगी, पॉजिटिव रिलेशन है, ठीक है। अगला एज डिस्ट्रीब्यूशन, एज में कितनी एज के लोग रहते हैं इलाके में उस पर डिपेंड करता है। अगर देखो किसी इलाके के अंदर ओल्ड एज के लोग ज्यादा रहते हैं तो वहां पर तेल मालिश की demand ज्यादा हो जाएगी, दवाइयों की demand ज्यादा हो जाएगी, है ना, ब्लड शुगर चेक करने की demand मशीन जो आती है, ब्लड प्रेशर मशीन जो आती है, या जो वो कपड़े पहनते हैं जिस स्टाइल के, उनकी demand ज्यादा हो जाएगी। हो जाएगी नहीं हो जाएगी? बिल्कुल हो जाएगी। अगर कहीं तुम जैसे जवान लौंडे ज्यादा रहते हैं तो मुझे नहीं पता किस चीज की demand ज्यादा हो जाएगी, तुम कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। चलो एक सीए स्टूडेंट के बता देता हूँ, ca foundation के स्टूडेंट्स की demand ज्यादा हो गई है तो वो अपनी पढ़ाई की demand ज्यादा करेगा। इसमें बहुत अजीब अजीब एग्जाम्पल बन सकते हैं, तुम कुछ भी सोच सकते हो, ठीक है। अगर नेशनल इनकम की बात करें तो देश की मान लो ओवरऑल नेशनल इनकम बढ़ गई तो देश में ओवरऑल demand भी बढ़ जाएगी, देश में लोगों के पास ज्यादा पैसा आ गया। लेकिन नेशनल इनकम में एक बात और कहते हैं, देश की नेशनल इनकम इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है या अनइवन? भाई साहब है तो अनइवन, लेकिन जितनी ज्यादा इक्वालिटी होगी ना नेशनल इनकम में, उतनी ज्यादा ओवरऑल demand ज्यादा देखने को मिलती है, और जितनी ज्यादा इनइक्वालिटी होगी उतनी ज्यादा ओवरऑल demand कम देखने को मिलती है। इक्वालिटी है तो ऑलमोस्ट सबकी इनकम लगभग सेम है, तो सेम टाइप ऑफ कमोडिटी की demand बढ़ जाएगी। इनइक्वालिटी है तो पता नहीं कौन बंदा क्या खरीदेगा, कौन बंदा क्या खरीदेगा। माइक्रो economics की बात कर रहे हैं ना, किसी एक कमोडिटी की demand की बात कर रहे हैं, ओवरऑल demand की बात नहीं कर रहे ना, मैक्रो थोड़ी पढ़ रहे हैं अभी, ठीक है, okay. Consumer credit facility, consumer को क्रेडिट का मतलब होता है उधार। मान लो कंज्यूमर को जो उधार दिया जाता है बैंकों के द्वारा, उस पर इंटरेस्ट रेट चार्ज किया जाता है। अगर इंटरेस्ट रेट बहुत कम है तो कंज्यूमर ज्यादा पैसा ले लेगा, लोन उठा लेगा भाई, तो वो demand बढ़ा देगा, सामान खरीद लेगा। अगर इंटरेस्ट बहुत ज्यादा है तो वो लोन नहीं उठाएगा भाई, पहले देखेगा दे पाऊंगा नहीं दे पाऊंगा, तो भैया कंपेरेटिवली demand कम होगी। अच्छा, गवर्नमेंट की पॉलिसी भी है, गवर्नमेंट भी सीधा टाका बढ़ा सकती है पॉलिसी भाई। सरकार चीजों पर टैक्स लगा के उसका प्राइस बढ़वा के उसकी demand कम करवा देगी। सरकार चाहे तो कुछ अच्छी अच्छी चीजें हो, गोलगप्पे जैसी चीजें हो, तो उस पर सब्सिडीज देके प्रोड्यूसर से बोल देगी अब तेरी प्रोडक्शन कॉस्ट कम हो जाएगी बाबा, सस्ते में बेच इसको, तो लोग demand ज्यादा कर देंगे, प्राइस कम हो जाएगा। या गवर्नमेंट को लग रहा है चरस गांजा बिक रहा है मार्केट में ज्यादा भाई, तो गवर्नमेंट कंप्लीट बैन कर देगी, रेस्ट्रिक्शन लगा देगी चरस गांजे पे।
समझ रहे हो? लग रहा है तुम्हें लव कौशिक सर ठीक ठाक से ओके रिपोर्ट तरीके समझा पा रहे हैं, है ओके रिपोर्ट? तो कमेंट सेक्शन में एक बारी मेरे कहने से अपनी अटेंडेंस लगा दो प्लीज। अटेंडेंस मेरी क्लास में कैसे लगाते हैं, जय हिंद जय सी ए लिख के अटेंडेंस लगा दो। तुम वीडियो को पॉज भी करना चाहते होंगे तो थोड़ी देर पॉज भी कर सकते हो, एक बारी अटेंडेंस लगा दो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है ना। तो मुझे ही पता लग जाएगा बच्चे कितने सीरियस है। तो बाबा कुल मिला के मैं कहना चाहता हूं कि यार ये दस फैक्टर हो गए, कैसे? पांच तो ये थे, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, और वेरियस एक्सटर्नल फैक्टर भी होते हैं भाई, वो नहीं दिए हुए, लेकिन दस तो हैं। तुम याद कैसे करोगे इसको यार? तुम्हें याद करने के लिए लो प्यारी सी चीज लेकर आया हूं, शॉर्ट ट्रिक है अपने पास, इस तरीके से तुम रिमेंबर कर लोगे इसको। शॉर्ट ट्रिक है टिप्पर ए सी एन जी, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, दस लेटर है। Price of a commodity P था, price of related good R हो गया, डिस्पोजेबल इनकम को इनकम के हिसाब से आई बोल दिया, टेस्ट को टी बोल दिया, एक्सपेक्टेशन को ई बोल दिया, अदर फैक्टर में साइज ऑफ पॉपुलेशन को पी बोल दिया, एज डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉपुलेशन को ए बोल दिया, लेवल ऑफ नेशनल इनकम को एन बोल दिया, कंज्यूमर क्रेडिट फैसिलिटी को सी बोल दिया, गवर्नमेंट रेगुलेशन को जी बोल दिया। जो consumer credit facility and interest rate पूरा नाम है इसका, ठीक है ना। ओके रिपोर्ट, अगर छो-, छोटा सा पॉइंट इसके अंदर रह गया होगा, consumer credit facility and interest rate पूरा नाम था। अगर इजीली लोन अवेलेबल होंगे, इंटरेस्ट को छोड़ो, वैसे भी कंज्यूमर ज्यादा पैसा ले लेता है, ठीक है दोस्तों। तो आपके लिए प्यारा प्यारा आ, एक सुनहरा सा क्वेश्चन मैं लेकर आया हूं, ये लो जी। आप एक बार इस, वैसे तो मैं बहुत सारे एमसीक्यूज कराऊंगा आपको, मॉड्यूल के कराऊंगा, ऑब्वियसली कुछ पीवाईक्यूज भी उसमें अवेलेबल होंगे। एक बारी प्यार से इस क्वेश्चन को पढ़ो। लो जी, ये क्वेश्चन नंबर वन है मान लो एमसीक्यू का। आपको अभी वीडियो पॉज करनी है और कमेंट सेक्शन में टाइप करना है इसका आंसर क्या होगा। बस इतने मैं सामने से भी हट रहा हूं। मतलब तुमने अभी तक जो मेरे साथ टिप्पर ए सी एन जी किया था, ये दस फैक्टर थे, उनमें से कौन सा है यहां पर? ये राजी टिप्पर का टी, आगे वाला आई और ये आर। ये कहां से आ गया भाई? supply वाला तो अभी पढ़ा ही नहीं है यहां पे, supply की कहानी तो आगे है। दैट इज वाई ये डिटर्मिनेंट नहीं है demand का। तो एग्जैक्ट लिखा था ना कौन सा नहीं है, बस वही बताना था आपको, ठीक है दोस्तों। इससे आगे मैं कुछ चीजें आपको कराता हूं, देखो आपको मजा आएगा। पॉइंट नंबर वन, आपसे मैं ये पूछना चाहता हूं कि आप खुद जवाब दो कि किसी भी कमोडिटी की demand, इसके जो डिटर्मिनेंट्स हैं ये सब, ये सब इसके डिटर्मिनेंट हैं, इनकी वजह से बदलती है या नहीं बदलती है? हाँ बदलती है, कभी बढ़ती है कभी कम होती है। तो मैं कह सकता हूं कि demand का इसके फैक्टर से, demand का इसके फैक्टर्स से कोई ना कोई संबंध है, जायज वो भी, तो रिलेशनशिप है। अगर आप कहते हो जी हां, फैक्टर्स अफेक्टिंग demand के पॉइंट्स का किसी भी कमोडिटी के demand के साथ रिश्ता बनता है, तो ये रिश्ता क्या कहलाता है? तो दोस्तों दिस रिश्ता is called demand function, this रिश्ता is called demand function. तो demand फंक्शन की डेफिनेशन लिखी है, it refers to the functional relationship between demand, demand and its determinants. Determinants का मतलब वही टिप्पर है सीएनजी। ओके रिपोर्ट है, ओके रिपोर्ट है, ठीक है जी। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, demand of a good X, यानी किसी भी commodity demand is equal to F का मतलब फंक्शन, ब्रैकेट का मतलब ऑफ, demand इज, इस निशान का मतलब हो गया इज इक्वल टू वाले निशान का मतलब demand इज फंक्शन ऑफ किसका, जो इसके फैक्टर्स हैं। लिख दो जी, ऐसे लिख दो, ये demand फंक्शन की इक्वेशन हो गई, बुक में लिखी हुई है ऐसे, demand फंक्शन ये factors, price of good X, income को वाई लिख दिया, प्राइस ऑफ वाई मतलब रिलेटेड गुड्स, टेस्ट का मतलब टी लिख दिया, बाकी एटसेट्रा लिख के छोड़ दिया। कवि यहां पर कहना चाहता है कि जब किसी चीज का फंक्शन लिखा जाता है ऐसे इक्वेशन में, तो जिस चीज की बात होती है, मान लो demand की बात होती है, तो ये demand जो है ये डिपेंडेंट वेरिएबल होता है। वेरिएबल का मतलब कोई भी आइटम मान लो, आइटम है यहां पर बहुत सारे, ये डिपेंडेंट वेरिएबल है, ये डिपेंड करता है किस चीज पर, इन सब पर डिपेंड करता है, तो इन सबको बोलते हैं इंडिपेंडेंट वेरिएबल। कहीं लिखा नहीं क्या, ये लिखा इंडिपेंडेंट वेरिएबल। तो पूछ सकता है demand फंक्शन में डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट वेरिएबल के बारे में, चार ऑप्शन दे देगा, पूछेगा कौन सा डिपेंडेंट वेरिएबल है कौन सा इंडिपेंडेंट, तो भैया यही है सिर्फ जो डिपेंडेंट है, बाकी सब इंडिपेंडेंट है। हो जाएगा ऐसा भी, कोई दिक्कत नहीं है। चलो जी ओके रिपोर्ट है, ठीक है जी। आ, अगला मैं आपसे बोलना चाहूंगा, एक टेबल बना रहा हूं जिसमें दिखाई दे रहा है प्राइस बढ़ रहा है और demand यानी क्वांटिटी डिमांडेड कम हो रही है। इस टेबल को क्या बोलूं? अरे टेबल को eco में बोलते हैं स्केड्यूल। क्या बोलते हैं? स्केड्यूल। और इस टेबल को मैं बोलूंगा demand स्केड्यूल। ओके, क्या जा रहा है? Demand स्केड्यूल एक ऐसी टेबल हो गई जो प्राइस और demand के बीच में रिश्ता दिखाती है। कहानी खत्म, कहानी खत्म ना। ओके रिपोर्ट। आज आपको एक बात बताता हूं दोस्तों, जो demand होती है वो दो तरीके की होती है। एक होती है इंडिविजुअल demand, एक अकेले बायर की demand को इंडिविजुअल demand बोलेंगे, ठीक है, और पूरी टीम यानी मार्केट में जितने भी बंदे हैं उन सबकी demand का टोटल कर दो तो उस demand को बोलेंगे मार्केट demand. कैसे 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 समझा नहीं, समझाता हूं। मान लो मैं एग्जांपल के तौर पे आपको बहुत अच्छे से समझाता हूं। यहां पर मान लो किसी कमोडिटी का प्राइस 10, 20, 30 ऐसे बढ़ता जा रहा है। जो यहां पर एक बंदा है जिसका नाम है अमर, अमर की demand 100, 200, 300 होती जा रही है, ठीक है। एक बंदा और है मार्केट में, तो बहुत सारे बंदे हो सकते हैं ना, मैं मान लेता हूं दो ही बंदे हैं, अपना कॉन्सेप्ट इजी करते हैं, ठीक है। आ, ये बी लिख दिया तो बी से मान लो भानु है, अमर और भानु, भानु की demand 200, 400, 600 है, ठीक है जी। अमर और भानु की टोटल demand बताओ 10 रुपए पर कितनी है। जब 10 रुपए प्राइस है किसी भी चीज का तो दोनों की demand को टोटल कर दो, 300 आ जाएगा, 100 और 200। तो दोस्तों ये वाली demand होगी market demand. Market demand individual demand का टोटल है, 200 और 400 600, 300 और 600 900। और इस टेबल को बोलेंगे, इस टेबल को बोल देंगे मार्केट demand स्केड्यूल। डरने वाली कोई बात नहीं है। अच्छा कोई बोलेगा मार्केट demand स्केड्यूल क्या होता है, ढंग से बताओ, तो राज्य मार्केट demand स्केड्यूल प्राइस और मार्केट demand की प्रेजेंटेशन होती है, दैट्स इट. ओके चलो जी मैं आपको और बताता हूं, बता तो बताने को इंडिविजुअल को डेप्थ में बता सकता था, लेकिन मॉड्यूल में इतना नहीं बताना, मतलब मॉड्यूल के हिसाब से चल रहे हैं भाई, ठीक है। मैंने ये ऐसे लाइन बनाई, this line is called demand curve. Okay, demand curve, demand curve के बारे में कुछ लिखो। Demand कर्व डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है, नॉर्मली डाउनवर्ड स्लोपिंग ही होता है। इसका मतलब क्या, ये ऐसे नीचे की तरफ गिर रहा है, ये डाउनवर्ड स्लोपिंग है। और क्या, demand कर्व के बारे में अगर मैं आपको और बताना चाहूं, मान लो ये demand कर्व है अमर का, साथ में demand कर्व बना दिया मैंने भानु का, तो राज्य दोनों के demand कर्व को अगर तुम जोड़ दोगे, जोड़ें, ये प्राइस है मान लो, जोड़ते कैसे दिखाता हूं, इन इधर कोई भी एक प्राइस सपोज कर लो, ये सपोज कर लिया, टक्कर मार दो दोनों कर्व पे, तो इस वाले कर्व से देखो नीचे क्या लिखा है, मान लो 10 लिखा है, इस वाले से देखो नीचे क्या लिखा है, मान लो 20 लिखा है, तो इन दोनों को प्लस करो, 10 और 20 30, तो 30 मैंने यहां लिख दिया, यहीं तक लाइन लेकर जाओ और एक नई लाइन बना दो इनके पैरेलल, ये मार्केट demand कर्व हो जाएगा। Market demand curve individual demand curve का टोटल करके आता है, कैसे, ऐसे हॉरिजॉन्टल समीशन, हॉरिजॉन्टल समीशन, ऐसे वर्टिकल समीशन नहीं किया, ऐसे होता है वर्टिकल, खंबा नहीं वर्टिकल, और ऐसे होता है हॉरिजॉन्टल। हॉरिजॉन्टल समीशन है इंडिविजुअल demand कर्व का मार्केट demand कर्व, ये अकेले अकेले demand कर्व थे, इंडिविजुअल demand कर्व, ये टोटल हो गया मार्केट demand कर्व। चलो जी आगे, क्योंकि कॉन्सेप्ट आने हैं राज्य में इसलिए बता रहा हूं आपको। अब एक कॉन्सेप्ट है ये आया जी अपना law of demand. Law of demand बोलता है कि demand को अफेक्ट करने वाले दस फैक्टर बता दिया आपने, उसमें से एक की बात करो, नो को साइड में रखो, नो को साइड में रखो। बात किसकी करें? बात करेंगे सिर्फ प्राइस की, प्राइस ऑफ ऑन गुड की, और बाकी सबको साइलेंट रखो, बाकी सबको साइलेंट रखो। सबको साइलेंट रखने को बोलते हैं ग्रीक भाषा में ceteris paribus, P R I B U S, ठीक है। सेटेरिस पेरिबस का मतलब होता है, आ, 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 इसका मतलब होता है other factors are constant, other factors are held constant, इसका मतलब ये होता है जी। तो कहते हैं सिर्फ प्राइस की बात करो और किसी की बात मत करो। तो प्राइस की बात करने पे आ गए अगर तुम, तो तुम खुद बोलोगे कि जब प्राइस बढ़ता है तो demand कम होती है, जब प्राइस कम होता है तो demand बढ़ती है। Yes, this is the statement of the law of demand. Law of demand खुद बोलता है, तुम्हें भी पता ही होगा पहले से। law of demand एक प्राइस और demand के रिलेशन के बारे में सच्चाई है। कहता है जनरली ऐसा ही होता है कि प्राइस के बढ़ने पर लोग सामान कम खरीदते हैं और प्राइस जब कम हो जाता है तो लोग सामान ज्यादा खरीदते हैं। कुछ ऊंच नीच वाली बात है ना, तो वो जनरल बात नहीं है, उसको भी अलग से डिस्कस करने वाले हैं हम। तो law of demand states the negative relation या फिर इनवर्स रिलेशन या फिर indirect relation between price and demand, keeping other things constant, यानी सेटेरिस पेरिबस। तो जितने भी कॉन्सेप्ट आपको कराए हैं देखो एक एक करके लिखे मिलेंगे। law of demand लिखा हुआ है, डेफिनेशन ये स्टेट करता है इनवर्स रिलेशन बिटवीन प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड में, और अज्यूम करता है अदर फैक्टर्स कांस्टेंट, जिसे सेटेरिस पेरिबस बोलते हैं। अल्फ्रेड मार्शल ने law of demand के बारे में एक बात कही थी जो आपको ध्यान रखनी है। ये बोलता है the greater the amount to be sold the smaller must be the price. कहता है अगर तुम्हें माल ज्यादा सेल करना है तो आप प्राइस कम रख दो। मार्शल बोलते थे law of demand के बाद। law of demand भी किसने दिया? मार्शल ने। elasticity of demand भी किसने दिया? मार्शल ने। बहुत सारे कॉन्सेप्ट मार्शल के द्वारा दिए गए हैं। ओके, चलो जी, कौन कौन से फैक्टर को कांस्टेंट रखोगे? वो सारे प्राइस को छोड़कर। Demand स्केड्यूल ऐसी टेबल होती है जो प्राइस और demand में रिलेशन दिखाए। Demand कर्व एक ऐसा डायग्राम है, ऐसा कर्व है जो प्राइस और demand में रिलेशन दिखाए। ये डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है, नेगेटिव स्लोप होता है, बस इतना ही ध्यान रखना है। मार्केट demand कर्व सभी इंडिविजुअल demand कर्व का टोटल है, ठीक है। फिर आता है तुम्हारा जी, कहां गया मार्केट demand कर्व, ये रहा, मैंने बता दिया, ठीक है। मार्केट demand स्केड्यूल है ये, अलग अलग प्राइस पर सभी बायर्स यानी ऑल बायर्स की demand को टोटल करके दिखा रहे हैं। अब पॉइंट बनता है जो आपको करना है, law of demand के पीछे के कारण, रीजन, कॉजेस। भैया प्राइस बढ़ता है तो demand कम क्यों होती है? चलो तुमने बता दिया love sir, हम मान रहे हैं, हम मान रहे हैं कि प्राइस बढ़ता है तो demand कम होती है, ये law of demand है। लेकिन वाई, Why this कोलावेरिटी, <laughs> मतलब इसके बीच में कुछ तो बताओ। तो वो रीजन बताने को बोलते हैं कि वो law of demand के पीछे का रीजन है। जैसे कि मैं आपको बताना चाहता हूं, मैं धीरे धीरे करके बताता हूं, एक एक करके, ठीक है जी। देखो जी, यहाँ बहुत सारे पॉइंट बना देता हूं आपको ताकि मजा भी आने लगे। प्राइस के बढ़ने पे demand कम क्यों होती है, अगर मैंने ये साबित कर दिया तो law of demand के रीजंस आपको बता दिए। तो पहले बताऊंगा, मान लो आपकी इनकम की बात करते हैं, आपकी इनकम की बात करते हैं, चलो जी इनकम की बात करते हैं। आपकी इनकम सौ रुपए है, यानी ये आपकी वो इनकम है जो आप खर्च करना चाहते हो, ठीक है। आपकी जो इनकम, देखो यार क्या होता है, मैं आपको बताता हूं, इधर आओ। आपकी इनकम सौ रुपया है टोटल, इसमें से आप साठ रुपया खर्च करना चाहते हो, तो इस साठ रुपया को बोलेंगे आपकी रियल इनकम जो खर्च करना चाहते हो, और इसको ही बोलेंगे आपकी परचेजिंग पावर, आपकी खरीदने की शक्ति साठ रुपया ही है, समझ रहे हो, ये बोलेंगे। तो ठीक है जी, साठ रुपया आपकी खरीदने की शक्ति है। अब जो सामान आप खरीद रहे हो उसका प्राइस दस रुपए है, तो बताओ कितनी क्वांटिटी साठ रुपए में खरीद लोगे आप? छह क्वांटिटी खरीद लोगे। प्राइस दस रुपए है, साठ रुपए आप खर्च कर सकते हो, तो छह क्वांटिटी खरीद लोगे। लेकिन गलती से प्राइस बढ़कर बीस हो गया, आप क्वांटिटी कितनी खरीद पाओगे? आप साठ रुपए है, तीन क्वांटिटी आएगी, बीस की एक है, साठ की तीन हो गई। हाँ, तो यही होता है, प्राइस के बढ़ने पे आपकी demand कम हो गई, आप छह से तीन पे आ गए। छह से कितने पे आ गए? तीन पे आ गए। क्यों? क्योंकि आपकी खरीदने की जो शक्ति थी ना वो कम हो गई। पहले शक्ति छह यूनिट खरीदने की थी, औकात छह, अब औकात कम हो गई। खरीदने की शक्ति मतलब परचेजिंग पावर, परचेजिंग पावर मतलब आपकी रियल इनकम कम हो गई, ठीक है। तो पहला जो कारण है law of demand के पीछे उसे बोलते हैं इनकम इफेक्ट। क्या बोलते हैं? इनकम इफेक्ट। मतलब जब किसी चीज का प्राइस बढ़ता है तो आपकी खरीदने की शक्ति कम हो जाती है, और खरीदने की शक्ति इज रियल इनकम। तो इनकम इफेक्ट पहला रीजन है। दूसरा रीजन बताता हूं। मान लो आप कोई ऐसी कमोडिटी की बात कर रहे हो, उसी की बात कर रहे हैं जिसको मैं बोलूंगा, जिसके कुछ सब्सटीट्यूट्स भी अवेलेबल है। मान लो पेप्सी की बात कर रहे हो, पेप्सी का प्राइस दस रुपए है, ठीक है जी। गलती से पेप्सी का प्राइस बढ़ जाता है, गलती से क्यों बढ़ सकता है भाई, बीस रुपए की आ जाती है पेप्सी, ठीक है। तो आप इस पेप्सी की demand कम कर दोगे, पहले जितनी भी करती थे उससे कम demand कर दोगे। पता है क्यों? क्योंकि पेप्सी का प्राइस बढ़ने की वजह से आप कोका कोला या थम्स अप पे आ जाओगे।
इस वजह से पेप्सी कम खरीदोगे। तो राजे कोका कोला या थम्स अप क्या है? ये कोका कोला और थम्स अप पेप्सी के सब्स्टिट्यूट्स हैं। तो आप किसी चीज के प्राइस के बढ़ने की वजह से उसकी demand कम कर देते हो because of substitution effect. Substitution effect ध्यान रखना इस चीज को। जैसे कि मैं आपसे यहां पॉइंट बोलना चाहता हूं, देखो रीजन बताए थे ना, रीजन बता रहा था मैं आपको, तो मैंने एक बताया आपको इनकम इफेक्ट, दूसरा बताया सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट, दोनों को जोड़ दो तो प्राइस इफेक्ट बनता है। यानी किसी भी चीज का प्राइस बदलेगा तो आप उसकी demand बदल दोगे, या तो इनकम इफेक्ट की वजह से या सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट की वजह से, है ना। तो यहां पर पहले यही दिया हुआ है, रीजन दिए हुए हैं law of demand के। तो पहला है price effect of fall in price या फिर राइज इन प्राइस, जो भी है। तो पहला सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट हो गया। तो कंज्यूमर सब्स्टिट्यूट चीपर गुड्स, अगर किसी चीज का प्राइस महंगा हो जाता है तो लोग सस्ती गुड्स की तरफ शिफ्ट हो जाते हैं। इनकम इफेक्ट, जब किसी चीज का प्राइस कम हो जाता है तो आपकी परचेजिंग पावर बढ़ जाती है, और किसी चीज का प्राइस बढ़ जाएगा तो आपकी परचेजिंग पावर फुस हो जाएगी, मतलब रियल इनकम फुस हो जाएगी। तो उस वजह से आप कमोडिटी को कम या ज्यादा खरीदोगे। तो this is the case, okay. दूसरा बताता हूं आपको, प्राइस बढ़ने की वजह से demand कम इसलिए होती है क्योंकि प्राइस जब किसी का बढ़ जाएगा ना तो महंगी चीज के केस में न्यू कस्टमर्स नहीं पहुंचेंगे, नॉट अराइवल, और एग्जिस्टिंग कस्टमर तो वैसे ही कम खरीदेंगे। महंगी हो गई तो नए कस्टमर को मार्केट में आने से रोकेगी, और जो बने हुए कस्टमर से पुराने वो खुद कम खरीदेंगे। तो प्राइस बढ़ने से demand कम इसलिए होती है क्योंकि नए कस्टमर्स अराइव नहीं हो पाते, और प्राइस कम हो जाएगा तो demand बढ़ जाएगी। प्राइस कम होने से नए कस्टमर अराइव हो जाएंगे, पहुंच जाएंगे मार्केट में, ठीक है। ओके रिपोर्ट है। चलो जी, दूसरा रीजन थोड़ी देर में बताऊंगा। तीसरे पे आ जाते हैं, अराइवल ऑफ न्यू कंज्यूमर्स। अगर प्राइस कम हो जाएगा तो it will attract new consumers, वो आएंगे और माल खरीदेंगे। फिर चौथा दिया हुआ है डिफरेंट यूज। देखो जी, जिस कमोडिटी के डिफरेंट यूज होते हैं उसके बारे में बात की हुई है। जैसे कि मान लो दूध के बहुत सारे यूज हैं, दूध से आप छाछ बना सकते हो, दही बना सकते हो, सब्जी में इस्तेमाल हो सकता है, पनीर बना सकते हो, घी बना सकते हो, मक्खन बना सकते हो, एक्सेट्रा, चाय कॉफी सब बना सकते हो। दूध महंगा हो गया, उसकी demand कम क्यों होगी? उसकी demand कम इसलिए होगी क्योंकि जो उसके बहुत सारे इस्तेमाल है ना, तुम उसमें से कोई ना कोई यूज कट कर दोगे। जैसे कि बिजली महंगी हो गई तो तुम बिजली की demand कम कर दोगे, इलेक्ट्रिसिटी की demand कम कर दोगे। बिजली, मैं वो बिजली नहीं बोल रहा जो बिजली मतलब इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। तो <laughs> इलेक्ट्रिसिटी के बहुत सारे यूज होते हैं, डिफरेंट यूज होते हैं। पंखा भी चलता है, लाइट भी चलती है, गीजर भी चलता है, और बैटरी भी चार्ज होती है, वॉशिंग मशीन भी चल रही है, मिक्सी भी चल रही है रसोई के अंदर, बहुत सारे हो रही है। तो अगर इलेक्ट्रिसिटी महंगी हो गई तो आप लोग क्या करोगे, आपके सारे अलग अलग कमरों में एक एक टीवी लगा हुआ था, पापा बोलेंगे सारे बंदे अब एक ही कमरे में आके बैठ के टीवी देखो, अलग अलग कमरों में टीवी नहीं चलेगा, अलग अलग कम, कमरों में एसी नहीं चलेगा, पंखा नहीं चलेगा, एक जगह। तो बिजली की डिमांड भी, मतलब इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड भी कम हो जाएगी, क्योंकि जिसके बहुत सारे यूज हैं। अब जिसके बहुत सारे यूज नहीं है उसके साथ ऐसा नहीं हो सकता। इतनी बात हो गई। ये बीच बीच वाला लिखा था, ये utility maximising behaviour of consumer, ऐसा बोला है। वैसे तो देखो इसको यूनिट टू में एक्सप्लेन किया जाएगा, आप यहीं सुन लो मेरी बात इससे। ये बोलता है कि जैसे जैसे कोई चीज महंगी होती है ना, तो लोगों को लगता है उससे यूटिलिटी, उससे सेटिस्फैक्शन, अरे यार महंगा हो गया भाई, जी कच्चा सा हो जाता है, ठीक है ना। तो जो कंज्यूमर लाइक ऐसा बंदा है कि जिसका जी कच्चा हो जाता है, तो वो जब प्राइस कम हो जाएगा ना, जब चीज सस्ती होगी तो हाँ, खरीद ले खरीद ले खरीद ले, तो उसकी सेटिस्फेक्शन थोड़ी सी बढ़ जाएगी उसको खरीदने में। बस आधा रीजन बता रहा हूँ, पूरा प्रॉपर रीजन इसका यूनिट टू में बताऊंगा, अभी इतना ही समझो इसको, ठीक है ना। ठीक है, यानी एक लाइन लिखी है, लोग ज्यादा खरीदते हैं, buy more when price are lower due to diminishing marginal utility. उसको यूटिलिटी का मतलब ही नहीं पता अभी तो तुम यहाँ पर बस सोच लो उसका, आ, जब प्राइस कम हो रहा है तो उन्हें मजा सा आने लगता है, अरे यार ये ले लेते हैं, ले लेते हैं, सस्ती होगी ले ले, सस्ती होगी ले ले, वो रीजन है, ठीक है ना। ओके, मतलब सेटिस्फैक्शन सी उसकी थोड़ी सी इंक्रीज हो रही है, अंतरात्मा बोल रही है। फिर एक बड़ा इंपॉर्टेंट यहां पर दिया हुआ है topic, exception of the law of demand. राज्य एक्सेप्शन क्या होता है? एक्सेप्शन का मतलब ऐसे केस जहां पर law of demand काम नहीं करता, law of demand की बेइज्जती हो गई, काम ही नहीं करता, ऐसे को बोलेंगे exception of the law of demand. ये क्या एक्सेप्शन होते हैं? मतलब law of demand बोलता है ना प्राइस के बढ़ने पर डिमांड कम हो जाएगी, law of demand बोलता है प्राइस के कम होने पर डिमांड बढ़ जाएगी। लेकिन कुछ ऐसे केस होते हैं जहां पर ये बसूड़ी, ये रायता नहीं फैलता, मतलब ये बातें काम नहीं आती। ऐसे कौन से केस होते हैं? पहला, कॉन्स्पिकुअस गुड्स। कॉन्स्पिकुअस गुड्स का मतलब होता है महंगे आइटम, प्रेस्टीज के लिए जो खरीदे जाते हैं। ये आए थे ना वेबलेन वाले, मैं तो कह रहा हूं वेबलेन भी है और स्नोब भी है, दोनों ही है। ये क्या कहते हैं, जितना माल महंगा होगा हम उतना खरीदेंगे। जैसे कि डायमंड हो गया, जितना मर्जी महंगा हो जाए लोग खरीदते हैं, प्रेस्टीज वैल्यू होती है भाई। रोलेक्स हो गई, मेरे पास नहीं है इसलिए मैंने हाथ ऊपर नहीं किया भाई, ठीक है। तो स्टेटस के लिए, स्टेटस सिंबल वाली जो गुड्स होती है आप बोल सकते हो, कुछ गुड्स ऐसी हैं जो स्टेटस के लिए होती है, तो महंगे होंगे तो खरीदे जाएंगे, तो भाई फिर यहां पर law of demand काम नहीं करेगा, ठीक है जी। आगे आओ, गिफिन गुड्स के केस में law of demand काम नहीं करता। इवन गिफिन गुड्स के केस में प्राइस से पॉजिटिव रिलेशन हो जाता है, डिमांड कर्व वहां पर पॉजिटिवली स्लोप्ड होता है, बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आया भी हुआ है बहुत बार ये, ठीक है। फिर कॉन्स्पिकुअस नेसेसिटीज, यार ये कॉन्स्पिकुअस का मतलब तो महंगे आइटम होता है। हाँ महंगे आइटम होता है, कुछ महंगे आइटम ऐसे हैं जो आज हमारी जरूरत बन चुके हैं, इसके बिना रहते ही नहीं भाई हम। मोबाइल फोन सस्ता है क्या? महंगा है। घर में लगा हुआ एलईडी टीवी सस्ता है क्या? अरे महंगा है। इसके बिना रह पा रहे हैं क्या हम? नहीं रह पा रहे। तो कुछ ऐसे महंगे आइटम है जो लेने बहुत जरूरी हैं, इनका प्राइस बढ़ने के बाद भी घर में टीवी होता है, फोन महंगा होने के बाद भी घर में होता है। तो कुछ कॉन्सिपिकुअस, कुछ प्रेस्टीजियस, कुछ महंगी चीजें आज जरूरत बन चुकी है, नेसेसिटी बन चुकी है, उन्हें हमें खरीदना पड़ता है प्राइस बढ़ने के बाद भी। समझ रहे हो, उनकी बात हो रही है। जैसे कि टेलीविजन वगैरह, रेफ्रिजरेटर, फ्रिज की बात कर ली, आजकल तो एसी भी ऐसा ही हो रहा है। फिर कुछ फ्यूचर एक्सपेक्टेशन अबाउट प्राइस, यार ये पॉइंट तो फैक्टर अफेक्टिंग में भी था, ये पॉइंट यहां पर भी है, ये पॉइंट दोनों जगह है, लेकिन मतलब अलग है यहां पर उसका, समझ रहे हो, यहां पर मतलब है अलग है। ये बोलता है एंटीसिपेशन, एंटीसिपेशन का मतलब होता है एक्सपेक्टेशन। अगर तुम एक्सपेक्ट करते हो कि फ्यूचर का प्राइस इंक्रीज हो जाएगा, अगर तुम एक्सपेक्ट करते हो कि फ्यूचर में प्राइस इंक्रीज हो जाएगा, तो it may lead to increased demand even as current price rise. यानी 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 क्या बोल गया ये? ये बोल गया, देखो ढंग से समझाता हूं इसको मैं। फैक्टर अफेक्टिंग में क्या बोलता था, पीएफ का मतलब फ्यूचर प्राइस बढ़ेगा तो मैं अभी करंट demand, ये demand जो है वो करंट में बढ़ा दूंगा, ये फैक्टर अफेक्टिंग में बोलता था। अब बोल रहा है अगर तुम्हें उम्मीद है कि कल कोई माल महंगा हो जाएगा, फ्यूचर प्राइस बढ़ जाएगा, ठीक है, तो तुम करंट demand बढ़ा दोगे, फिर भी अगर उसका करंट प्राइस महंगा हो गया तो, जैसे कि कोई चीज अभी दस रुपए की है, तुम्हें लगता है कि कल वो बीस की हो जाएगी, कोई चीज दस की है, तुम्हें लगता है कि कल वो बीस की हो जाएगी, तो तुम आज उसकी demand बढ़ा दोगे। अगर उसका आज प्राइस दस से पंद्रह भी हो गया तो प्राइस बढ़ने के बाद भी तुम demand बढ़ाओगे। तो कभी-कभी सिचुएशन ऐसी पैदा हो जाती है कि कल पेट्रोल लग रहा है बहुत ज्यादा महंगा हो जाएगा, अभी थोड़ी देर में ही महंगा होना शुरू हो गया, तो अभी भी demand बढ़ा दूंगा क्योंकि महंगा हो रहा है तब भी demand बढ़ाऊंगा क्योंकि कल और ज्यादा महंगा हो जाएगा। ठीक है, रोक लेना अपने आप को जहां भी थक जाओ। ठीक है, अगला पॉइंट है जी incomplete information and irrational behaviour. जब बंदे को पूरी इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं होती किसी प्रोडक्ट के बारे में तो वो गड़बड़ी कर देता है। कई बार ऐसा शेयर मार्केट में होता है, शेयर मार्केट में बंदे को पता नहीं होता किस कमोडिटी पे कितना पैसा लगाना है, तो गलती से वो महंगी चीजें भी खरीद लेता है। ठीक है, उसको पता ही नहीं होता। ठीक है, ज-, वो शेयर मार्केट में ही होता है, ज्यादा लोग एक्सपर्ट नहीं है, तो कभी-कभी डॉक्टर के साथ भी होता है। इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन का मतलब कि बायर और सेलर दोनों को पूरा नहीं पता कर देता है ना। कभी डॉक्टर बोल देता है भाई हार्ट की सर्जरी होनी है, पांच लाख लगेंगे, अब तुम्हें क्या पता कि पांच लाख का क्या आइटम लगाएगा वो, नहीं, फिर भी तुम महंगा सामान खरीद लेते हो, है ना। मैक्रो economics में ये टॉपिक बहुत अच्छे से खोला जाता है पब्लिक फाइनेंस वाले चैप्टर में। इसमें मोरल हजार्ड और एडवर्स सिलेक्शन जैसी चीजें आती हैं। कभी कभी इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन, आपको नहीं पता गाड़ी कैसी है, गाड़ी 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 कैसी है, सेकेंड हैंड कार खरीदने जाते हो तो पता नहीं आपको गाड़ी कैसी है, तो आप कभी कभी उसको महंगे में खरीद लेते हो, तो वो वाली बात है, ठीक है। एक और लिखा है demand फॉर नेसेसरी, जो चीजें जिंदा रहने के लिए बहुत जरूरी है, जिंदा रहने के लिए जरूरी क्या होता है, जो जो जरूरी होता है उस चीज का प्राइस नहीं देखा जाता। प्यार का प्राइस देखा जाता है, धोखे का देखते हैं, दवाइयों का, फूड का, ऑक्सीजन का प्राइस नहीं देखा जाता। ये चीज खरीदनी पड़ती है चाहे महंगी भी हो जाए। स्पेकुलेटिव गुड्स, स्पेकुलेशन का मतलब सट्टा होता है, ऐसी चीजें जिस पर सट्टा लगाया जाता है, लोग उसको प्राइस बढ़ने के बाद भी खरीद लेते हैं। भाई सट्टा किस पर लगाया जाता है, मैं जुए की बात नहीं कर रहा, जुए को गैम्बलिंग बोलते हैं, जो लीगल चीज होती है उसको स्पेकुलेशन सट्टा बोलते हैं। आ, <clears throat> जैसे कि मान लो किसी कंपनी के शेयर बढ़ते जा रहे हैं दे दनादन, तो आप बढ़ते हुए प्राइस को भी तब भी आप उसको ज्यादा खरीद सकते हो, क्योंकि आपको लगता है अभी तो थोड़े से बढ़े हैं और बढ़ जाएंगे बाद में, खरीद ले भाई। और भी बहुत सारे अलग कारण होते हैं, बहुत सारे ऐसी चीजें हैं जिसकी वजह से law of demand फ्लॉप हो जाता है, मतलब फुस हो जाता है, ठीक है। तो change in factors like income, price of related good, taste, fashion can invalidate the inverse relationship between demand and price, ठीक है। ओके रिपोर्ट, आपको एक दिल की बात बताता हूं, अगर आपको पता होना चाहिए, law of demand प्राइस के बढ़ने पर demand के कम होने की बात बोलता है, प्राइस के कम होने पर demand के बढ़ने की बात बोलता है law of demand. यानी पहले कौन बदलेगा, प्राइस, फिर कौन बदलेगा, demand. असली जिंदगी में आओ इधर, इधर ये रही देखो असली जिंदगी। असली में क्या होता है, अगर demand पहले बढ़ गई तो जिस चीज की demand बढ़ती है उसका प्राइस भी बढ़ जाता है, होता ही नहीं होता? हाँ। अगर जिस चीज की demand कम है, लोग खरीदना ही नहीं चाहते, तो यार इसका प्राइस ही कम हो जाता है। ये छप्पर की बात है, ये law of demand की बात है। डिपेंड करता है पहले कौन बदलेगा, ठीक है ना। law of demand इसको नहीं बोलता, उसको बोलता है। ओके रिपोर्ट है। अब आपको और मोटी मोटी बात बताऊंगा, आपको इतना पता लग गया है कि प्राइस के बदलने ब, भाई प्राइस के बदलने से demand बदलती है, हाँ या ना, पता लग गया ना। तो देखो दोस्तों, अब आपको कॉन्सेप्ट पढ़ा रहा हूं मैं, जिसे बोलते हैं चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड, या फिर इसको बोल दो तुम प्यार से movement along Demand curve. ये कॉन्सेप्ट क्या बोलता है, अभी ढंग से समझना, ये law of demand से रिलेटेड है पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट, ये उसको और आगे तक तोड़ रहा है। law of demand क्या बोलता है, कहता है कि प्राइस अगर बढ़ गया, 10 से 20 हो गया मान लो, तो demand जो है कम हो जाएगी, 100 से 50 हो जाएगी। अच्छा, law of demand ये भी बोलता है कि प्राइस अगर मान लो कम हो गया 10 से 5, तो demand जो है वो बढ़ सकती है, 100 से 200 हो सकती है। law of demand इतनी बात बोलता है, बोलता है जी, ठीक है, बोलता है ना। इस चीज को मैं डायग्राम से भी दिखाता हूं। ये रहा law of demand का डायग्राम, मतलब demand कर्व बना रहा हूं। 10, मतलब कोई भी प्राइस है, ये ये वाला प्राइस मान लिया P1, इसको टक्कर मारो demand कर्व पे, देखो demand कितनी है, मान लो Q1 है, रंग बदलो, मान लो प्राइस अगर बढ़ गया, जैसे 10 से 20 हुआ है, तो प्राइस अगर P2 हो गया तो demand कम हो गई, रंग बदलो गुलाबी, प्राइस बढ़ा तो demand कम हो गई। मानते हो नहीं मानते हो? ऐसा होता है ना, इधर भी मानो फिर उधर मान रहे हो तो मान लो ये demand कर्व है सफेद रंग का, और यहाँ कोई मैं प्राइस मान लेता हूँ, <clears throat> कोई भी प्राइस P1 है मान लो, ये ओरिजिन का पॉइंट है, इस पे demand कितनी है, Q1 है। मैंने बोला गलती से अगर मान लो प्राइस जैसे 10 से 5 गिरा था तो P1 से P2 गिर गया, ऐसे गिर गया ना, तो इसको टक्कर मारो demand कर्व पे और नीचे लाइन, तो आपको साफ दिखाई दे रहा है कि प्राइस के कम होने से demand बढ़ चुकी है, Q2 तो आ चुकी है ना। देखो दोस्तों, demand बहुत सारी चीजों की वजह से बदलती है। 10 फैक्टर पढ़े ना, टिप्पर ए सी एन जी, बहुत सारी वजह से बदलती है। लेकिन demand जब सिर्फ प्राइस की वजह से बदले ना, तो उस बदलने को बोलते हैं चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड या फिर मूवमेंट अलोंग demand कर्व, ठीक है। और ये दो तरीके का होता है, सिर्फ प्राइस की वजह से demand बदलेगी, सिर्फ प्राइस, और कोई फैक्टर नहीं होना चाहिए, तो या तो demand बढ़ेगी या कम हो जाएगी। अगर प्राइस की वजह से demand बढ़ गई, जैसे यहां बढ़ गई, प्राइस फॉल हुआ, demand बढ़ गई, तो इस demand की बढ़ोतरी को बोलेंगे एक्सटेंशन ऑफ demand. एक्सटेंड होना, ज्यादा होना, एक्सपैंड होना, एक्सपेंशन या एक्सटेंशन कुछ भी बोल लो। और अगर प्राइस के बढ़ने की वजह से demand कम हो गई, demand में गिरावट आ गई, सिकुड़ गई है demand, demand के सिकुड़ने को, सिकुड़ने को इंग्लिश में बोलते हैं कॉन्ट्रैक्शन, कम हो गई है, ठीक है, तो this is called contraction of demand. और राज्य जब कॉन्ट्रैक्शन होता है ना, तब तुम कहानी सुनो। देखो जी, पहले प्राइस P1 था, demand इतनी थी, ये वाला पॉइंट था, प्राइस बढ़ गया, demand इतनी हो गई, ये वाला पॉइंट आ गया, तो demand कर्व के ऊपर जो पॉइंट है ना वो मूव हो गया, मूव, मूवमेंट, मूव वो क्रीम नहीं है, मूवमेंट वाला मूव हुआ है, ठीक है, मूव हो गया कहां, ऊपर। तो जब कॉन्ट्रैक्शन होता है तो पॉइंट ऊपर मूव हो जाता है demand कर्व के ऊपर, तो इसको अपवर्ड मूवमेंट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Upward movement. इसके ऊपर क्वेश्चन आ जाता है, upward movement along demand curve कब होता है? तब होता है जब प्राइस बढ़ रहा होता है।
है ना। Demand जब कम होगी तभी अपवर्ड मूवमेंट होगा। चलो जी, इस केस में पॉइंट नीचे उतर के आ गया, this is called downward movement along demand curve. यानी इतने सारे नाम है। तो पूरा पूरा ये समझ में आता है कि ये जो पूरा कॉन्सेप्ट है law of demand से रिलेटेड है। जब demand प्राइस की वजह से बदले तो उस बदलाव को बोलेंगे चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड, और वो बदलाव दो तरीके का हो सकता है, कॉन्ट्रैक्शन भी, एक्सटेंशन भी, ठीक है जी। लेकिन demand तो किसी और रीजन की वजह से ही बदल सकती है, हाँ? प्राइस को छोड़कर government policy, income, related goods, taste and preference, बहुत सारे रीजन हो सकते हैं ना। अगर demand किसी और वजह से बदल गई, यानी change in demand due to change in factors other than price, other than price, कौन से वाला प्राइस? वो भी प्राइस ऑफ ओन गुड, यानी पहले पहला जो प्राइस था, खुद गुड का प्राइस। इस गुड के प्राइस को छोड़कर अगर किसी और वजह से, किसी और फैक्टर की वजह से demand बदल गई तो इस चेंज इन demand को बोलेंगे क्या? सिर्फ चेंज इन demand ही बोलेंगे। यस, चेंज इन demand ही बोलेंगे सिर्फ। अच्छा, ऐसा नाम भी है क्या? जी हाँ, गौर से सुनो, गौर से सुनो राजा, गौर से, इधर बता रहा हूं। चेंज इन demand का कॉन्सेप्ट है, इसको हम शिफ्ट इन demand कर्व भी बोलते हैं, शिफ्ट इन demand कर्व। ये दो तरीके का होता है। अगर किसी फैक्टर की वजह से demand बढ़ गई तो उसको हम इंक्रीज इन demand बोलेंगे, अगर किसी फैक्टर की वजह से demand कम हो गई तो उसको हम डिक्रीज इन demand बोलेंगे। इंक्रीज इन demand की वजह से demand कर्व राइटवर्ड शिफ्ट हो जाएगा, करके दिखाऊंगा अभी, टेंशन मत लो। और डिक्रीज इन demand की वजह से demand कर्व लेफ्टवर्ड शिफ्ट हो जाएगा। कैसे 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 कैसे, ये सब करके दिखाऊंगा। मान लो, पहले तो टेबल बना दूं, किसी चीज का प्राइस नहीं बदला, बदल गए हो तुम, <laughs> प्राइस नहीं बदला, बदल गया कोई और फैक्टर, और demand 100 से 200 हो गई, तो ये इंक्रीज इन demand है। प्राइस को छोड़कर पता नहीं किस वजह से बदली होगी, वो वजह भी नहीं दिखाते हम टेबल में, ठीक है। अगर मान लो किसी चीज का प्राइस नहीं बदला, उसकी demand 100 से 50 हो गई, हो जाता है कभी कभी ऐसा, वो नहीं आई तो मोमोज नहीं खाए, वो आई थी तो मोमोज खाए थे, प्राइस तो कोई लेन देन नहीं, प्राइस तो उतना का उतना है, ठीक है। तो this is decrease in demand. चलो डायग्राम पे देख लो, अब रंग बदलेंगे। मान लो ये demand कर्व है, इधर भी बना रहे हैं, मान लो ये demand कर्व है, चलो जी सॉर्ट करो। मान लो कोई प्राइस है, दस रुपए का ही प्राइस है, इस पर तुम सौ मोमोज खाते थे, अब प्राइस बदला ही नहीं, लेकिन तुमने 100 की जगह 200 मोमोज खाने शुरू कर दिए। तो लाइन को ऊपर ले जाओ और देखो demand कर्व पैरेलल स्टैब्लिश करके देखोगे तो ये राइटवर्ड शिफ्ट हो चुका है और demand बढ़ चुकी है। इधर देखो 10 रुपये ही प्राइस था और तुम 100 मोमोज खाते थे, आज वो आई नहीं, प्राइस 10 रुपये ही है तो तुमने 50 मोमोज खाए हैं। यहाँ लाइन ले जाओ और ऐसे demand कर्व डाल दो, लेफ्टवर्ड शिफ्ट है, देखो हो गया काम। तो आ, अगर आपसे बात की जाए तो ये चेंज इन demand या शिफ्ट इन demand कर्व कहता है कि प्राइस को छोड़कर अगर किसी और वजह से demand इंक्रीज और डिक्रीज होती है तो वो चीज चेंज इन demand है। मैं थोड़ा क्लैरिटी भी आपको इस चीज के ऊपर दे देता हूं, डरने वाली बात नहीं है। ये लो जी, हाँ जी, ये एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन ऑफ demand दिखाया हुआ है दोस्तों। जब पॉइंट, हाँ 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 गुलाबी, जब पॉइंट ऊपर मूव कर जाए एक्सपेंशन, नीचे कर जाए कॉन्ट्रैक्शन। एक्सपेंशन को मैंने एक्सटेंशन लिखा था अभी, ठीक है। ऐसा प्राइस के बढ़ने पे होता है जब demand कम हो जाती है, है ना, demand कम हो जाती है, प्राइस बढ़ जाता है, तो ये पॉइंट ऊपर चला गया। अच्छा, तो ये एक्सपेंशन हुआ? नहीं नहीं, ये एक्सपेंशन नहीं हुआ यार, ठीक है, ये demand कम हो गई है प्राइस के बढ़ने पे, this is called contraction. उल्टा लिख दिया था, अच्छा हुआ क्रैक कर दिया भाई यहाँ पर। और जब प्राइस कम होने पे, यहां से ही कंपेयर करेंगे, demand बढ़ जाए तो this is called extension या फिर एक्सपेंशन, जो मर्जी बोल लो यार, एक्सपेंशन ऑफ demand. ठीक है जी, आगे बढ़ो। एक्सपेंशन ऑफ demand में क्या बोलते हैं कि जब प्राइस कम हुआ तो demand बढ़ जाती है, ये आ गया जी एक्सपेंशन ऑफ demand. चलो जी, कॉन्ट्रैक्शन ऑफ demand में जब प्राइस बढ़ जाता है तो demand कम हो जाती है, यही होता है ना, और पॉइंट ऊपर मूव कर गया यहां से यहां। चलो जी, इंक्रीज और डिक्रीज इन demand में, इंक्रीज इन demand में demand का राइटवर्ड शिफ्ट हो जाता है और डिक्रीज इन demand में demand का लेफ्टवर्ड शिफ्ट हो जाता है। यानी जब प्राइस कांस्टेंट रहे और demand कम हो जाए तो this is decrease in demand. ठीक है जी, इतने फैक्टर्स हो गए हैं तो कुल मिला के अब हमारा यहां पर demand का चैप्टर हो गया है। ठीक है, अब हमें दोस्तों चैप्टर स्टार्ट करना है, मतलब elasticity of demand. ठीक है, सही टाइम लगा है आपको आ, इस चैप्टर को करने के लिए, और सही टाइम ही लगना चाहिए, मतलब इतने टाइम में ये होना चाहिए था। लेकिन ये स्टार्ट करने से पहले आपको एक छोटी सी समरी बता देता हूं, आप प्लीज इसको ध्यान रखना। मैंने आपको बताया था law of demand के रीजन में प्राइस इफेक्ट, इनकम इफेक्ट और सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट का टोटल होता है। यार ये कॉन्सेप्ट दिया हुआ था दो इकोनॉमिस्ट ने, हिक्स एंड एलिन ने, ये आपसे पूछ सकता है। ठीक है, आ, इसके बारे में एक इंपॉर्टेंट चीज जस्ट आपको याद रखनी है इंफीरियर गुड्स के केस में। भैया इंफीरियर गुड्स का इनकम से नेगेटिव रिलेशन होता है। आप अमीर हो जाओगे तो इन घटिया चीजों को खरीदना बंद कर दोगे, और गरीब हो जाएगा बंदा तो घटिया चीजों को ज्यादा खरीदेगा, राइट। यहां पर देखो क्या होता है, यहां पर एक क्वेश्चन आता है, प्राइस के कम होने से इसकी demand बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी इंफीरियर गुड्स की? यार प्राइस का रिश्ता क्या होगा?
प्राइस का रिश्ता होगा क्या? तो डिपेंड करता है। देखो दोस्तों, आपको जो लिखना है आप ध्यान रखना, इनकम इफेक्ट अगर स्ट्रोंग हुआ सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट से तो, और इनकम इफेक्ट से स्ट्रॉन्ग अगर सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट हुआ तो, अलग-अलग बातें हैं। स्ट्रॉन्ग का मतलब यहां पर है आउटवे, इसको हटा दो, मैं वर्ड आपके लिए लिख रहा हूं, पेपर में लैंग्वेज आती है भैया। स्ट्रॉन्ग का मतलब है आउटवे, डरना नहीं है आपको लैंग्वेज से। अगर सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट ने इनकम इफेक्ट से कंपेयर करना है, अगर सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट ने इनकम इफेक्ट को बीट कर दिया तो प्राइस के कम होने पे इंफीरियर गुड की demand बढ़ जाएगी। Okay, point to be noted, आ सकता है पेपर में क्वेश्चन, डिफिकल्ट बनता है। और अगर इनकम इफेक्ट ने सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट को बीट कर दिया, ये आउटवे हो गया, तो प्राइस के कम होने पे demand बढ़ जाएगी और वाइस वर्सा भी पॉसिबल है। अगला टॉपिक, चलो इसको छोड़ो, इस पे इतना दिमाग मत लगाओ, आपको दिमाग लगाना है elasticity of demand पे। टॉपिक है राज्य elasticity of demand. अभी जो लिखा हुआ है वो सब बता दूंगा। Demand की इलास्टिसिटी, देखो demand है ना बहुत सारी चीजों की वजह से बदलती है, प्राइस की वजह से भी बदलती है और बहुत सारे फैक्टर्स हैं, मतलब बहुत सारी चीजों की वजह से बदलती है। तो मैं आपको सिंपल बताता हूं कि मैं मान लो इसको बोलता हूं ई पी शॉर्ट में, तो this is my price elasticity of demand actually. फिर धीरे धीरे बहुत सारी इलास्टिसिटी बताऊंगा, सिर्फ प्राइस elasticity of demand की बात कर रहा हूं मैं। मैं बोलता हूं कि प्राइस के बदलने की वजह से demand बदलती है, ओके है, ओके है, बिल्कुल ओके है, लेकिन प्राइस में जो बदलाव आएगा उसकी वजह से demand कितनी बदलेगी। फॉर एग्जांपल मैं बात करूं, ये राहुल है, ये कहता है कि प्राइस 10 से 20 हो गया तो मैं demand को 100 से 50 कर दूंगा। ये रमेश है, ये बोलता है अगर प्राइस 10 से 20 हुआ तो मैं इसी कमोडिटी की demand को 100 से 90 करूंगा। हर बंदे पे अलग है सिस्टम। तो जिसकी demand ज्यादा बदलेगी, जिसकी demand ज्यादा बदलेगी उसकी demand को ज्यादा इलास्टिक कहा जाएगा, जिसकी demand कम बदलेगी उसकी demand को लेस इलास्टिक कहा जाएगा, अगर कंपेयर करें एक दूसरे को। तो मैं यूं कहना चाहता हूं कि प्राइस के बदलने की वजह से demand में बदलाव जरूर आता है, और जो भी demand का रेस्पॉन्स होता है प्राइस को, कुछ ना कुछ रेस्पॉन्स तो होगा। देखो जैसे यहां रेस्पॉन्स कम है, कम चेंज है, यहां रेस्पॉन्स ज्यादा है, ज्यादा चेंज है, ये रेस्पॉन्स जीरो भी हो सकता है, लेकिन वो केस भी कराऊंगा। तो demand का प्राइस को रेस्पॉन्स देने की जो डिग्री है demand बदलेगी प्राइस की वजह से, तो demand कुछ ना कुछ तो रेस्पॉन्स दे रही है उसको, अरे मैं बदलूंगी तेरी वजह से, तो जो वो लचक है ना उसकी demand की, तो जो वो demand में बदलाव है ना उसको बोला जाता है elasticity of demand. यानी elasticity of demand को अगर मैं डिफाइन करूं तो elasticity of demand एक रेस्पॉन्सिवनेस है demand की due to change in price. तो it is the degree of responsiveness of demand due to change in price, that's it. ठीक है, और जरा ढंग से समझते हैं। मैं आपको एक लैंग्वेज बोलना सिखाता हूं, आपको सोचना है demand ज्यादा बदली तो बोलूंगा ज्यादा इलास्टिक, कम बदली तो बोलूंगा कम इलास्टिक। ज्यादा चेंज आया demand में तो मोर इलास्टिक, या सिर्फ इलास्टिक बोल दो चलेगा। अगर बहुत कम चेंज आया demand में तो आप उसको बोल देना लेस इलास्टिक, या फिर इन इलास्टिक भी बोल सकते हो अभी हाल फिलहाल के लिए, जब तक के लिए मैं आपको एक टॉपिक पढ़ा रहा हूं। मैं आपको ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स कराने वाला हूं जिसमें हम डिसाइड करेंगे कि demand ज्यादा इलास्टिक है या कम इलास्टिक है। ठीक है जी, तो पॉइंट ये बनता है आपका, इसे बोलते हैं determinants of price elasticity of demand. ठीक है जी, point number one, availability of substitutes. देखो जी, कुछ गुड्स ऐसी होती है जिसके ज्यादा सब्स्टिट्यूट अवेलेबल होते हैं, कुछ गुड्स ऐसी होती है जिसके कम सब्स्टिट्यूट अवेलेबल होते हैं। जिसके ज्यादा सब्स्टिट्यूट होंगे, जैसे कि कोल्ड ड्रिंक, थम्स अप के सब्स्टिट्यूट गिनने शुरू करो, पेप्सी है, कोक है, स्प्राइट है, मिरिंडा है, जी हाँ, सबको सबको सब्स्टिट्यूट मानेंगे। तो अगर यहां पर थम्स अप महंगी हो जाती है तो आप किसी दूसरे गुड पे आसानी से स्विच कर सकते हो, है ना। तो जब ज्यादा सब्स्टिट्यूट होते हैं तो demand भी जल्दी बदल जाती है। अगर तुम एक ऐसी चीज की बात कर रहे हो जिसके सब्स्टिट्यूट कम है या ना के बराबर है, फॉर एग्जाम्पल आपसे अगर मैं बात करूं, आपकी कार है, कार के अंदर पेट्रोल डलता है, मतलब वो सीएनजी से नहीं चलती, डीजल से नहीं चलती, तो आपके पास तो पेट्रोल का सब्स्टिट्यूट ही नहीं बचा। पानी है, पानी का सब्स्टिट्यूट नहीं है, दवाई है, लाइफ सेविंग ड्रग बहुत इंपॉर्टेंट है, उसका सब्स्टिट्यूट नहीं है, ऑक्सीजन का सब्स्टिट्यूट नहीं है। तो जिनके सब्स्टिट्यूट बहुत कम है या नहीं है उनकी demand को आप बदल नहीं सकते, चाहे कितनी भी महंगी हो जाए। लेकिन जिनके सब्स्टिट्यूट अवेलेबल है उनकी demand को आप बदल दोगे, है ना। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि जितने ज्यादा सब्स्टिट्यूट demand उतनी ज्यादा इलास्टिक, जितने कम सब्स्टिट्यूट demand उतनी कम इलास्टिक। तो यहां लिखा हुआ है मोर सब्स्टिट्यूट ग्रेटर इलास्टिसिटी और less substitute less elasticity, example लिखे हुए हैं। ठीक है जी, मैं आपको एक एक करके इसको और अच्छे से बताता हूं। देखो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूंगा यहां पर नंबर ऑफ यूज के बारे में। कुछ गुड्स ऐसी हैं जिसके बहुत कम यूज हैं, कुछ गुड्स ऐसी हैं जिसके बहुत ज्यादा यूज हैं। जैसे कि मैं बात करूं मिल्क, दूध, मिल्क से बहुत कुछ बन सकता है, चाय, कॉफी, सब्जी, पनीर, लस्सी, छाछ। जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी के बहुत ज्यादा यूज हैं, आप गीजर चला सकते हो, माइक्रोवेव चला सकते हो, टीवी चला सकते हो, फोन चार्ज कर सकते हो, आप बहुत सारे यूज में ला सकते हो इलेक्ट्रिसिटी को। ठीक है जी, लेकिन यहां बुक के हिसाब से बात की जाए तो बटर एक ऐसी चीज है जिसका एक ही इस्तेमाल है, खाने में सिर्फ, खाने में सिर्फ। तो दोस्तों जिसके ज्यादा यूज हैं, अगर ये महंगी हो गई तो इसकी डिमांड को तुम जल्दी गिरा दोगे, क्योंकि बहुत सारे यूज है ना। अब घर वाले कहेंगे एक ही कमरे में बैठ के टीवी देखो, डिमांड कम कर दोगे, मतलब यूजेस इसके कट डाउन कर दोगे। है तो बहुत जरूरी चीज यार ये, लेकिन कंपेयर किया जाए तो इन चीजों के जिसके तुम यूजेस बहुत सारे हैं उसके यूज कट कर दोगे। अब मैं बोलूं पेट्रोल, पेट्रोल का एक ही यूज है यार, तुम क्या यूज कट करोगे, समझ रहे हो? अब घर में आग लगाने के लिए मत बोलना किसी का, ठीक है ना। तो जिसकी ज्यादा यूज होते हैं उसकी इलास्टिसिटी भी ज्यादा होती है, ईपी ज्यादा होती है, समझ रहे हो। चलो जी अगले पॉइंट के बारे में बात कर लेता हूं, पढ़ाऊंगा धीरे धीरे, कोई बात नहीं। जो तुम्हारा बजट है, तुम घर के अंदर कुछ ना कुछ पैसा खर्च करते हो, जो भी टोटल एक्सपेंडिचर है, तो कुछ पैसा आप उन चीजों पे खर्च करते हो जो बहुत सस्ती हैं, लो प्राइस, जैसे कि शर्ट का बटन हो गया आपका, सुई हो गई किसी पे चुभाने के लिए, है, माचिस हो गई दुनिया में आग लगाने के लिए, इन चीजों में बहुत कम खर्चा आता है। लेकिन जो लग्जरी आइटम्स आप खरीदते हो इन पे बहुत ज्यादा खर्चा आता है। तो दोस्तों अगर बीएमडब्ल्यू कार 50 लाख से 70 लाख की हो जाएगी तो बंदे की टाटा फीस हो जाएगी, वो नहीं खरीदेगा। लेकिन अगर सुई एक रुपए से दो रुपए की हो जाएगी, डबल हो जाए, तो भी बंदा उसको खरीदेगा। इसकी डिमांड कम चेंज होती है, तो इसकी डिमांड भी लेस इलास्टिक होती है। इसकी डिमांड ज्यादा इलास्टिक होती है, जल्दी बदल जाएगी, ठीक है। बात समझनी पड़ेगी आपको, ठीक है। और आपको बताऊं मैं, आ, यहां पर पॉइंट देख लो फिर, आ, ये पोजीशन ऑफ कंज्यूमर बजट है, इसके अंदर वही बात मैं बोल रहा हूं, जो चीजें बहुत महंगी होती है उनकी डिमांड ज्यादा इलास्टिक होती है। फिर नेचर ऑफ नीड की बात कर लेते हैं, यानी मैं अगर बात करूं आपसे नेचर ऑफ प्रोडक्ट के बारे में, ढंग से एक्सप्लेन करके बताऊंगा। कॉमोडिटी का नेचर दो पार्ट में क्लासिफाई हो सकता है, एक होती है बहुत जरूरतमंद चीजें, एसेंशियल गुड्स, एक होती है लग्जरी आइटम्स। फिर से वही बात आएगी, जो जरूरतमंद चीजें हैं जैसे कि पानी, ऑक्सीजन, लाइफ सेविंग ड्रग्स, फिर से वही एग्जांपल आ रहे हैं, इनकी डिमांड चेंज नहीं होती भाई। कोई पूछ ले पानी की डिमांड चेंज क्यों नहीं होती, एक तो भाई वो एसेंशियल है, दूसरा उसके सब्सटीट्यूट्स भी बहुत कम है, ठीक है, तीसरा और भी रीजन आएंगे आप देखोगे। लग्जरी गुड्स की डिमांड चेंज हो जाएगी क्योंकि जीने के लिए जरूरी नहीं है, इसमें कार, एसी वगैरह सब एग्जांपल आ सकते हैं, ठीक है जी। एक और पॉइंट ले लो भाई, अगला है टाइम पीरियड। टाइम पीरियड को दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, एक होता है शॉर्ट रन, एक होता है लॉन्ग रन। कहते हैं शॉर्ट रन मतलब सडनली, जल्दी से, जल्दी से किसी चीज की डिमांड चेंज नहीं हो सकती। तुम्हारे घर मेहमान आ गए, नमकीन बिस्किट खिलाने पड़ेंगे चाहे कितने महंगे हो गए हो।
लेकिन जब महंगे हो गए पता लग गया तो आगे से ध्यान रखना पड़ेगा, यार नमकीन बिस्किट महंगे हैं और अब की मेहमान आएंगे तो कुछ और ही खिलाएंगे, ठीक है, या कम खिलाएंगे। अगर घर में शादी होनी है तो मिठाई बनेगी बनेगी, चाहे चीनी कितनी महंगी हो गई हो, लेकिन लंबे टाइम में ध्यान रखोगे यार चीनी महंगी हो गई है, कम इस्तेमाल करो, फीकी चाय पी लो भाई। तो ऐसा ही होता है टाइम पीरियड का। अगर मैं देखूं तो शॉर्ट रन में तुम demand नहीं चेंज कर पाते, शॉर्ट रन में demand नहीं चेंज करोगे तो इनइलास्टिक demand हो जाएगी। लॉन्ग रन में तुम्हें चेंज करनी पड़ेगी, आइटम महंगा हो चुका है, आप फूक फूक के कदम रखोगे, demand ज्यादा इलास्टिक हो जाएगी, समझ रहे हो? तो भैया ये पॉइंट्स यहां पर दिए हुए हैं। अगला लो जी, नंबर ऑफ यूज मैंने बता दिया, टाइम पीरियड मैंने बता दिया, कंज्यूमर की हैबिट। अगर कोई बंदा किसी प्रोडक्ट के लिए हैबिचुअल हो जाए, नशेड़ी हो जाए, शराबी हो जाए, चरसी हो जाए, वो उसकी demand को नहीं बदलेगा, तो हर तरीके से demand लेस इलास्टिक होगी, लेस प्राइस इलास्टिक बोल लो या सिर्फ लेस इलास्टिक बोल लो। आगे बात करते हैं टाइड demand के बारे में। कुछ गुड्स ऐसी है जैसे कि कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स होती हैं, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स है, एग्जांपल दिए हुए यहां पर। आपका प्रिंटर जो कंप्यूटर के साथ अटैच होता है उसमें डलने वाली इंक, इंक को बोलते हैं कार्ट्रिज। अगर प्रिंटर के अंदर इंक नहीं है तो प्रिंटर किसी काम का नहीं है, नहीं है ना? तो कितना भी इंक का प्राइस बढ़ जाए आपको इंक परचेज करनी पड़ेगी, वरना तुम्हारा प्रिंटर खराब हो जाएगा, प्रिंटर किसी काम का नहीं रहेगा, ठीक है। तो यहां पर जो टाइड demand होती है, मतलब जो जुड़ी हुई demand होती है, बंधी हुई demand होती है, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स वाले केस जैसी बात हो रही है, तो उनकी demand चेंज नहीं हो सकती भैया, क्योंकि दो चीजें तो हैं तुम्हारे पास, तो तुमने एक ले रखी है तो दूसरे का रेट कितना भी चेंज हो जाए आपको वो लेना ही पड़ेगा, ठीक है। ओके रिपोर्ट है। एक फैक्टर आता है प्राइस रेंज, ये बोलता है बहुत ज्यादा महंगी चीजों की demand नहीं बदलती, डायमंड तो खरीदा ही जाता है भाई, और बहुत सस्ती चीजों की demand भी नहीं बदलती, बहुत सस्ती चीजें भी खरीदी जाती हैं। Demand बदलती है मीडियम रेंज वाली चीजों की, ठीक है। अमीर लोग अपना सामान खरीदते रहेंगे, गरीब लोग जिंदा रहने के लिए अपना सामान खरीदते रहेंगे, आपाधापी बीच मिडल रेंज में मचती है। तो यहां पर एक फैक्टर है प्राइस रेंज, कहता है वेरी हाई और लो प्राइस गुड्स की demand नहीं बदलती, इनइलास्टिक है। मिडल रेंज गुड्स की demand बदलती है, वो इलास्टिक होती है। अगला है minor complementary items. Minor complementary items का मतलब हो गया कि ऐसी चीजें जो कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स तो बन रही हो लेकिन उसमें एक बहुत महंगी हो, एक बहुत सस्ती चीज हो। जैसे कि बोल रहा है demand for cheap complementary items for costlier product tends to be inelastic. Tied demand की तरह पूरा पूरा हो गया। जैसे कि <clears throat> बोल रहा है कि एक चीज बहुत महंगी है, एक चीज बहुत सस्ती है, तुम्हारे पास एक करोड़ की कार है और पेट्रोल चाहे पांच सौ रुपए लीटर हो जाए, आपको पेट्रोल डलवाते हुए शर्म नहीं आएगी, उसके अंदर डलवाना ही पड़ेगा। तो टाइड demand की तरह हो गया वहां पर, जैसे वहां demand इनइलास्टिक थी, यहां पर भी demand इनइलास्टिक ही रहेगी, ठीक है ना। सेम पॉइंट, पता नहीं क्यों इसने यहां पर इसको इंट्रोड्यूस किया। इसके आगे दोस्तों ये टॉपिक दूसरा है, Income elasticity of demand का टॉपिक शुरू हो रहा है, इसको मैं बाद में कराऊंगा, ठीक है। पहले मैंने आपको फैक्टर अफेक्टिंग demand कराए हैं, मतलब factor affecting elasticity of demand, तो प्लीज ध्यान रखना कि फैक्टर अफेक्टिंग demand अलग चीज है, factor affecting elasticity of demand अलग चीज है। तो अब आते हैं मेन मुद्दे की बात पे, आपको बताता हूं। देखो जी, देखिए जी, देखिए देखिए जी, आपको types of elasticity of demand पढ़ने हैं। नंबर वन पे आप पढ़ोगे price elasticity of demand, okay. Number two पे आप पढ़ोगे, इसको लिख देता हूं income elasticity of demand, elasticity के लिए आई लिख दिया, आई का मतलब इनकम। आप पढ़ोगे इलास्टिसिटी क्रॉस, आएगी चीज तो बताऊंगा। आप पढ़ोगे एडवर्टीजमेंट इलास्टिसिटी, ई का मतलब इलास्टिसिटी है, ये प्राइस, ये इनकम, ये क्रॉस और ये एडवर्टीजमेंट, ए का मतलब एडवर्टीजमेंट। चार तरीके की आपको इलास्टिसिटी पढ़नी है। नंबर वन टारगेट करते हैं प्राइस इलास्टिसिटी को, इसको टारगेट करते हैं दोस्तों, इसको टारगेट करते हैं। इसके बारे में आपको क्विक रिवीजन सी दे दूंगा आपको मैं, ध्यान रखना इस चीज को। लो जी, नंबर वन पे देखो जी, सबसे पहले आपको बताऊंगा टाइप्स या फिर degrees of price elasticity of demand. ये पांच तरीके की होती है, जरा ढंग से समझना। एक होती है यूनिट इलास्टिक, एक होती है सिर्फ इलास्टिक, इसको मोर इलास्टिक भी बोल सकते हो, unit elastic demand, more elastic demand. और एक होती है इन इलास्टिक, या फिर इसको लेस इलास्टिक बोल लो तो कोई बुरा नहीं मानेगा। एक होती है परफेक्टली इलास्टिक demand, एक होती है परफेक्टली इनइलास्टिक demand. पांच तरीके की इलास्टिसिटी होती है। इन सभी इलास्टिसिटी में demand कर्व अलग अलग तरीके से बनता है। दोस्तों आगे आप न्यूमेरिकल क्वेश्चन इसमें आते हैं, न्यूमेरिकल क्वेश्चन कैसे सॉल्व करते हैं वो सीखोगे तो आप इसकी वैल्यू निकालोगे प्राइस इलास्टिसिटी की। अगर इसकी वैल्यू वन आती है तो बोलोगे demand यूनिट इलास्टिक है। इसकी वैल्यू वन से ज्यादा आती है तो बोलोगे मोर देन यूनिट इलास्टिक है। वन से कम आती है तो बोलोगे लेस देन यूनिट इलास्टिक है। और अगर इन्फिनिटी इसकी वैल्यू आ जाती है तो आप बोलोगे परफेक्टली इलास्टिक है। इसकी वैल्यू अगर जीरो आती है तो आप बोलोगे परफेक्टली इनइलास्टिक है। वो जब सॉल्व करेंगे तब देखेंगे उसको। और इन सभी चक्करों में demand कर्व की शेप अलग अलग हो जाती है थोड़ी सी। इसमें देखते हैं, परफेक्टली इनइलास्टिक में ऐसी हो जाती है, परफेक्टली इलास्टिक में ऐसी हो जाती है, और सिर्फ इनइलास्टिक है तो थोड़ी सी ऐसी है स्टीपर, सिर्फ इलास्टिक है तो थोड़ी सी ऐसी लेटी हुई है, और सिर्फ यूनिट इलास्टिक है तो ना ज्यादा लेटी हुई है ना ज्यादा खड़ी हुई है, ऐसा है। अब इन सब में क्या क्या डिफरेंसेस हैं वो चीज थोड़ा सा काउंट कर लेते हैं। देखो जी, demand का परफेक्टली इनइलास्टिक होने का मतलब है कि demand नहीं बदलेगी भाई, परफेक्ट तौर पे बोल रहा है नहीं बदलेगी, जितना मर्जी प्राइस ऊपर नीचे कर दो, पानी पीना ही है, नहीं बदलेगी, ऑक्सीजन लेनी है नहीं बदलेगी। तो यहां पर यह बोलना चाहता है प्राइस चाहे 10 से 20 जितना मर्जी हो जाए, जितनी क्वांटिटी पहले ले रहे थे उतनी अब भी लेंगे। यानी ये अगर मैं डिमांड कर्व बना दूं, यहाँ यूनिट 100 है तो प्राइस P1 हो या और बढ़ जाए या और बढ़ जाए, जितना मर्जी बढ़ता रहे, कोई मतलब नहीं है। इधर बोल रही है कि प्राइस तो बदला नहीं, बदल गए हो तुम, यानी प्राइस में चेंज नहीं आया। कभी कभी हम फ्री फंड में डिमांड बढ़ा देते हैं, है ना। तो ऐसा डिमांड कर्व क्या बोलता है, कहता है मान लो प्राइस 10 रुपए है यार, ये डिमांड पहले इतनी थी लेकिन जबरदस्ती हमने बढ़ा दी है डिमांड, समझे। और इन तीनों को एक्सप्लेन करने के लिए आगे मुझे इसके मेथड्स बताने हैं दोस्तों। इसको ना कैलकुलेट करना है, ठीक है। जो प्राइस इलास्टिसिटी है ना, मेथड्स ऑफ कैलकुलेटिंग या फिर लिख दो आप मेजरिंग प्राइस इलास्टिसिटी। हमारे पास इसके लिए मेथड्स हैं। पहले मेथड को बोलते हैं परसेंटेज मेथड, इस मेथड को प्रोपोर्शनेट मेथड भी बोलते हैं। दूसरे मेथड को बोलेंगे पॉइंट मेथड, तीसरे को बोलेंगे ज्योमेट्रिक मेथड, चौथे को बोलेंगे आर्क इलास्टिसिटी मेथड, पांचवें को बोलेंगे, देख रहे हो कितने सारे मेथड है, टोटल एक्सपेंडिचर मेथड। तो इन सब मेथड की हेल्प से ये कैसे कैलकुलेट होती है ये देखना है आपको, ठीक है। सबसे पहले परसेंटेज मेथड की बात कर रहा हूं, कोई बुरा नहीं मानेगा, सीधा सीधा चल ले बाबा। देखो जी, यहां से elasticity of demand का हमारा टॉपिक चालू था, इधर उसकी डेफिनेशन लिखी है, यहाँ कितनी टाइप्स करनी है आपको, पहली प्राइस इलास्टिसिटी, दूसरी क्रॉस, तीसरी इनकम, और चौथे नंबर की एडवर्टीजमेंट, पांचवें नंबर की इलास्टिसिटी ऑफ सब्स्टिट्यूशन या फिर क्रॉस इलास्टिसिटी इसको बोल सकते हो, क्रॉस इलास्टिसिटी ये भी इसका नाम है, ठीक है। तो सबसे पहले फोकस करेंगे प्राइस इलास्टिसिटी पे। इसकी कैलकुलेशन होती है, ये रहा फॉर्मूला। प्राइस इलास्टिसिटी कैलकुलेट होता है percentage change in quantity demanded upon percentage change in price वाले फॉर्मूले से, ठीक है जी। तो इसको कैसे, अब बात आएगी ये ऊपर वाली चीज कैसे कैलकुलेट होगी, तो ऊपर वाली चीज को कैलकुलेट करने का formula change in quantity, change in quantity upon पुरानी क्वांटिटी मल्टीप्लाइड बाय 100 लिखेंगे, और नीचे वाले को कैलकुलेट करेंगे चेंज इन प्राइस अपॉन पुराना प्राइस मल्टीप्लाइड बाय 100। तो ये 100 से 100 कट जाएगा और बाद में ये फॉर्मूला एडजस्ट होके ऐसा हो जाता है, delta Q upon delta P multiplied by पुराना प्राइस अपॉन पुरानी क्वांटिटी, ऐसा हो जाता है, ठीक है। इसने भी यही लिखा है, डेल्टा क्यू अपॉन क्यू है ना, तो change in quantity upon original quantity, ऐसे लिखा है। अब तुम बोलोगे सर क्या कर रहे हो यार, क्या कर रहे हो सर, सर क्या कर रहे हो बाबा, बाबा क्या कर रहे हो। देखो जी, पेपर में क्वेश्चन आएगा, आपको लिखा होगा मान लो प्राइस 10 से 20 हो गया तो demand 100 से 50 हो गई, अब इलास्टिसिटी निकाल दो। तो आप बोलोगे ये पुराना प्राइस है, इसको ओरिजिनल प्राइस बोल दो या इनिशियल प्राइस बोल दो या ओल्ड प्राइस बोल दो। ये नया प्राइस है, ये पुरानी क्वांटिटी, ये नई क्वांटिटी, दोनों क्वांटिटी के बीच के गैप को बोलते हैं डेल्टा क्यू। 100 और 50 का गैप है 50, दोनों प्राइस के बीच के गैप को बोलते हैं डेल्टा क्यू, इन दोनों के प्राइस के बीच का गैप है 10, ठीक है। प्लस माइनस का साइन यहां पर इग्नोर करना है, ओके। फिर आप यहां पर फॉर्मूला लगाते हो इलास्टिसिटी का, तो क्या होता है, percentage change in quantity demanded upon percentage change in price. तो आप ये percentage change in quantity delta Q upon Q one multiplied by hundred करके निकालोगे, फिर ये निकालोगे delta P upon P one multiplied by hundred करके, इन वैल्यूज को यहां यहां पुट करोगे और आपका आंसर आएगा, ठीक है। तो इट्स बेटर कि आप थोड़ा मैथमेटिकल गेम खेलें, ये 100 से 100 क्रॉस करें और ये delta Q upon Q one लिखा है, अपॉन में delta P upon P one बन गया। इसको दोबारा लिखो, delta Q upon Q one ऐसा का ऐसा लिख दिया। अब ये बड़े वाला अपॉन का निशान हटा के मैं इसको मल्टीप्लाई करता हूं तो ये पलटी मार जाते हैं, ये ऊपर आ जाएगा पी वन, डेल्टा पी नीचे आ जाएगा। फिर और सुंदर लिखने के लिए delta Q upon delta P लिख दिया, P one upon Q one लिख दिया, ये फॉर्मूला लिख देते हैं। और हमेशा माइनस का निशान लगाए रखो, इस निशान से कोई फर्क नहीं पड़ता, ये निशान साथ में जुड़ा रहेगा, इस निशान से कोई फर्क नहीं पड़ता, ये मैथ्स का निशान नहीं है, ये प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ फॉर्मूले से पहले का माइनस का निशान है, जो ये बताता है कि प्राइस और demand के बीच में रिश्ता जो होता है ना वो नेगेटिव होता है, माइनस का रिश्ता होता है। चलो जी, इसी फॉर्मूले से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दूं। इलास्टिसिटी का फॉर्मूला, माइनस का निशान लगाए रखो। सबसे पहले लिखूंगा डेल्टा क्यू कितना है 50, अपॉन में लिखूंगा डेल्टा पी कितना है 10, मल्टीप्लाइड बाय पुराना प्राइस कितना है 10, अपॉन पुरानी क्वांटिटी कितनी है 100। काटा पीटी करो नीले रंग से, जीरो से जीरो गई, जीरो से जीरो गई, पांच बटे दस यानी एक बटे दो, माइनस जीरो पॉइंट फाइव। आप सिर्फ समझो ये जीरो पॉइंट फाइव है, इसको रीड ही मत करो। तो इसका मतलब ये कि ये जो जीरो पॉइंट फाइव है वो कौन सी कैटेगरी में आ रहा है? अभी मैंने आपको बहुत सारी कैटेगरी बताई थी ना, ये रही। वो जो जीरो पॉइंट फाइव है वो इस वाली कैटेगरी में आ रहा है, इन इलास्टिक demand हो गई वहां पर, ठीक है, ओके रिपोर्ट है। तो ये छोटा सा फॉर्मूला बेचारा सा बनाया हुआ है, आ, elasticity delta Q upon Q, P upon delta P, यानी ये पी वन है ये क्यू वन है, और ऐसे करके बना दिया। माइनस का निशान लगाए रखो, कोई फर्क नहीं पड़ता, तो नेगेटिव साइन से कोई फर्क नहीं पड़ता, आप सिर्फ मैग्नीट्यूड पे फोकस करोगे, इग्नोर करोगे नेगेटिव साइन को, ठीक है। ये नेगेटिव साइन क्या दिखाता है? ये दिखाता है प्राइस बढ़ेगा तो demand कम होगी, law of demand को इलस्ट्रेट करता है यहाँ पर, इसके बीच में नेगेटिव रिलेशन है, बस इतना ही बोलता है, ठीक है, डरने वाली बात नहीं है।
ओके रिपोर्ट है। चलो जी, तो अब मैं पुराने वाले फॉर्मूले पे दोबारा आता हूं और बाबा आपके लिए बात करता हूं, यानी आप ये देखो जी, यहां देख लो, इलास्टिसिटी का formula percentage change in quantity demanded होता है, ऐसे लिखा होता है परसेंटेज चेंज इन प्राइस। मैं आपसे पूछता हूं percentage change in quantity demanded और परसेंटेज चेंज इन प्राइस में अगर कंपेयर किया जाए तो, अब देखना जरा, अब तुम्हें तिलिस्मी हरकतें दिखाता हूं। पेपर में आने वाला क्वेश्चन, पेपर में बोल दिया बाबा ऊपर भी वैल्यू टेन है नीचे भी वैल्यू टेन है, तो आंसर कितना आएगा वन। तो बोलते हैं कि percentage change in quantity demanded अगर बराबर है परसेंटेज चेंज इन प्राइस के तो इलास्टिसिटी वन आएगी, ये ध्यान रखना। ओके ठीक है जी, तो मैं अपने वाले उस डायग्राम में पुट कर देता हूं। इधर यूनिट इलास्टिक demand तब होती है जब percentage change in quantity demanded is equal to percentage change in price होगी। बाकी दो फिल नहीं करूंगा, सिखा दूंगा, फिल आपको करना है नोट्स डाउनलोड करने के बाद। ठीक है जी, चलो जी, लो जी भैया। लेकिन दोस्तों अगर ऊपर 20 लिखा हो और नीचे 10 लिखा हो तो आंसर दो आएगा, यस आएगा। ऊपर ज्यादा लिखा हो नीचे कम लिखा हो तो आंसर एक से ज्यादा ही आता है। तो बोलेंगे अगर ये ज्यादा है यानी ये आइटम ज्यादा है ये आइटम कम है, तो हमेशा हमारा आंसर एक से ज्यादा आएगा, तो प्राइस इलास्टिसिटी मोर देन वन होगी, इलास्टिक demand बोलते हैं। और इसके अपोजिट अगर मान लो ऊपर लिखा होता पांच नीचे लिखा होता दस, तो आंसर 0.5 आता। कैलकुलेटर यूज करना अलाउड है economics के पेपर में भी। तो ये कम है ये ज्यादा है, तो जब percentage change in price is more than percentage change in quantity demanded होता है तो हमारी इलास्टिसिटी हमेशा एक से कम आती है। अब एक मुद्दे की क्लास बच्चे को चिढ़ाने के लिए मॉड्यूल वालों ने बोला x की इलास्टिसिटी माइनस थ्री है, y की इलास्टिसिटी माइनस टू है, बताओ जी दोनों में से ज्यादा इलास्टिक कौन है? तो love sir ने बोला है पहले तो माइनस वाले निशान को इग्नोर करो, हटा दो इस निशान को, हटाओ इसको। X की तीन है y की दो है, तो बोलेंगे x ज्यादा इलास्टिक है y से। माइनस को इग्नोर करना है भाई, माइनस को इग्नोर करना है। लेकिन अब तुम्हें कोई क्वेश्चन दिया हुआ है, पेपर में क्वेश्चन दिया हुआ है और उस क्वेश्चन का आंसर आपका आ गया 0.5। ऑप्शन दिए हुए हैं आपको, एक दिया है माइनस जीरो पॉइंट फाइव, दूसरा दिया है सिर्फ 0.5। तो आप क्या आंसर लिखोगे? बाबा जो माइनस में दिया हो उसको लिखना, आंसर में तो हम इग्नोर करते हैं लेकिन जो गिवन हो उसको लिखना, और ये ना होता तो फिर इसको ठीक कर देते। ऑप्शन तो और भी होंगे, मैं सही वाली बात बता रहा था आपको। ठीक है जी, ये तो पहला मेथड हो गया जी। ठीक है जी, हो गया जी, पहला मेथड हो गया। दूसरा मेथड थोड़ा सा मैथ्स को फॉलो करता है, this is the point elasticity method. ये कहता है कि मैं बहुत स्पेशल हूं, मैं सिर्फ तब यूज में आता हूं जब प्राइस में बहुत कम चेंज होता है। मॉडल में क्वेश्चन भी दिया हुआ है, अगर एक कार का प्राइस पांच लाख से बढ़कर सौ रुपये बढ़कर पांच लाख सौ रुपये हो गया, तो यहां पर कौन सा इलास्टिसिटी का मेथड निकालना चाहिए, मतलब किस मेथड से इलास्टिसिटी को कैलकुलेट करना चाहिए, तो पॉइंट इलास्टिसिटी से कैलकुलेट करेंगे। ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आ, आ, ये मेथड तब यूज होता है where the change in price is infinitesimal, मतलब नेग्लिजिबल या वेरी स्मॉल, ये वर्ड ध्यान रखना, तब यूज होता है। यहां पर मैथ्स का फॉर्मूला डिफरेंशिएशन वाला यूज हो रखा है, minus D Q upon D P, P upon Q. ये जो डी है इसका मतलब डेल्टा मान लो आप, लेकिन डेल्टा होता नहीं है, ठीक है ना, आ, लेकिन मैथ्स के हिसाब से हो जाता है। फिर दोस्तों अगला मेथड है ज्योमेट्रिक मेथड। ज्योमेट्रिक मेथड से हम एक स्ट्रेट लाइन demand कर्व पे इलास्टिसिटी कैलकुलेट कर सकते हैं बाय यूजिंग दिस फॉर्मूला। अच्छा, फॉर्मूला क्या है? इलास्टिसिटी होता है lower segment of demand curve upon upper segment of demand curve. इस फॉर्मूले को यूज करेंगे और मैं आपको दिखाऊंगा कैसे इलास्टिसिटी कैलकुलेट होती है। देखो जी, आपको मजा ना आ जाए तो कहना। ये हरे रंग का demand कर्व दोनों एक्सिस को टच कर रहा है, ठीक है जी। और यहां पर मैंने इस पे बहुत सारे पॉइंट मार्क कर लिए हैं, ए, बी, सी, डी और ई। जो सी है ना वो मिड पॉइंट है। मिड पॉइंट की खास बात क्या होती है कि वो एक लाइन को दो बराबर हिस्सों में डिवाइड करता है, यानी जितना बड़ा ये हिस्सा है उतना ही बड़ा ये वाला हिस्सा है। कहानी सॉर्टेड है। अब मैं इस हिस्से को मिटा देता हूं भाई। ज्योमेट्रिक मेथड बोलता है अगर आपको इलास्टिसिटी निकालनी है तो आपको किसी भी पॉइंट पे इलास्टिसिटी निकालनी है, पहले उसका लोअर demand कर्व ऊपर लिखो और जो उसका अपर demand कर्व है वो नीचे लिखना। कहने का मतलब क्या, सिखाता हूं आपको। मान लो अगर सी पॉइंट पे इलास्टिसिटी निकालनी है तो सी से नीचे का demand कर्व कितना है, सीई, है ना। तो पहले ये लिखो सीई, फिर अपॉन में इससे ऊपर का demand कर्व कितना है वो लिखो, कितना है ऊपर का demand कर्व, एसी। और दोस्तों ये वाला और ये वाला दोनों हिस्से बराबर हैं, तो जो ऊपर है वही नीचे है, दोनों वैल्यू इक्वल है ना। तो मैं क्या करूंगा, आंसर वन आ जाएगा। तो इस पॉइंट पर आंसर इलास्टिसिटी का वन होगा, ठीक है, क्योंकि ऊपर और नीचे का हिस्सा बराबर है। चलो जी कोई नहीं, इसको हटाओ, दूसरा कैलकुलेट कर लो। इसको करते हैं जी। ये पहले क्या लिखूं, लोअर सेगमेंट, यानी ये पूरा demand कर्व ए से लेकर ई तक। चलो जी लिख देते हैं, ए से लेकर ई तक, अपॉन में इसके ऊपर क्या है, इसके ऊपर टिंडा नहीं है, जीरो, तो ए ई अपॉन जीरो, तो जिसके नीचे में जीरो है आंसर आ गया इंफिनिटी, ठीक है जी। यहां लिख देंगे इलास्टिसिटी इंफिनिटी आ जाएगी। इधर निकालो जरा, इधर निकालते हैं, इसके नीचे demand कर्व कितना है, ये रहा टिंडा, इसके ऊपर demand कर्व कितना है भाई, पूरा पड़ा है। तो ऐसे में जब ऊपर जीरो होता है तो आंसर जीरो ही आता है, तो यहां आंसर जीरो हो गया। तो दोस्तों सिमिलरली अगर आगे कैलकुलेशन की जाए तो यह पता लगता है कि एक लीनियर demand कर्व पे अगर इस ज्योमेट्रिक मेथड के फॉर्मूले से हम इलास्टिसिटी को कैलकुलेट करेंगे तो ऊपर से लेके नीचे तक जब वैल्यू कैलकुलेट होती है तो इलास्टिसिटी कम होती रहती है। देखो ना, ऊपर इंफिनिटी थी, यहां जीरो हो गई है ना, तो हमने ये निकाला इंफिनिटी वन जीरो। पेपर में क्वेश्चन आ जाता है मिड पॉइंट पर इलास्टिसिटी कितनी होती है, तो आप बताओगे वन होती है जी, ठीक है। और इसके ऊपर जितने भी पॉइंट होंगे वहां इलास्टिसिटी एक से ज्यादा होगी, इसके ऊपर जितने भी पॉइंट होंगे वहां इलास्टिसिटी एक से कम होगी। कैसे? ट्रायल कर लेते हैं भैया। मान लो इस पॉइंट पे इलास्टिसिटी निकालनी है तो पहले इससे लोअर सेगमेंट ये देखेंगे, ये कितना है बीई अपॉन में इसका ऊपर का सेगमेंट छोटा सा है ना ए बी, तो छोटी चीज नीचे है, जब नीचे छोटा आइटम लिखा होता है ना तो आंसर हमेशा एक से ज्यादा आता है। जैसे कि मान लो ऊपर दस लिखा है नीचे नौ लिखा है, आंसर हमेशा एक से ज्यादा आएगा। तो यहां पर हमेशा इलास्टिसिटी एक से ज्यादा आएगी, और नीचे कैलकुलेट करोगे इधर तो इलास्टिसिटी हमेशा एक से कम आएगी। लोअर सेगमेंट छोटा हो जाएगा, अपर सेगमेंट बड़ा हो जाएगा, ठीक है, सॉर्टेड है। This is the geometric method. अब मैं आपको बताने वाला हूं एक आर्क इलास्टिसिटी मेथड। दोस्तों ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, आर्क इलास्टिसिटी मेथड, इसको मिड पॉइंट मेथड भी बोलते हैं। देखो जब मैंने आपको ज्योमेट्रिक मेथड कराया तो ज्योमेट्रिक मेथड में ये बताया था ना कि प्राइस दस से बीस हुआ तो इलास्ट demand सौ से मान लो पचास हो गई, तो इलास्टिसिटी निकालो। आपको पता है पहला प्राइस कौन सा है और दूसरा प्राइस कौन सा है। लेकिन जब क्वेश्चन में दोस्तों आपको गिवन नहीं होता कि पहला प्राइस कौन सा है और दूसरा प्राइस कौन सा है, तो आप परसेंटेज मेथड यूज ही नहीं कर सकते, आपको मिड पॉइंट यूज करना पड़ेगा। तो आर्क इलास्टिसिटी मेथड कुछ ऐसा ही मेथड है, जब जैसे देखो ऐसे डायग्राम बनाया मॉड्यूल में कि मान लो ये आर्क है, आपको नहीं पता कि पहले प्राइस ये वाला था या प्राइस ये वाला था, यानी प्राइस बड़ा है या प्राइस कम हुआ है, बस क्वेश्चन में गिवन है दो प्राइस और दो demand, ऐसा बहुत कम होता है। तब आप जो फॉर्मूला लगाते हो वो फॉर्मूला जरा सीखते हैं पहले बनाना। आप फॉर्मूला क्या लिखते थे? आप फॉर्मूला लिखते थे delta Q upon delta P multiplied by P one upon Q one, ऐसे लिखते थे ना। बस आपने फॉर्मूले में कुछ नहीं करना, इधर दूसरा प्राइस इधर दूसरी क्वांटिटी भी प्लस कर दो, बस यही बन गया फॉर्मूला। कैसे बना ये देख लो, इधर delta Q upon delta P percentage method का फॉर्मूला था, तो मैंने बोला कि दो प्राइस है ना, दोनों को जोड़ के उसका मिड पॉइंट निकाल दो। मिड पॉइंट ऐसे निकालते हैं, दो क्वांटिटी है, दोनों को जोड़ के उसका मिड पॉइंट निकाल दो, तो दो से दो कट जाएगा, यही आ जाएगा फॉर्मूला। बाकी बुक के अंदर भाई ये तहस नहस करके तुम्हें दिया हुआ है, ये P2 और P1 का डिफरेंस डेल्टा Q है, इन दोनों का डिफरेंस ये डेल्टा P है, दो प्राइस का डिफरेंस, दो क्वांटिटी का डिफरेंस डेल्टा Q है। ठीक है, आपको ऐसे ही करना है, इधर ये अपना मल्टीप्लाई का निशान है, तो delta Q upon delta P, ये दिया delta Q upon delta P multiplied by P one plus P two लिखा हुआ है, ये P1 P2 जैसे मर्जी लिख दो, ये Q2 Q1 है तो Q1 plus Q2 कर दो, ऐसे दिया हुआ है, बस इतना ही समझ लो, समझे। अब बच्चा पूछेगा सर पेपर में कैसे सॉल्व करके आना है, कौन से मेथड से पेपर में सॉल्व करके आना है, आप ये बताओ। बाबू देखो पेपर में मेथड लिखा होगा तो उसी मेथड से सॉल्व करके आना है, इसके क्वेश्चन भी सॉल्व करा दूंगा अभी एमसीक्यू आएगा तो। अगर पेपर में आपको मेथड मेंशन नहीं है तो आप परसेंटेज मेथड से सॉल्व करोगे, परसेंटेज से, अगर मेथड मेंशन नहीं है तो। अब आपको जरा मैं चौथा मेथड करा दूं, इसको टोटल एक्सपेंडिचर या फिर टोटल आउटले मेथड भी बोलते हैं। टोटल एक्सपेंडिचर और टोटल आउटले का मतलब एक ही है। देखो जी, टोटल एक्सपेंडिचर का बच्चे बच्चे को फॉर्मूला पता होना चाहिए। टोटल एक्सपेंडिचर को शॉर्ट में टीई लिखता हूं, ये होता है प्राइस इनटू क्वांटिटी। मान लो मार्केट में समोसे लेने चले गए तुम, पांच समोसे लेने चले गए, एक समोसे का प्राइस दस था, तो कितना खर्चा करके आओगे बताओ ना, पचास रुपए खर्च करके आओगे ना। प्राइस को क्वांटिटी से मल्टीप्लाई कर दो, टोटल खर्चा आ जाएगा, टोटल एक्सपेंडिचर। तो ये मेथड बोलता है कि इलास्टिसिटी आप निकाल सकते हो, लेकिन आपको रिश्ता चेक करना पड़ेगा प्राइस और टोटल एक्सपेंडिचर का। क्या बोला? कहता है प्राइस और टोटल एक्सपेंडिचर के बीच में रिश्ता चेक करके आप इलास्टिसिटी पे कमेंट कर सकते हो। हैं? कमेंट कर सकते हो? हाँ, ये बोलता है टोटल एक्सपेंडिचर मेथड से आप एग्जैक्ट वैल्यू ऑफ इलास्टिसिटी नहीं निकाल पाओगे, आपको क्या करना पड़ेगा देखो, ये मेथड बोलता है भाई अगर प्राइस के बढ़ने से टोटल एक्सपेंडिचर बढ़ जाता है या प्राइस के कम होने से टोटल एक्सपेंडिचर कम हो जाता है, तो प्राइस और टोटल एक्सपेंडिचर में कैसा रिश्ता हुआ? डायरेक्ट रिलेशन, पॉजिटिव रिलेशन है। ऐसे में आपकी इलास्टिसिटी लेस देन वन काउंट होगी। है अच्छा ठीक है। अगर प्राइस के कम होने से टोटल एक्सपेंडिचर भी कम हो गया और प्राइस के बढ़ने से टोटल एक्सपेंडिचर भी बढ़ गया, ये वही वाली सिचुएशन थी ना, हाँ उल्टी पे चलते हैं। अगर प्राइस बढ़ा टोटल एक्सपेंडिचर कम तो उल्टा, अगर प्राइस कम हुआ और टोटल एक्सपेंडिचर ज्यादा, तो ऐसे में इनमें नेगेटिव रिलेशन हो गया, उल्टे चल रहे हैं ना, तो इलास्टिसिटी एक से ज्यादा हो जाएगी। भैया ऐसे कैसे यार, तुम एग्जांपल देके दिखाओ। बाबू बहुत सारे एग्जांपल अवेलेबल है। मान लो किसी कमोडिटी का प्राइस 10 से 20 हो गया, ठीक है जी, तो उसकी demand कम हो जाएगी, प्राइस बढ़ा है तो 100 से 90 हो गई, तो टोटल एक्सपेंडिचर कैलकुलेट करो, इसको इससे मल्टीप्लाई किया 1000, इसको इससे मल्टीप्लाई किया 1800। देखा जी प्राइस बढ़ा, टोटल एक्सपेंडिचर भी बढ़ गया, पॉजिटिव रिलेशन है तो सीधा बोल दिया इलास्टिसिटी एक से कम है। ओके, इधर देख लो, प्राइस मान लो किसी का 10 से 20 हो गया, उसने demand कम कर दी, 100 से 50 कर दी, 40 कर दी, तो टोटल एक्सपेंडिचर निकालो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके निकलेगा, इसको मल्टीप्लाई किया 1000, इसको मल्टीप्लाई किया 800। देखो ना प्राइस बढ़ गया था 10 से 20, ये प्राइस बढ़ गया, टोटल एक्सपेंडिचर कम हो गया, तो सीधा सीधा बोल दो इलास्टिसिटी एक से ज्यादा होगी। और तीसरी बात बोलता है ये टोटल एक्सपेंडिचर मेथड, तीन बातें बोलता है, कहता है अगर टोटल एक्सपेंडिचर कांस्टेंट रहेगा, जैसे कि प्राइस मान लो 10 से 20 हो जाता, तो क्वांटिटी डिमांडेड पहले 100 थी और फिर 50 हो गई, तो टोटल एक्सपेंडिचर 1000, इन दोनों को ही मल्टीप्लाई करो 1000, कांस्टेंट है ना, तो डायरेक्ट कमेंट कर दो इलास्टिसिटी इज इक्वल टू 1 है। अच्छा ऐसा कैसे होगा? अरे मॉड्यूल में दिया हुआ है क्वेश्चन अर्जुन के ऊपर, अर्जुन कॉफी पे हर हफ्ते 100 रुपए खर्चता है, उसका टोटल एक्सपेंडिचर कांस्टेंट है भाई, तो बताओ इलास्टिसिटी कितनी होगी? यूनिट इलास्टिक होगी, क्योंकि 100 रुपए खर्चता है वो, अपना टोटल एक्सपेंडिचर चेंज नहीं कर रहा है। तो दोस्तों ये थे आ, प्राइस इलास्टिसिटी के सारे मेथड्स, इसके ऊपर कुछ लिखा हुआ है नोट्स, ये चीज तो फॉर्मूला है अपना मिड पॉइंट मेथड का, ठीक है, कुछ ऊपर नीचे हो गया था कंटेंट, ये देख लेना आप जरा। टोटल एक्सपेंडिचर मेथड बोलता है कि अगर इसमें इनडायरेक्ट रिलेशन है तो इलास्टिसिटी एक से ज्यादा होगी, डायरेक्ट रिलेशन है तो इलास्टिसिटी एक से कम होगी, कोई रिलेशन नहीं है, टोटल एक्सपेंडिचर कांस्टेंट है तो इलास्टिसिटी इज इक्वल टू 1 होगी। टोटल एक्सपेंडिचर का फॉर्मूला प्राइस इंटू क्वांटिटी मैं बता चुका हूं, और यहां पर प्राइस इफेक्ट को दो पार्ट में तोड़ रखा है, और एक होता है प्राइस इफेक्ट को असलियत में दो पार्ट में तोड़ रखा है, एक इनकम इफेक्ट होता है, एक सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट होता है। होता नहीं होता, होता है ना। यहां पर लेकिन कुछ नए तरीके से चीज दी हुई है, यहां पर एक नई सोच के साथ बोलता है, कहता है एक होता है प्राइस इफेक्ट, एक होता है क्वांटिटी इफेक्ट, दो आइटम है, ठीक है। आफ्टर अ प्राइस इंक्रीज और डिक्रीज, जब भी प्राइस बढ़ेगा या कम होगा तो जो भी सामान बेचा जाता है, बाबा कौन बोलता है? मार्शल बोलते हैं। मार्शल का नाम लिखा है नहीं लिखा, मैं बता रहा हूं, ये मार्शल है। मार्शल कहता है कि जब प्राइस इंक्रीज होगा, ठीक है, तो मार्केट में जो भी सामान बेचा जाएगा वो भी तो बाबा उसके ऊपर भी तो क्वांटिटी कम या ज्यादा होगी, है ना, और उसकी वजह से आपका रेवेन्यू भी बदलेगा। तो प्राइस की वजह से अगर आपका रेवेन्यू बदले तो this is the price effect. लेकिन आफ्टर अ प्राइस इंक्रीज और डिक्रीज फ्यूअर और मोर यूनिट्स आर सोल्ड, कहता है प्राइस में तुमने चेंज किया, इस चेंज की वजह से क्वांटिटी गिर गई, तो इसको बोलेंगे क्वांटिटी इफेक्ट।
हाँ, उससे तुम्हारा रेवेन्यू भी चेंज होगा, मतलब टोटल एक्सपेंडिचर और टोटल रेवेन्यू दोनों सेम बात इसलिए बोली है। एक्सपेंडिचर करता है खर्चा, बायर करता है इसको, रेवेन्यू ये सेलर का होता है। अगर कंज्यूमर दस रुपए खर्च करेगा तो दस रुपए तो सेलर को मिलेंगे, सेलर को मिलने वाले पैसे को बोलते हैं रेवेन्यू, बायर जो खर्च करेगा उसको बोलेंगे एक्सपेंडिचर। तो एक्सपेंडिचर और रेवेन्यू का अमाउंट सेम होता है, इसलिए एक ही बात बोल रहा है। तो क्या बोलता है, प्राइस इंक्रीज कर लो चाहे डिक्रीज कर लो, उसकी वजह से टोटल एक्सपेंडिचर, अ, या टोटल रेवेन्यू पे जो फर्क पड़ा वो तो प्राइस इफेक्ट है। अच्छा, लेकिन प्राइस या इंक्रीज डिक्रीज करने की वजह से तुमने पहले क्वांटिटी कम खरीदी, क्या खरीदी कम, क्वांटिटी कम खरीदी, तो तुम्हारे टोटल रेवेन्यू पे फर्क पड़ा, तो वो क्वांटिटी इफेक्ट है। अच्छा, तो सर इसके अंदर क्वांटिटी नहीं थी क्या? हाँ राजे, देखो प्राइस इंक्रीज होने से, अगर कभी-कभी होता है ना प्राइस इंक्रीज होने से भाई साहब तुम्हारी ज्यादा ही माल बिक गया, तो ये वो वाली कहानी है। लेकिन प्राइस इंक्रीज होने से तुम्हारा माल कम बिका, तो ये वो वाली कहानी है, ठीक है ना, तभी ऐसा पॉसिबल हो पाएगा। चलो छोटे छोटे पॉइंट थे, नोट ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है जी, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमारी इलास्टिसिटी हो गई है, फिर हम आएंगे इसके बाद इनकम इलास्टिसिटी पे, हम करेंगे इसके बाद क्रॉस इलास्टिसिटी और एडवर्टाइजमेंट इलास्टिसिटी, तब हमारा ये चैप्टर कंप्लीट माना जाएगा। लेकिन उससे पहले जैसा कि हम वायदा करे हैं कुछ क्वेश्चंस आपसे करा दें, तो क्वेश्चन करने में जो सबसे पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा राज्य, कौन से वाला पूछूं? अगले बात है, contraction of demand is the result. Contraction मतलब demand कम हो गई, जब प्राइस के कम होने से demand कम हो जाती है ये कॉन्ट्रैक्शन होता है, प्राइस के बढ़ने से demand कम होती है तो ये कॉन्ट्रैक्शन होता है, ठीक है ना। कोई और रीजन नहीं होना चाहिए, सिर्फ प्राइस होना चाहिए। कहां लिखा है यहां पर, जब इंक्रीज इन प्राइस की वजह से demand कम हो जाए, increase in price of the good concern, उसकी वजह से, मतलब प्राइस की बढ़ने की वजह से demand कम हो, तो this is contraction. Okay, all but one of the following are assumed to remain same while drawing individual demand curve for a commodity, which one it. कहता है जब किसी कमोडिटी का इंडिविजुअल demand कर्व बनाया जाता है तो इन सब में से all but one of the following are assumed to remain constant, मतलब एक ऐसी चीज है जिसको कांस्टेंट नहीं माना जाता। नहीं, ये demand कर्व बना रहे हैं, इधर प्राइस है इधर क्वांटिटी है, तो जब demand कर्व में अप डाउन दिखाते हैं तो एक चीज प्राइस को कांस्टेंट नहीं मानते, समझ रहे हो, प्राइस को कांस्टेंट नहीं मानते, तो जिसको नहीं मानते all but one of the following, ठीक है, तो ये प्राइस है। ओके, आगे बढ़ जाते हैं भैया। Which of the following pair of good example of substitute, सबको पता है चाय कॉफी सब्स्टिट्यूट है, इस पे ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है, इस क्वेश्चन पे टाइम वेस्ट करना है तो खतरनाक क्वेश्चन पे। In case of straight line demand curve meeting two axis, ऐसा demand कर्व है जो दोनों एक्सिस से मीट कर रहा है, तो मिड पॉइंट पे बताओ कितनी इलास्टिसिटी होगी। मिड पॉइंट पे इलास्टिसिटी राज्य वन होगी, हमने थोड़ी देर पहले सॉल्व भी करके देखा था और पूछा भी था मिड पॉइंट पे इलास्टिसिटी, पूछ लेगा आपसे कितनी है, ठीक है। अच्छा मान लो ये क्वेश्चन पूछ लिया, if the price of Pepsi decrease relative to the price of Coke and seven Up, Coke and seven Up दोनों सब्स्टिट्यूट गुड है, कहता है पेप्सी का प्राइस कम हो गया तो दूसरी सब्स्टिट्यूट की डिमांड पे क्या फर्क पड़ेगा? प्राइस कम हो गया, दूसरी सब्स्टिट्यूट की डिमांड पे क्या फर्क पड़ेगा? एवरीवन नोज, क्या नोज भैया, सब्स्टिट्यूट गुड में एक का प्राइस कम होता है तो दूसरे की डिमांड कम हो जाती है, दूसरे की डिमांड भी, यानी दूसरा दोनों का नाम लिखा हुआ है कोक और सेवन अप, दोनों की डिमांड कम होगी, Coke and seven Up will decrease, decrease ये लिखा है ना, तो डी वाला will be the right answer. चलो बाबा ये चीज हो रही है, सेट हो रही है। मैं तो तुम्हारे लिए एक अर्जुन वाला क्वेश्चन ढूंढ रहा था, इसमें बच्चे जनरली कंफ्यूज रहते हैं यार, अर्जुन अर्जुन अर्जुन। अच्छा ये क्वेश्चन है, पॉइंट इलास्टिसिटी ज्यादा यूजफुल कहाँ होती है? तो मैंने जब मेथड कराया था तब आपको एक पॉइंट बताया था, पॉइंट इलास्टिसिटी वहां पर ज्यादा यूजफुल होती है जहां पर प्राइस में जो चेंज होता है वो नेग्लिजिबल सा होता है, ठीक है, बहुत ना के बराबर होता है। जैसे कि यहां लिखा है एक ऑटो प्रोड्यूसर है, ऑटो मतलब महंगी चीज है, लाखों रुपए का ऑटो आता है, is interested in determining in determining the response of consumer to the price of cars being lowered by hundred. लाखों रुपए की चीज का प्राइस सौ रुपए से कम कर दिया। अब यहां पर कौन सी इलास्टिसिटी चेक करनी चाहिए? प्राइस इलास्टिसिटी अगर चेक करोगे तो मिड पॉइंट मेथड से चेक करनी चाहिए, उसकी खास फीचर है, उसकी डिटेल में हम नहीं गए थे, लेकिन इतना तुम्हें जानना जरूरी है, ठीक है। आ, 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 आ। चलो जी, ये वाला फैक्टर अफेक्टिंग इलास्टिसिटी से रिलेटेड क्वेश्चन है। अब ये क्वेश्चन तुम खुद पढ़ोगे, ठीक है, और इसका आंसर देने की कोशिश करोगे जल्दी मेरे बच्चों। तो देख लेते हैं इस पे भी, तुम्हारे लिए पेन अच्छे वाला लिया आया हूं, पेन चेंज कर दिया है, राइट। तो यहां पर बोल रहा है भाई साहब किस चीज की डिमांड इन इलास्टिक है। इन इलास्टिक मतलब किस चीज की डिमांड चेंज होने के चांसेस सबसे कम है। तो यहां पर एक इंग्लिश का वर्ड है जो बहुत सारी जगह तुम्हें परेशान कर सकता है, बताऊंगा। एग्जिबिट लिखा है, एग्जिबिट का मतलब होता है शो करना। चलो जी राजे कोई बात नहीं। देखो जी, जब गुड्स के बहुत सारे सब्स्टिट्यूट्स होते हैं तो उसकी इलास्टिसिटी ज्यादा होती है। ज्यादा सब्स्टिट्यूट, कोल्ड ड्रिंक याद आ रही है, पेप्सी, लिम्का, थम्स अप, माजा, ज्यादा सब्स्टिट्यूट ज्यादा इलास्टिसिटी। चलो, जब गुड लग्जरी हो, गुड के नेचर को दो पार्ट में डिवाइड किया है, अगर एसेंशियल गुड्स हो तो इलास्टिसिटी कम होती है, अगर लग्जरी गुड हो तो इलास्टिसिटी ज्यादा होती है। ठीक है जी, अपोजिट होती है नेसेसिटी की, तो इसकी इलास्टिसिटी ज्यादा है। The good is small part of the consumer's income. Consumer income यानी जो कंज्यूमर का बजट है, उस बजट में बहुत थोड़ा सा पैसा वो जिस कमोडिटी के लिए खर्च करता है, जैसे कि मैं बात करूं मैच बॉक्स, शर्ट का बटन या सुई, छोटे छोटे आइटम्स है ना, इस पे ना के बराबर पैसा खर्च होता है भाई, ना के बराबर पैसा खर्च होता है, तो कोई सोचेगा नहीं इसकी डिमांड को बदलने के लिए। इनका रेट चाहे माचिस एक रुपए की जगह दो रुपए की हो जाए, शर्ट का बटन पांच रुपए की जगह दस रुपए का हो जाए, कोई इसकी डिमांड चेंज करने की सोचता नहीं है, क्योंकि बटन टूट गया तो यार बटन तो लगवाना पड़ेगा, शर्ट थोड़ी फेंक दोगे, राइट।
हाँ, तो यहां पर सी है जिसमें इलास्टिसिटी कम है, तो डी वाले ऑप्शन की तरफ जाने की जरूरत ही नहीं है, यहां पर आप कंफर्म्ड हो। दोस्तों अब आपको बताया जाएगा इनकम इलास्टिसिटी के बारे में। This is the income elasticity of demand. राज्य इसको जरा ढंग से समझना। जैसे आपने पढ़ा प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ demand, तो उसका मतलब हुआ कि प्राइस में बदलाव होने की वजह से demand में कोई ना कोई बदलाव आता है, तो उस बदलाव की तुम एक वैल्यू कैलकुलेट कर लो, उस वैल्यू को प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ demand बोल रहे थे। ऐसे ही इनकम में उतार चढ़ाव आता है, कभी-कभी इनकम इंक्रीज हो जाती है, इंक्रीज ही होनी चाहिए वैसे तो, लेकिन डिक्रीज भी हो सकती है। इनकम का इंक्रीज डिक्रीज होने से demand पे फर्क पड़ता है, तो जो इनकम का इंपैक्ट है demand के ऊपर, उस इंपैक्ट को अगर आप कैलकुलेट कर लोगे तो वो एक न्यूमेरिकल वैल्यू होगी, उसे बोलेंगे income elasticity of demand, that's it. और इस इंपैक्ट को कैसे हम कैलकुलेट करते हैं उसका फॉर्मूला है, ये लिखा है इलास्टिसिटी, आई का मतलब हो गया इनकम, ये सिंबल हो गया इसका। It is calculated by taking a ratio of percentage change in quantity demanded, demand में जो भी चेंज आया वो ऊपर लिख देना, नीचे लिखना परसेंटेज चेंज इन इनकम। ये छोटा सा बच्चा सा फॉर्मूला हो गया। और <clears throat> जैसे प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ demand का फॉर्मूला होता है, ऊपर demand नीचे प्राइस, ठीक है। छोटे वाला फॉर्मूला इसका बनाऊं तो छोटे वाला फॉर्मूला ही बन जाएगा, delta Q upon delta P लिखते थे, इस बार डेल्टा इनकम लिखेंगे। इनकम को यहां आई लिखा है, इधर वाई लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, तुम्हें तो एक्सप्रेस करना ही नहीं है, शो करना ही नहीं है, है ना, मैं तो बुक के हिसाब से चल रहा हूं। फिर दो इनकम की वैल्यू गिवन होगी तो पुराने वाली इनकम की वैल्यू यहां लिखना, पुराने वाली क्वांटिटी की वैल्यू यहां लिखना। कैसे सर, कैसे बोल रहे हो, क्या खेल रहे हो? देखो जी मैं बताता हूं आपको, एक न्यूमेरिकल लेता हूं। मान लो यहां लिखा है कि किसी बंदे की इनकम 100 से 200 हो गई है, तो वो जो demand करता था वो demand 10 से 15 हो गई है। अब बोलता है इनकम इलास्टिसिटी कैलकुलेट करो, तो प्यार से तुम्हें क्या करना है, एक तो नखरे नहीं दिखाने, ये पुरानी इनकम है, ये रही वाई वन, ये नई इनकम है, ये वाई टू, इन दोनों के बीच का डिफरेंस डेल्टा वाई कहलाएगा। तो 200 और 100 का डिफरेंस निकाल दो, 100 आएगा सीधा। कैसे निकाला, वाई टू में से वाई वन को माइनस कर दिया मान लो, ठीक है जी। अब इनकम बढ़ी है भाई, इनकम बढ़ने से demand बढ़ गई, तो 10 से 15 हो गई। पुरानी क्वांटिटी Q1 है, नई क्वांटिटी Q2 है, दोनों का डिफरेंस डेल्टा क्यू होता है। 15 में से 10 गए, 5 बच गया। ओके, 5 सुंदर नहीं लग रहा लेकिन डाइजेस्ट कर लो, ये 5 बच ही गया। चलो जी, अब मैं क्या करूंगा, यहां पर इनकी वैल्यूज को पुट करूंगा। डेल्टा क्यू की जगह 5 आएगा, आंच कांच पूरे 5, और डेल्टा वाई की जगह 100 आएगा, मल्टीप्लाइड बाय पुराने वाई की वैल्यू 100 है, ओके, पुरानी क्वांटिटी दस है। अब ये करके काटा पीटी करनी है राज्य, काटा पीटी सौ से सौ गया, पांच बटे दस, एक बटा दो होता है, कैलकुलेटर का यूज कर लेना, जीरो पॉइंट फाइव। ये आ गया इनकम elasticity of demand का आंसर। नॉर्मली ऐसे ही क्वेश्चन आएगा। जजमेंट देख लो इसके बारे में, कुछ जजमेंट पास करनी है तो कर देना। ये बोलता हूं दोस्तों, इनकम इलास्टिसिटी का जो आंसर आता है अगर वो जीरो से कम आ गया यानी नेगेटिव आ गया, तो तुम सोच लेना जिस कॉमोडिटी की इनकम इलास्टिसिटी नेगेटिव है वो हमेशा इंफीरियर गुड्स होती है, घटिया क्वालिटी की गुड्स होती है। अगर तुम्हारा इनकम इलास्टिसिटी का आंसर पॉजिटिव आया, पॉजिटिव का मतलब जीरो से ज्यादा, तो आपको पता होना चाहिए positive income elasticity normal goods की होती है। अब नॉर्मल गुड्स की खोलेंगे पोल। नॉर्मल गुड्स, नॉर्मल गुड्स को दो कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है। एक होती है नेसेसरीज, जिसको नेसेसिटीज भी बोल सकते हैं, और एक होती है लग्जरी। अच्छा जी, लग्जरी भी नॉर्मल गुड्स होती है क्या? जी हाँ, जब आपकी इनकम बढ़ती है तो आप लग्जरी भी ज्यादा खरीद सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं है। ठीक है जी, जब इनकम इलास्टिसिटी का आंसर पॉजिटिव हो तो वो दोनों में से कोई भी हो सकती है। चलो जी, जब इनकम इलास्टिसिटी जीरो से ज्यादा हो लेकिन एक से कम हो तो आप बोलना कि वो नेसेसिटी है। तो यानी पेपर में क्वेश्चन आ सकता है नेसेसिटी की इनकम इलास्टिसिटी की वैल्यू एक से कम होती है। और अगर बोलेंगे कि लग्जरी गुड में क्या होगा तो यहां पर इनकम इलास्टिसिटी हमेशा, यानी इनकम इलास्टिसिटी की वैल्यू हमेशा एक से ज्यादा होगी। वन टू थ्री फोर फाइव जितनी भी वैल्यू आए तो वो लग्जरी गुड के लिए आएगी। तो ये वैल्यू के ऊपर जजमेंट आ सकती है भाई, नेगेटिव आया तो ये। अब बच्चा बोलेगा बाबा अगर इनकम इलास्टिसिटी की वैल्यू जीरो हो तो, ये तो किसी ने बताया ही नहीं, तो मैं बता रहा हूं ना, जीरो है तो बोल दो वो न्यूट्रल गुड है। न्यूट्रल मतलब इनकम न्यूट्रल है, इसका मतलब ये है कि आपकी अगर इनकम इंक्रीज डिक्रीज हो जाए तो इनकम की वजह से आप demand चेंज करते ही नहीं हो। किस चीज की demand चेंज नहीं करते आप? नमक की, सॉल्ट की। कैसे? अच्छा आपकी इनकम डबल हो गई तो ज्यादा नमक डाल दोगे सब्जी में? नहीं ना। तो कुछ ऐसी बेसिक चीजें होती हैं, ठीक है। चलो जी, <clears throat> नेसेसिटीज नहीं, सुप्रीम नेसेसिटी होती है जिसकी इनकम इलास्टिसिटी जीरो होती है। चलो जी, इनकम इलास्टिसिटी का आंसर अगर वन आ गया तो वन आ गया तो ना तो तुम इसको नेसेसिटी बोलो ना लग्जरी बोलो, सिंपल नॉर्मल बोल के नक्की करो। इतना कंक्लूजन है इसका, ठीक है जी राजे। यहां लिखा हुआ है इनकम इलास्टिसिटी का फॉर्मूला, बड़े वाला ये है, छोटे वाला ये है, सिंबॉलिकली, ठीक है। हरा रंग ले लेते हैं, पेन का कलर पतला करते हैं। और इनकम इलास्टिसिटी की भी हमारे पास डिग्रीज होती है। अगर इनकम इलास्टिसिटी जीरो है तो ये आंसर जीरो तब आता है दोस्तों, इनकम इलास्टिसिटी का आंसर जीरो तब आता है जब ऊपर कोई वैल्यू जीरो हो, यानी जब demand में कोई चेंज ही ना आया हो, यानी आ, आपकी demand पहले भी सौ थी और अब भी सौ है, इनकम चाहे इंक्रीज हो या डिक्रीज हो कोई फर्क नहीं पड़ता, तो इनकम इलास्टिसिटी जीरो हो जाएगी। यानी आप कैलकुलेट करके देखोगे तो चेंज इन क्वांटिटी जीरो आएगा, जब चेंज इन क्वांटिटी जीरो है तो ऊपर भी जीरो, तो आंसर वैसे ही जीरो आ जाएगा। और भैया <clears throat> जिसकी जीरो इनकम इलास्टिसिटी होती है उसको आप न्यूट्रल गुड्स बोल सकते हो। न्यूट्रल गुड्स का एग्जांपल मैंने सॉल्ट भी दे दिया आपको, ठीक है, ओके रिपोर्ट है, छोटा मोटा एग्जांपल है। यही बात कर रहे हैं, इनकम इलास्टिसिटी की पांच वैल्यूज हो सकती है, जैसे प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ demand की है जीरो, इन्फिनिटी, एक से ज्यादा, एक से कम और एक के बराबर, तो वही है। पहले जीरो पढ़ा दिया, फिर ये नेगेटिव हो सकती है, मतलब less than zero, inferior goods के लिए होगी, मैंने आपको पहले बता दिया। आ, आपके लिए <clears throat> इंफीरियर गुड्स ये टिक कर दिया, जैसे कि मोटा अनाज, जवार बाजरा। यूनिटरी इनकम इलास्टिसिटी होगी तब जब इनकम इलास्टिसिटी का आंसर एक के बराबर आएगा, एक के बराबर आएगा। ये वाली लाइन तुम्हारे किसी काम की नहीं है, चलो हाँ ये वाली लाइन किसी काम की नहीं है, छोड़ दो इसको, ठीक है। इनकम इलास्टिसिटी ग्रेटर देन वन कब होगी, ई आई लिख लो या ई वाई भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये लग्जरी आइटम्स के लिए होती है, इतना ध्यान रखना है बस, पेपर में क्वेश्चन आएगा तो ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है जी। चलो जी, income elasticity less than unity होती है क्या? हाँ, लेस देन वन भी हो सकती है, लेस देन वन हो सकती है नेसेसिटी गुड्स के लिए, तो नेसेसिटी गुड्स के लिए लेस देन वन हो सकती है, ठीक है जी, होती है नेसेसिटी गुड्स के लिए। चलो इतना ठीक है, ओके रिपोर्ट है। अब मैं आपको एक बात बताता हूं, देखो जी, बायर के बारे में बताऊंगा, बायर के बारे में। बायर यानी कस्टमर, वो अपनी इनकम का कोई ना कोई हिस्सा, कोई ना कोई प्रोपोर्शन स्पेंड करता है सामान को परचेज करने के लिए। स्पेंड करता है ना, स्पेंड नहीं स्पेंड लिख रहा हूं सीधा, हाँ करता है ना। अगर वो अपनी इनकम का बहुत स्मॉल प्रोपोर्शन स्पेंड कर रहा है किसी चीज पे, तो पेपर में क्वेश्चन आता है, जब एक कंज्यूमर अपनी इनकम का बहुत स्मॉल पोर्शन स्पेंड करता है तो उसकी इनकम इलास्टिसिटी, ई आई लिखो ई वाई लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता, एक से कम है। जो नेसेसिटी गुड्स होती है उस पर बहुत कम खर्चा किया जाता है। अगर वो अपनी इनकम का बहुत मेजर यानी सिग्निफिकेंट पोर्शन, लार्ज प्रोपोर्शन अपनी इनकम का स्पेंड कर रहा है तो वो लग्जरी आइटम ही होगा, वहां पर इनकम इलास्टिसिटी एक से ज्यादा होगी। अगर वो कह रहा है कि मेरी इनकम सौ रुपए है, मैं चालीस रुपए खर्चता था इस आइटम को परचेज करने के लिए, ठीक है, आज मेरी इनकम दो सौ रुपए हो गई, मैं आज अस्सी रुपए खर्चता हूं इस आइटम को परचेज करने के लिए, यानी पहले चालीस परसेंट खर्चता था, अब भी चालीस परसेंट ही खर्च रहा है, दो सौ का अस्सी चालीस परसेंट ही होता है। तो जब उसका प्रोपोर्शन कांस्टेंट रहता है तो इनकम इलास्टिसिटी का आंसर वन आता है राज्य। यहां पर आपको ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि इन तीनों के ऊपर मॉड्यूल के अंदर क्वेश्चन बनाया हुआ है तीन केस में, आप डर ना जाओ, तो इसलिए मैंने बता दिया। चलो जी, प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ demand हो गई, इनकम इलास्टिसिटी ऑफ demand हो गई। बच्चा बोलेगा एमसीक्यूज आएंगे, डरना मत, आएंगे अभी आएंगे। जब यार मान लो किसी बच्चे को लगता है कि सर थोड़े थोड़े कॉन्सेप्ट है ना, आ, लग रहा है कि हाँ क्लियर नहीं हो रहे हैं, तो वो क्लियर पता कब हो जाएंगे, जब एमसीक्यू आएगा ना तो उसमें वो पूरा कॉन्सेप्ट रिवाइज ही हो जाएगा, मतलब सोने पे सुहागा वाली फील आ जाएगी आपको, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलो जी, क्रॉस इलास्टिसिटी कराता हूं आपको, क्रॉस में मजा ही आ जाएगा भाई साहब। क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ demand की बात कर लेते हैं, इसमें उस्ताद बहुत मजा आता है। Cross price elasticity, cross price elasticity पहली बात बताऊं तो दो गुड्स से रिलेटेड होती है। यानी आपको दो गुड्स की इंफॉर्मेशन गिवन होगी, फिर क्रॉस प्राइस इलास्टिसिटी निकालनी होगी। अच्छा पहले बताओ तो सर ये होती क्या है, तो सुन लो पहली बात। राज्य कभी कभी क्या होता है ना, पेप्सी का प्राइस कोका कोला की demand को बदल देता है, हम्म, पेट्रोल का प्राइस कार की demand को बदल देता है। तो कभी एक कमोडिटी का प्राइस जब चेंज होता है तो दूसरी कमोडिटी की demand बदलने के चांसेस होते हैं। होते नहीं होते? होते हैं, होते हैं, होते हैं, बिल्कुल होते हैं। तो जब किसी और की वजह से किसी और के दिल पे चोट पहुंचे तो बोलेंगे यहां पर क्रॉस इलास्टिसिटी वर्क करेगी। वर्क करेगी तो मीनिंग समझ लो, जब किसी एक कमोडिटी के प्राइस में चेंज हो और दूसरी कमोडिटी की demand में बदलाव आ जाए इसकी वजह से, तो इसका जो इंपैक्ट है ना वो कैलकुलेट कर लो, उसको बोलेंगे क्रॉस elasticity of demand. तो चलो ठीक है, क्रॉस elasticity of demand को इलास्टिसिटी का ई और सी का मतलब क्रॉस, ऐसे डिनोट कर सकते हैं। चलो जी कैसे कैलकुलेट करते हैं, यहां निकालेंगे percentage change in quantity demanded किसी दूसरी कमोडिटी का, मान लो पेप्सी जिसको एक्स बोल दिया, और नीचे लिखेंगे परसेंटेज चेंज इन प्राइस, किसका प्राइस, किसी दूसरी कमोडिटी का, यानी इसके प्राइस की वजह से इसकी demand पे फर्क आ गया। आता है कभी कभी आता है, किसी और की वजह से किसी और को फायदा या नुकसान हो जाता है। ठीक है जी, ऐसे कैलकुलेट करेंगे। और आप क्या करते थे, ऐसे फॉर्मूला लिखते थे ना, delta Q upon delta P multiplied by price upon quantity. तो राज्य अब ध्यान देना, जो क्वांटिटी है वो एक्स की आएगी, प्राइस है वो वाई का आएगा, ये चेंज इन प्राइस है, ये ओल्ड प्राइस है, सॉर्टेड है इतना। लेकिन इसके बारे में जो मुद्दे की बात आपको ध्यान रखनी है, तो आप ध्यान रखोगे सबसे बड़ी बात, अगर क्रॉस इलास्टिसिटी का आंसर नेगेटिव आता है तो सोचना जिन दो गुड्स के बारे में बात हुई है वो दोनों कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स हैं। कॉम्प्लीमेंट्री को मैं कॉम्प्लीमेंट्स लिख दूं तभी तो कॉम्प्लीमेंट्स आएंगे तुम्हारे मेरी तरफ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा नेगेटिव क्यों? क्योंकि जो नेगेटिव रिलेशनशिप है वो कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स के केस में होता है, कार और पेट्रोल वगैरह सबसे पहले बेसिक में बताया था ना। तो जब प्राइस बढ़ता है एक चीज का तो दूसरी चीज की demand कम हो जाती है कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स में, तो नेगेटिव रिलेशन है इसलिए आंसर नेगेटिव है। अगर इसका आंसर पॉजिटिव आ गया, पॉजिटिव मतलब जीरो से ज्यादा आ गया चाहे कितना भी हो, तो मान लेना वो सब्सटीट्यूट गुड्स है। तो सब्सटीट्यूट पेपर में ध्यान रखना, क्रॉस इलास्टिसिटी का आंसर पॉजिटिव सब्सटीट्यूट गुड के केस में होता है, नेगेटिव कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स के केस में होता है। अगर जीरो है तो जीरो है तो मान लेना ये गुड्स का आपस में कोई रिश्ता नहीं है, इनका कभी कोई रिश्ता था ही नहीं, सलमान और ऐश्वर्या का कोई रिश्ता था ही नहीं, समझ रहे हो? तो ये मान लेना। अब एक अंदर की बात है, इसके ऊपर क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछा हुआ है, तो आपको यहां पर मैं थोड़ा हिंट दे दूं आगे जब क्वेश्चन आएगा तो। देखो जी, पॉजिटिव जीरो से ज्यादा होता है, जितना ज्यादा आंसर आएगा ना इस क्रॉस इलास्टिसिटी का, तो गुड्स उतनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग सब्सटीट्यूट होंगी, मतलब ज्यादा उनका एक दूसरे को रिप्लेसमेंट करने का दावा होगा, ठीक है। जैसे मैं बोलूं आपसे यार माजा और पेप्सी ये दो सब्स्टिट्यूट तो है, लेकिन इतने पक्के सब्स्टिट्यूट नहीं है, तो ये ज्यादा क्लोज सब्स्टिट्यूट नहीं है। लेकिन पेप्सी और कोका कोला ये ज्यादा क्लोज सब्स्टिट्यूट है। तो जब आप क्रॉस इलास्टिसिटी माजा और पेप्सी की निकालोगे तो कम आएगी, सब्स्टिट्यूट है तो पॉजिटिव आएगी, तो जितनी भी आएगी उससे ज्यादा आएगी पेप्सी और कोक की, क्योंकि ये ज्यादा कैड़े सब्स्टिट्यूट्स है, ठीक है। और ज्यादा कैड़े लोगे तो माजा और स्लाइस भी बहुत अच्छे सब्स्टिट्यूट्स है भाई, ठीक है। तो यहां पर ये है, और यही चीज आपके सामने थ्योरेटिकल फॉर्म में विद एग्जांपल्स यहां पर लिखी हुई है, आपको जस्ट एक बार रीड करने की जरूरत है, ठीक है, जो मैंने बता दिया। ओके रिपोर्ट है, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स के बारे में बता दिया, आपको मुद्दा ही बता दिया मैंने है क्या। अब अगली इलास्टिसिटी दोस्तों आपको निकालनी है एडवर्टीजमेंट इलास्टिसिटी, जिसको ई ए से डिनोट करते हैं। यानी ये क्या बोलती है भाई, ये एडवर्टीजमेंट इलास्टिसिटी क्या है बाबू? जब तुम एक कंपनी में होते हो, एडवर्टीजमेंट के ऊपर पैसा खर्च करते हो, तो उस खर्च किए गए पैसे की वजह से भी तुम demand को बदल देते हो। होता है कई बार तुमने ज्यादा पैसा खर्च किया demand पे तो लोग तुम्हारा सामान खरीदने लग जाते हैं, होता है ना। तो एडवर्टीजमेंट के ऊपर स्पेंडिंग जो हुई है उससे demand पे इंपैक्ट क्या आया है, उस इंपैक्ट को कैलकुलेट कर लो। कैलकुलेट करोगे तो एडवर्टीजमेंट इलास्टिसिटी आएगी। तो इसको कैसे निकालेंगे? सबका मालिक एक, सबका फॉर्मूला सेम नहीं है, सिमिलर है, एक नहीं है, ठीक है। Percentage change in quantity demanded upon percentage change in क्या, एक्सपेंडिचर ऑन एडवर्टीजमेंट, या फिर एडवर्टीजमेंट स्पेंडिंग भी बोल सकते हो। सिंपल, इसको ऐसे भी लिख लो भैया, क्वांटिटी में कितना चेंज आया अपॉन एडवर्टीजमेंट पे कितना खर्चा किया, ठीक है। एडवर्टीजमेंट का ओल्ड खर्चा अपॉन ओल्ड क्वांटिटी, ऐसे करके निकाल लोगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर ये इसका आंसर पॉजिटिव आता है तो सोच लो कि एडवर्टीजमेंट की वजह से तुम्हारी demand बढ़ी है। अगर इसका आंसर जीरो आता है तो एडवर्टीजमेंट का टिंडा फर्क नहीं पड़ रहा demand पे। अगर इसका आंसर नेगेटिव आता है तो बोलता है तुमने पैसे पैसे खर्चे भाई, demand नहीं बढ़ी है, तुमने उल्टा काम कर दिया, कंपनी के लिए नुकसान कर दिया रे बाबा, ठीक है। इतना सही है बस, इसके अंदर जो भी कहानी दी हुई है फिर ये, और इतना अजीब सा फॉर्मूला दिया हुआ है तुम्हें ऐसे बना के, वो फॉर्मूला वो नॉर्मली इसको तुम ऐसे ही लिख सकते हो बाबा, डेल्टा क्यू ये लिख दो upon delta A multiplied by ये वाला ए ऊपर और ये वाला क्यू नीचे, क्यू डी लिखो क्यू लिखो, एक ही बात है। स्पेंडिंग ऑन एडवर्टीजमेंट लिखा हुआ है। यहाँ पर इलास्टिसिटी कंप्लीट होती है। और दोस्तों यहाँ पर तुम्हारा theory of demand का चैप्टर यानी यूनिट वन कंप्लीट हो जाती है। मैंने बोला था क्वेश्चन कराऊंगा तो क्वेश्चन करा देता हूं आपको, ठीक है जी। क्वेश्चन करते हैं जाजा, ठीक है। अब ये मत सोचना कि कुछ क्वेश्चंस रह गए हैं, एंड में और क्वेश्चंस कराऊंगा जो तीनों यूनिट के मिक्सचर भी होंगे। आपको पहले यूनिट वन करो, फिर यूनिट टू करो, फिर यूनिट थ्री करो, इनके कुछ कुछ क्वेश्चन कर लो, फिर लास्ट में सारे क्वेश्चंस को आपस में भिड़ने दो, क्योंकि जब तुम पेपर देने जाओगे तो सारे क्वेश्चन तुम्हें नहीं पता होगा, पहला क्वेश्चन पहले चैप्टर से या दूसरे चैप्टर से है। कभी भी कोई भी क्वेश्चन आएगा तो उससे और थोड़ी सी पता क्या हो जाएगी, एक्सरसाइज हो जाएगी। तुम एक बार में भाई कर सकते हो नहीं कर सकते हो, कर सकते हो नहीं कर सकते हो, मुझे तो पता है कर सकते हो अगर कोशिश करोगे तो। तो लिखा है identify the factor which generally keep the price elasticity of demand for a good law, यानी elasticity of demand बहुत कम है, किस वजह से बहुत कम है? फैक्टर अफेक्टिंग या determinants of elasticity of demand की बात कर रहा है। जब गुड्स के बहुत सारे यूज होते हैं तो उसकी इलास्टिसिटी ज्यादा होती है, कम यूज होते हैं कम इलास्टिसिटी होती है, ठीक है। क्लोज सब्स्टिट्यूट्स गुड्स के ज्यादा होते हैं तो इलास्टिसिटी ज्यादा होती है। जब बंदा अपनी इनकम का हाई प्रोपोर्शन खर्च करता है तो इलास्टिसिटी ज्यादा होती है। जब मामला सस्ता होता है, सस्ती गुड्स के लिए इलास्टिसिटी कम होती है, क्योंकि खर्च करते समय कोई सोचता नहीं है, जितना खर्चा करना है उतना खर्चा कर देते हैं, जितना खरीदना है उतना खरीद लेते हैं, demand चेंज करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। Identify the coefficient of price elasticity of demand when percentage increase in quantity is smaller than percentage fall in price. चाहे फॉल लिखा हो, चाहे कहां गया इंक्रीज था ना, इंक्रीज लिखा हो, इंक्रीज और फॉल दोनों का मतलब चेंज ही है। तो कहता है जब percentage change in quantity demanded की वैल्यू कम है, परसेंटेज चेंज इन प्राइस की वैल्यू ज्यादा है, तो आंसर कितना आएगा? भैया हम तो फॉर्मूला कैसे लिखते हैं, percentage change in quantity demanded upon percentage change in price. मान लो ये ऊपर कम वैल्यू लिखी है 9, नीचे वैल्यू लिखी है ज्यादा 10, आंसर 0.9। हर बार आंसर एक से कम आएगा, ये तो मैंने एग्जांपल ले लिया, ऊपर छोटी वैल्यू नीचे बड़ी वैल्यू, तो हर बार आंसर एक से कम आएगा, तो लेस देन 1 ये लिखा, इसको बोलो ओके, इसको बोलो ओके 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 यार हो तो रहा है, ठीक है, सॉर्टेड है मामला। चलो भैया क्या रहा है, इंफीरियर गुड्स के केस में इनकम इलास्टिसिटी कैसी होती है? बच्चा बच्चा जानता है नेगेटिव होती है, बहुत बार बोल दिया love sir ने, ठीक है जी। आगे बोलो जी, if the demand of a good is inelastic, good की demand इनइलास्टिक है, तो increase in price will cause total expenditure of the consumer of the good. है ये तो मेरे को दोबारा से आपको पूरा मेथड कराना पड़ जाएगा। पूरा मेथड क्या बोलता है देखो, एक्सपेंडिचर मेथड के बारे में बात हो रही है। देखो जी, इलास्टिसिटी एक्सपेंडिचर मेथड के हिसाब से इनइलास्टिक कब होती है? demand की इलास्टिसिटी एक से कम है तो इनइलास्टिक है। ऐसा तब होता है जब प्राइस और टोटल एक्सपेंडिचर में, क्या कर रहा हूं मैं, पॉजिटिव रिलेशन होता है। प्राइस बढ़ता है तो टोटल एक्सपेंडिचर बढ़ता है, प्राइस कम होता है तो टोटल एक्सपेंडिचर भी कम होता है, तो इलास्टिसिटी एक से कम होती है, ठीक है। याद दिला दिया मैंने आपको। प्राइस इंक्रीज हुआ है तो टोटल एक्सपेंडिचर भी इंक्रीज होगा। देखो कहां लिखा है इंक्रीज, ये लिखा है, बोलो फिर इसको बल्ले बल्ले। अगले पे आओ, बोल रहा है if regardless of changes in price, कहता है प्राइस में कोई चेंज नहीं हुआ है, ठीक है, the quantity demanded of a good remain unchanged. अच्छा लैंग्वेज ऐसे नहीं बोल रहा, ये लैंग्वेज किसी और तरीके से बोल रहा है। कह रहा है ये फर्क नहीं पड़ता कि प्राइस में कितना चेंज हुआ है, regardless of change in price, लेकिन प्राइस इंक्रीज हो चाहे डिक्रीज हो, demand नहीं बदलेगी। तो demand कर्व कैसा होगा बाबा? ये वाला जब demand कर्व होता है ना तो क्वांटिटी कांस्टेंट है, तुम प्राइस यहां लिख रहे हो, जितना मर्जी बढ़ा लो, जितना मर्जी बढ़ा लो या वापस कम कर लो, demand इतनी है, तो यहाँ पर elasticity of demand जीरो होती है, ध्यान रखना, elasticity of demand जीरो होती है, तो वर्टिकल वाला इज द राइट आंसर. आपको ये करते करते और एक अंदर की बात बता देता हूं दोस्तों। देखो स्लोप of demand कर्व का फॉर्मूला होता है, एक फॉर्मूला होता है delta P upon delta Q, और elasticity of demand का फॉर्मूला होता है delta Q upon delta P multiplied by price upon quantity. अब देखो ये चीज है ना तुम्हें इसके जैसी लग रही होगी, लेकिन ये एक दूसरे के अपोजिट है, तो इस फॉर्मूले को ऐसे भी लिख सकते हैं, इसका उल्टा लिख दो, one upon slope multiplied by price upon quantity. मैं थोड़ा फास्ट चल रहा हूं, आपको इतना बताना चाहूंगा, प्राइस इलास्टिसिटी और स्लोप के बीच में नेगेटिव रिलेशन होता है, ये डिनोमिनेटर में है, ये न्यूमरेटर में है। इसके लिए बोलते हैं जब जब डिमांड कर्व का स्लोप बढ़ रहा होगा elasticity of demand कम हो रही होगी, और जब स्लोप कम हो रहा होगा तो इलास्टिसिटी बढ़ रही होगी। जैसे कि बताता हूं आपको मैं, आ, ये एक डिमांड कर्व है और ये एक डिमांड कर्व है, तो कहते हैं जो डिमांड कर्व फ्लैट है, ये स्टीप है, तो इसका स्लोप ज्यादा है, इसका स्लोप कम है, ऐसा बोलते हैं। इसका स्लोप सबसे ज्यादा तो इलास्टिसिटी या जीरो, वर्टिकल डिमांड कर्व, इसका स्लोप सबसे कम, इलास्टिसिटी या इंफिनिटी, ठीक है। तो यहां पर इसकी इलास्टिसिटी ज्यादा होगी, इसकी इलास्टिसिटी कम होगी, ठीक है। जब दो डिमांड कर्व एक दूसरे को कट करते हैं तो फ्लैटर वन की ज्यादा इलास्टिसिटी होती है। मेरी अंतरात्मा बोल रही थी कि आपको ये बात बता दूं, इसलिए बता दिया मैंने, ठीक है जी। चलो जी आते हैं, कह रहा है पेप्सी का प्राइस इंक्रीज हो गया बाबा, तो कोका कोला की डिमांड पे क्या फर्क पड़ेगा? ये सब्स्टिट्यूट गुड है, तो पेप्सी का प्राइस इंक्रीज हो गया तो कोका कोला की डिमांड भी बढ़ जाएगी। लेकिन ऑप्शन देखोगे तो ऐसा मिलेगा नहीं, ऑप्शन में डिमांड कर्व के शिफ्ट होने की बात की है, तो जब किसी की डिमांड बढ़ती है, खुद का प्राइस तो नहीं बदला ना, तो डिमांड कर्व राइटवर्ड शिफ्ट होता है। कहीं लिखा है डिमांड कर्व राइटवर्ड शिफ्ट है, ठीक है। आ, ये लिखा शिफ्ट टुवर्ड्स राइट, क्योंकि ये गुड्स सब्स्टिट्यूट गुड्स है, तो बी वाला will be the right answer, right answer. चलो धीरे धीरे सीखते जा रहे हो बाबा। लग्जरी गुड्स के केस में इनकम इलास्टिसिटी कितनी होती है भाई? एक से ज्यादा होती है, कहीं लिखा है एक से ज्यादा होती है, positive and greater than one, ठीक है। आगे आओ, the price of hot dog increase by 22%, price 22% से चेंज हुआ है, and quantity of hot dog 25% से चेंज हुई है। भैया इलास्टिसिटी के बारे में पूछ रहा है, क्वांटिटी ऊपर लिखते हैं, प्राइस नीचे लिखते हैं, तो पच्चीस बटे बाईस कैलकुलेटर लेकर भी कैलकुलेट करोगे आंसर एक से ज्यादा आएगा, एक से ज्यादा है तो इलास्टिक है। आंसर नहीं पूछा था आपसे, इलास्टिक इन इलास्टिक के बारे में पूछा था, हो गया आंसर हमारा। कह रहा है quantity demanded of mutton, mutton nonveg बात करता है यार, ठीक है, मटन का क्वांटिटी पांच परसेंट से चेंज हो गया और इसका प्राइस बीस परसेंट से चेंज हुआ है, तो क्वांटिटी ऊपर लिखते हैं, प्राइस नीचे लिखते हैं, एक बटा चार आंसर जीरो पॉइंट टू फाइव आएगा। लेकिन क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, कहता है क्रॉस प्राइस इलास्टिसिटी निकालो। हाँ हाँ, अच्छा मटन का प्राइस चेंज हुआ है मटन की demand चेंज हुई है पांच परसेंट से ऊपर लिख दी, प्राइस किसका चेंज हुआ है, चिकन का, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, हम तो वैसे भी ऊपर क्वांटिटी नीचे प्राइस करते हैं। आंसर 0.25 आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कुछ और देखने की जरूरत है यहाँ पर, दोनों इंक्रीज हुए हैं तो आंसर भी पॉजिटिव होगा, एक इंक्रीज एक डिक्रीज होता तो उल्टा होता, आंसर नेगेटिव हो जाता। पॉजिटिव आंसर है भाई यहाँ पर 0.25, ये रहा। जब दोनों इंक्रीज हो रहे हो, दोनों डिक्रीज हो रहे हो तो आंसर पॉजिटिव लिखना है। एक बढ़ रहा हो किसी का प्राइस, किसी की demand कम हो रही हो, या किसी का प्राइस कम किसी की demand ज्यादा, तो ऐसे में आंसर नेगेटिव लिखना है। यहाँ दोनों इंक्रीज हो रहे थे इसलिए मैंने पॉजिटिव कर दिया। मटन चिकन सब्स्टिट्यूट गुड है यार, नॉनवेज खाना तुम्हें चिकन मिले तो चिकन खा लो, मटन मिले तो मटन खा लो, मटन की जगह चिकन चल जाएगा, चिकन की जगह मटन चल जाएगा, होता है ना ऐसा, है नॉन वेजिटेरियन, ठीक है। <clears throat> ओके जी, और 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 हाँ ये लो जी आपके लिए एक तड़कता हुआ क्वेश्चन बोल रहा है, when the numerical value of cross elasticity between two goods is very high, दो गुड्स के बीच में क्रॉस इलास्टिसिटी की वैल्यू बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा मतलब पॉजिटिव तो है ही, बहुत ज्यादा निकल गई, तो दोनों गुड्स सब्स्टिट्यूट गुड्स हैं। अब बहुत ज्यादा है तो वो ज्यादा क्लोज सब्स्टिट्यूट गुड हो गए, है ना। दो जो सब्स्टिट्यूटेबिलिटी होती है दोनों गुड्स के बीच में, लाइक वो पेप्सी और माजा की तरह नहीं है, वो पेप्सी और कोक की तरह हो गई। ओके, तो बोलते हैं ऑप्शन देखोगे आप तो ये दोनों गुड्स में बहुत हाई डिग्री ऑफ सब्स्टिट्यूटेबिलिटी है, ठीक है। सी वाला इज द राइट आंसर। बच्चा बोलेगा सर परफेक्ट कॉम्प्लीमेंट क्यों नहीं बोला? अबे कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स वो होती है कार और पेट्रोल की जगह, ठीक है, सब्स्टिट्यूट्स हैं। परफेक्ट सब्स्टिट्यूट क्यों नहीं बोला? क्योंकि यार एग्जैक्ट डिट्टो सेम नहीं है, जुड़वा पिक्चर के सलमान खान की तरह नहीं है, वरुण धवन की तरह नहीं है कि बिल्कुल डिट्टो सेम है दोनों बच्चे, आइडेंटिकल ट्विंस नहीं है। पेप्सी और कोक में है तो थोड़ा सा फर्क है, लेकिन डिट्टो सेम नहीं है, इसलिए नहीं बोला, ठीक है। ओके रिपोर्ट है दोस्तों। अब मैं आपके पास आऊंगा, चलो पब्लिक की पुरजोर demand पे एक क्वेश्चन सॉल्व करा देते हैं आपके लिए। ये लो जी, देखो जी इस क्वेश्चन में साफ लिखा है यूज आर्क इलास्टिसिटी मेथड, तो अब यूज करूंगा आर्क इलास्टिसिटी मेथड, नहीं लिखा होता तो परसेंटेज मेथड यूज करता। क्वेश्चन है जी, मेरे को क्वेश्चन पूरा पढ़ने की जरूरत भी नहीं है, ठीक है, आप भी ऐसे करना। Suppose a departmental store has a sale on its silverware, silverware बेच रहे हैं, इसके प्राइस के बारे में बोल लिया है, प्राइस इसका 300 से 200 हो गया। तो अपना एक काम करते हैं, पहले प्राइस 300 था, फिर प्राइस 200 हो गया, ऐसे ही लिख रहे हैं, आगे आ जाओ। एंड द क्वांटिटी डिमांडेड भी इंक्रीज हो गई 3000 से 5000। अच्छा भाई प्राइस कम कर दिया तो जो demand थी वो 3000 से 5000 हो गई। चलो जी कह दिया। आगे आगे आगे, what is the price elasticity of demand of silverware, और मैं परसेंटेज मेथड से निकाल देता, लेकिन निकालना किससे है, मिड पॉइंट मेथड, जिसको हम आर्क इलास्टिसिटी बोलते हैं। तो फॉर्मूला होता है मेरी तरफ से delta Q upon delta P multiplied by P upon Q. ये तो परसेंटेज मेथड का है, इसमें क्या करते हैं प्लस कर देते हैं दूसरा प्राइस भी, इसमें दूसरी क्वांटिटी प्लस कर देते हैं। तो चलो जी दोनों क्वांटिटी में कितना बदलाव है, 5000 में से 3000 गए 2000 है। दोनों प्राइस में कितना चेंज है, 100 और 200 के बीच में 100 का चेंज है, ठीक है।
ओके, दोनों प्राइस को टोटल करो, 300 और 200 500 आ गया। दोनों क्वांटिटीज को टोटल करो, 3000 और 5000, 8000 आई गया, 8000 आई गया। चलो जी अब काटो, 2000, दो चौक आठ होता है, काट दिया, दो जीरो से दो जीरो गई, पांच बटे चार कितना होता है, 1.25 होता है जी। तुम तो कैलकुलेटर भी यूज कर सकते हो, मैंने बिना मतलब में यहाँ पे काटा पीटी करी है। तो 1.25 कहीं लिखा है, ये लिखा जी 1.25, इसको ठीक कर दो और बोलना बल्ले बल्ले, ठीक है, ओके ओके ठीक है। अब बच्चा बोल रहा है सर यहाँ माइनस वन पॉइंट टू फाइव लिखा होता तो भाई माइनस वाले को कर देते हैं, क्योंकि माइनस वाले को हम ज्यादा प्रेफरेंस देते हैं सिर्फ प्राइस elasticity of demand के केस में, ठीक है, ओके। चलो जी अब बारी आई आपको कराने की थ्योरी ऑफ कंज्यूमर बिहेवियर। बाबा थ्योरी ऑफ कंज्यूमर बिहेवियर एक अलग यूनिट है। आप पहले demand के बारे में सोच रहे थे, यहां demand के बारे में नहीं सोचना, थोड़ा सा अलग चलना है। लेकिन अलग चलने के लिए बता दूं, कंज्यूमर एक बायर होता है ऑब्वियसली, वो भी सामान खरीदना चाहता है, सामान खरीदने के लिए तो आया ना। तो यार यहां पर छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स हैं, पहले उनको डिस्कस करना है। उनको डिस्कस करने से पहले देखो, पहले यहां पर बताया हुआ वांट क्या होती है। वांट के बारे में बहुत सारी बातें बताई हुई है, लेकिन पहले मैं वो नहीं बताऊंगा, पहले मैं आपको बताऊंगा यूटिलिटी क्या होती है। देखो जी, कंज्यूमर है तो कोई भी सामान खरीदने के लिए गया है मार्केट में, कुछ ना कुछ खरीदने के लिए गया है। जो सामान तुम खरीदते हो ना, उसे, उस सामान को इस्तेमाल करने के बाद तुम्हें किसी ना किसी प्रकार का मजा आता है। मजा आता है तभी तो तुमने खरीदा था, है ना। चाहे तुम खाने के सामान के लिए लो, चाहे गैजेट्स की बात कर लो, चाहे तुम किसी भी चीज की बात कर लो, सामान तुम इसलिए खरीदते हो क्योंकि सामान को यूज करने के बाद तुम्हें कोई ना कोई सेटिस्फेक्शन मिलेगी। आप पानी पीते हो क्योंकि प्यास लगी है, खाना खाते हो क्योंकि भूख लगी है, घड़ी पहनते हो क्योंकि टाइम देखना है, आप क्लास देख रहे हो क्योंकि CA foundation पास करना है। तो आपको कोई ना कोई मजा आ रहा होता है, बिल्कुल आ रहा होता है, इसमें नो डाउट है। तो हर कॉमोडिटी में कोई भी सामान लो, हर कॉमोडिटी में कोई ना कोई ऐसी पावर होती है जो आपकी वांट को सेटिस्फाई कर रही है, मतलब आपकी इच्छा को सेटिस्फाई कर रही है। बस उसी पावर को बोलते हैं हम यूटिलिटी। यहां लिखकर दिखाने की जरूरत नहीं है, मैंने बोल दिया want satisfying power of a commodity is called utility. आगे लिखा भी, लिखा भी हुआ है सारा कॉन्सेप्ट। जब तुम दुकान पे जाओगे, भैया एक किलो चीनी दे दो, है एक लीटर दूध दे दो, तो जो ये चीजें तुम सामान खरीदते हो दुकान से, उसको किलो में, ग्राम में, लीटर में, या कपड़े को बोले तो मीटर में हम मेजर करते हैं। हर चीज को मेजर करने की कोई ना कोई ऐसा यूनिट है। तो बताओ यूटिलिटी को मेजर करने की कौन सी यूनिट है? हाँ भाई, यूटिलिटी को मेजर करने की भी यूनिट है। इसको मेजर करते हैं हम यूटिल्स में या फिर यूटाइल, कुछ भी बोल दो। सिंगुलर लिखा है तो यूटाइल्स बोलो, सिंगुलर से ज्यादा है तो यूटिल्स बोल दो। That's it, no need to get worried भाई, ठीक है। इसको मैं बहुत अच्छे तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूंगा, फिर आऊंगा अपने कंटेंट पे, पहले समझ लो राज्य इसको। देखो जी, ऐसा बोला जाता है जैसे जैसे हम किसी कमोडिटी को ज्यादा से ज्यादा कंज्यूम करते हैं वैसे वैसे उससे बोर हो जाते हैं, है? मतलब जब मैं रोटी की बात कर लूं, एक के बाद एक रोटी खाऊंगा ना, तो जितना मजा पहली रोटी से आता है दूसरी रोटी से थोड़ा मजा कम आएगा। और इस बात को ज्यादा एक्सप्लेन नहीं करूंगा, तुम ca foundation में यहां खड़े हो ना तो तुम्हें इतना पता है कि ये क्या बात कर रहा हूं। चलो थोड़ा सा बता देता हूं। जितनी ज्यादा रोटी खाओगे पेट भरता जाएगा, भरता जाएगा ना, तो भूख मिटती जाएगी। तो जितना मजा पहली रोटी से आया था दसवीं रोटी से उतना मजा नहीं आएगा। दसवीं छोड़ो, जितना मजा पहली रोटी या पहले पराठे से आया था उतना मजा दूसरे पराठे से नहीं आएगा। तो ऐसा बोलते हैं, जब हम किसी कॉमोडिटी को लगातार कंज्यूम करते जाते हैं एक के बाद एक, तो वैसे वैसे उस कॉमोडिटी से मिलने वाली जो यूटिलिटी है वो धीरे धीरे कम होती रहती है। अभी मैंने लैंग्वेज प्रॉपर मेंटेन नहीं की है, थोड़ी देर में करूंगा समझाने के बाद। देखो जी, एग्जांपल के तौर पे मान लेते हैं, आप किसी कॉमोडिटी की क्वांटिटी यहां लिख रहे हो, आप उसको खा रहे हो, पहला पराठा, दूसरा पराठा, तीसरा पराठा, चौथा पराठा, पांचवा पराठा। ऐसे तुम पराठे खाने के शौकीन हो और पनीर के पराठे खा रहे हो, ये मान लो। बाबा पराठे खाने से कोई ना कोई मजा आएगा आपको। अब उस मजे को मान लो एक मिनट के लिए इमेजिनेशन के तौर पर आप कैलकुलेट भी कर पा रहे हो। तो पहला पराठा खाने से मान लो आपको 10 यूटिल्स का मजा आया। यूटिल्स इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि थोड़ी देर पहले बोला है, जो भी यूटिलिटी होती है यूटिल्स में मेजर होती है, और सामान तुम जो खरीद रहे हो खा रहे हो उससे कोई ना कोई सेटिस्फेक्शन यानी यूटिलिटी तो मिल ही रही है आपको। यूटिलिटी और सेटिस्फेक्शन सेम बात। दूसरा पराठा खाओगे कुछ ना कुछ सेटिस्फेक्शन कम हो जाएगी, मान लो 8 हो गई, तीसरे से मान लो 6 हो गई, चौथे से मान लो 4 हो गई, पांचवें से 0 हो गई। इसका मतलब पता है क्या है? आपका पेट भर गया, पांचवें से मजा नहीं आएगा अब आपको, मतलब पांचवें के बाद नहीं खा पाओगे। अगर किसी ने जबरदस्ती तुम्हारे मुंह में ठूस दिया क्या पराठा, तो तुम उल्टी भी कर सकते हो, तो ये मजा नेगेटिव भी जा सकता है, और ये मजा मैं सबको नहीं देना चाहता, ठीक है। ये वाला मजा कौन देना चाहेगा भाई किसी को, ठीक है। तो आपसे एक मैथ्स की बात करता हूं, स्टैटिस्टिक्स में, मैथ्स में वो भी स्टैटिस्टिक्स। बताओ जी, पहला पराठा खाने से कितना मजा आया? आप बोलोगे 10 का। दूसरा पराठा खाने से कितना मजा आया? 8 का। तीसरे से 6 का, चौथे से 4 का, पांचवें से 0 का, पेट भर गया, छठे में उल्टी हो गई, सातवां तो ट्राई होगा नहीं। ये कहां होता है? ये कहीं रिश्तेदारी में चले जाओ ना, खाना खा रहे होते हैं रिश्तेदार, अरे एक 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 तो लेना पड़ेगा, अरे एक रोटी लेनी पड़ेगी, रोटी खा ली, फिर एक गुलाब जामुन खाना पड़ेगा, तब ये कहानी हो जाती है। तो पहले ही कंट्रोल करके रखो भाई, जब तुम्हारा पेट 4 रोटी में भरता है तो बोल दो 2 में पेट भर गया, पता है एक तो एक्स्ट्रा खिलाएंगे ही, फिर मिठाई और खिलाएंगे, चलो कोई नहीं। हाँ जी, तो अब लैंग्वेज बदलता हूं। पहले पराठे से 10 की यूटिलिटी मिली, ओके, दूसरे से 8 की, ओके, लेकिन दोनों को टोटल करो, दोनों पराठों की यूटिलिटी को टोटल करो। अगर पहले से 10 की मिली, दूसरे से 8 की मिली, तो दोनों से कितने की मिली? 18 की। तीनों से 10, 8 और 6, तीनों को जोड़ दो 24 की। चारों से इन चारों को जोड़ दो 28 की। पांचों पराठों से टोटल करो तो ये 0 ही जुड़ेगा, तो 28 ही रहेगा। 6 के 6 पराठों से कितनी यूटिलिटी मिली? 2, माइनस ही हो जाएगा 28 में से 26 की। तो दोस्तों जब मैं ऐसी यूटिलिटी को जोड़ता जा रहा हूं तो इस वाली यूटिलिटी को बोलते हैं टोटल यूटिलिटी, और जो ये सेपरेट पराठे की सेपरेट यूटिलिटी थी इसको बोलते हैं मार्जिनल यूटिलिटी।
ठीक है जी। और यहां पर एक सच्चाई साबित हुई है, सच्चाई साबित ये हुई है कि जैसे जैसे आप कंजम्पशन बढ़ाते हो, क्वांटिटी को इंक्रीज करते हो, वैसे वैसे उस क्वांटिटी से मिलने वाली मार्जिनल यूटिलिटी कम हो जाती है। और this fact is called the law of diminishing marginal utility. Law of diminishing का, डिमिनिशिंग का मतलब होता है डिक्रीजिंग। ऐसा लॉ है जहां पर मार्जिनल यूटिलिटी कम होती रहती है, धड़ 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 धड़। ठीक है जी, ओके। अब आप इतने सुपर स्मार्ट हो, आप जानते हो एमयू की वैल्यू कम होती जा रही है धड़ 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 माइनस में भी। तो अगर मैं एमयू का कर्व बनाऊंगा तो राज्य वो कहीं से भी स्टार्ट कर लो, तुम्हारा मन करे तो यहाँ टच करके स्टार्ट कर लो, जैसे भी स्टार्ट कर लो, वो डाउनवर्ड स्लोपिंग ही बनेगा। और खास बात यह है कि एमयू नेगेटिव भी हो सकती है और पॉजिटिव भी हो सकती है। लेकिन जब मैं टोटल यूटिलिटी का कर्व बनाऊंगा तो आप देख पाओगे, ऐसे बना दूं, ये भी सही है, टोटल यूटिलिटी बढ़ती जाती है, बढ़ रही है ना 10 से लेकर 28 तक, लेकिन एक टाइम ऐसा आता है ये गिरती भी है, मतलब पता लग जाता है उल्टी हुई है। इसके बाद कोई खाता कहाँ है, जब अकल आ जाती है तो लोग कहाँ उस गंदी वाली एक्टिविटी को रिपीट करते हैं, नहीं करते। तो दोस्तों यहां पर टीयू और एमयू के बीच में कुछ रिश्ते हैं, यहां से एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। रिश्ता नंबर 1 यहां टेबल में दिखाई दे रहा है, जब एमयू जीरो होती है तो टीयू की जो वैल्यू 28 है ना, 28 से ज्यादा कहीं पर नहीं है, चाहे दो बार आ रही हो लेकिन इससे ज्यादा कहीं नहीं है। तो जब एमयू जीरो होती है तो टीयू मैक्सिमम होती है। इस चीज को मैं डायग्राम से समझाना चाहूंगा। एक डायग्राम में दोनों कर्व बना लेते हैं। इस बार ऐसा करते हैं कि टीयू जीरो से स्टार्ट नहीं करते, कहीं से भी कर लो, मर्जी है तुम्हारी। ये टीयू मैंने बना दिया, इधर ही एमयू बना देता हूं, मतलब दोनों सेम पॉइंट से स्टार्ट हो रहे थे हमारे एग्जाम्पल में, असली में तो कुछ भी हो सकता है, हम दोनों यहीं से स्टार्ट कर लेंगे। जहां टीयू मैक्सिमम है वहां एमयू जीरो होनी चाहिए बस। ये लो जी, ये एमयू कर्व हो गया। तो रिलेशन क्या बनेंगे, पहला रिलेशन ये बनेगा, चलो जी आपको ही पता है जब एमयू जीरो है तो टीयू की वैल्यू अपने आप में मैक्सिमम है और वो ये है। दूसरा, जब बाबा आपका एमयू गिरते गिरते पॉजिटिव है, ये गिरते गिरते, लो जी यहां दिखाता हूं, गिरते गिरते ये पॉजिटिव है, तो टीयू के साथ क्या हो रहा है, टीयू राइज हो रहा है, ये राइज हो रहा है, ठीक है। लेकिन जब एमयू ने औकात दिखा दी, गिरते गिरते ये नेगेटिव हो गया, तो टीयू भी बेचारा गिर गया। जब एमयू नेगेटिव हो गया तो टीयू भी बेचारा गिर गया। हो सकता है, ठीक है, हो सकता है कि आपके पास पेपर में क्वेश्चन आ जाए ऐसे कि मान लो क्वांटिटी 1 से 2 हो गई और एमयू 10 से 18 हो गई, तो टीयू कैलकुलेट करो, पहले वाली तो दे देगा, दूसरे वाली तो इन दोनों को प्लस कर देना, 10 और 18 28, तो 28 ऑप्शन में भी गिवन होगा। लेकिन इसका उल्टा भी हो सकता है, आपको मान लो ऐसे दे देगा क्वांटिटी 1 से 2 और साथ में टीयू दे देगा 10 से 28, और एमयू भी दे देगा मान लो पहले वाली 10, तो अब बोलेगा एमयू कैलकुलेट करो यहां पर जो आएगी, तो राजा यहां प्लस कर रहे थे तो ये निकाल रहे थे, उल्टा कर देना, 28 में से 10 माइनस कर देना 18। तो एमयू का फॉर्मूला होता है टीयू की दो वैल्यूज का डिफरेंस निकाल दो, एमयू आ जाएगी, जैसे कि TUN minus TUN minus one. कहने का मतलब ये है कि ये वाली वैल्यू मुझे निकालनी है तो सामने वाली वैल्यू को बोलो टी यू एन, जैसे कि मैंने बोला टी यू एन अट्ठाईस, और इससे पीछे वाली वैल्यू को बोलो T U N minus one, जैसे कि दस, दोनों का डिफरेंस कितना आ गया अठारह, तो यही लिखा है यहाँ पर। एन का मतलब number of term, number of unit होता है जो भी क्वांटिटी कंज्यूम कर रहे हैं, ठीक है। एम यू का एक फॉर्मूला और है delta T U upon delta Q, मतलब ऐसे भी लिख सकते हैं उसको, कोई फर्क नहीं पड़ रहा। ये दो टी यू के बीच का डिफरेंस है तो डेल्टा लिख दिया, डेल्टा का मतलब चेंज होता है, ओके। क्वांटिटी तो एक ही चेंज हो रही है तो नीचे लिखने की जरूरत ही नहीं है, क्वांटिटी का डिफरेंस वन होता है तो लिखा ही नहीं। लेकिन कभी अगर तुम खतरे में पड़ जाओ, कभी खतरों का खिलाड़ी बना दे क्वेश्चन तुम्हें, ऐसा बोले कि बाबा क्वांटिटी वन से थ्री हो गई, बीच में वो खा गया, टू को खा गया, मतलब क्वेश्चन में चालाकी खेल रहा है। टोटल यूटिलिटी दस से सोलह हो गई, तो एम यू यहां पर लिखी हुई है आपको दस। अब आपसे पूछ रहा है ये वाली निकालो बाबा, तो आप क्या करोगे, इन दोनों का डिफरेंस छह लिख देते हो प्यार से, है ना। ये गलत हो जाएगा, ऑप्शन में ये भी मिलेगा आपको। जब क्वांटिटी में गैप हो ना, तो देखो तीन में से एक माइनस करो, डेल्टा क्यू आएगा, दो आएगी ना, तो आप उस दो से इसको डिवाइड करो, अब थ्री होगा, ये वाला सही आंसर होगा। नहीं तो फिर तुम बच्चों से कहते रह जाओगे अबे भाई तेरा कैसे आया यार, मेरा तो नहीं आया। तो ये समझना चाह रहा, जब क्वांटिटी में गैप गिवन हो तो उस गैप से भी डिवाइड कर दो। इसीलिए बोलता हूं डेल्टा टी यू तो तुम ये निकाल लेते हो छह, डेल्टा क्यू से भी डिवाइड करना है। तो बोलोगे सर पिछले क्वेश्चन में तो यहाँ डेल्टा क्यू से डिवाइड नहीं किया था। अरे कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि वन का ही तो गैप है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा। ठीक है जी, ओके रिपोर्ट है। तो यहां पर मैंने आपको बताया law of diminishing marginal utility, MU और टीयू के बीच का रिश्ता जो कि आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। अभी ये यहां पर आपको वांट्स दिखेगा, पूरा कंटेंट अवेलेबल है, डरना मत, मैं वांट थोड़ी देर में आपको पढ़ाऊंगा, क्योंकि मैं आपको पढ़ाना चाहता हूं सबसे पहले कॉन्सेप्ट ऑफ यूटिलिटी। ठीक है, यहां पर सबसे बड़ी चीज है law of diminishing marginal utility. आपकी बुक के अनुसार ये लॉ देने वाले बंदे का नाम था अल्फ्रेड मार्शल। तो भैया ये अल्फ्रेड मार्शल जी हैं, इसके ऊपर बहुत बड़ी गाथा है actually. What is the law, ये बोलते हैं मार्शल जो बोलते थे हमने इस लॉ को एक्सपोनेंट किया, मतलब दिया है। ये पूरा मार्जिनल यूटिलिटी का एनालिसिस एक्चुअली इनके द्वारा दिया गया है। ठीक है, ये बोलते थे the additional benefit which a person derives from a given increase in stock. कितना मुश्किल लिखा है ना। कहता है जब तुम किसी भी कमोडिटी की स्टॉक को इंक्रीज करते रहते हो और उससे जो आपको एडिशनल बेनिफिट मिलता है यानी एमयू मिलती है, वो धीरे धीरे डिमिनिश करती है, मतलब डिक्रीज होती है जब जब तुम कोई क्वांटिटी को इंक्रीज करोगे। ठीक है, ये सिंपल सी बात बोली है और बड़ी मुश्किल सी लगती है बच्चों को। ठीक है, और आसान शब्दों में यहाँ बोल दिया, as a consumer increase the consumption, जैसे जैसे वो कंजम्पशन इंक्रीज करता रहता है एक कमोडिटी का, तो the marginal utility of the variable commodity must eventually decline. जो मार्जिनल यूटिलिटी है, जो बदलने वाली वेरिएबल है, वो बदल रही है बार बार, वो डिक्लाइन होनी ही चाहिए। ठीक है जी, इतना मुश्किल लॉ बोल दिया। और ये एमयू और टीयू के बीच में एग्जैक्ट रिलेशन भी दिया हुआ जो मैंने अभी आपको पढ़ाया था, इट इज सॉर्टेड। ठीक है, और दोस्तों अब मुझे एक्चुअली आपको पढ़ाना है ये law of diminishing marginal utility की आपके पास दी हुई है कुछ लिमिटेशंस। ठीक है ना, मैं वो बताऊंगा आपको। ये लो जी, अभी क्या है आपके लेटेस्ट सिलेबस में लिमिटेशन अजम्पशन सेम करके दी हुई है। ठीक है, यानी कुछ ऐसी जगह है जहां पर law of diminishing marginal utility काम नहीं करता। तो आप मुझसे सुन लो, law of diminishing marginal utility काम नहीं करता, इसका मतलब क्या है? मतलब तुम किसी चीज को ज्यादा कंज्यूम करोगे तो उससे मिलने वाली मार्जिनल यूटिलिटी कम नहीं होगी। कुछ चीजें ऐसी है जैसे कि आपकी हॉबी है, जैसे कि पैसा है, जितना माल आन दो, माल आन दो भाई, जितना मर्जी पैसा प्रॉपर्टी आ जाए <laughs> उससे एमयू कम नहीं होती, जितना मर्जी कैश आ जाए एमयू कम नहीं होती, यानी सेटिस्फेक्शन कम नहीं होती। आपकी हॉबी है, जैसे कि किसी की स्टैंप कलेक्शन की हॉबी होती है, किसी की पुराने पुराने नोट रखने की हॉबी होती है, तो उस केस के अंदर एमयू कम नहीं होती। चलो जी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो हम लिमिटेशंस की तो बात यह कर रहे थे कि यहां तक लिमिटेड है, लेकिन अजम्पशन पे फोकस है। अजम्पशन मेन चीज है जो बता रहा हूं आपको मैं। अजम्पशन देखिए, अजम्पशन मतलब ये लॉ क्या अज्यूम करता है, क्या अज्यूम करता है। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं कि ये लॉ बोलता है अगर एक के बाद एक पराठा खाओगे तो धीरे धीरे आपका पेट भरेगा। तो ये लॉ ये भी बोलता है कि जो तुम पराठा खा रहे हो ना, वो सारे पराठे सेम साइज के होने चाहिए, सेम होने चाहिए, समझे? यानी जो भी कमोडिटी आप कंज्यूम कर रहे हो वो सेम होनी चाहिए। ऐसा नहीं है मान लो तुम बोल रहे हो भैया मैं एक के बाद एक सेब खाऊंगा ना, एक के बाद एक एप्पल कंज्यूम करूंगा, तो उस एप्पल से मिलने वाली मेरी एडिशनल यूटिलिटी कम होएगी, होएगी ना। लेकिन तुमने पहले खाया बहुत बड़ा एप्पल, फिर खाया छोटा सा एप्पल, पहले वाला गंदा था, दूसरे वाला अच्छा था, तो यार दूसरा एप्पल खाने से तुम्हें ज्यादा मजा आएगा, आएगा ना। तो ये कह रहा है ऐसे नहीं, हम बोल रहे हैं सारे एप्पल सेम है, है ना। तो जो गुड तुम कंज्यूम कर रहे हो वो होमोजीनियस होनी चाहिए, आइडेंटिकल होनी चाहिए, ऑल रेस्पेक्ट में सेम होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि पहले कुछ और खाया था, दूसरे की क्वालिटी कुछ और है, ठीक है, होमोजीनियस होनी चाहिए, ठीक है। कहता है कि एक स्टैंडर्ड यूनिट ऑफ कंजम्पशन होनी चाहिए, यानी जो भी आप यूनिट कंज्यूम कर रहे हो उसकी एक स्टैंडर्ड यूनिट होनी चाहिए। इसके एक्सप्लेनेशन भी पढ़ेंगे। लिखा है the different unit consumed should consist of standard unit. जो जो तुम डिफरेंट डिफरेंट यूनिट कंज्यूम कर रहे हो किसी भी कमोडिटी की, उसकी एक स्टैंडर्ड यूनिट होनी चाहिए। For example, if a thirsty man is given water by successive spoonfuls, कहता है अगर एक भूखे और प्यासे आदमी को एक चम्मच से हम लगातार, लगातार मतलब सक्सेसिव चम्मच से पानी पिलाते जा रहे हैं, छोटे चम्मच से पानी पिलाते जा रहे हैं, तो यार पहले चम्मच से जितना उसको मजा आया होगा, दूसरे चम्मच से हो सकता है कि उसका मजा कम ना हो, क्योंकि वो स्टैंडर्ड यूनिट नहीं है। आप इत्तू इत्तू सा दे रहे हो, इत्तू इत्तू सा दे रहे हो, हाँ इत्तू इत्तू सा नहीं, पूरी कंप्लीट यूनिट की बात कर रहे हैं। तो वो बोलता है कि आपको ग्लास की बात करनी चाहिए। पहला ग्लास पानी पिएगा वो बंदा तो जितनी प्यास उसकी बुझेगी, दूसरे ग्लास पानी पीने से उसको मजा कम आएगा। पहला पराठा खाओगे जितना मजा आएगा ना, उससे कम मजा आपको दूसरा पराठा खाने में आएगा। लेकिन अगर आप ऐसे बोलो कि मैंने पहली बाइट ली है तो दूसरी बाइट लूंगा तो कम मजा आएगा क्या? नहीं नहीं, इतनी इतनी स्टैंडर्ड एक साइज होना चाहिए, एक बेसिक साइज होना चाहिए, ठीक है। और कॉन्टिन्यूअस कंजम्पशन की बात कर रहा है, ऐसा नहीं कि एक पराठा तुमने सुबह खाया हो, दूसरा दोपहर को खाया हो, तीसरा रात को खाया हो, और तुम बोल रहे हो कि मैंने ज्यादा पराठे खा लिए और मेरी यूटिलिटी कम नहीं हो रही। अबे नहीं होगी भाई, लगातार कंजम्पशन करो। और ऐसे ना कंजम्पशन करो कि तुम खाए भी जा रहे हो और पॉटी में बैठे भी हो, निकल भी रहा है, ठीक है, वो भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। The law fails in case of prestigious goods, जो महंगे महंगे आइटम है उस केस में ये लॉ फेल हो जाता है। जैसे कि बात कर लूं मैं आपसे गोल्ड की बात कर लूं, यार गोल्ड हो गया, या मैं बात करूं ये लॉ तुम्हारे पास कैश हो गया, डायमंड हो गया, महंगे महंगे आइटम है, अमीर लोग ही इसको खरीदते हैं, तो इस चक्कर में ये लॉ काम नहीं करता। ये दारू में, सिगरेट सुट्टे में काम नहीं करता, ठीक है, हॉबीज में काम नहीं करता, ठीक है। जो तुम कोई रेयर कलेक्शन की किसी की हैबिट होती होगी, स्टैम्प कलेक्शन की या फिर कॉइन कलेक्शन की, सिगरेट अल्कोहल कहीं काम नहीं करता है, नशेड़ी लोगों का काम है। अमीर लोगों के चोंचलों में और नशेड़ी लोगों के चोचलों में ये लॉ काम नहीं करता। सिंपल बात है, साफ कहना सुखी रहना, ठीक है जी। और आ गया जी, कहते हैं एक रिलेटेड गुड्स का केस भी होता है। Utility is not, utility is not in fact, in fact independent. Utility अपने आप में इंडिपेंडेंट नहीं है, मतलब अकेली नहीं है, वो काफी सारी चीजों पे डिपेंड भी करती है। तो the shape of utility curve may be affected by the presence और absence of articles which are substitutes और कॉम्प्लीमेंट्री। यानी ये भी डिपेंड करता है कि जो तुम सामान कंज्यूम कर रहे हो उसके कुछ सब्स्टिट्यूट्स अवेलेबल है या नहीं मार्केट में, उससे भी तुम्हारी यूटिलिटी अफेक्ट होती है, कॉम्प्लीमेंट्री होने से भी होती है। The utility obtained from tea may be seriously affected if no sugar is available.
सीधी बात बोल रहा है, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स का केस बोल रहा है। अगर मान लो चाय और चीनी कॉम्प्लीमेंट्री है, आप फीकी चाय पी रहे हो, अगर आप मीठी चाय पीने के शौकीन हो तो, तो आपको मजा ही नहीं आएगा। फिर आप मीठी चाय पियोगे तो मजा आएगा, है ना। तो दूसरी यूनिट से यूटिलिटी कम नहीं होगी ना। And then utility of bottled soft drink will be affected by the availability of fresh juice. अगर तुम्हारे पास एक कोल्ड ड्रिंक है, बोतल के अंदर पैक है और फ्रेश जूस अवेलेबल है, मान लो कि कोल्ड ड्रिंक जो बोतल के अंदर पैक है वो भी एक जूस ही है और एक फ्रेश जूस है, तो आप कंपेयर कर रहे हो और तो कंपैरिजन करोगे तो फिर फ्रेश जूस ही ज़्यादा बढ़िया निकलेगा, वही ज़्यादा अच्छी सेटिस्फेक्शन देगा if you are health conscious, है ना। और बेस्ड ऑन अनरियलिस्टिक अजम्पशंस, कुछ बकलोलियों पे बेस्ड है जो मैं बाद में बताऊंगा। यहां लिखा हुआ है, ये बोलता है कि हम यूटिलिटी को कार्डिनली मेजर कर सकते हैं। कार्डिनली मेजर करने का मतलब क्या होता है? कार्डिनल वर्ड बाद में एक्सप्लोर करूंगा। इसका मतलब है कि यूटिलिटी को तुम कैलकुलेट कर सकते हो। अच्छा मुझे बताना, तुमने सुबह जो खाना खाया था उससे तुम्हें कितनी यूटिलिटी मिली? क्या तुम बता पाओगे? नहीं बता पाओगे भाई। ये यूटिलिटी नंबर्स में कैलकुलेट करना थोड़ा मुश्किल काम है, मुश्किल काम है राज्य, ठीक है ना। अगला कॉन्सेप्ट मैं तुम्हारे सामने लेकर आ रहा हूं। हाँ, तो मॉड्यूल के हिसाब से अगर आप देखोगे तो सबसे पहले unit number two the theory of consumer behaviour में आपको टॉपिक मिलेगा वांट का। तो वांट की बात करेंगे। वांट को लिखते हैं, एक मन में इच्छा से नहीं होती यार, कुछ चाहिए। तो वांट का मतलब एक ऐसी डिजायर होता है जिसकी तुम मनोकामना करते हो, यार मैं सीए बन जाऊं, यार मुझे चाहिए राजमा चावल, छोले भटूरे, मुर्ग मुसल्लम, रोगन जोश, शामी कबाब, बिरयानी वगैरह वगैरह मुझे चाहिए, लग्जरी गाड़ी चाहिए, मोबाइल चाहिए, वॉच चाहिए, शूज चाहिए, एक से एक बढ़िया चीज चाहिए। तो जो तुम चाहते हो, एवं इरिस्पेक्टिव ऑफ demand, demand की बात नहीं कर रहे हैं, तुम्हारे डिजायर, मन की इच्छाओं को बोलते हैं वांट। तो यहां से शुरू किया हुआ है। सबसे पहले मैं आपको यही बताना चाहूंगा कि ये वांट क्या होती है। दोस्तों वांट से रिलेटेड एक बड़ा टॉपिक दिया हुआ है, ठीक है जी। तो हम मेन मेन बातों को यहां देखेंगे। वांट क्या होता है? वांट आपकी सारी डिजायर होती है, आपके सारे टेस्ट होते हैं, आपके सारे मोटिव्स होते हैं जिसको आप पाना चाहते हो, इन सबको वांट बोलते हैं economics में, ठीक है जी। और वांट तुम्हारे किसी भी एलिमेंट्री यानी बेसिक रीजन की वजह से भी अराइज हो सकती है और तुम्हारे दिमागी हालातों की वजह से भी अराइज हो सकती है। यार कभी-कभी दिमाग, दिमाग ज्यादा खुश होता है ना तो बिल्कुल जबाक जबराट पार्टी चाहिए होती है, तो पार्टी वाली वांट है, नाचने वाली वांट है। लेकिन कभी दिमाग डिप्रेस होता है तो यार सुकून वाला बेड चाहिए, वहां जाके सो जाऊंगा, तो वो भी वांट है। वांट हर एक चीज है। बेसिक रीजन से वांट हो सकती है। बेसिक रीजन तुम्हारा यही है कि लाइफ में कुछ अच्छा करना है तो बढ़िया करियर बनाना है, सीए बन जाओ, ये तुम्हारी वांट है। लेकिन दोस्तों आपको जानना पड़ेगा जो हमारे रिसोर्स है वो लिमिटेड है, तो सारी वांट्स सेटिस्फाई नहीं हो सकती, हमें वांट को प्रायोरिटाइज करना पड़ता है। यानी मेरी बहुत सारी वांट है। नंबर वन वांट क्या है? सीए बनना। नंबर टू वांट क्या है? कोल्ड ड्रिंक पीना।
नंबर थ्री वांट क्या है? आईफोन लाना। मतलब कैसे भी करके आप उसको प्रायोरिटी के हिसाब से बोल सकते हो। अर्जेंट वांट सबसे पहले सेटिस्फाई की जाती है, फिर दूसरी, फिर दूसरी, फिर दूसरी, फिर दूसरी, ऐसे करके। तो हमें पढ़नी है वांट के अंदर क्या-क्या फीचर्स दिखाई देती है भाई। जो ह्यूमन बींग्स की वांट होती है, हम जैसे लोगों की वांट होती है, वो कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स एग्जिबिट करती है, मतलब शो करती है। वो कौन-कौन से कैरेक्टरिस्टिक है, बन सकता है क्वेश्चन। तो बोलते हैं सारी वांट्स को जिंदगी में कभी भी कंप्लीटली सेटिस्फाई नहीं किया जा सकता, क्योंकि रिसोर्स ही हमारे पास लिमिट में है। वांट तो अनलिमिट है, रिसोर्स लिमिट में है, तो सारी वांट को सेटिस्फाई नहीं किया जा सकता। जो जो तुम चाहोगे, समझ रहे हो ना, सारी वांट सेटिस्फाई नहीं होगी राज्य, हाँ ठीक है, क्योंकि रिसोर्स लिमिटेड है। अब देखो ना, यहां पर मैं आपको बताऊं तो थोड़ा आप सोच सकते हो, अगर कोई बहुत ही ज्यादा अफलातून बनने की कोशिश कर रहा है तो या तो वो अफलातून बन ले या वो सीए बन ले, क्योंकि सीए बनने के लिए जो रिगरस मेहनत चाहिए, वो मेहनत के लिए तुम्हारे पास भाई एक एज होती है ना, तुम्हारा उस एज में बनने का मन है तो लिमिट है भाई, ठीक है। तो बोलता है wants differ in intensity. Intensity का मतलब होता है अर्जेंसी। बेसिकली अर्जेंसी के हिसाब से वांट अलग अलग होती है, यानी कुछ वांट ऐसी होती है जो आपको अर्जेंट सेटिस्फाई करनी है। भूख लगी है तो खाना अभी के अभी चाहिए। हाँ, तुम्हारी वांट ये भी है कि तुम क्रिकेट खेल लो, लेकिन पहले क्या चाहिए, अभी भूख लगी है खाना चाहिए, ठीक है ना। इंटेंसिटी के हिसाब से आ, होती है। और वांट होनी चाहिए सेटिएबल। सेटिएबल मतलब औकात में होनी चाहिए, कैपेबल ऑफ बीइंग सेटिस्फाइड होनी चाहिए। औकात में मतलब सर क्या वांट औकात में कैसे होनी चाहिए? अरे बाबा तुम बाबू सोना को बोल रहे हो कि भाई तेरे लिए फलाना कर दूंगा, ढिमकाना कर दूंगा, ये कर दूंगा, चांद ले आऊंगा, तारे तोड़ के ले आऊंगा, तो इट इज नॉट पॉसिबल यार। औकात के अंदर बात होनी चाहिए यार। तुम बोल रहे हो तेरे को यार मैं प्लेन में नहीं लेके जाऊंगा, तेरे को मैं सीधा मंगलयान पे लेके जाऊंगा, हाँ, औकात में होनी चाहिए वांट ना, राइट, ठीक है। वांट कुछ कंपेटिटिव होती है। कंपेटिटिव का मतलब कुछ ऐसी वांट्स होती है जो एक दूसरे को कंपीट कर जाती है। फॉर एग्जांपल रिसोर्स केयर है, आपकी वांट आपस में लड़ेगी, जैसे मैंने अभी बताया था, जैसे कि वांट की प्रायोरिटी होती है तो वो इंटेंसिटी के हिसाब से अलग होती है। अब वांट की कंपटीशन आपस में हो जाता है क्योंकि तुम्हारी दो डिजायर है। तुम्हारे पास मान लो बीस रुपए पड़े हैं और तुम्हें उसमें जूस भी पीना है और कोल्ड ड्रिंक भी पीनी है, तो बीस रुपए में या तो जूस आएगा या कोल्ड ड्रिंक आएगी, तो एक चीज ही यहां पर होगी, यानी कंपीट कर रही है। हाँ, सारी वांट सेटिस्फाई नहीं हो सकती, वो बात भी तो लागू हो रही है। कुछ वांट कॉम्प्लीमेंट्री होती है। फॉर एग्जाम्पल कि तुम्हारी वांट है तुम्हें कार चाहिए, तो कॉम्प्लीमेंट्री है, कॉम्प्लीमेंट्री गुड से रिलेट करके देखो, सिर्फ कार से काम नहीं चलेगा, फिर तो तुम्हारी वांट, इसका मतलब, इसका मतलब क्या, इसका मतलब पेट्रोल की भी वांट हो गई। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक बहुत पुरानी स्टोरी सुनाता हूं, वो कही जाती है, एक बार एक वृद्ध बूढ़ी औरत ने, मतलब वो देख नहीं सकती थी, ब्लाइंड थी, और भगवान की बहुत पूजा करती थी, और जो उसके बेटा और उसकी पुत्र वधू थी, उनको बच्चा नहीं हो रहा था और वो बहुत गरीब थे। तो भगवान उनके सामने प्रकट हुए, भगवान ने बोला कि बता तेरी वांट क्या है, उसको सेटिस्फाई करेंगे। तो उसने बोला कि मैं अपने पोते को सोने के पालने में झूलता हुआ देखना चाहती हूँ। इसका मतलब क्या हुआ, वो कहना चाहती थी, देखो कितनी सारी बातें कॉम्प्लीमेंट्री हो गई। उसने बोला मैं अपने पोते को सोने के सोने के पालने में झूलता हुआ देखना चाहती हूँ। तो इसका मतलब भगवान ने बोला अबे तू तो बहुत चालाक है, तेरे तो बहुत सारी कॉम्प्लीमेंट्री वांट भी है यहाँ पर, यानी सोने के पालने में अगर तू देखना चाहती है तो मतलब कि तू अपनी आंखें भी वापस चाहती है, point number one. Point number two, सोने का पालना होगा तो तू अमीर भी होना चाहती है। पॉइंट नंबर थ्री, जब बच्चा नहीं हो रहा तो मतलब नहीं हो रहा तो आप संतान भी चाहते हो, पोता भी चाहते हो। तो देखा <laughs> मतलब सारी बातें एक साथ मांग ली उसने। वांट ऐसी भी हो सकती है। और वांट्स बेसिकली ऑल्टरनेटिव होती है, तुम्हारे पास ऑप्शंस भी होते हैं कि सोने का पालना नहीं चाहिए तो सोने का बेड हो जाए, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है। दोस्तों वांट्स अपने आप में सब्जेक्टिव होती है और रिलेटिव होती है। सब्जेक्टिव का मतलब होता है टाइम टू टाइम पे डिपेंड करती है। आज के टाइम पर तुम्हारी कुछ और वांट है, कल के टाइम पे कुछ और वांट हो सकती है। तो ये ओ सॉरी वांट सब्जेक्टिव होती है, इसका मतलब ये पर्सन टू पर्सन पे डिपेंड करती है, ठीक है। तुम्हारी कुछ और वांट हो सकती है, मेरी कुछ और वांट हो सकती है, ठीक है। तो ये पर्सन टू पर्सन वेरी करती है और ये रिलेटिव होती है। रिलेटिव का मतलब कि सिचुएशन पे टाइम टू टाइम डिपेंड करती है, प्लेस टू प्लेस डिपेंड करती है। आज के टाइम पे तुम्हारी कुछ और वांट है, कल के टाइम पे तुम्हारी कुछ और वांट हो सकती है। आज तुम सीए बनना चाहते हो, सीए बनने के बाद तुम्हें अच्छी सैलरी मिलने की वांट हो सकती है, अच्छी सैलरी मिलने के बाद अच्छी शादी की वांट हो सकती है, जिंदगी में वांट खत्म नहीं होती, ठीक है। प्लेस टू प्लेस भी, दिल्ली में तुम्हारी कुछ और वांट है, गोवा पहुंच गए तो कुछ और वांट हो जाएगी, ठीक है, वेरी करती है। ये दोनों फीचर सिमिलर ही है, अलग अलग नहीं है, एक साथ लिखी है। हाँ, सम वांट्स रीअकर अगेन, कुछ वांट्स ऐसी होती है बार बार चाहिए होती है और कुछ वांट्स ऐसी होती है जो बार बार नहीं चाहिए होती। तुम्हारी वांट है सीए बनना है, एक बार बन गए दोबारा थोड़ी सीए बनोगे, हाँ। लेकिन पेप्सी पीने की वांट है तो हो सकता है कि पेप्सी अब पी ली, फिर कल भी चाहिए, कल भी वांट अराइज हो गई, तो रीअकर हो सकती है। कुछ वांट्स नशा बन जाती है, हैबिट बन जाती है। कुछ वांट्स कस्टम बन जाती है। कस्टम इन द सेंस जैसे कि आ, शादी में दुल्हन लहंगा पहनेगी, कस्टम बन गया है तो हर दुल्हन की वांट होती है मेरा लहंगा शादी में आए, बढ़िया है, ठीक है। आपकी वांट अफेक्ट होगी आपकी इनकम से, आपके टेस्ट से, आपके फैशन से, और कभी-कभी एडवर्टीजमेंट देखकर भी आप देख लेते हो, ओ माय गॉड ये सेलिब्रिटी का मैं फैन हूं, इस सेलिब्रिटी ने ये किया, ये मुझे करना है, ठीक है। सोशल कस्टम से भी, आपके जो रीति रिवाज है उससे भी आपकी वांट अफेक्ट हो सकती है, ठीक है। अब भाई तुम्हारी वांट है कि तुम भाई बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया निक्कर और बनियान पहनना चाहते हो, लेकिन शादी है तो कस्टम से अफेक्ट हो जाएगी, निक्कर बनियान नहीं पहन सकते, आपको कोट पैंट या फिर कोई दूसरा जुगाड़ करना पड़ेगा बढ़िया ड्रेस का। तो want arise from multiple causes, बहुत सारे रीजन की वजह से वांट अराइज हो सकती है। ये कोई नेचुरल इंस्टिंक्ट भी हो सकती है, नेचुरली वांट भी अराइज हो सकती है, सोशल ऑब्लिगेशंस की वजह से भी हो सकती है, मतलब समाज में कुछ ऑब्लिगेशन है तो उस वजह से भी हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल कोरोना फैल गया है और आपके पास वो नहीं है, सैनिटाइजर नहीं है, मास्क नहीं है, तो आपकी वांट है कि मेरे पास कहीं से सैनिटाइजर आ जाए, मास्क आ जाए, सोशल ऑब्लिगेशन हो गई। तो इंडिविजुअल की इकोनॉमिक और सोशल स्टेटस से आपका पैसों का स्टेटस कैसा है, रिच की अलग वांट हो जाएगी, गरीब की अलग वांट हो जाएगी। सोशल स्टेटस की वजह से भी वांट अराइज हो सकती है। मान लो आपका सोसाइटी में कुछ और स्टेटस है, लेकिन आप हो यहाँ, आपका स्टेटस यहाँ है, तो आपको इसी के हिसाब से मेंटेन करके चलना पड़ता है। कई बार कई बार होता है फिर तुम उन बंदों को बोलते हैं हवाबाज है, नहीं भाई उसका स्टेटस वो पहुंच गया तो उसके हिसाब से। हमारे ये तो वांट की फीचर्स थी, कैरेक्टरिस्टिक्स थी। वांट को तीन पार्ट में क्लासीफाई किया हुआ है। कहते हैं जी एक वांट जिंदगी के लिए बहुत जरूरी होती है, नेसेसरी होती है। क्या होती है? नेसेसरी होती है, यानी जिंदा रहने के लिए जरूरी है सनम, तो वो वाली वांट हो गई नेसेसरी वाली। तो नेसेसरी वाली को पहले पढ़ लेते हैं, बाद में दो और दिखाऊंगा। नेसेसरी वाली वांट को तीन पार्ट में क्लासीफाई किया हुआ है। कितने पार्ट में? तीन पार्ट में। पहली होती है नेसेसरी फॉर लाइफ और एग्जिस्टेंस, ये सच में ही जिंदा रहने के लिए जरूरी है। ऑक्सीजन की वांट हो सकती है, फूड की वांट हो सकती है, ठीक है। और दूसरी हो सकती है नेसेसरी फॉर एफिशिएंसी। एफिशिएंसी मतलब आपको बेस्ट बन के दिखाना है, बेस्ट बनने के लिए जो तुम्हारी वांट है, एक आरामदायक सोफा मिले आपको, बढ़िया बेड मिले, एसी मिले, या फिर बढ़िया हवा मिले, जो आपका मन करे। एसी नहीं बोलूंगा, मतलब कुछ भी ऐसी चीज जिसमें आपको आराम मिले, वो चीज, ठीक है। और कन्वेंशनल नेसेसरीज भी होती है, मतलब ऐसी चीजें, कन्वेंशनल नेसेसरीज का मतलब होता है कि जो कभी नेसेसरी थी नहीं लेकिन आज के टाइम में बन गई है, जैसे कि मोबाइल फोन, टीवी, ये चीज कन्वेंशनल मतलब सच में तुम्हारी नेसेसरी नहीं है, लेकिन लगता है आजकल जीने के लिए बहुत जरूरी है। और आ जाओ जी दूसरे नंबर पे, आ, ये एफिशिएंसी और नेसेसरीज को मैंने एक्सप्लेन करके आपको बता भी दिया। दूसरे नंबर की है कंफर्ट, इसको बाद में बताऊंगा। तीसरे नंबर की है लग्जरी। तो हमारी वांट की तीन कैटेगरी है। नंबर वन पे नेसेसरी, उसके तीन टुकड़े हैं, दूसरे पे कंफर्ट, तीसरे पे लग्जरी। लग्जरी को तुम समझते हो भैया एक्सपेंसिव माल चाहिए, वांट हो सकती है, लैम्बोर्गिनी गाड़ी चाहिए, मर्सिडीज चाहिए, बीएमडब्ल्यू चाहिए, बहुत सारी वांट हो सकती है आपकी, बिल्कुल हो सकती है ना। लेकिन ये जिंदा रहने के लिए, लिविंग के लिए जरूरी नहीं होती, मौज मारने के लिए जरूरी होती है। महंगे महंगे कपड़े लो, मोटर कार लो, क्लासी फर्नीचर लो, है ना, और शाहरुख खान जैसी वैनिटी लो, कपिल शर्मा ने लिया ना, उसकी वांट थी, उसने ले ली, ठीक है। लेकिन कहीं ना कहीं नेसेसरी और लग्जरी के बीच में कंफर्ट वाली वांट होती है। फॉर एग्जाम्पल नेसेसरी क्या है, आपको खाना मिल जाए। लग्जरी क्या है, आपको बेस्ट से बेस्ट कार मिल जाए, बंगला मिल जाए, ये सब बढ़िया सैलरी मिल जाए। कंफर्ट क्या है इनके बीच में, मतलब नेसेसरी से थोड़ा सा ऊपर है, लग्जरी से थोड़ा नीचे है। मतलब खाना मिल जाए नेसेसरी है, लेकिन आपको बढ़िया क्वालिटी का प्रीमियम खाना मिल जाए उस्ताद, वो आपका कंफर्ट जोन आ जाएगा। तो खाना मिल जाए, जैसे कि आपको बढ़िया क्वालिटी का फूड मिल जाए, फूड मिलना तो नॉर्मल है, लेकिन बढ़िया क्वालिटी का फूड मिलना कंफर्ट है। घर मिलना नेसेसिटी हो सकती है, बढ़िया क्वालिटी का घर मिलना कंफर्ट में आ सकता है। कपड़ा मिलना नेसेसिटी हो सकती है, ब्रांडेड कपड़ा मिलना कंफर्ट हो सकता है, ठीक है। अब इसमें ब्रांडेड में भाई, अब तुम एक्सपेंसिव इसको कर दो, बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव कर दो तो वो लग्जरी भी हो सकता है, ठीक है जी। ये तीन टुकड़े कर दिए हैं। अब मैं आपको प्यार से, बहुत प्यार से एक टॉपिक समझाना चाहूंगा, बहुत प्यार से एक टॉपिक समझाना चाहूंगा जिसका नाम है कंज्यूमर इक्विलिब्रियम। कंज्यूमर इक्विलिब्रियम राज्य वो सिचुएशन होती है जहां पर कंज्यूमर अपनी यूटिलिटी को मैक्सिमम कर लेता है। तो consumer equilibrium is a situation where consumer maximizes his और हर व्हाटएवर टोटल यूटिलिटी, जहां पर अपनी सेटिस्फैक्शन को वो बोलेगा टॉप पे पहुंच गए हम। This situation is called consumer equilibrium. तो बुक के हिसाब से जितना तुम्हें जानना है उतना बताऊंगा। दो बातें दी हुई है। अगर आप कोई एक कमोडिटी कंज्यूम कर रहे हो, मतलब आप मार्केट में गए हो कोई भी एक कमोडिटी खरीदने, तो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम कैसे अचीव होगा? और आप अगर दो गुड्स कंज्यूम कर रहे हो, टू गुड्स यानी डबल कमोडिटीज के केस में कंज्यूमर इक्विलिब्रियम कैसे अचीव होगा, ये बता रखा है कमोडिटीज। तो चाहता तो मैं आपको टेबल बना के, डायग्राम बना के बहुत ज्यादा इलस्ट्रेट भी कर सकता था, लेकिन आपके पेपर में आपको एक्सप्लेन करना नहीं आएगा, एमसीक्यू वाला क्वेश्चन आएगा, उसके लिए जो जानना जरूरी है। देखो कहते हैं कंज्यूमर को अगर अपनी यूटिलिटी सेटिस्फाई करनी है तो उसको कुछ कंडीशंस सेटिस्फाई करनी होगी। क्या सेटिस्फाई करनी होगी? कंडीशंस। तो वो कंडीशंस का लेन देन है पेपर में भाई, वो ध्यान रखना। तो सिंगल कमोडिटी के केस में दो कंडीशन होती है, डबल कमोडिटी के केस में भी दो कंडीशन होती है। पहली कंडीशन होती है marginal utility must be falling या डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी, मतलब तुम नॉर्मल जिंदगी में जी रहे हो, एमयू तो फॉल होनी चाहिए, यानी हम बात किसी के पैसों की नहीं कर रहे, हॉबी की नहीं कर रहे। यहां पर भी पहली कंडीशन ये है कि एमयू मस्ट बी फॉलिंग। दूसरी कंडीशन यहां कह रही है कि एमयू एक्स है जो, यानी जो एक्स जो तुम सामान खरीद रहे हो उसका नाम, उससे मिलने वाली एमयू को अगर प्राइस से डिवाइड कर दे तो ये एमयू एम के बराबर आनी चाहिए। एमयू एम क्या है? This is called marginal utility of money. Marshall ने माना है कांस्टेंट रहती है। ये होता क्या है भाई साहब, एक रुपए की वैल्यू तुम अलग समझते हो, मैं अलग समझता हूं। पैसों की वैल्यू तुम्हारे लिए होगा कि एक रुपए के अंदर एक टॉफी आ जाए, मेरे लिए हो सकता है कि एक रुपए के अंदर मैं कुछ और सोच रहा हूं, मैं हो सकता हूं एक रुपए के अंदर मुझे लगे कि नींबू पानी आ जाए। तो एक रुपए की वैल्यू आप अलग समझते हो, मैं अलग समझता हूं। तो ये पर्सन टू पर्सन वेरी करती है, लेकिन जो भी तुम समझते हो तुम्हारे लिए वो कांस्टेंट रहेगी, ये मान लिया है। असली जिंदगी में रहती नहीं है वैसे, आगे बताऊंगा, ठीक है। तो एक रुपए की वैल्यू बंदा क्या समझता है, तो इस वाली कंडीशन को थोड़ा छोटा करके ऐसे भी लिख देते हैं कि MU must be equal to price. बोलेगा कैसे लिख देते हैं भाई, यहां पर इसको वन लेट कर लोगे ना, जबरदस्ती वन लेट कर रखा है, कोई रीजन नहीं बनता यहां पर, तो प्राइस वहां आ जाएगा, एमयू और प्राइस एक दूसरे के इक्वल दिखेंगे।
ये बहुत अनरियलिस्टिक कॉन्सेप्ट है, बहुत मतलब कोई हाथ हाथ पैर नहीं है इस कॉन्सेप्ट का, ठीक है। चलो जी, दो गुड के केस में मान लो एक्स और वाई है तो बोलते हैं एम यू एक्स और पी एक्स का रेशो अगर दूसरी गुड है एम यू वाई और पी वाई के रेशो के बराबर आ जाए और ये सब, ये वाली वैल्यू, ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू, तीनों वैल्यू मैच कर जाए तो बोलेंगे सेकंड यानी डबल कमोडिटीज के केस में कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में आ गया। नहीं समझ में आ रहा? सुनो मेरी बात पूरी दिल खोल के सुनो। जब कंज्यूमर एक कमोडिटी को कंज्यूम करेगा तो वो इक्विलिब्रियम में कैसे आता है बाबा? इन दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई करके। मेनली दोनों नहीं आएगी पेपर में, पेपर में एक ही आएगी, या तो ये या तो ये, ठीक है जी। दोनों नहीं आएगी, पहले बता रहा हूं, इन दोनों में भी दोनों नहीं आएगी, एक ही आएगी। दो डबल कमोडिटीज को कंज्यूम करके कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में कैसे आएगा? तो इन दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई करके, लेकिन एग्जाम में यही आएगी, ये नहीं आएगी। ये लप्पू कंडीशन है, मतलब बेसिक कंडीशन है, होता ही होता है, बस इतना ध्यान रखना है। असली जिंदगी में तुम तीन चार पांच छह कमोडिटीज भी कंज्यूम करते हो, वो तुम्हारे सिलेबस से लेन देन नहीं है। बस इतना ही था कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में। और ये जो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम पढ़ रहे हो, ये आप मार्जिनल यूटिलिटी एनालिसिस वाला कंज्यूमर इक्विलिब्रियम पढ़ रहे हो, यानी वो इक्विलिब्रियम जो अल्फ्रेड मार्शल ने बताया है। ये कॉन्सेप्ट किसने दिया? अल्फ्रेड मार्शल ने। ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं, ये एनालिसिस क्या होता है, कार्डिनल क्या होता है, ये सब मैं डिटेल में थोड़ा सी देर में पढ़ा दूं, बता दूंगा, क्योंकि वहीं पर इसकी जरूरत पड़ेगी। पॉइंट ध्यान रखना बस। <clears throat> बार बार मार्शल यहां पर बोल रहा है कि हम यूटिलिटी को कैलकुलेट कर सकते हैं, मतलब कार्डिनली कैलकुलेट कर सकते हैं। कार्डिनली का मतलब हो गया नंबर्स में कैलकुलेट करना, ये बोल रहा है। असलियत में ऐसा होता है? नहीं होता, ठीक है, कोई बात नहीं। अगला कॉन्सेप्ट मुझे जो तुम्हें एक्सप्लेन करना है, आ, आगे करूं अभी करूं? अभी कर देता हूं बाबा, ठीक है। <clears throat> लिखा तो वैसे कंज्यूमर इक्विलिब्रियम का कॉन्सेप्ट भी यहां पर डिटेल में हुआ है, ये कंडीशन भी लिखी हुई है, इससे आपको डरने की जरूरत नहीं है, आपके लिए लिखा हुआ है। दोस्तों देखो, मैं बताऊंगा आपको कॉन्सेप्ट। कभी कभी ऐसा होता है कि आपने सोचा कि मार्केट में जीन्स खरीदने जाऊंगा तो वो बारह सौ की मिलेगी, लेकिन आप जेन्युइनली मार्केट में पहुंच गए हो और देखा जाके तो वहां बढ़िया डिस्काउंट मिल रहा है, आपको वो जीन्स आठ सौ की मिल गई है। आप कितना रुपया दे सकते थे उसके लिए? आपकी विलिंगनेस कितनी थी पे करने की? विलिंगनेस मतलब आपकी एबिलिटी कितनी थी पे करने की, बारह सौ रुपए। आपको कितने की मिल गई वो? आठ सौ की। एक्चुअली आपने कितना अमाउंट पेड किया? आठ सौ रुपया। तो आपके मन ही मन के अंदर एक शांति मिल गई, बाबा चार सौ रुपए कमा के लाए हैं। दिस चार सौ इज कॉल्ड कंज्यूमर सरप्लस। तो कंज्यूमर सरप्लस क्या होता है? कंज्यूमर सरप्लस डिफरेंस होता है कि जितना तुम देना चाहते हो माइनस जितना तुमने असली में दिया है। This is the concept of consumer surplus, ठीक है। इसको डायग्रामेटिकली भी दिखा सकते हैं हम। डायग्राम बोलता है कि एक demand कर्व बनाओ, demand कर्व बना लिया भैया, ये एमयू कर्व भी हो सकता है, एमयू कर्व को demand कर्व बोल देते हैं क्योंकि ये नेगेटिव रिलेशन ही दिखाता है। अच्छा, और प्राइस बताओ कितना है? प्राइस मान लो ये वाला है जो पे किया है, ये प्राइस है। तो बोलते हैं प्राइस से ऊपर, इस पीली लाइन से ऊपर और demand कर्व के नीचे ये जो एरिया है, इसको तुम मैथ्स के अंदर कैलकुलेट करोगे ट्रायंगल का फॉर्मूला लगा के, तो जो भी वैल्यू आएगी वो कंज्यूमर सरप्लस है।
क्या है? कंज्यूमर सरप्लस है। प्रॉपर आप देखोगे तो कंज्यूमर सरप्लस का पूरा प्रॉपर फॉर्मूला लगा के, डायग्राम लगा के आपको बताया हुआ है। ये कंज्यूमर सरप्लस है, इसके ऊपर क्वेश्चन भी बने हुए हैं, बहुत हैवी हैवी, हम वो भी करेंगे। जैसे कि मान लो एक छोटा सा क्वेश्चन आपको कराई देता हूँ, यहाँ अंतरात्मा बोल रही है मेरी कि क्वेश्चन कराना है आपको। हाँ ये क्या कर दिया, ना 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 अभी दिखाना, ये लो जी, देखो जी, ये मान लो demand कर्व है, ये मान लो प्राइस है, आपका कंज्यूमर सरप्लस इतना है। पेपर में क्वेश्चन आ जाएगा, मान लो प्राइस इंक्रीज हो गया तो कंज्यूमर सरप्लस पे क्या फर्क पड़ेगा? भाई प्राइस ये था, प्राइस इंक्रीज हो गया तो अब ये वाला एरिया कंज्यूमर सरप्लस हो जाएगा, तो प्राइस इंक्रीज होने से बड़ा कंज्यूमर सरप्लस जो था वो छोटा हो गया, तो कंज्यूमर सरप्लस कम हो गया, तो कंज्यूमर सरप्लस और प्राइस में नेगेटिव रिलेशन होता है। ऑब्वियसली 1200 की जींस के लिए तुमने 800 पे की है, अगर 1000 पे करने पड़ जाए तो कंज्यूमर सरप्लस कम ही हो जाएगा। ठीक है, सॉर्टेड है। लेकिन मुद्दा ये बनता है भाई, इस कंज्यूमर सरप्लस के असली जिंदगी में इंपॉर्टेंस क्या है, यूज क्या है, मतलब कंज्यूमर सरप्लस जान के तुम क्या उखाड़ लोगे मार्केट में, तो ये पढ़ना है। तुम भी उखाड़ लोगे, कंपनी भी उखाड़ लेगी, तो क्या क्या कौन कौन उखाड़ सकता है, क्या इसके फायदे हैं वो बता रहा हूं। Point number one, it help in studying consumer behaviour to ensure repeated purchase. Company देखती है कि कंज्यूमर को कितना सरप्लस हो रहा है, उसके हिसाब से कंपनी ये जान लेती है। यार कंपनी तब अच्छा लगता है कंपनी को जो वो सामान प्रोवाइड कर रही है कि कंपनी कंज्यूमर को सरप्लस दे पा रही है या नहीं दे पा रही है। अगर कंपनी कंज्यूमर को सरप्लस दे पा रही है तो कंपनी का सामान बार बार बिकेगा, समझ रहे हो। तो कंपनी एनालाइज करती है कंज्यूमर का बिहेवियर, उसको सरप्लस हो रहा है तो वो रिपीट परचेज करेगा ही करेगा, ठीक है, उसको कुछ ना कुछ गेन हो रहा है ना, यानी वो इतना पे करना चाहता था और तुम इतने में सामान बेच रहे हो, तो यार कंज्यूमर का बिहेवियर एनालाइज होगा, वो रिपीट रिपीट करेगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट है एक बिजनेस फर्म के लिए ये तय करना कि वो कितना अमाउंट ऑफ कंज्यूमर सरप्लस दे पा रही है लोगों को, ठीक है। इसके हिसाब से फिर तुम प्राइस डिस्क्रिमिनेशन कर सकते हो कंपनी में। कैसे भाई, मान लो एक ये इलाका है दिल्ली, एक इलाका है जयपुर, ठीक है, जो एक सामान तुम दिल्ली में बेच रहे हो, जयपुर में बेच रहे हो, दोनों जगह सेम सामान बेच रहे हो। दिल्ली में elasticity of demand मान लो कम है और यहां पर elasticity of demand ज्यादा है, दो अलग अलग प्लेस होंगे तो वहां पर अलग अलग इलास्टिसिटी हो सकती है। अगर अलग इलास्टिसिटी है तो बता रहा हूं, तो आप क्या करोगे, दोनों जगह कंज्यूमर को सरप्लस हो रहा है, मान लो यहां भी पचास रुपए का हो रहा है, यहां भी पचास रुपए का सरप्लस हो रहा है, तो आप दिल्ली के अंदर प्राइस बढ़ा सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा आपको। भाई तुम पचास रुपए का सरप्लस दे रहे हो, दस रुपए रेट बढ़ा दो, उसका सरप्लस चालीस हो जाएगा। जयपुर के अंदर मत बढ़ाना, क्योंकि जयपुर के अंदर demand ज्यादा इलास्टिक है, मतलब यहाँ प्राइस बढ़ाने से फटाक से demand चेंज हो जाएगी, बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल होंगे बंदों पे, ऐसा भी हो सकता है। तो डिफरेंट elasticity of demand के हिसाब से कंपनी को हेल्प होती है, वो एक बार जान लेगा कंज्यूमर का सरप्लस हो रहा है तो वो भैया मैनेजर्स वगैरह प्राइस चेंज कर देंगे, कर देते हैं। और यूजफुल इन इन्वेस्टमेंट डिसीजन, एक कंपनी को अगर लार्ज स्केल की कोई इन्वेस्टमेंट करनी है तो वो देखता है कि हाँ भाई कंज्यूमर को कितना सरप्लस हो रहा है, वो तब इन्वेस्ट करेगा। इन्वेस्ट देखो, अगर मेरे को कहीं पैसा लगाना हो ना तो मैं पैसा तब लगाऊंगा, मैं देखूंगा कि ये कंपनी कंज्यूमर को सरप्लस दे रही है या नहीं दे रही है, क्योंकि मुझे पता लग जाएगा दे रही है तो कंज्यूमर खरीदता रहेगा, नहीं दे रही तो फिर गड़बड़ी है भाई, ठीक है, ओके। अब जब कंपनी अपने प्रोडक्ट का प्राइस सेट करती है तो भी ध्यान रखती है कि कंज्यूमर सरप्लस कितना है, क्योंकि मान लो तुम्हें पचास रुपए का कंज्यूमर सरप्लस हो रहा है तो कंपनी अपना प्राइस पचास रुपए तक बढ़ा सकती है, बढ़ाना नहीं चाहिए, चालीस तक बढ़ा दे, दस का कंज्यूमर सरप्लस फिर भी रह जाएगा, तो कंपनी अपना प्राइस बढ़ा सकती है। कंपनी हायर प्राइसेस पर भी एक्सपेक्ट कर सकती है कि बंदे खरीद लेंगे। अरे भैया कंज्यूमर को लग रहा है बारह सौ की जींस मिलेगी, तुम बेच रहे हो आठ सौ में, तो तुम उसको नौ सौ भी कर सकते हो, हजार भी कर सकते हो भैया, फायदा होगा तुम्हें। और यह है useful in deciding taxation policy. सरकार भी टैक्सेशन पॉलिसी बनाती है तो सरकार भी जान लेती है कि लोगों को कंज्यूमर सरप्लस अगर हो रहा है तो जिस चीज पे हो रहा है उस चीज पर टैक्स बढ़ा सकते हो, बिल्कुल बढ़ा सकते हो, ठीक है ना। <clears throat> लेकिन दोस्तों कंज्यूमर सरप्लस की बेइज्जती भी है, बेइज्जती मतलब इसकी लिमिटेशंस है, क्रिटिसिज्म है, कुछ बेइज्जती तो होनी भी चाहिए, कॉन्सेप्ट ही कुछ ऐसा है। अब बेइज्जती सुन लो, बेइज्जती सुन के तुम हैरान हो जाओगे, ऐसी भी बेइज्जती होती है क्या? जी हाँ, ऐसी भी बेइज्जती होती है, बेइज्जती बहुत खतरनाक है। रंग कौन सा लूं? हरा, ठीक है। ये एक इमेजिनरी कॉन्सेप्ट है, कौन कितना देना चाहता है ये कौन कैसे बताएगा तुम्हें। जीन्स आठ सौ की ले ली, बारह सौ का देना चाहता था मैं, लेकिन मैं किसको बताऊंगा कि मैं बारह सौ देना चाहता था। अरे इमेजिनेशन कॉन्सेप्ट है भाई, और इसका कार्डिनल मेजरमेंट पॉसिबल नहीं है। कार्डिनल का मतलब होता है नंबर्स में, न्यूमेरिकल नंबर्स में इसको मेजर कैसे करोगे फिर तुम? अच्छा ऐसा होता है क्या, मेरे को बारह सौ की जीन्स आठ सौ में मिली, मेरे से कोई पूछने आया बताओ तुम कितने रुपए दे देते इसके लिए, और मैं क्यों बोलूंगा भाई मैं बारह सौ दे देता हूँ। नंबर्स में कैसे, मतलब इमेजिनेशन में आ गया, सच्चाई में ऐसा है या नहीं है, और कैलकुलेशन इसकी पॉसिबल है। और दोस्तों ये इग्नोर कर देता है इंटरडिपेंडेंस बिटवीन गुड्स, यानी दो गुड्स अपने आप में इंटरडिपेंडेंट हो सकती हैं, बिल्कुल हो सकती है, लेकिन आप दो गुड्स नहीं बेचते, आप एक ही कमोडिटी बेचते हो, तो आप उसी कमोडिटी पे कितना सरप्लस मिल रहा है कंज्यूमर को वो चेक कर लोगे, लेकिन तुम भूल जाओगे कि उसने वो कमोडिटी इसलिए खरीदी है क्योंकि उसके पास पहले से कार है, यानी पेट्रोल उसने इसलिए खरीदा है उसके पास कार है, तो तुम पेट्रोल का ही सरप्लस देख रहे हो। अरे वो कार की वजह से खरीदा है, अगर कार ही नहीं होगी ना उसके पास तो पेट्रोल गया तेल लेने, दे लो चाहे उसको अनलिमिटेड सरप्लस, लेगा ही नहीं वो, ठीक है। और it can not be measured in terms of money. ये इन टर्म्स ऑफ मनी की बात तुम बोलोगे ये नंबर में नहीं हो सकता, मनी में नहीं हो सकता, अरे मनी में भी इसको मेजर नहीं कर सकते। आ, ये बोलने की सेंस बहुत अलग है, क्योंकि देखो <clears throat> असलियत में क्या होता है, मैं थोड़ी देर पहले बता रहा था कि मार्शल ने अज्यूम किया हुआ है कि marginal utility of money constant है, लेकिन असलियत में ये मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी यानी पैसों की जो तुम वैल्यू समझते हो वो कांस्टेंट नहीं होती भाई। अभी आप सौ रुपए की औकात कुछ और समझते हो, कल कुछ और समझोगे, ठीक है। तो यहां पर यह कहता है कि मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी बार बार बदलती रहती है, तो <clears throat> कंज्यूमर स्टॉक ऑफ मनी हमेशा डिमिनिश होगी। यानी अगर मेरे पास सौ रुपए आ जाए और सौ रुपए कल है, तो मेरे पास जो सौ रुपये है आज मैं इसमें दस बर्गर खरीदने की कोशिश करता हूँ, कल मेरे पास सौ रुपये होंगे तो मनी की वैल्यू डिक्रीज होती है, तो मैं सौ रुपये में सोचूंगा कि पांच ही बर्गर आ जाए, ठीक है, यही सोचूंगा ना। तो ये मनी की वैल्यू बार बार बदलती रहती है, तो इस वैल्यू में तुम ये नहीं बोल सकते कि कल का सरप्लस और आज का सरप्लस सेम होगा। यानी ये ताजा ताजा टॉपिक है, आज सरप्लस चेक कर लिया, आज बारह सौ की जीन्स में आठ सौ में मिल गई मेरे को, चार सौ का सरप्लस है। मैं ये नहीं बोलूंगा परसों भी कि मेरे को चार सौ का सरप्लस है, क्योंकि मनी के टर्म्स में देखूंगा तो क्या पता मैं कल उसके लिए आठ सौ की जगह बारह सौ ही पे करने के लिए तैयार हूं। ठीक है, कोई बात नहीं, डाइजेस्ट नहीं हो रही, कोई दिक्कत नहीं है, इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है भी नहीं है। और दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट ये चीज है, ये नेसेसरी गुड पे कंज्यूमर सरप्लस अप्लाई नहीं होता। नेसेसरी जो चीजें जरूरी है, लाइफ सेविंग ड्रग्स है, ऑक्सीजन है, दवाइयां हैं, फूड है, इस पे ये अप्लाई नहीं होगा। क्यों? तुम ये नहीं बोलोगे यार क्योंकि ये तो जिंदा रहने के लिए जरूरी है, इसके लिए अनलिमिटेड पैसा भी पे किया जाता है, तो इसके लिए कैलकुलेट ही नहीं हो सकता। तो बोलते हैं नेसेसरी के केस में कंज्यूमर सरप्लस इनफाइनाइट होता है। This is star topic, star topic मतलब वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। ठीक है, कैसे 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 बोलते हैं भैया, यहां पर इमेजरेबल है, जैसे कि फूड हो गया, वाटर हो गया, इनके लिए, क्योंकि कंज्यूमर अपनी सारी इनकम दांव पे लगा सकता है अगर ये ना मिले तो। जहां पानी नहीं मिल रहा ना बिल्कुल भी और उसको प्यास लगी है, पिक्चरों में ही होता होगा, वो कहता है भाई मेरा घर भी ले ले, सब कुछ ले ले, पानी दे दे, बस जान बचानी है, समझ रहे हो? फिर वो पानी मिल गया तो वो ये नहीं कह सकता मेरे को कि इतने रुपए का सरप्लस है, वो कहेगा इनफाइनाइट सरप्लस है, पता नहीं क्या क्या बच गया मेरा। और दोस्तों ये महंगे आइटम्स जो प्रेस्टीज गुड्स होती है उसके केस में लागू नहीं होता है। जैसे कि आप मान लो ज्वेलरी हो गया, डायमंड हो गया, इस केस में कोई नहीं सोचता, जो अमीर बंदे होते हैं कंज्यूमर सरप्लस की उनको पड़ी नहीं होती है। अच्छा, वो सोचते हैं कि हाँ यार मेरे को गोल्ड मिल जाना चाहिए था पचास हजार का, लेकिन मुझे चालीस हजार का मिल गया। <laughs> ऐसा नहीं होता, अमीरी के केस में लागू नहीं होता ये। अमीर बंदे तो जो मर्जी प्राइस दे देते हैं, बस खचाखच दे देंगे और कुछ दिक्कत नहीं है। अब बारी है एक बहुत भयंकर टॉपिक की, जिसे बोलते हैं <clears throat> इंडिफरेंस कर्व। यहां से भी क्वेश्चन आएगा दोस्तों, इंडिफरेंस कर्व क्या है तसल्ली से समझ लेते हैं। पहले इंडिफरेंस का मतलब समझाऊंगा। इंडिफरेंस का मतलब ऐसा होता है जिसमें डिफरेंस ना हो, इंडिफरेंस का मतलब होता है सेम। तो नॉर्मली क्या होता है, तुम अपनी जिंदगी से रिलेट करो, आप क्या सोचते हो, आप ये सोचते हो कि आपके पास, मैं बोलूं कि आपको छोले भटूरे खाने हैं या समोसा खाना है, आप बताओगे मुझे छोले भटूरे से ज्यादा यूटिलिटी मिलती है, मैं छोले भटूरे खाऊंगा, समोसा नहीं खाऊंगा, ऐसे बताते हो ना जिंदगी में। लेकिन इंडिफरेंस कर्व एक ऐसी, ऐसा कॉन्सेप्ट है जहां पर आप ये मान के चलते हो कि आप जो भी गुड कंज्यूम कर रहे हो उन दोनों से आपको इक्वल सेटिस्फेक्शन मिल रही है। फॉर एग्जाम्पल, मम्मा आपको बोलती है कि बताओ बेटा क्या बनाऊं, पनीर बनाऊं या दाल बनाऊं, तुम बोल देते हो पनीर बनाना है।
बोल देते होंगे। लेकिन याद करो वो दिन जब मम्मी ने बोला बेटा पनीर बनाऊं या दाल बनाऊं, और आपने बोल दिया मम्मा कुछ भी बना लो एक ही बात है। मम्मा बोल रही है राजमा बनाऊं या छोले बनाऊं, आप बोल रहे हो मम्मा कुछ भी बना लो एक ही बात है। मम्मा बोल रही है टिंडे बनाऊं या लौकी बनाऊं, तुम बोल रहे हो मम्मा कुछ मत बनाओ यार, या फिर कुछ भी बना लो एक ही बात है। समझे? जब आप दो चीजों में डिफरेंशिएट नहीं कर रहे, आप बोल रहे हो कि दोनों की दोनों तुम्हें सेम सी लग रही है, तो उस कॉन्सेप्ट से रिलेट करता है। सिर्फ एक ही सिचुएशन है ऐसी, उससे रिलेट करता है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको यूं बोलने लगूं, <clears throat> यहां पर समझाता हूं, मैं आपको यूं बोलने लगूं कि आपके पास मैं चाय और बिस्किट के ऑफर दे रहा हूं। बिस्किट्स की स्पेलिंग गलत हो गई क्या? लो जी, बिस्किट्स के ऑफर दे रहा हूं। मैं कह रहा हूं आओ चाय पीने आओ, एक चाय लोगे तो आपको पंद्रह बिस्किट दूंगा, दो चाय लोगे तो आपको साथ में दस बिस्किट मिलेंगे, तीन चाय के साथ छह बिस्किट मिलेंगे, चार चाय के साथ तीन बिस्किट मिलेंगे, पांच चाय लोगे तो एक बिस्किट मिलेगा। बताओ जी, तुम बोल रहे हो मैं समझा नहीं। मैंने बोला भाई एक चाय के साथ पंद्रह बिस्किट का कॉम्बो दे रहा हूं आपको मैं, दो चाय के साथ दस लोगे या फिर तीन चाय के साथ छह बिस्किट लोगे, चार चाय के साथ तीन बिस्किट लोगे क्या, पांच चाय के साथ आप एक बिस्किट लोगे क्या? आपने बोल दिया, अगर आपने बोल दिया कि इनमें से कोई भी दे दो, तो आप इन सभी कॉम्बिनेशंस के बारे में इंडिफरेंट हो, आप इन सबको इक्वल समझ रहे हो। मतलब आप कह रहे हो मुझे इनमें से A B C D E इनमें से कोई भी कॉम्बिनेशन प्रोवाइड कर दो, मैं इन सब के बारे में बराबर सोचता हूं। They the all these combinations are giving same level of satisfaction. आप ऐसा कह रहे हो। अगर आप ऐसा कह रहे हो तो ये कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं, अगर आप कुछ और कह रहे हो तो यहां पर ये कॉन्सेप्ट लागू नहीं होता। तो ऐसे केस में अगर मैं चाय को एक्स मान लूं, बिस्किट को वाई मान लूं और इसका एक ग्राफ ड्रॉ करूं, तो मेरे पास एक कर्व बन के आएगा ऐसा। इस कर्व को बोलते हैं आईसी यानी इंडिफरेंस कर्व। इस कर्व के ऊपर जितने भी पॉइंट होते हैं, जैसे कि वो A B C D E जितने ही पॉइंट्स हैं, यहां बोलते हैं all points on indifference curve, all points on indifference curve are giving same satisfaction. यानी A B C D E की क्वांटिटी तो अलग अलग है, लेकिन सबके सब same level of satisfaction provide कर रहे हैं। यानी आप देख रहे हो ये सच्चाई भी ऐसा होता भी है। यहां पर आप सेटिस्फैक्शन को नंबर में काउंट करके नहीं बता रहे, समझ रहे हो? तो ऐसा भी बोलते हैं कि सेटिस्फैक्शन को जब आप नंबर में काउंट करके बताते हो तो वो मार्जिनल यूटिलिटी एनालिसिस होता है, उसको कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच बोलते हैं, मार्शल के द्वारा दी गई थी।
लेकिन वो इमेजिनेशन है। सच्चाई में क्या है कि आप यूटिलिटी को नंबर्स में एक्सप्रेस नहीं कर सकते, नहीं कर सकते ना। आप ऐसे बता सकते हो कितना मजा आ रहा है, कितना मजा नहीं आ रहा, ज्यादा आ रहा है, कम आ रहा है। तो this is called ordinal utility approach, और ये हिक्स और एलन दो इकोनॉमिस्ट के द्वारा दी गई थी, और वही इंडिफरेंस कर्व दिखाता है। इंडिफरेंस कर्व की राज्य कुछ प्रॉपर्टीज हैं, ठीक है, आपको जाननी जरूरी है। पहली प्रॉपर्टी इंडिफरेंस कर्व की यहां बताऊंगा। इंडिफरेंस कर्व बोलता है कि अगर आप एक कमोडिटी का कंजम्पशन ज्यादा करना चाहोगे तो दूसरी का कंजम्पशन कम हो जाएगा, और एक का कम करोगे तो दूसरे का बढ़ जाएगा। कैसे? इसका कोई भी पॉइंट पकड़ लो, मान लो आप इसका कंजम्पशन इतना कर रहे हो, वाई का कंजम्पशन इतना कर रहे हो, लेकिन अगर आप वाई को ज्यादा खाना चाहते हो तो टक्कर मारो यहां, यहां टक्कर मारो, एक्स का कंजम्पशन देखो कम हो गया, होता है। तो इस वजह से बोलते हैं इंडिफरेंस कर्व होता है डाउनवर्ड स्लोपिंग। demand कर्व भी डाउनवर्ड स्लोपिंग होता था ना, क्यों होता था आपको पता है ना। demand कर्व जो डाउनवर्ड स्लोपिंग है वो इधर प्राइस और इधर demand में नेगेटिव रिलेशन दिखाता था। इंडिफरेंस कर्व जो डाउनवर्ड स्लोपिंग है वो एक्स के कंजम्पशन और वाई के कंजम्पशन में नेगेटिव रिलेशन दिखाता है, ठीक है जी। एक बात और, यहां पर एक नया कॉन्सेप्ट लॉन्च करना पड़ेगा मुझे, ए ए ए आपके लिए लॉन्च करता हूं तभी बात मजे में आएगी। इंडिफरेंस कर्व के स्लोप का नाम है, यहां लिख रहा हूं, Slope of indifference curve downward होता है, लेकिन इसका नाम है, इसे बोलते हैं मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन। इसको कैलकुलेट करने का फॉर्मूला भी है, delta Y upon delta X, change in Y upon change in X. Y मतलब जो चीज कम हो रही है और एक्स मतलब जो चीज बढ़ रही है, हम उसको लिखेंगे। तो यहां पर अगर मैं डेल्टा वाई अपॉन की जगह रेशियो लिख दूं, अपॉन और रेशियो एक ही बात होती है, और डेल्टा एक्स निकालूं एम आर एस, तो देखो कैसे निकलेगा। वैल्यूज कैलकुलेट करो। स्टार्टिंग में वाई का चेंज 15 है, स्टार्टिंग में कोई चेंज नहीं होता क्योंकि दो वैल्यूज नहीं है, दो वैल्यू देंगे तभी चेंज होगा। फिर 15 से 10 हो गया 5 का चेंज, 10 से 6 हो गया 4 का चेंज, 6 से 3 हो गया 3 का, 3 से 1 हो गया 2 का। डिफरेंस निकालता जा रहा हूं, बीच में रेशियो का निशान लगाना है, लगा दिया। अब x में चेंज कितना है, x में चेंज 1 2 3 4 5, एक एक का चेंज आता जा रहा है, एक एक का चेंज आता जा रहा है, भाई रख दो। तो ये जो एमआरएस की वैल्यू आती है ना इस केस में, ये वैल्यू डिक्रीज होती रहती है, 5 4 3 2 1। तो दोस्तों ऐसा बोला जाता है, इंडिफरेंस कर्व के दूसरे फीचर के बारे में बताऊंगा आपको मैं, कि इंडिफरेंस कर्व है ना कॉन्वेक्स होता है। कॉन्वेक्स का मतलब ऐसा मुड़ा हुआ है, ये होता है कॉन्केव, कॉन्केव नहीं होता, कॉन्वेक्स होता है, ना ही स्ट्रेट लाइन होता। क्यों? इट इज बिकॉज हमारा एमआरएस की वैल्यू फॉल होती रहती है, फॉल करने को डिमिनिश बोलते हैं। तो indifference curve is convex to origin, ये हमारी फीचर है। लेकिन मुद्दा यह बनता है, क्या किसी और केस में इंडिफरेंस कर्व अलग नहीं हो सकता? देखो बाबू, ये तो हम पढ़ रहे हैं, हमारे कोर्स के हिसाब से ये फीचर है, नहीं तो अगर एमआरएस राइज करने लगा ना तो इंडिफरेंस कर्व कॉन्केव भी हो सकता है।
एम आर एस अगर कांस्टेंट रहा ना, one is to one, one is to one, one is to one हमेशा, या कोई और वैल्यू भी कांस्टेंट रहे बस, तो इंडिफरेंस कर्व स्ट्रेट लाइन भी हो सकता है। तो पेपर में क्वेश्चन आएगा क्या इंडिफरेंस कर्व स्ट्रेट लाइन हो सकता है? जी हाँ, कब? जब एम आर एस कांस्टेंट होता है तब। दो फीचर हो गए इंडिफरेंस कर्व की। तीसरी फीचर, एक डायग्राम पे अगर तुम एक से ज्यादा इंडिफरेंस कर्व प्लॉट कर दो, मान लो इंडिफरेंस कर्व वन टू थ्री, तो ऐसा कहते हैं जो सबसे ऊंचा इंडिफरेंस कर्व है वो सबसे ज्यादा यूटिलिटी दे रहा है। मान लो ये अमर का इंडिफरेंस कर्व है, ये अकबर का, ये एंथनी का, तो एंथनी को सबसे ज्यादा यूटिलिटी मिलेगी। तो यहां बोलते हैं आईसी थ्री सबसे बड़ा है, दूसरे पे आईसी टू है, तीसरे पे आईसी वन है। ये नेक्स्ट फीचर है इंडिफरेंस कर्व की। इसका रीजन क्या है? इसके पीछे रीजन है मोनोटोनिक प्रेफरेंस। मोनोटोनिक प्रेफरेंस का मतलब होता है मोर इज प्रेफर्ड, बंदे को ज्यादा ही चाहिए होता है, मोर इज प्रेफर्ड। मतलब एक इंडिफरेंस कर्व के ऊपर जितने भी पॉइंट हो वो सब एक हरे हरे पॉइंट सब एक दूसरे के बराबर है, ये पीले पीले पॉइंट सब एक दूसरे के बराबर सेटिस्फेक्शन दे रहे हैं, क्वांटिटी ऊपर नीचे हो सकती है, ठीक है। ये गुलाबी गुलाबी पॉइंट सब एक दूसरे के बराबर सेटिस्फेक्शन दे रहे हैं, लेकिन सारे गुलाबी वाले पीले वालों से बड़े हैं, पीले वाले हरे वालों से बड़े हैं, ठीक है। आ जाओ जी, एक और है, कहते हैं जी दो इंडिफरेंस कर्व ऐसे कभी एक दूसरे को कट नहीं कर सकते। जैसे कि मान लो ये इंडिफरेंस कर्व वन है, ये इंडिफरेंस कर्व टू है, इन्होंने एक दूसरे को कट कर दिया ई पॉइंट पे, कहते हैं इट इज नॉट पॉसिबल. क्यों पॉसिबल नहीं है? इसके पीछे पूरी कथा है, सुन लो जरा कथा। मान लो आप यहां पर दो पॉइंट लेते हो ए और बी, ए और ई ये आईसी वन पे आ रहे हैं, आ रहे हैं ना, तो ये ए और ई एक दूसरे के बराबर सेटिस्फेक्शन दे रहे हैं, क्योंकि एक इंडिफरेंस कर्व पे जितने भी पॉइंट बना लो सब एक दूसरे के बराबर सेटिस्फेक्शन देते हैं, ठीक है जी। तो यार ये बी और ई भी एक दूसरे के बराबर है, क्योंकि ये भी सेम इंडिफरेंस कर्व पे आ रहे हैं, तो कह रहे हैं बी और ई भी बराबर है। तो जब ए ई के बराबर है, बी ई के बराबर है, तो ये दोनों भी तो बराबर होने चाहिए, लेकिन ये दोनों तो दूर दूर हैं, बराबर नहीं है। बराबर क्यों नहीं है? क्योंकि अलग अलग इंडिफरेंस कर्व पे आ रहे हैं, अलग अलग इंडिफरेंस कर्व के पॉइंट बराबर नहीं होते। तो यहां पर A is not equal B, बल्कि क्या है, बी ऊपर है तो हायर इंडिफरेंस कर्व से ऊंचा ए है। तो कहते हैं तिकड़ी नहीं बन पाई। तिकड़ी को बोलते हैं, मतलब एक सही है, दो सही है, तो तीसरा सही होना चाहिए। अब राहुल प्रिया का भाई है, ठीक है, और राकेश भी प्रिया का भाई है, तो राहुल और राकेश भी भाई होने चाहिए ना, लेकिन यहां नहीं है ऐसा, यहां कुछ और चक्कर है। तो इसे बोलते हैं ट्रांजिटिविटी। प्लीज आप इस वर्ड को ध्यान रखना, ट्रांजिटिविटी मतलब तिकड़ी, डबल का मतलब दुकड़ी, ट्रांजिटिविटी का मतलब तिकड़ी, चार का मतलब चौकड़ी होता है ना, ऐसे वाला। फिर कहते हैं ये जो इंडिफरेंस कर्व है वो किसी भी एक्सिस को टच नहीं करता, ना ही एक्स को ना ही वाई को। क्यों? एक्स को टच कर गया तो क्या हो गया? इसका मतलब ये कंज्यूमर को सिर्फ एक ही चीज चाहिए, दूसरी चाहिए ही नहीं। तो डबल कॉम्बिनेशन की बात करते हैं, टू गुड्स की बात करते हैं। तो <clears throat> यहाँ टच नहीं करता। ये पांच फीचर है, बड़ी इंपॉर्टेंट है। आप अगर इससे गो थ्रू करोगे तो एमआरएस का मैंने यहाँ कॉन्सेप्ट भी लिख दिया है कि इंक्रीज डिक्रीज करने से कहाँ कहाँ इंडिफरेंस कर्व चला जाएगा। और दोस्तों एक ही डायग्राम पर अगर आप बहुत सारे इंडिफरेंस कर्व बना दो, एक ही डायग्राम में अगर आप एक से ज्यादा इंडिफरेंस कर्व बना दो तो उस डायग्राम को बोलते हैं इंडिफरेंस मैप। ये प्रेजेंटेशन होता है मोर देन वन आईसी की, यानी एक फैमिली ऑफ इंडिफरेंस कर्व दिखाता है एक सिंगल डायग्राम में, जैसे कि हमने एक फीचर में भी दिखाया। देखो जी, हाँ, प्रॉपर्टी ऑफ इंडिफरेंस कर्व, ये डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है क्योंकि एक का कंजम्पशन बढ़ाने के लिए दूसरे का कंजम्पशन कम करना पड़ता है। Law of diminishing marginal utility यहाँ पर आ सकता है। ये कॉन्वेक्स होता है बिकॉज ऑफ डिमिनिशिंग एमआरएस, ये रीजन पता होनी चाहिए। आ, दो इंडिफरेंस कर्व एक दूसरे को कभी कट नहीं करेंगे, रीजन क्या है, ट्रांजिटिविटी। और चौथी फीचर है, आ, मतलब ये पूरा प्रूव करके यहाँ दिखा दिया है, लेकिन मैंने आपको अलग से दिखा दिया। हायर इंडिफरेंस कर्व रिप्रेजेंट करेगा हायर लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन को, रीजन है मोनोटोनिक प्रेफरेंस। और पांचवें नंबर की फीचर ये मोनोटोनिक प्रेफरेंस वाला दिखाया हुआ है, कहता है इंडिफरेंस कर्व कोई भी एक्सिस को टच नहीं करेगा, ना ही एक्स को ना ही वाई को, ठीक है, ओके, क्योंकि हम ये कंसीडर कर रहे हैं कि वो दो कमोडिटीज कंज्यूम करेगा, किसी भी एक एक्सिस को टच कर गया तो वो सिर्फ एक ही कंज्यूम कर रहा है, दूसरी को कंज्यूम नहीं कर रहा है, ये यहां पर बताया हुआ है। लेकिन दो बहुत एक्सट्रीम केस है, अगर मान लो मैं यहां पर चाय दिखाता हूं, यहां कॉफी दिखाता हूं, तो इंडिफरेंस कर्व ऐसा बनता है, ये दोनों गुड्स आपस में सब्स्टिट्यूट नहीं है, सब्स्टिट्यूट नहीं है, तो इनको बोल देंगे ये अनरिलेटेड गुड है या इंपरफेक्ट सब्स्टिट्यूट्स है, ठीक है, कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। लेकिन दोस्तों अगर दो गुड्स सब्स्टिट्यूट हुई, इधर मतलब थोड़ी बहुत सब्स्टिट्यूट हुई तो कोई दिक्कत नहीं है, एग्जैक्ट सेम हुई, यहां पर हुआ सलमान खान वन, यहां पर हुआ सलमान खान टू, दोनों डिट्टो सेम है, तो इंडिफरेंस कर्व ऐसा बनेगा, ये भी वही है, ये भी वही है, जो मर्जी मिल जाए, तो वन इज टू वन रहेगा हमेशा इसका एमआरएस। तो सब्स्टिट्यूट यानी सिर्फ और सिर्फ वर्ड बोल रहा हूं, पेपर में आ सकता है, परफेक्ट सब्स्टिट्यूट गुड्स जब होती हैं तो indifference curve downward sloping straight line होता है। क्यों? क्योंकि एमआरएस वहां पर कांस्टेंट होता है। इतना ध्यान रखो बस, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तैयारी चल रही है, अब सीधा सीधा बता रहा हूं। लेकिन दोनों गुड्स एक्स और वाई पर दिखाई गई दोनों गुड्स परफेक्टली कॉम्प्लीमेंट्री हुई, कॉम्प्लीमेंट्री हुई मतलब इधर कार दिखा दी, इधर पेट्रोल दिखा दिया, तो indifference curve will look like this, एक एल शेप कर्व बन जाएगा 90 डिग्री एंगल, ठीक है। बहुत एक्सट्रीम केस है, बहुत एक्सट्रीम केस है, लेकिन आ सकते हैं भैया। परफेक्ट कॉम्प्लीमेंट्री और परफेक्ट सब्स्टिट्यूट केस में मैंने बता दिया, रीजन भी यहाँ पर लिखे हुए हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये इंडिफरेंस कर्व का हमारा कॉन्सेप्ट पूरा होता है। अगला कॉन्सेप्ट आपको मैं बताना चाहूंगा बजट लाइन के बारे में। बजट लाइन जिसको हम प्राइस लाइन भी बोल देते हैं, इनकम प्राइस लाइन भी बोल देते हैं, कंज्यूमर के बारे में बात हो रही है राज्य। पहले एक सिचुएशन अज्यूम कर लो, उसके बाद इसको समझ पाओगे अच्छे से, ठीक है। सिचुएशन अज्यूम करते हैं, मान लो कि आपके पास मनी इनकम है सौ रुपए की, आप दो गुड्स खरीदने गए हो एक्स और वाई, दो ही गुड्स के बारे में बात होगी। एक्स का प्राइस है बीस रुपया, वाई का प्राइस भी है बीस रुपया। तो हो क्या रहा है यहां पर आप देखो, आपने इधर लिखी गुड एक्स की क्वांटिटी, इधर लिखी गुड वाई की क्वांटिटी। तो कितना सौ रुपए में एक्स को और वाई को खरीद सकते हो? अगर आप एक्स को नहीं खरीद रहे हो तो सौ रुपए में वाई की पांच यूनिट आएंगी। कैसे? बीस की एक है तो सौ की पांच हो गई ना, सौ को बीस से डिवाइड कर दिया मनी इनकम को प्राइस से। अगर आप एक्स को एक खरीद लोगे तो आपने बीस रुपए खर्च कर दिए, क्योंकि बीस रुपए की एक एक्स है। आपके पास कितने बचे? अस्सी। तो अस्सी में वाई कितनी आएगी? चार आएगी। अगर आप एक्स को दो खरीद लोगे तो दो एक्स आएगी भैया, टू इंटू ट्वेंटी फोर्टी की। आपके पास सौ रुपए हैं तो साठ बचेंगे। साठ में वाई कितनी आएगी? तीन आएगी, तीन आएगी। आप इसको बढ़ाते रहो, ये कम होती रहेगी, होती रहेगी ना। ऐसा असली में हो सकता है ना, बिल्कुल नेचुरल मैथमेटिकल बात है, इसमें कोई economics नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों यानी हम कह रहे हैं आपके पास अगर सौ रुपये है तो आप ये देखो जीरो एक्स के साथ पांच वाई खरीद लो, जीरो एक्स के साथ पांच वाई, एक एक्स के साथ चार वाई खरीद लो, या दो एक्स के साथ तीन वाई खरीद लो, या तीन एक्स के साथ दो वाई खरीद लो, या चार एक्स के साथ एक वाई खरीद लो, या पांच एक्स के साथ वाई आएगी नहीं। आपके ऊपर है आप क्या खरीदना चाहोगे। सौ रुपए में आप ये सारे कॉम्बिनेशन खरीद सकते हो। ये जो कॉम्बिनेशंस है ये आपके बजट में आ रहे हैं, पैसा यहां पर तोला जा रहा है, इन कॉम्बिनेशंस को बोलते हैं बजट सेट, ठीक है। मैं आपसे बोल रहा हूं कि आप दो एक्स और दो वाई नहीं खरीद सकते क्या? हाँ, दो एक्स चालीस की आएगी, दो वाई भी चालीस की आएगी, अस्सी रुपए खर्च होंगे आपके। ये भी बजट सेट है, यानी जितने भी कॉम्बिनेशन आप सौ रुपए के अंदर खरीद सकते हो वो सारे बजट सेट होते हैं। लेकिन दोस्तों ये स्पेशल बजट सेट है जो मैंने यहां दिखाए हैं, इन सभी में आपका सारा पैसा खर्च हो जाएगा, हो जाएगा। और फिर आप एक्स और वाई की वैल्यू को लेकर ग्राफ बनाओगे तो एक लाइन आएगी, जैसे मैं येलो कलर की बना रहा हूं, ये line, this line is called budget line. इसका ए पॉइंट, यहां पर बी पॉइंट। अच्छा, ये लाइन क्या है? बजट लाइन है यानी ये बताती है कि आप इसके ऊपर जितने भी पॉइंट हैं वो सारे खरीद सकते हो, इसके अंदर कोई पॉइंट है उसको भी खरीद सकते हो, ये सब बजट सेट्स है। लेकिन इसके बाहर का पॉइंट नहीं खरीद सकते आप, वो आउट ऑफ बजट हो जाएगा, अनअटेनेबल पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। यहां पर लिखा है कि मैक्सिमम क्वांटिटी एक्स की कितनी खरीद सकते हो, यहां पर लिखा है कि मैक्सिमम क्वांटिटी वाई की कितनी खरीद सकते हो। मॉड्यूल में एक एमसीक्यू है जहां पर आपको दिया हुआ है मैक्सिमम आपके, मतलब आपकी मनी इनकम और एक गुड का प्राइस, तो पूछ लिया है कि बजट लाइन पे उसका पॉइंट कहां पर आएगा, या फिर इनकम और प्राइस दे दिया एक्स का, आपसे ये वाला पॉइंट पूछ लिया, तो मैक्सिमम कितना खरीद सकते हो एक्स को, पांच खरीद सकते हो, इनकम को प्राइस से डिवाइड कर देना, ठीक है। ओके रिपोर्ट है, इतनी बात समझ में आई? चलो जी, इतनी बात समझ में आ गई है तो आगे ले जाता हूं आप, आपको। देखो जी, जैसे इंडिफरेंस कर्व के स्लोप का नाम था एम आर एस, ऐसे बजट लाइन के स्लोप का नाम है मार्केट रेट ऑफ एक्सचेंज। इसको हम प्राइस रेशो भी बोलते हैं, इसको हम लिखते हैं ऐसे, एक का प्राइस अपॉन दूसरे का प्राइस, दो गुड्स के प्राइस की रेशो, माइनस का निशान लगाने लगा दो, क्योंकि माइनस का निशान मैथ्स का निशान नहीं है, ये दोनों गुड्स के कंजम्पशन में नेगेटिव रिलेशन का निशान है, यानी एक का कंजम्पशन बढ़ाओगे तो दूसरे का कम हो जाएगा, इसका निशान है। यहां पर कैलकुलेट करके बताना जरा, बजट लाइन का स्लोप करें, x upon y, price of x upon price of y, इसको डिवाइड करना होगा, यहां से कोई लेन देन नहीं है, स्पेशल है, one upon one, one is to one, one upon one, one upon one, हमेशा ही ऐसे आएगा, हमेशा ही ऐसे आएगा, समझ गए। तो एम आर ई हमेशा कांस्टेंट रहता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो अब यहां पर मोटी मोटी बातें आपको क्या ध्यान रखनी है दोस्तों, बजट लाइन का आपको स्लोप पता हो गया। अब बजट लाइन की इक्वेशन होती है, ये होती है x का प्राइस मल्टीप्लाइड बाय x की क्वांटिटी प्लस y का प्राइस मल्टीप्लाइड बाय y की quantity must be equal to money income. ये बजट लाइन की इक्वेशन है, ठीक है। आपको एक दो तीन आइटम दे देगा और बोलेगा बजट लाइन की इक्वेशन बनाओ, ऐसा भी हो सकता है। मान लो ये दे दिया दस, ये दे दिया बारह, ये दे दिया सौ, तो आप क्या लिखोगे, दस क्यू एक्स प्लस बारह P Y is equal to hundred, budget line की इक्वेशन बन गई। हो सकता है ऐसा, और इक्वेशन ऐसे भी हो सकती है, इनमें जो कॉमन कॉमन है उसको डिवाइड कर दो, आ, दो कॉमन निकाल लो तो दो से डिवाइड करोगे तो पांच, इसको दो से डिवाइड करोगे तो बारह को दो से डिवाइड करो छह, और सौ को दो से डिवाइड करोगे तो पचास आ गया। ये भी सही है इक्वेशन, आपको पता लगे ये ऑप्शन में दे ही ना, ये वाला दे दे, ऐसे भी कलाकारी खेल सकता है भाई, ठीक है, सॉर्टेड है। It is all about the budget line. तो दोस्तों जो कॉन्सेप्ट ऑफ बजट लाइन है, ये यहाँ पर पूरा प्रॉपर आपको कंटेंट के साथ दिया हुआ है, ठीक है ना, अपने एग्जाम्पल के साथ। ये कॉन्सेप्ट ऑफ बजट लाइन, इसको मैंने अपने शब्दों में समझाया है आपको, एक एक चीज़ की फुल फॉर्म भी लिखी हुई है। अनअटेनेबल कॉम्बिनेशन जो होता है वो बजट लाइन के बाहर आता है, ठीक है। और ये क्वेश्चन भी दे दिया जहाँ पर money income P X P Y ले रखी है, स्लोप कैलकुलेट करना था, इतना आ गया, बिल्कुल आ सकता है पेपर के अंदर, ठीक है। हम्म, अब फिर मेरे को आपको बताना है कि बजट लाइन शिफ्ट भी हो सकती है क्या, बजट लाइन अपनी जगह से शिफ्ट भी हो सकती है क्या? तो यस, बजट लाइन शिफ्ट भी हो सकती है, वो पॉइंट भी पढ़ना है आपको, ठीक है। ये रहा causes of shift in budget line, दो रीजन हो सकते हैं, तो प्राइस बदल जाए या इनकम बदल जाए। अब ये पढ़ा दो जरा पहले मैं आपको, ये जरा ढंग से देख लो। देखो जी, बजट लाइन ये सफेद रंग की है, बजट लाइन ये सफेद रंग की है, दो डायग्राम बना रहा हूं अलग अलग। ये सफेद से हटके येलो हो सकती है राइटवर्ड शिफ्ट, ये पीछे भी जा सकती है, लेफ्टवर्ड शिफ्ट भी हो सकती है। तो ये राइटवर्ड शिफ्ट कब हो सकती है? जब दोनों गुड्स का प्राइस कम हो जाए सेम रेशो में, या कंज्यूमर की मनी इनकम कम हो जाए, सॉरी, जब दोनों गुड्स सस्ती हो गई तो दोनों को तुम ज्यादा खरीद सकते हो, तो राइटवर्ड शिफ्ट हो गई। जब आपकी मनी इनकम बढ़ जाए तो भी राइटवर्ड शिफ्ट हो सकती है, हो सकती है। ऐसा यहां लगा लो, आप पहले से कम खरीद पा रहे हो, है ना, तो जब दोनों गुड्स महंगी हो जाए तो आप पहले से कम खरीद पाओगे। या फिर मैं आपको बोलूं मनी इनकम कम हो जाए तो भी लेफ्टवर्ड शिफ्ट हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है। और बहुत सारे पॉसिबल चांस है बजट लाइन के शिफ्ट होने के, लेकिन आप इतने ही ध्यान में रखो कि हाँ भाई प्राइस और मनी की वजह से शिफ्ट हो सकती है। इसके अंदर तो डेप्थ के अंदर पूरा एक घंटा बढ़ा दूंगा तब ये कॉन्सेप्ट खत्म नहीं होगा, ठीक है। देखो अपने बैच का पर्पज ये है कि बच्चा अच्छे से कॉन्सेप्ट को रिवाइज कर ले बढ़िया से। अब दोस्तों ये बोला गया है कि क्या इंडिफरेंस कर्व और बजट लाइन दोनों को मिक्स कर दे तो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम दिखा सकते हैं क्या? जी हाँ, कंज्यूमर इक्विलिब्रियम एक तो दिखाया था सिंगल गुड और डबल गुड के केस में मार्जिनल यूटिलिटी को यूज करके, अब दिखाएंगे indifference curve and budget line की हेल्प से कंज्यूमर इक्विलिब्रियम। ये जो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम होता है इस वाले को बोलते हैं, ये ऑर्डिनल यूटिलिटी अप्रोच से कंज्यूमर इक्विलिब्रियम आया है। ये अप्रोच हिक्स और एलन ने दी थी। अच्छा ऐसा भी है क्या? हाँ, तो यहां पर ये बोला जाता है, मान लो ये हरे रंग की बजट लाइन है और यहां पर इंडिफरेंस कर्व है ये वाला, तो एक इंडिफरेंस कर्व के ऊपर बहुत सारे पॉइंट है, ये भी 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 है, ये सारे सेम सेटिस्फेक्शन दे रहे हैं, लेकिन उसके बजट में सिर्फ ये वाला पॉइंट आ रहा है, E. E is the consumer equilibrium point. तो कंज्यूमर को अगर इक्विलिब्रियम में होना है तो उसको कंडीशन सेटिस्फाई करनी होती है। पहली कंडीशन की इंडिफरेंस कर्व कॉन्वेक्स ही होना चाहिए। कॉन्वेक्स कब होता है? जब एमआरएस डिक्रीज हो रहा होता है, तो diminishing MRS is first condition. ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, ध्यान रखना है इंडिफरेंस कर्व। दूसरी कंडीशन है कि ये टेंजेंट होने चाहिए, budget line must be tangent. Tangent का मतलब होता है एक पॉइंट पर छूकर जाना, तो इंडिफरेंस कर्व। यानी अगर ऐसा हो गया तो इक्विलिब्रियम पॉइंट नहीं आएगा, ये भी है ये भी है, नहीं है दोनों में से कोई भी इक्विलिब्रियम पॉइंट। क्यों? क्योंकि जितना मजा उसको इतने इन दोनों पॉइंट्स पे आ रहा है उतना ही मजा उसको यहां भी आ रहा होगा, क्योंकि ये सेम इंडिफरेंस कर्व पे तो है पॉइंट सारे। तो यार ये मजा तो कम पैसों में मिल सकता है ना, तो इतने पैसे क्यों खर्चेगा? तो लेकिन बुक में ऐसा नहीं बनाया हुआ, बुक में जो बनाया हुआ है वो बहुत सारे इंडिफरेंस कर्व बनाए हुए हैं। मान लो बाबा, मैं बताता हूं आपको, एक इंडिफरेंस कर्व ये, एक इंडिफरेंस कर्व ये, एक इंडिफरेंस कर्व ये। जो सबसे बाहर इंडिफरेंस कर्व है थर्ड, ये तो बजट लाइन से बाहर है, कंज्यूमर की औकात में ही नहीं है, तो इक्विलिब्रियम कहां से आएगा? ये टू वाला और वन वाला देखो, यहां पर दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, ये कंज्यूमर का इक्विलिब्रियम पॉइंट है। यहां पर वो वाई की क्वांटिटी इतनी कंज्यूम करेगा, एक्स की क्वांटिटी इतनी कंज्यूम करेगा। अब बंदा बोलेगा ये वाला क्यों नहीं है भैया और ये वाला क्यों नहीं है? क्योंकि राज्य यहां पर उसकी दोनों कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही, और वैसे भी वो इन दोनों पे कंज्यूम करेगा, इससे अच्छा यहीं कंज्यूम कर ले, पैसा कम खर्च होगा। चलो जी, चलो जी, एक क्वेश्चन तुम्हें देखने को मिलेगा मॉड्यूल में। मान लो कंज्यूमर यहाँ कंज्यूम कर रहा है इतना एक्स को और इतना वाई को, तो बताओ वो इक्विलिब्रियम में है या नहीं है। ऐसे बना हुआ डायग्राम नहीं है पहली बात तो। तो इक्विलिब्रियम में आने के लिए उसको क्या करना होगा, यहाँ पहुंचना होगा, यहाँ कितना कंज्यूम करना होगा देखो, तो वाई का कंजम्पशन उसको बढ़ाना होगा, एक्स का कंजम्पशन कम करना होगा, तो एक्स का कम वाई का बढ़ाना होगा, ऐसा भी पॉसिबल चांस है, ठीक है। इस चीज को ध्यान रखना, मतलब इट इज ऑल्सो पॉसिबल। तो ऐसा क्वेश्चन है तो मैं इसलिए बता रहा हूं आपको। और बाबा अब आगे की थोड़े से भाई बहुत देर से पढ़े जा रहे हो, दे देना दन दे देना दन, तो थोड़ा सा क्विज भी कर लो एक आधा क्वेश्चन। टोटल यूटिलिटी मैक्सिमम कब होती है? टीयू एमयू का रिलेशन, जब मार्जिनल यूटिलिटी जीरो होती है तब टोटल यूटिलिटी मैक्सिमम होती है। अगला, which one is not an assumption of the theory of demand based on indifference curve. Indifference curve की अजम्पशन इन सब में से कौन सी नहीं है? तो आप पढ़ोगे पहला, given scale of preference between different combinations, अलग अलग कॉम्बिनेशन गिवन होते हैं टू गुड्स के, आपका उसमें प्रेफरेंस का स्केल गिवन है कि सबसे इक्वल सेटिस्फेक्शन मिल रही है, भैया ये तो है। Diminishing marginal rate of substitution, MRS diminish करेगा तभी आईसी कॉन्वेक्स होगा, ये भी अजम्पशन है। Diminishing marginal utility of money, अरे भाई ये नहीं है, इसका तो बात ही नहीं कर रखी, इसको भी कांस्टेंट मान रखा था मार्शल ने, तो इसकी तो बात ही नहीं की हमने, तो दिस वन इज नॉट, तो अगले पे जाने की जरूरत ही नहीं है। ओके रिपोर्ट है, चलो जी आ जाओ आगे बढ़ो। कह रहा है an indifference curve slope downward, एक indifference curve slope down towards होता है, मतलब डाउनवर्ड होता है टू द राइट, मतलब ऐसे लेफ्ट से राइट की तरफ डाउनवर्ड गिर रहा होता है, downward towards the right. Since more of one commodity and less of another, यानी एक को ज्यादा कंज्यूम करना चाहता है तो दूसरे को कम कंज्यूम करना ही पड़ेगा उसको, ये बात भी ठीक है, ठीक है ना। तो इससे इन चारों में से कौन सी बात पता लगती है, मतलब कौन सी सूटेबिलिटी है? बाबा वो एक के कंजम्पशन को बढ़ाएगा तो दूसरे के कंजम्पशन को कम करेगा, तो उसको कोई ज्यादा सेटिस्फेक्शन मिलेगी नहीं, मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिलेगी नहीं, एनी ऑफ द अबव तो हो ही नहीं सकता, तो बचा कौन सा, सेम लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन, यानी वो किसी के कंजम्पशन को बढ़ा ले तो उससे दूसरे का कंजम्पशन तो कम होगा, लेकिन जो कॉम्बिनेशन निकल के सामने आएगा वो जितने भी आए वो सारे combination same level of satisfaction दे रहे होंगे अगर इंडिफरेंस कर्व के ऊपर आ रहे हैं तो। एक और ले लो, हो suppose that workers in a steel plant manage to force a significant increase in their wage. एक स्टील प्लांट में वर्कर काम कर रहे थे, उन्होंने मैनेज कर लिया किसी भी तरीके से अपनी वेज बढ़वा ली है, सैलरी बढ़वा ली है, तो how would the new wage contract likely to affect the market supply of steel. Supply से क्वेश्चन आ गया, सॉरी बीच में, लेकिन बता देता हूं। अगर वर्कर बोल रहे हैं हमारी सैलरी बढ़ाओ, सैलरी बढ़ाओ, तो कंपनी को भैया ज्यादा पैसों का खर्चा होगा, ज्यादा पैसों का खर्चा होगा तो कहीं ना कहीं से कंपनी का प्रॉफिट कम होगा। जब कंपनी का प्रॉफिट कम होगा तो वहां सप्लाई कम हो जाती है, तो यहाँ सप्लाई कम होगी, सप्लाई कर्व लेफ्टवर्ड शिफ्ट हो जाएगा। लेकिन ये चीज मैंने अभी पढ़ाई नहीं है तो बीच में क्वेश्चन आ गया, लेकिन मैं फिर भी यहाँ बता दिया, कोई दिक्कत नहीं, इसको छेड़ो मत अभी, अभी दिल के तार मत छेड़ो सप्लाई वाले, सप्लाई वाला चैप्टर शुरू नहीं कराया है, ठीक है। अच्छा जी, हम्म, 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 हम्म। ये राजी क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है। Which of the following is the property of indifference curve? Indifference curve की प्रॉपर्टी कौन सी है? ये कॉन्वेक्स टू ओरिजिन होता है, बिल्कुल होता है। The marginal rate of substitution is constant, constant होता है क्या? एमआरएस नहीं, नहीं फॉलिंग होता है भाई। फिर MU is constant as you move along the indifference curve, आप इंडिफरेंस कर्व के अलग-अलग पॉइंट्स में मूव करोगे तो एमयू कांस्टेंट रहेगी। अरे ये प्रॉपर्टी नहीं है, यूटिलिटी कांस्टेंट रहेगी लेकिन ये प्रॉपर्टी नहीं है। TU is greater where budget cuts the indifference curve. अरे बजट लाइन कट करेगी इंडिफरेंस कर्व को, हम ये पॉइंट पढ़े ही नहीं है, ये प्रॉपर्टी में नहीं है। प्रॉपर्टी 5 है, उसमें से एक प्रॉपर्टी ये है, दिस वन इज सेटिस्फाइड, इसके साथ जाएंगे। अब आप बोलोगे सर यूनिट 3 स्टार्ट करा दो supply. हाँ भाई एक बार चैन की सांस ले लो। Supply को बिल्कुल स्क्रैच से स्टार्ट कराऊंगा, बहुत बेसिक से, ठीक है। फिर इसके एमसीक्यू भी आएंगे और फिर एमसीक्यू तीनों यूनिट के एक साथ आएंगे, डरो मत, ठीक है। तो यूनिट 3 supply की है, इसको समझना है तो आपको अपनी अप्रोच थोड़ी बदलनी पड़ेगी। स्टार्टिंग की 2 यूनिट आपने पढ़ी है, यहां पर आप अपने आप को मान के चल रहे थे कि तुम सामान खरीदने वाले बायर हो। अब आप अपने आप को मानकर चलो कि आप सामान बेचने वाले सेलर हो या फिर एक फैक्ट्री के मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के मालिक हो, आप प्रोड्यूसर हो। तो प्रोड्यूसर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचते हैं। प्रोड्यूसर देखो, किसी ना किसी कमोडिटी का जो वो प्रोडक्शन करता है वो उस कमोडिटी को मार्केट में सेल करना चाहता है, बेचना चाहता है। बेचने के बाद ही तो उसकी कमाई होगी, मुद्दे की बात यही है। चलो जी, ये बंदा माल बेचना चाहता है तो मार्केट में कुछ ना कुछ क्वांटिटी तो ये ऑफर करता होगा। मान लो कि मैं एक प्रोड्यूसर हूं और मैं समोसे बना रहा हूं, तो मैंने 100 समोसे बना लिए हैं, 100 समोसे बना लिए हैं मतलब मैं मार्केट में 100 समोसे ऑफर कर रहा हूं। क्या जरूरी है मेरे 100 के 100 समोसे बिक जाएंगे? जरूरी नहीं है। लेकिन दोस्तों जितनी भी क्वांटिटी मैं मार्केट में ऑफर कर रहा हूं बेचने के लिए, ये क्वांटिटी मेरी कहलाती है supply. क्या कहलाती है? Supply. अब 100 यूनिट मैंने बना ली है तो 100 यूनिट मेरी supply है, लेकिन जरूरी नहीं है कि इतना माल बिकेगा। जितना बिक जाता है, मान लो 80 समोसे बिक गए तो दिस इज कॉल्ड सेल। तो सेल अलग है, supply अलग है, दोनों बातें सोचना। जितना भी तुम मार्केट में ऑफर कर रहे हो दैट इज supply. और supply जैसे demand फ्लो कॉन्सेप्ट था, supply भी एक फ्लो कॉन्सेप्ट है, मॉड्यूल के हिसाब से चल रहे हैं उसकी लैंग्वेज में। तो supply refers what a firm offer for sale in the market. एक फर्म क्या ऑफर कर रही है, एक प्रोड्यूसर क्या ऑफर कर रहा है बेचने के लिए, और साफ लिखा है not necessarily to what they succeed in selling. मतलब इसका मतलब ये नहीं है कि तुम कितने सक्सेसफुल हो गए हो माल बेचने में। यार तुम 100 समोसे ऑफर कर रहे हो, तुमने बेचे 80 हैं, तो 80 अलग चीज है, सेल है। Supply कितनी है? 100 की है भाई, जितना तुम बेचना चाहते हो, ठीक है। हाँ अच्छी बात है कि सारा माल बिक जाए तो, तो लिखा है what is offered may not get sold, यानी जो ऑफर किया जाता है जरूरी नहीं है, मे लिखा है कि वो बिक गया हो, बहुत सिंपल सी बात है। चलो जी ठीक है। फिर supply भी एक फ्लो कॉन्सेप्ट है। supply को अफेक्ट करने वाले फैक्टर्स ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसे डिटर्मिनेंट्स बोलते हैं। ये सारे हम पढ़ेंगे अभी, सारे हम पढ़ेंगे। तो पॉइंट नंबर वन मैं बता देता हूं, प्राइस से रिलेटेड बात हो रही है दोस्तों। प्राइस किसी भी कमोडिटी की supply को कैसे अफेक्ट करता है, ऐसा माना जाता है जब प्राइस बढ़ जाएगा ना, तो प्राइस बढ़ने से, मान लो पेप्सी दस रुपए की है और एकदम से पंद्रह रुपए की हो गई, तो आप पेप्सी को बेचने वाले हो तो पांच रुपए प्राइस इंक्रीज हो गया। ऐसा माना जाता है economics में, जब प्राइस बढ़ जाता है तो उसमें सेलर का प्रॉफिट मार्जिन भी बढ़ जाता है। भाई कंपनी ने पांच रुपए का रेट बढ़ा दिया है तो उसमें कहीं ना कहीं कमीशन बढ़ गई होगी बेचने वाले की। तो प्राइस बढ़ने से प्रॉफिट मार्जिन जो बेच रहा है उसका बढ़ जाता है, तो इसलिए वो जानबूझकर ज्यादा ऑफर करता है। भैया जिसमें तुम्हें ज्यादा प्रॉफिट होगा उसको तुम ज्यादा ऑफर करोगे ना, तो उसकी supply बढ़ जाएगी। जो माल सस्ता हो जाएगा उसकी supply कम हो जाती है। तो ये सभी फैक्टर्स हैं, एक एक करके सारे के सारे यहां पर एक्सप्लेन भी किए गए हैं आपके सामने। ये आठ फैक्टर्स कराऊंगा, उसके बाद अदर फैक्टर्स हैं। ये लिखे हुए हैं छह, दो ये लिखे हुए आठ और फिर अदर। तो पहला बताया है प्राइस ऑफ ऑन गुड, हरा रंग ही चूज कर लेता हूं, ये बड़ा सुंदर कलर है, ठीक है। तो आप ध्यान दो, जब प्राइस बढ़ता है तो supply बढ़ जाती है, प्राइस कम होता है तो supply कम हो जाती है। प्राइस और supply में पॉजिटिव रिलेशन हो गया, दोनों एक साथ इंक्रीज करेंगे या दोनों एक साथ डिक्रीज करेंगे, आपको इस बात का पता होना चाहिए। चलो जी आते हैं फिर दूसरा लिखा है प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड। अगर आप अपनी दुकान पे दो कमोडिटी को बेच रहे हो, यानी दो ऐसी चीजें हैं जिसको आप बेच रहे हो, तो देखो किसी एक का प्राइस बदल जाएगा तो आपको फर्क पड़ेगा। अब दोनों क्या है, कोई भी कमोडिटी हो, कोई भी हो, सब्सटीट्यूट कॉम्प्लीमेंट्री हो या ना हो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा। देखो जी आप बेच रहे हो गुड एक्स और गुड वाई, दोनों दस दस रुपए की है, ये भी दस की है, ये भी दस की है। एकदम से इसका रेट पंद्रह रुपए हो जाता है, ये उतने की है। तो आपका मन प्रॉफिट कमाने का है ना, तो आप ज्यादा किसको बेचोगे, आप ज्यादा ऑफर इसको करोगे, इसका प्राइस बढ़ा है तो इसकी supply बढ़ा दोगे आप। यानी ओवरऑल कहा जाए तो रिसोर्स तो लिमिटेड है, दुकान तो लिमिटेड है ना, तो अगर किसी दूसरी गुड का प्राइस बढ़ गया तो supply भी इसकी बढ़ेगी, तो जो ये थी जिसका प्राइस नहीं बढ़ा उसकी supply कम हो जाएगी। तो वाई का यानी किसी और का प्राइस बढ़ने से supply एक्स की कम हो जाती है, और अगर ये सस्ती हो जाती तो दुकानदार का मन नहीं करता इसको बेचने का, तो वो supply इस वाले की बढ़ा देता। तो एक के प्राइस और दूसरे की supply में यहां पर इनवर्स रिलेशन है, नेगेटिव रिलेशन आपको क्लियर देखने को मिल रहा है। तीसरा है फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन का प्राइस यानी इनपुट्स का प्राइस। दोस्तों रॉ मटेरियल मान के चलो, आप समोसा बनाने वाला रॉ मटेरियल क्या यूज करता है, आलू यूज करता है, मसाले यूज करता है ना, वो यूज करता है, मैदा यूज करता है। तो अगर आलू मसाले मैदा जैसे रॉ मटेरियल महंगे हो जाते हैं, एक्सपेंसिव हो गए भाई। अब एक्सपेंसिव हो गए तो ये माना जाता है कि रॉ मटेरियल एक्सपेंसिव होने से प्रोड्यूसर का उसके अंदर प्रॉफिट कम हो जाता है। जैसे कि मान के चलो मान के चलो तुम आठ रुपए का रॉ मटेरियल लगा के समोसा दस का बेचते हो, लेकिन आपको पता चला कि ये आठ का रॉ मटेरियल नहीं है, अब ये नौ रुपए का हो गया है। तो पहले आप दो रुपए प्रॉफिट कमा रहे थे, अब नौ का बना के दस का बेचोगे तो आप एक प्रॉफिट कमाओगे, तो आपका प्रॉफिट कम हो गया ना। तो ऐसे बोलते हैं जब किसी इनपुट का प्राइस बढ़ता है तो प्रोड्यूसर की प्रोडक्शन कॉस्ट आठ से नौ हो जाती है, बढ़ जाती है, प्रॉफिट मार्जिन कम हो जाता है, दो से एक हो गया, उसका मन कच्चा हो जाता है, वो supply कम करता है। तो यहां पर नेगेटिव रिलेशन हो गया प्राइस ऑफ इनपुट्स और supply में। तीन प्राइस पढ़ाए हैं, प्राइस ऑफ ऑन गुड का supply से पॉजिटिव रिलेशन है, प्राइस ऑफ अदर गुड्स का यानी किसी और का प्राइस और किसी और की supply में नेगेटिव रिलेशन है, प्राइस ऑफ इनपुट्स का supply से नेगेटिव रिलेशन है। तीन बातें हो गई है। चौथा है स्टेट ऑफ टेक्नोलॉजी, जो आप टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हो, अगर आप घिसी पिटी पुरानी टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हो प्रिमिटिव, तो ये आपके खर्चे बढ़ाती है, बार बार सर्विस मांगती है, आपकी कॉस्ट बढ़ जाती है, प्रॉफिट कम हो जाता है, आप supply कम करते हो। आप मस्त एडवांस टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हो, बिल्कुल कोई आउटडेटेड टेक्नोलॉजी नहीं है, तो ये कॉस्ट सेविंग टेक्नोलॉजी होती है, पर यूनिट आपकी कॉस्ट कम कर देती है, आपका प्रॉफिट ज्यादा होता है, आप supply बढ़ा देते हो। तो ये टेक्नोलॉजी भी अफेक्ट करती है बाबा supply को, कोई डरने वाली बात नहीं है। फिर आ जाएगा नंबर ऑफ सेलर्स या नंबर ऑफ फर्म। मार्केट में जितने ज्यादा सेलर है supply उतनी ज्यादा हो जाएगी, क्योंकि मान लो दो फर्म है, दस दस समोसे बेचती है तो बीस समोसे बिक रहे हैं मार्केट में, ऑफर हो रहे हैं मार्केट में। तीन फर्म आ गई तो तीस समोसे होंगे, चार फर्म आ गई तो चालीस समोसे होंगे। जितनी फर्म बढ़ती जाएगी वो अपने पास कुछ तो रखेगी बेचने के लिए, ओवरऑल supply बढ़ती जाएगी। ठीक है जी, ये बात सॉर्टेड होनी चाहिए आपको। अगले पे आओ, एक्सपेक्टेशन, उम्मीद। आप क्या सोच रहे हो फ्यूचर के बारे में? अगर आपको लगता है कि कल प्राइस बढ़ जाएगा, फ्यूचर प्राइस बढ़ जाएगा, आप एंटिसिपेट कर रहे हो, मतलब एक्सपेक्ट कर रहे हो, तो इसका मतलब क्या, कल ज्यादा ऑफर करेंगे, कल ज्यादा प्रॉफिट होगा, आज रोक लो। तो कल प्राइस बढ़ेगा तो आप आज की supply को रिड्यूस कर दोगे, कहेंगे भाई कल महंगा होने वाला ना, कल ही बेच लेंगे, हैं, आज रोक के चलो। तो ऐसा होता है, फ्यूचर प्राइस बढ़ेगा तो प्रेजेंट की supply कम हो जाती है, और आप सोच रहे हो कि कल प्राइस गिर जाएंगे तो आप आज ही ज्यादा से ज्यादा बेचने की कोशिश करोगे, नाउ अभी सॉर्टेड है। फिर नेचर ऑफ कंपटीशन, मार्केट में कंपटीशन बहुत भयंकर लेवल का है, तो आपको अपनी दुकान पे बिल्कुल प्रोडक्ट अवेलेबल रखना होगा। आप यूं नहीं बोल सकते कस्टमर को चल थोड़ी देर में आई हो, इतने में तुम बोलोगे वो बंदा ही किसी और दुकान पे चला जाएगा, कंपटीशन बहुत ज्यादा है। ज्यादा कंपटीशन है आपको ज्यादा supply रखनी पड़ेगी, कम कंपटीशन है तो आप दुकानदार बंदा बोल सकता है ग्राहक को अबे रुक जा थोड़ी देर में ले आऊंगा, वो ग्राहक जाएगा कहाँ, दुकान ही नहीं है। तो जैसे मोनोपोली टाइप सिचुएशन हो गई, वहां पर supply कम होती है। जब बड़े बड़े ज्यादा नंबर ऑफ फर्म्स हो जाती है, बड़ी बड़ी हो या ना हो, नंबर फर्म अगर ज्यादा है तो यहां पर supply ज्यादा होती है। ठीक है जी। और इंडस्ट्री का साइज भी है, ज्यादा बड़ा साइज है तो supply भी ज्यादा, छोटा साइज है तो supply भी कम। नेक्स्ट पॉइंट है सरकार की पॉलिसी। सरकार टैक्स से भी खेलती है, सब्सिडी से भी खेलती है, रेस्ट्रिक्शन से भी खेलती है। अब क्या करती है सरकार, कहती है कि टैक्स बढ़ाने से supply कम हो जाती है, टैक्स कम करने से supply बढ़ जाती है, तो टैक्स और supply के बीच में नेगेटिव रिलेशन होता है। कहने का मतलब ये, सरकार अगर टैक्स बढ़ा देगी तो वो प्रोडक्ट को बनाने की कॉस्ट बढ़ जाएगी और प्रोड्यूसर का प्रॉफिट मार्जिन कम हो जाएगा। टैक्स बर्डन है एक, है ना, तो टैक्स के बढ़ाने से प्रॉफिट मार्जिन कम हो जाता है <clears throat> तो फिर माल बेचने में मजा नहीं आता, supply कम हो जाती है। टैक्स कम कर दोगे तो बल्ले बल्ले हो जाएगी, supply बढ़ जाएगी। ऐसी ही सब्सिडीज के ऊपर है। सब्सिडीज एक फाइनेंशियल असिस्टेंस है, कुछ पैसों की हेल्प है जो सरकार किसी कंपनी को दे देती है, फर्म को दे देती है, देती किसी को भी हो, फर्म की बात कर रहे हैं यहाँ पर। सब्सिडी बढ़ गई तो फर्म को मजा आएगा, आहा थोड़ा सा पैसा बच गया तो प्रॉफिट ज्यादा हो जाएगा उसको, supply ज्यादा कर देगी। तो सब्सिडी और supply में पॉजिटिव रिलेशन हुआ। सरकार चाहे तो किसी को बैन कर दे, रेस्ट्रिक्शन लगा दे, बैन, कोई कोटा लगा दे, इंपोर्ट कोटा, ऐसे बोल सकती है, बाबा रे बाबा जो माल अमेरिका, चाइना, पाकिस्तान से आ रहा है इंडिया में वो लिमिट में आएगा या नहीं आएगा, बैन भी कर सकती है। ठीक है, इस बात को समझते हुए चलना है। और भैया ये फैक्टर्स अफेक्टिंग supply हो गए। अगला आपका लॉ ऑफ supply आप देखोगे तो लॉ ऑफ supply के बारे में बताऊंगा। <clears throat> अच्छा स्लाइड ऊपर नीचे हो रही है, इसको देखना पड़ेगा। हाँ जी, हाँ हाँ हाँ, ये क्या हो रहा है मेरे साथ, दोबारा चेंज तो नहीं होगी? अब नहीं होगी। लॉ ऑफ supply वही जैसे law of demand की तरह बोलते हैं। law of demand बोलता है प्राइस और demand में नेगेटिव रिलेशन है, other things remaining constant. Law of supply बोलता है प्राइस और supply में पॉजिटिव रिलेशन है, other things remaining constant. Other things remaining constant का मतलब सेटेरिस पैरिबस होता है, ये आप जानते हो। यानी ये लोग बोलता है प्राइस बढ़ेगा supply बढ़ जाएगी, प्राइस कम हो जाएगा supply कम हो जाएगी। प्राइस बढ़ने से ज्यादा क्वांटिटी ऑफर फॉर सेल की जाएगी। This is your supply curve. ये भी दिखाता है कि प्राइस बढ़ा दोगे तो supply बढ़ जाएगी, प्राइस कम कर दोगे तो supply कम हो जाएगी। सप्लाई कर्व के बारे में कुछ कमेंट करें तो तीन कमेंट की जा सकती है। ये अपवर्ड स्लोपिंग है, इसको पॉजिटिवली स्लोप्ड भी बोल देते हो, इसके स्लोप को कैलकुलेट करने का एक फॉर्मूला भी है। ठीक है, इतना छोटा सा बात है, बस इसके बारे में ध्यान रखना है। अब आओ आप असली परीक्षा पे। देखो जी, supply काफी सारे फैक्टर्स की वजह से बदलती है। अभी आपने पढ़ लिया कितने सारे फैक्टर हैं, ये रहे बहुत सारे फैक्टर, थोड़े से आगे भी लिखे हुए हैं। ठीक है, एक्सपेक्टेशन, नंबर ऑफ सेलर्स और उसके अलावा climate change and all infrastructural facilities पे भी डिपेंड करता है। इसकी बात करते हैं। देखो जी, अगर supply सिर्फ प्राइस की वजह से चेंज हो जाए, किसकी वजह से? सिर्फ प्राइस की वजह से, पहले वाले प्राइस की वजह से, तो ये जो supply में बदलाव होगा इसको बोलेंगे मूवमेंट अलोंग सप्लाई कर्व। लेकिन इसको छोड़कर किसी और वजह से supply बदले तो उसको बोलेंगे शिफ्ट इन सप्लाई कर्व। बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप लोगों को काम आएगा और ये उसकी तरह ही दिखाई देगा आपको, जैसे आपने मूवमेंट अलोंग demand कर्व किया था उसकी तरह ही दिखाई देगा। देखो जी दोस्तों, सबसे पहले आएंगे, लिखा है ये आपके लिए थोड़ा मूवमेंट अलोंग लिखो या ऑन supply कर्व, इसको चेंज इन क्वांटिटी सप्लाइड भी बोलते हैं। प्राइस की वजह से अगर supply बढ़ गई तो supply बढ़ी है तो एक्सपेंशन, और अगर प्राइस की वजह से supply कम हो गई, supply कम हुई है तो कॉन्ट्रैक्शन ऑफ supply कहलाता है। अब एक्सपेंशन ऑफ supply नहीं लिखा मॉड्यूल में, ये लिखा है उसकी जगह इंक्रीज इन क्वांटिटी सप्लाइड, ध्यान रखना, और इसको बोल देंगे it is decrease in quantity supplied. ठीक है जी। अब मैं आपको बता देता हूं, फॉर एग्जांपल अगर देखो प्राइस 10 से 20 हो गया तो supply 100 से 200 हो जाती है, तो this is expansion of supply. Price 10 से 5 हो गया तो supply जो है वो कम हो जाती है, 100 से 50, this is contraction of supply. जब supply में कॉन्ट्रैक्शन होता है तो डाउनवर्ड मूवमेंट होता है, और एक्सपेंशन होता है तो अपवर्ड मूवमेंट होता है। आपके पास डायग्राम अवेलेबल है, डोंट वरी अबाउट दैट, ये रेजी डायग्राम, ठीक है जी। <clears throat> मैं दिखाऊं, यहाँ supply बढ़ी है तो एक्सपेंशन है, तो पॉइंट यहाँ से यहाँ मूव कर गया, देखो प्राइस बढ़ाया है तो supply बढ़ गई है, पॉइंट में अपवर्ड मूवमेंट हुआ है। और इधर देखोगे प्राइस कम किया है, supply कम हो गई है, तो पॉइंट ऊपर से नीचे खिसक के आ गया, this is downward movement. Okay report है। चलो जी, अब आते हैं शिफ्ट इन supply कर्व या चेंज इन supply में। प्राइस को छोड़कर किसी और वजह से supply बदली है, अगर प्राइस कांस्टेंट है, किसी और वजह से supply इंक्रीज हो गई तो this is called increase in supply, और यहां पर supply कर्व राइटवर्ड शिफ्ट हो जाता है। ठीक है, तो इंक्रीज इन supply का मतलब प्राइस कांस्टेंट है, supply किसी और वजह से बदली तो rightward shift in supply curve. लेकिन प्राइस कांस्टेंट है, supply किसी और वजह से कम भी हो सकती है भाई, कम हो गई तो यहाँ supply curve will shift to the left side. तो ये supply कर्व को राइटवर्ड शिफ्ट करके दिखाया है, यहाँ supply देखो पहले से ज्यादा हो जाती है। ये supply कर्व को लेफ्टवर्ड शिफ्ट करके बताया है, देखो supply पहले से कम हो जाती है। ओके रिपोर्ट है। So this is the topic जो आपको करना था। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक है इलास्टिसिटी ऑफ supply. ये सेम elasticity of demand की तरह चलेगा। देखो जैसे प्राइस की वजह से demand बदलती है, ऐसे प्राइस की वजह से supply भी बदलती है। तो प्राइस के चेंज होने का supply के ऊपर कितना इंपैक्ट आएगा, उस इंपैक्ट को कैलकुलेट करो, उस रेस्पॉन्सिवनेस को कैलकुलेट करो जो क्वांटिटी सप्लाइड प्राइस को रेस्पॉन्ड करती है। That is called elasticity of supply. तो elasticity of supply is defined as the responsiveness of the quantity supplied. किस वजह से? To a change in its price. जब प्राइस चेंज हो जाता है तो उस वजह से जो भी supply चेंज हुई है, इसको कैलकुलेट करते हैं। कैलकुलेट करने के हमारे पास वेरियस मेथड्स हैं, आप जानते हो। नंबर वन बात करेंगे परसेंटेज मेथड के बारे में। परसेंटेज मेथड वही वाला formula, percentage change in quantity supplied upon percentage change in price. ऐसा ही फॉर्मूला होता था elasticity of demand को कैलकुलेट करने का परसेंटेज मेथड। इसको शॉर्ट में आप ऐसे लिख सकते हो, delta Q Delta Q upon delta P, price upon quantity. यानी अगर पेपर में लिखा है प्राइस 10 से 20 हो गया, क्वांटिटी सप्लाइड 100 से 150 हो गई, इलास्टिसिटी कैलकुलेट कर दो, तो आप बोलोगे डेल्टा क्यू। चलो जी पेन का कलर चेंज करते हैं। सबसे पहले डेल्टा क्यू मतलब इन दोनों क्वांटिटी के बीच का गैप, 150 में से 100 माइनस करो 50 लिख दिया, अपॉन डेल्टा पी, इन दोनों प्राइस का गैप, 20 में से 10 माइनस किया तो 10 लिख दिया, मल्टीप्लाइड बाय पुराना प्राइस 10 था अपॉन पुरानी क्वांटिटी 100 थी। ये काटेंगे आप तो 0.5 आंसर आएगा, और जो आंसर आएगा उसको कंपेयर करेंगे हम degree of elasticity of supply से। इलास्टिसिटी ऑफ supply की भी 5 डिग्री होती है, जैसे elasticity of demand की भी 5 डिग्री होती थी। तो अगर supply का आंसर इलास्टिसिटी का 0 आता है तो हम बोलेंगे supply is perfectly inelastic, यानी supply बदल नहीं सकती। यानी आप कितना ही रेट बढ़ा लो, दुकान वाला 100 यूनिट ही बेचता था, 100 यूनिट ही बेचेगा, कितना भी प्राइस बढ़ा लो क्वांटिटी उतनी कांस्टेंट है। पैरेलल टू एक्स एक्सिस है supply, parallel to Y axis है supply कर्व, यहां पर परफेक्टली इनइलास्टिक supply बोलते हैं दोस्तों इसको। और अगर आप देखोगे कि जो परसेंटेज चेंज supply में हुआ है उतना ही परसेंटेज चेंज प्राइस में हो जाए तो आंसर आपका 1 आता है। 1 के केस में इलास्टिसिटी को यूनिट इलास्टिक supply बोलते हैं, और यहां पर जितना आपका प्राइस बढ़ा है उतनी ही क्वांटिटी बढ़ती है, ये वो सिचुएशन है। ओके, और आप देख पाओगे परफेक्टली इलास्टिक supply तब बोलेंगे जब इलास्टिसिटी ऑफ supply का आंसर इंफिनिटी आएगा। ये तब होता है, कब होता है, मान लो प्राइस में चेंज ही नहीं आया, जबरदस्ती supply बढ़ गई 100 से 200, मतलब supply बहुत ज्यादा इलास्टिक है भाई, अपने आप ही इतरा रही है, अपने आप ही बढ़ रही है, प्राइस कांस्टेंट है, supply अपने आप बढ़ रही है या कम हो रही है, that can be the reason. Okay report है। चलो जी, अब मैंने आपको बताया था ना यूनिट इलास्टिक supply, यहां पर दो और बताऊंगा आपको दोस्तों। अगर supply कर्व आपका ऐसे टच हो रहा है कहीं वाई एक्सिस पे तो elasticity of supply less than 1 है, और अगर आपका मोर देन 1 है, अगर आपका supply कर्व कहीं ऐसे टच हो रहा है एक्स एक्सिस पे तो elasticity of supply less than है, वन लेस देन 1 है। इसको बोलेंगे इनइलास्टिक supply या less than unit elastic supply, और इसको बोलेंगे इलास्टिक supply या more than unit elastic supply. तो चौथे नंबर की ये हो गई, पांचवें नंबर की ये हो गई, दूसरी ये थी, तीसरी ये रही, चौथी पांचवी ये रही। ओवरऑल मैं आपको बता दूं, अच्छा एक चीज मैं यहां से आपके लिए ओवरऑल मैं आपको बता दूं, supply की डिग्री 5 हो गई। ये supply परफेक्टली इनइलास्टिक, ये supply पर, ये परफेक्टली इलास्टिक, ये परफेक्टली इनइलास्टिक, ये supply यूनिट इलास्टिक जब supply कर्व ओरिजिन से निकलता है, ये supply लेस देन 1, ये supply मोर देन 1। ठीक है जी, आपको ये मार्क करते हुए चलना है। चलो मैं मार्क भी कर देता हूं, लेस देन 1, More than one is equal to one. इतना आपको ध्यान रहना चाहिए। अब दोस्तों चलो ये तो सिंपल मेथड हो गया, परसेंटेज मेथड से मैं आपको बता रहा था, पॉइंट इलास्टिसिटी वाले मेथड से ये वाला फॉर्मूला लगता है, कोई फर्क नहीं है, बस यहाँ डिफरेंशिएशन मैथ्स में पढ़ा होगा कैलकुलेशन, वो फॉर्मूला लगा दिया, D Q upon D P multiplied by P upon Q है, तो सेम सेम सा फॉर्मूला, बस ये थोड़ा डिफरेंशिएशन वाला फॉर्मूला है। एक और होता है आर्क इलास्टिसिटी मेथड, इसको मिड पॉइंट मेथड बोलते हैं। यहां पर इलास्टिसिटी का फॉर्मूला लगेगा delta Q upon delta P multiplied by दोनों प्राइस को प्लस कर दो अपॉन दोनों क्वांटिटी को प्लस कर दो। पहले प्लस नहीं करते थे, बस इतना ही करना है। यहाँ पर कुछ भी लिखा हो, वैसे ये डेल्टा क्यू है, ये डेल्टा पी है, यहाँ प्लस कर रखा है दोनों प्राइस को, यहाँ दोनों क्वांटिटी को। मैंने शॉर्ट में आपको ऐसा बता दिया। जब तक क्वेश्चन में बोला ना हो कि आर्क इलास्टिसिटी से सॉल्व करना है तब तक मत करना, क्वेश्चन में कुछ नहीं बोला तो परसेंटेज मेथड से सॉल्व करना है। अगला टॉपिक आपका, आप देख रहे हो सही फास्ट ट्रैक पे चल रहा है अपना, इलास्टिसिटी ऑफ supply को अफेक्ट करने वाले फैक्टर्स यानी डिटर्मिनेंट्स, यानी supply की इलास्टिसिटी को बदलने वाले। पहले पढ़े थे फैक्टर अफेक्टिंग supply, इसका मतलब था कि supply इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी। अब यहां पर हम पढ़ेंगे कि supply में बदलाव होगा, चाहे इंक्रीज हो या डिक्रीज हो फर्क नहीं पड़ता, बदलाव होगा, वो बदलाव जल्दी हो सकता है या नहीं हो सकता। अगर बदलाव जल्दी हो जाएगा तो बोलेंगे supply ज्यादा इलास्टिक है, और बदलाव जल्दी नहीं होगा तो बोलेंगे supply कम इलास्टिक है। बहुत सारे पॉइंट आएंगे, ठीक है। पॉइंट नंबर वन पढ़ रहे हो, if increase in production causes substantial increase in cost. देखो जी, अगर आप प्रोडक्शन बढ़ाना चाहते हो, बहुत सारी फर्म है जो प्रोडक्शन बढ़ाना चाहती है, अगर तुम प्रोडक्शन बढ़ा दोगे उसकी वजह से तुम्हारी सब्सटैंशियल यानी मेजर कॉस्ट बढ़ गई, यानी ज्यादा समोसे बनाना चाहते थे लेकिन तुम्हें बहुत सारा खर्चा करना पड़ रहा है ज्यादा समोसे बनाने के लिए, यानी एवरेज कॉस्ट बढ़ गई आपकी, आपको अफोर्डेबल नहीं हो रहा, तो आप क्या बोलोगे, नहीं यार अभी supply नहीं बढ़ाते। तो जब सब्सटैंशियल इंक्रीज इन कॉस्ट होगा तो आप supply को नहीं बढ़ाओगे, लेस लेस इंसेंटिव आएगा आपके पास, ऐसे में इलास्टिसिटी ऑफ supply लेस होगी। लेकिन दोस्तों अगर आपका मन करे कि प्रोडक्शन बढ़ाना है और उससे आपकी जो कॉस्ट है वो ज्यादा इंक्रीज नहीं हो रही, यानी ये तब होता है जब आपके पास मशीन वगैरह सब रखी हुई है, जस्ट रॉ मटेरियल खरीदना है, तो ज्यादा इंक्रीज नहीं होती। तो जब ज्यादा इंक्रीज नहीं हो रही तो आप आसानी से अपनी supply को बढ़ा दोगे, कोई दिक्कत विक्कत नहीं आएगी, ठीक है जी। ये इसका उल्टा केस है। अच्छा, सिमिलरली इसी पॉइंट में एक और पॉइंट है, यानी ये दो पॉइंट है कुल मिला के, मॉड्यूल में इसको एक ही लिखा हुआ है। कहता है अगर तुम्हारा कोई कॉम्प्लेक्स प्रोडक्ट है, कॉम्प्लेक्स का मतलब डिफिकल्ट है, इसको अभी के अभी प्रोड्यूस करना बड़ा मुश्किल काम है, जैसे कि लैपटॉप हो गया, कोई मशीन हो गई, मोबाइल फोन हो गया, अभी के अभी प्रोड्यूस करना बड़ा मुश्किल काम है, तो अभी के अभी आप जल्दी से supply को नहीं बदल सकते, लॉन्गर टाइम लगेगा। तो इस केस में supply लेस इलास्टिक होगी, ठीक है, तो it is shows lower elasticity of supply, ठीक है। और अगर प्रोडक्ट को बनाने का प्रोसेस जो है वो बहुत आसान है। फॉर एग्जाम्पल समोसे ही बनाने हैं तो ग्राहक आएगा फटाक से आप supply बढ़ा दोगे। तो चाहे प्रोडक्ट कितना भी बढ़ जाए, महंगा हो जाए, मतलब कितना ही महंगा हो जाए, आप जल्दी से supply ज्यादा नहीं कर सकते। पेट्रोल मतलब पेट्रोल कह रहा हूं, लैपटॉप मान लो महंगा हो गया तो आप अभी के भी लैपटॉप प्रोड्यूस कर दोगे क्या? नहीं। समोसा महंगा हो जाएगा ये बना के दे दोगे। समोसा इजी है और ये डिफिकल्ट है। आ जाओ जी अगला, चलो जी बी लिखा ही हुआ है, longer the period of time the more responsive the quantity supplied to change. तुम्हें जितना ज्यादा टाइम मिलेगा प्रोड्यूस करने का, उसकी बात हो रही है। आपको बहुत स्पेयर टाइम मिला हुआ है प्रोड्यूस करने का इस बार, तो आप लंबे टाइम में, वही वाली बात हो रही है कि लंबे टाइम में supply बढ़ा सकते हैं। तो लंबे टाइम की बात हो रही है, supply बढ़ा सकते हैं, तो लंबे टाइम में supply इलास्टिक होती है, ग्रेटर होती है, कोई दिक्कत नहीं। कहता है supply तब भी ज्यादा इलास्टिक होगी जब लार्ज नंबर ऑफ प्रोड्यूसर होंगे and there is high degree of competition among them, यानी बहुत सारे प्रोड्यूसर है और उनके बीच में बहुत ज्यादा कंपटीशन है, तो supply की इलास्टिसिटी बहुत ज्यादा होगी। जी हाँ, बहुत सारे प्रोड्यूसर्स हैं और मान लो रेट महंगा हो गया किसी चीज का, तो उसकी supply आपको बढ़ा देनी चाहिए, बढ़ा देनी चाहिए ना। तो आप अकेले दुकानदार हो और प्रोडक्ट का रेट महंगा हो जाता है तो आपका मन करेगा तो बढ़ाओगे, क्योंकि पता है बनाना ही आपको है, सामान खरीदेंगे लोग आपसे, तो आप बाद में भी उसकी supply बढ़ा सकते थे। लेकिन बहुत सारे प्रोड्यूसर है, डर लगेगा कि कहीं कोई और ना पहले supply इंक्रीज कर दे, तो आप फटाक से supply इंक्रीज करने की कोशिश करते हो, तो कंपटीशन ज्यादा होता है, इलास्टिसिटी ऑफ supply भी ज्यादा होती है। Supply will be elastic, supply तब भी ज्यादा इलास्टिक होगी जब तुम्हारी दुकान पे, तुम्हारी कंपनी पे कोई कैपेसिटी बची होगी, यानी जब आप अपनी फुल कैपेसिटी से काम नहीं कर रहे, आपने अपने सारे रिसोर्स यूज नहीं किए हुए, अभी आपके पास बहुत सारे रिसोर्स बचे हुए हैं जो आपने यूज नहीं किए, तो रेट महंगा होते हैं, आप supply बढ़ा दोगे क्योंकि आपके पास रिसोर्स पड़े हुए हैं, यूज करके प्रोडक्शन करो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर जो रॉ मटेरियल आप यूज करते हो, जो इनपुट आप यूज करते हो, बहुत आसानी से आपको मिल जाता है, तो आप जल्दी supply बदल सकते हो, तो supply ज्यादा इलास्टिक होगी, ठीक है ना। जल्दी और चीपली भी मिल जाए तो बहुत जल्दी ही आप बदल दोगे। लेकिन अगर ये बहुत रेयर मिलेगा तो supply लेस इलास्टिक होगी, क्योंकि आपका रॉ मटेरियल लाने में टाइम लगता है। अगर if a firm have adequate stock of raw material, जैसे कि यहां पर भी बात हो रही थी, यहां लैंग्वेज अलग लिखी हुई थी कि रिसोर्स की फुल कैपेसिटी, यहां बताता हूं, अगर कंपनी के पास रॉ मटेरियल पहले से बचे हुए हैं, कुछ कंपोनेंट्स और फिनिश्ड गुड्स भी कंपनी के पास पहले से हैं, मतलब ऑलरेडी बना बनाया माल है, तो वो जल्दी से ही फटाक से ही जैसे ही प्राइस बढ़ेगा मार्केट में ऑफर कर देगी। तुम्हारे पास रेडीमेड प्रोडक्ट पड़ा हुआ है तो तुम जल्दी से मार्केट में उसको ऑफर कर सकते हो सेल के लिए, है ना। तो supply जल्दी इलास्टिक हो जाएगी क्योंकि you have it in advance, ठीक है।
The ease and cost of factor substitution influence price elasticity of supply. यानी देखो जो आपके पास फैक्टर्स हैं, अलग-अलग फैक्टर्स हैं, मतलब अलग-अलग रिसोर्स हैं, अगर उनको सब्सटीट्यूट करने में इजी रहा, आसान रहा, तो आप जल्दी supply बदल सकते हो। यानी कोई आपके पास, इसमें मैं बताना चाहूंगा, कोई एक ये रिसोर्स है, आप इससे ये भी बनाते हो और ये भी बनाते हो, दो चीज बनाते हो। अगर मान लो ये महंगा हो गया तो कुछ टाइम के लिए आप ये बनाना बंद कर दोगे, सारा ध्यान इस पे लगाओगे, तो ये फैक्टर आपके इसी काम में आ गया, आ गया ना। मान लो अब दो फैक्टर हैं एक्स और वाई, इससे आप ए बनाते हो, इससे आप बी बनाते हो, ठीक है जी। अब बी का प्राइस बढ़ जाता है, तो ये वाला फैक्टर अगर इसको बनाने के काम भी आ जाए तो आप ए नहीं बनाओगे, आप इसके लिए बढ़ जी जान से लग जाओगे जिसमें तुम्हें ज्यादा फायदा हो रहा है, जिसका रेट बढ़ेगा तुम्हें उसमें ज्यादा फायदा होगा। तो फैक्टर्स एक दूसरे को सब्सटीट्यूट कर रहे हैं, एक दूसरे की जगह पर आसानी से यूज हो रहे हैं, तो आप supply बता दोगे। If both capital and labour are occupationally mobile, यानी कैपिटल और लेबर को तुम आसानी से मोबाइल कर सकते हो, एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत ही नहीं है। तो रॉ मटेरियल की तरह ही है यार ये भी, है ना। सबसे सारे पॉइंट लगभग सेम कहानी कह रहे हैं। जहां पर आपको लगे, देखो जहां पर आपको लगे कि बहुत आसान है प्रोडक्शन करना, वहां पर supply ज्यादा इलास्टिक हो जाएगी। तो इजीली ऑक्यूपेशनल हो गए, मतलब ऑक्यूपेशनली मोबाइल हो गए, तो supply आसानी से चेंज हो सकती है, ज्यादा इलास्टिक हो जाएगी। अगर ये नहीं हुए इजीली मोबाइल, यानी अगर आपको लेबर लानी है, कैपिटल लानी है, बहुत दूर है, वो नहीं आ रही है तुम्हारे पास, इजीली नहीं आ रही है, कोई और रेस्ट्रिक्शन है, तो भैया आप आसानी से supply को नहीं बढ़ा, बढ़ा पाओगे, तो यहाँ पर supply की इलास्टिसिटी कम होगी। ठीक है जी। तो आप कर रहे हैं ये, इसके बाद आप demand supply पढ़ चुके हो। अब मैं बताता हूं दोस्तों, जब मार्केट की demand मार्केट की supply के बराबर होती है, this point is called market equilibrium. Market equilibrium यानी ये demand कर्व, ये supply कर्व, ये वाला पॉइंट मार्केट इक्विलिब्रियम होगा। यहाँ इक्विलिब्रियम प्राइस, यहाँ इक्विलिब्रियम क्वांटिटी। तो इक्विलिब्रियम प्राइस वो प्राइस है जहां पर demand और supply एक दूसरे के बराबर होते हैं। This is your next point. ठीक है, बायर और सेलर दोनों यहाँ पर सेटिस्फाइड होते हैं। और जो ये इक्विलिब्रियम प्राइस का जो डिटर्मिनेशन है ना, माइक्रो economics की ये सेंट्रल थीम है, मेन तो यही है, माइक्रो economics में यही पढ़ते हैं, इसलिए माइक्रो economics को हम प्राइस थ्योरी भी बोलते हैं। डायग्राम से दिखाया हुआ है, ये demand कर्व है, ये supply कर्व है, इक्विलिब्रियम प्राइस और इक्विलिब्रियम पॉइंट, इक्विलिब्रियम प्राइस और ये इक्विलिब्रियम क्वांटिटी। अपनी मर्जी से नंबर लिखे हुए हैं क्योंकि टेबल से मैच कर रहे हैं, बस और कुछ नहीं है। ठीक है ना। आपको ऐसी टेबल बनी बनाई आ जाएगी पेपर में और पूछेगा इक्विलिब्रियम प्राइस कितना है, तो भाई जहाँ demand और supply बराबर है वहां प्राइस जो है वो इक्विलिब्रियम प्राइस है, पूछ लेगा। अच्छा, बोलते हैं मार्केट में ये वाला प्राइस तो इक्विलिब्रियम प्राइस है, लेकिन जब प्राइस मार्केट में ये चल रहा हो, मान लो छह रुपए प्राइस चल रहा हो, तो छह रुपए प्राइस मतलब बहुत ज्यादा है, इस प्राइस पे लोग सामान नहीं खरीद रहे होंगे, ठीक है, supply ज्यादा होगी क्योंकि प्राइस बहुत ज्यादा है ना। तो ऐसे में supply ज्यादा है, demand कम है, तो सेलर्स है ना अपना माल को बेचने के लिए जबरदस्ती प्राइस कम करेंगे। ऑलरेडी अगर प्राइस ज्यादा है तो वो जबरदस्ती प्राइस को कम करेंगे और प्राइस के ऊपर डाउनवर्ड प्रेशर आएगा। तो कहते हैं जब भी प्राइस ज्यादा हुआ, जैसे कि मान लो तीन है, चार पांच हुआ, तो प्राइस के ऊपर जो प्रेशर आता है, इंपैक्ट आता है, वो डाउनवर्ड आता है। और मान लो प्राइस मार्केट में दो रुपए चल रहा है, दो रुपए में तो बहुत सस्ता है, demand ही demand बहुत ज्यादा हो जाएगी, फिर बेचने वाला नाराज हो जाएगा, तो demand ज्यादा supply कम। ऐसे में जो बेचने वाला वो देखेगा बहुत सारे बंदे माल खरीद रहे हैं, तू रेट बढ़ा भाई, ये रेट बढ़ाना शुरू कर देंगे, तो यहां तक इक्विलिब्रियम एडजस्ट हो जाता है। तो ऐसे में जब प्राइस कम होता है, एक या दो लिखा है वहां पर, तो अपवर्ड प्रेशर आता है। इक्विलिब्रियम यही होता है भाई, ठीक है। तो पेपर में पूछ लेगा ये भी कि इक्विलिब्रियम प्राइस से ज्यादा है मार्केट प्राइस, तो कैसा प्रेशर आएगा प्राइस पे, डाउनवर्ड प्रेशर आएगा, इंपैक्ट डाउनवर्ड हो जाएगा। तो ठीक है जी। इसके बाद एक पॉइंट डिस्कस किया हुआ है, कहते हैं जब मार्केट में इक्विलिब्रियम होता है तो यहां पर social efficiency, allocative efficiency achieve हो जाती है। यानी सोशल एफिशिएंसी क्या चीज है? सोशल एफिशिएंसी का मतलब है एक ऐसी सिचुएशन जहां पर कंज्यूमर सरप्लस और प्रोड्यूसर सरप्लस का टोटल मैक्सिमाइज हो जाता है, social surplus net gain society के जो होते हैं मैक्सिमाइज हो जाते हैं। अब तुम बोलोगे सर प्रोड्यूसर सरप्लस आपने बताया नहीं, तो राज्य वो सीख लो, कोई बात नहीं। देखो जी, अगर एक प्रोड्यूसर को लगता है कि वो अपना प्रोडक्ट दस रुपए में बेच देगा, लेकिन कंज्यूमर उसके उसको सोलह रुपए दे गया, तो प्रोड्यूसर को छह रुपए का एक्स्ट्रा गेन हो गया। This is called producer surplus. कभी कभी होता है ऐसा। इसको दिखाते हैं, ये जो supply कर्व है ये, और मान लो कोई प्राइस चार्ज हुआ है ये, तो प्राइस से नीचे और supply से ऊपर का जो एरिया है this is called producer surplus. और जहां पर मार्केट में इक्विलिब्रियम दिखाई देता है, देखो जी, ये demand कर्व, ये supply कर्व, तो इनको यहां टच करना पड़ता है दिखाने के लिए। तो आप पहले जानते हो कि ये अभी प्रोड्यूसर सरप्लस है और ये कंज्यूमर सरप्लस है, तो ये इक्विलिब्रियम पॉइंट पे इन दोनों का सरप्लस ये होता है, ये कंज्यूमर ये प्रोड्यूसर सरप्लस, तो ये मैक्सिमम होता है, इससे ज्यादा कभी नहीं हो सकता। ठीक है, ओके रिपोर्ट है, बस इतना ही जान लो, ये ज्यादा डिटेल के अंदर आपको जानने की जरूरत नहीं है, एग्जाम से रिलेटेड इतना ही पेपर में आता है। अगर मैं चाहूं तो आपको भाई बहुत डेप्थ में घुसा दूं, एक एक टॉपिक के पीछे पड़ जाऊं, लेकिन जिस पर्पस के लिए तुम ये chanakya 2.0 batch देख रहे हो कि तुम्हारी रिवीजन हो जाए, आपको एग्जाम ओरिएंटेड स्टडी मिल जाए, बस वो पर्पस सेटिस्फाई हो जाता है इस तरीके का कंटेंट प्रोवाइड करने में। वरना मैं चाहूं पता है क्या कर सकता हूं, भाई तुम्हारे economics में जितने भी चैप्टर है ना, एक एक टॉपिक के ऊपर इतनी डेप्थ और डिटेल में स्टडी करा सकता हूं कि तुम उसमें इतना मगन हो जाओगे, तुम्हें eco इतनी बहुत ज्यादा आसान लगेगी, पानी की तरह लगेगी, तुम्हें बहुत मजा आने लगेगा। लेकिन पता है, तुम्हें पता है ना यार, मैं मैनेज करता हूं, मेरे को पता है कि तुम्हें चार सब्जेक्ट पढ़ने हैं तो सबको टाइम देना है आपको, और बेसिकली आपको काफी हद तक चारों सब्जेक्ट को मैनेज करके चलना है। तो मैं चाहूंगा कि economics को आप सिर्फ उतना पढ़ो जितना तुम्हारे काम आएगी। जबरदस्ती इतना घुसोगे तो शायद कहीं दूसरे सब्जेक्ट से सेक्रीफाइस कर बैठोगे, क्योंकि तुम्हारा मेन क्या है, मेन तो अकाउंट्स है यार। बाकी सभी सब्जेक्ट को उस, उस हिसाब से पढ़ो कि eco और मैथ्स तो वैसे भी उतना ही पढ़ने हैं आपको जितने तुम्हारे काम आए। नहीं, थोड़ा बहुत लॉ है, लेकिन सबसे मेन अकाउंट्स है। लॉ ज्यादा उसलिए पढ़ना चाहिए, बताता हूँ, क्योंकि थोड़ा लॉ तुम्हारे लिए नया है, तुम्हें थोड़ा डिफिकल्ट लगता है। बेसिकली अकाउंट्स और eco पहले से हैं तो आसान लगते हैं। क्विज की बात कर रहा था, मैंने कहा था भाई बहुत सारे मिक्स क्वेश्चन कराऊंगा, मॉड्यूल के क्वेश्चन कराऊंगा, तो इनकी तरफ आ जाते हैं। तो पहला क्वेश्चन आप लोगों के लिए आ, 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 ये रहा। कलर थोड़ा सुंदर कर देता हूं भाई, स्वाद आ जाना चाहिए कलर से तो। चलो जी, आईसीआई के मॉड्यूल के क्वेश्चन है भाई। कह रहा है when economist speak of the utility, जब इकोनॉमिस्ट यूटिलिटी के बारे में बात करते हैं तो उनका मतलब इनमें से कौन सी लाइन से होता है? तो बाबा जब इकोनॉमिस्ट यूटिलिटी के बारे में बात करते हैं तो उनका मतलब ना तो demand के बारे में होता, ना कंजम्पशन के बारे में होता, सेटिस्फैक्शन के बारे में होता है, जो भी वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं। ठीक है जी, अगला, a vertical supply curve parallel to Y axis, supply curve ऐसा है, आगे कुछ बोलने की जरूरत नहीं है, इलास्टिसिटी जीरो होती है, कहीं लिखा है, ये लिखा। demand कर्व ऐसा हो तब भी इलास्टिसिटी जीरो ही होती है भाई। ठीक है, लिखा है an increase in supply of a good is caused by, कहता है supply इंक्रीज हो रखी है किस वजह से? भाई supply इंक्रीज होने के बहुत सारे रीजन होते हैं, जितने भी फैक्टर्स बताए हैं वो सब हो सकते हैं, प्राइस को छोड़कर। प्राइस की वजह से तो एक्सपेंशन कॉन्ट्रैक्शन होता है, क्वांटिटी सप्लाइड इंक्रीज डिक्रीज होगी। नॉर्मल supply इंक्रीज डिक्रीज होनी है तो प्राइस को छोड़कर बहुत सारे फैक्टर्स की वजह से, जैसे कि मान लो टेक्नोलॉजी इंप्रूव होती है, जी हाँ supply बढ़ जाएगी, अच्छी टेक्नोलॉजी आ जाएगी। अगर price of other good fall हो गया तो भी supply बढ़ जाएगी, है ना। अदर गुड का प्राइस फॉल हो गया तो उसको छोड़ के हम वो बेचेंगे जिसकी हम बात कर रहे हैं। अगर फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन का प्राइस फॉल हो गया, मतलब इनपुट का प्राइस रॉ मटेरियल कम हो गए, तो हमारा प्रॉफिट बढ़ जाएगा, हम supply ज्यादा कर देंगे। तीनों केस में supply बढ़ जाएगी, तो ऑल ऑफ अबव वाला हमारे पास ऑप्शन है। ओके रिपोर्ट जाएंगे। चलो जी अगला question, elasticity of supply refers to the degree of responsiveness of supply of a good to change in its what. कहता है इलास्टिसिटी ऑफ supply का मतलब क्या होता है, supply में क्या चेंज आ रहा है, किस वजह से? प्राइस की वजह से। अबे गधे, प्राइस की बात कर रहे हैं हम इस चैप्टर में। जैसे हमने demand में इनकम इलास्टिसिटी पढ़ी है, क्रॉस इलास्टिसिटी पढ़ी है, यहां कुछ नहीं है, supply में सिर्फ प्राइस इलास्टिसिटी पढ़नी है। हॉरिजॉन्टल supply कर्व है, अबे इंफिनिटी होगी सीधा, कहीं लिखा है, ये लिखा है इनफाइनाइट। इतना ही पढ़ने में क्रैक हो रहा है क्वेश्चन भाई, पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ रही। कॉन्ट्रैक्शन ऑफ supply क्यों होता है? कॉन्ट्रैक्शन प्राइस कम होने से जब supply कम होती है तो इस supply के कम होने को कॉन्ट्रैक्शन बोलते हैं।
कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपेंशन सिर्फ प्राइस की वजह से होते हैं। यहां पर कहीं लिखा है भैया decrease in number of producer, नहीं नहीं supply तो कम हो जाएगी यहां पर, लेकिन ये डिक्रीज इन supply होगा या लेफ्टवर्ड शिफ्ट इन supply होगा। Decrease in price of own good, हाँ इसका प्राइस कम हो जाएगा तो कॉन्ट्रैक्शन होगा। यहां पहुंच गए, इसको ठीक करो। कंस्पिकुअस गुड्स क्या होती है? महंगे आइटम, प्रेस्टीजियस गुड्स को बोलते हैं। हाँ स्नोब और वेबलेन भी महंगे ही होते हैं, तो all of the above answer हो जाएगा, मॉड्यूल के अंदर दिया हुआ है, इसी हिसाब से देख लेना। The quantity purchased remain constant, मतलब क्वांटिटी कांस्टेंट है irrespective of change in income. कहता है इनकम बढ़े ना बढ़े क्वांटिटी कांस्टेंट है, मतलब इनकम चाहे तुम्हारी 100 से कितनी भी हो जाए बढ़ के 200 या कम हो जाए, demand है वो 50 की रहेगी, demand चेंज नहीं हो रही, तो मतलब इनकम की वजह से demand चेंज नहीं हो रही, तो इनकम इलास्टिसिटी शून्य है यहां पर, जीरो इनकम इलास्टिसिटी, क्योंकि percentage change in demand zero आ रहा है ना। ठीक है जी, मैंने बोला था ना लास्ट में सारे क्वेश्चन एक दूसरे के साथ घूमेंगे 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 घूमेंगे। ठीक है, ये बोल रहा है भैया जो लग्जरी गुड्स होती है जैसे कि ज्वेलरी और फैंसी आर्टिकल्स, इनकी elasticity of demand, income elasticity के बारे में बात करो यार। ज्वेलरी और फैंसी आर्टिकल्स तो अमीरों के द्वारा खरीदे जाने वाली चीज है क्या? आप इसको प्रेस्टीज गुड्स नहीं बोल सकते, लेकिन एक्सपेंसिव गुड बोल सकते हो, लग्जरी गुड्स है। तो लग्जरी गुड्स की इलास्टिसिटी ज्यादा ही होती है, नेसेसिटी गुड की इलास्टिसिटी कम होती है। तो कहीं लिखा है high income elasticity, income elasticity बोलो चाहे प्राइस इलास्टिसिटी, दोनों ही हाई होगी लग्जरी आइटम्स के मामले में। तो रिलेटिव प्राइस पूछ लिया, बच्चों को पता नहीं होता भाई, दो गुड्स के प्राइस की रेशियो निकाल दो तो बजट लाइन का स्लोप आ जाता है, और यही होता है प्राइस, रिलेटिव प्राइस। ठीक है, तो देखना पड़ेगा प्राइस जो मनी में एक्सप्रेस किया जाता है बेबी सिटिंग के लिए। बेबी सिटिंग पता क्या होता है? बच्चे को पालने के लिए तुम किसी और को हायर करते हो, वो बच्चा पालती है, उसको बेबी सिटिंग करने वाली बोलते हैं। ठीक है, the ratio of one money price to another, हाँ दो प्राइस की रेशियो है, मनी में ही होता है प्राइस, तो ये रिलेटिव प्राइस होता है। ठीक है, आ, और अच्छा क्वेश्चन कराऊं, ये क्वेश्चन करने में खतरा होता है। कहता है प्राइस demand के अंदर डायरेक्ट रिलेशन एग्जिबिट करने वाला कौन सा है? बच्चा बोलता है सब्सटीट्यूट गुड। अरे सब्सटीट्यूट गुड बोलता है किसी और के प्राइस किसी और के demand में पॉजिटिव रिलेशन है, ठीक है। लेकिन गिफिन गुड बोलता है खुद के प्राइस और खुद की demand में। Giffen good is the answer. Giffen good बोलता है प्राइस और demand में पॉजिटिव रिलेशन है। ठीक है जी, ओके जी। हम्म हम्म, हम्म। ये क्वेश्चन आ गया भैया, if price of computer increase, computer का प्राइस इंक्रीज हो गया दस परसेंट से, उसकी supply भी इंक्रीज हो गई पच्चीस परसेंट से, इलास्टिसिटी निकालो। तो supply को ऊपर लिखते हैं पच्चीस, प्राइस को नीचे लिखते हैं दस, आंसर आ गया टू पॉइंट फाइव। यहाँ माइनस का कुछ चक्कर ही नहीं होता, टू पॉइंट फाइव ये लिखा है, इसको ठीक कर दो भाई, बहुत आसान है। परसेंटेज चेंज इन supply ऊपर है और वो नीचे है, ठीक है जी।
लो जी क्या बोल रहा है, कह रहा है if supply of bottled water decrease, कोई पानी जो आता है बिस्लेरी, एक्वाफिना, किनले वगैरह उनकी बात कर रहा है, कह रहा है उसकी supply कम हो गई, अदर थिंग्स कांस्टेंट है, तो इक्विलिब्रियम प्राइस पे क्या फर्क पड़ेगा? राज जी ये तो आपसे अंतरात्मा का क्वेश्चन पूछ लिया। इक्विलिब्रियम प्राइस और क्वांटिटी पहले देख लो, ये इक्विलिब्रियम प्राइस है, ये क्वांटिटी है। कह रहा है supply कम हो गई, supply कम, supply कर्व कौन सा, ये वाला, supply कम मतलब supply कर्व लेफ्टवर्ड शिफ्ट हो गया, तो पुराने वाले को तो भूल जाओ, नया supply कर्व सफेद है, पुराने वाला डिमांड कर्व ये है, तो इक्विलिब्रियम पॉइंट ये आ गया। इक्विलिब्रियम प्राइस पहले से ज्यादा है और इक्विलिब्रियम क्वांटिटी पहले से कम है, प्राइस पहले से ज्यादा है और इक्विलिब्रियम क्वांटिटी पहले से कम है, तो इंक्रीज और डिक्रीज कहां लिखा है, ये लिखा है इंक्रीज, ये लिखा है डिक्रीज, ए वाला ऑप्शन हो जाएगा। दिमाग लगाना है यहाँ पर थोड़ा सा। आ, कहते हैं कंफर्ट गुड्स के बारे में बोल रहा है, कंफर्ट गुड्स किसमें आती है भाई, नेसेसरी और लग्जरी के बीच में कंफर्ट आती है, तो ये वांट वाले टॉपिक में पढ़ा था, necessary and luxury, consumer behaviour unit number 2 के अंदर, ठीक है। कह रहा in a very short period supply की इलास्टिसिटी के बारे में कमेंट कर सकते हो भाई, शॉर्ट पीरियड के अंदर इलास्टिसिटी ऑफ supply के बारे में कमेंट करूं तो इट इज लेस इलास्टिक, क्योंकि जल्दी से चेंज नहीं हो सकती, ठीक है जी, ओके रिपोर्ट है, हम्म ठीक है। अगर इलास्टिसिटी ऑफ supply जीरो है तो इसका मतलब क्या, supply curve parallel to Y axis है, है ना, तभी है ना, इसको बोलते हैं perfectly inelastic supply, perfectly inelastic supply will be the answer. चलो जी राजा, और अगर इलास्टिसिटी ऑफ supply एक से ज्यादा है तो बोलते हैं मोर इलास्टिक है, ऐसा supply कर्व ऐसे वाई एक्सिस को टच करता है, ऐसा कुछ ऑप्शन नहीं है, लेकिन इसका मतलब ये होता है percentage change in quantity supplied is more than percentage change in price, ये होता है, क्योंकि दिस अपॉन दिस इलास्टिसिटी निकालते हैं तो न्यूमरेटर बड़ा होना चाहिए डिनोमिनेटर से, कहीं लिखा है प्रोपोर्शनेट मतलब percentage change in supply is more, हाँ यही सही है, then percentage change in price. ये प्रोपोर्शनेट को मैं परसेंटेज पढ़ लेता हूं, डरना मत कोई भी। चलो जी ओके रिपोर्ट है। हम्म, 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 हम्म। चलो एक क्वेश्चन पूछा हुआ यार, ये क्वेश्चन आपको देखना पड़ेगा, अच्छा क्वेश्चन है। कहता है महंगा हायर प्राइस होने पर भी लोग कुछ चीजों की डिमांड करते हैं, नॉट फॉर देयर वर्थ, उनकी वैल्यू नहीं है, लेकिन डिमांड उन चीजों की इसलिए की जाती है क्योंकि वो उनकी इज्जत बढ़ाती है, प्रेस्टीज बढ़ाती है। यार महंगा होने के कारण तुम किसी को खरीद रहे हो भाई, तो तुम्हारे ऊपर वेबलेन इफेक्ट आ गया, आप हवाबाजी करने की कोशिश करते हो, हवाबाजी, ठीक है। आ, अगर तुम इस वजह से महंगा आइटम खरीदते क्योंकि वो बहुत अलग हो जाता दूसरों से, तो आपके ऊपर स्नोब इफेक्ट आता। महंगा दोनों में ही है, ठीक है, ओके।
Supply कैसा कॉन्सेप्ट है बाबा? Supply demand सब फ्लो कॉन्सेप्ट है, ठीक है। Cross price elasticity between bread और डीवीडी। डीवीडी वो सीडी डीवीडी आती थी जिससे पिक्चर देख सकते थे, गोल गोल सी होती थी, टेप रिकॉर्डर टाइप चीज मान लो। ब्रेड और डीवीडी का आपस में कोई लेन देन नहीं है, ना तो ये सब्सटीट्यूट गुड है ना ये कॉम्प्लीमेंट्री है। सब्सटीट्यूट होते तो क्रॉस इलास्टिसिटी पॉजिटिव होती, कॉम्प्लीमेंट्री होते होते तो नेगेटिव होती, कोई लेन देन नहीं है, अनरिलेटेड गुड है, आंसर जीरो होगा, ठीक है। ओके, ये क्वेश्चन करने में बच्चों को प्रॉब्लम है, चलो खुल ही गया। कहता प्राइस अगर एफ से ई तक बढ़ जाएगा तो increase in revenue earn by seller, seller का रेवेन्यू कितना अर्न होगा, पहले तो ये देख लेते भैया। प्राइस अगर एफ से ई, पहले एफ था अब प्राइस ई हो गया, ठीक है, तो सेलर का रेवेन्यू कितना इंक्रीज हुआ है। तो आपको एक बात यहां बताना चाहूंगा कि सेलर का रेवेन्यू क्या होता है, पहले तो ये देखो, प्राइस इंटू क्वांटिटी से आप पता लगा लेते हो सेलर ने कितने रुपए की सेल की है, सेल ही रेवेन्यू होता है। तो प्राइस जब एफ था तो इतना प्राइस चार्ज करके कितना माल बिक रहा था, ये इस पे ऐसे आ रहे हैं ना, तो इतना माल बिक रहा था। तो मैं रेवेन्यू पे अगर बताऊं तो दिस इंटू दिस आप जब निकालोगे तो इस पूरे बॉक्स का एरिया आ जाएगा, ये सेलर का रेवेन्यू था, ठीक है। बॉक्स का एरिया मैथ से आ जाता है, लेंथ इंटू ब्रेड्थ कर लो, कुछ भी कर लो। जब प्राइस बढ़ गया, हरे रंग से करता हूं, प्राइस यहां तक बढ़ गया, ठीक है, तो कितनी क्वांटिटी बिक रही है, इतनी, तो ये इंटू ये करोगे तो इस हरे बॉक्स का एरिया आ जाएगा, ठीक है। तो आप देख पाओगे कि सेलर का रेवेन्यू तो बदला है, यानी इस वाली साइड से कम हो गया, इस वाली साइड से बढ़ गया। क्वेश्चन की लैंग्वेज समझो, वो ये नहीं पूछ रहा कितना कम हुआ है, वो शाना है, पूछ रहा है किस साइड से बढ़ा है। वैसे पूछना नहीं चाहिए उसको, लेकिन मॉडल में कर रखा है। तो आपको ई एफ जी आर वाला एरिया, बढ़ा हुआ एरिया बताना है, कहीं है ई एफ जी आर, हाँ, equivalent to area E F G R. उसने पूछा ही नहीं कम कितना हुआ है, उसने सिर्फ पूछा बढ़ा कितना है। तो ये अप्रोच थोड़ी समझनी होगी, मॉड्यूल क्या अप्रोच मांगता है। इधर पूछ लिया कंज्यूमर सरप्लस के बारे में, कहता है प्राइस अगर फॉल हो जाए ई से एफ तो कंज्यूमर सरप्लस पे क्या इंपैक्ट आएगा। बाबा देखो, पहले प्राइस ई है, ई से एफ हो रहा है, कंज्यूमर सरप्लस होता है ये प्राइस और demand कर्व के बीच का एरिया ये, ठीक है, और ये एफ तक पहुंच जाए, प्राइस ये हो गया, तो अब demand कर्व, ये प्राइस है, ये demand कर्व है, तो ये बड़े वाला एरिया हो गया, तो इतने एरिया से कंज्यूमर सरप्लस बढ़ गया।
यही दिख रहा है ना, इतने एरिया से ई एफ सी आर कहीं लिखा है, E F C R, G R मत कर देना, ई एफ सी आर, ये रहा आपके लिए आंसर हो जाएगा। लेकिन यहां लिखा है दोस्तों डिक्रीज, डिक्रीज नहीं हो रहा, इंक्रीज हो रहा है, तो ये तो गलत हो गया क्योंकि आपको तो इंक्रीज हो रहा है ना, ठीक है। A E R E F G R तो कोई आंसर नहीं बन रहा है, ये भी गलत है, तो यहां लिखा है नन ऑफ द अबव, तो राज्य इसके साथ चले जाओ ना, ठीक है। कहीं सही ऑप्शन लिखा ही नहीं, नहीं लिखा तो तुम भी समझदार हो, ठीक है। अब तुम मुझसे कुछ सुनो, देखो जी एग्जाम में यूनिट वन, यूनिट टू, यूनिट थ्री में मॉड्यूल के जो आईसीआई के क्वेश्चन थे ना, वो मैक्स टू मैक्स मैं आपको क्वेश्चन करा चुका हूं, सारे नहीं कराए मैं जानता हूं, लेकिन जो भी क्वेश्चन कराए हैं थोड़े बहुत डिस्प्यूटेड भी होंगे, थोड़े बहुत बहुत ज्यादा इजी भी होंगे, कहीं ना कहीं हद तक आपको हेल्प मिली होगी। दोस्तों मेरी बात मान लो, मॉड्यूल के सारे क्वेश्चंस अब आप खुद से कवर अप करो। ये रिवाइज करने के बाद मॉड्यूल के क्वेश्चन कवर अप करने बहुत जरूरी है। अब तुम सारे के सारे कर लोगे, कोई डर वाली बात नहीं है, मतलब चीजें हो जाएंगी तुमसे, कोई खतरे वाली बात नहीं रहेगी। और मैंने ये चैप्टर बनाया है, बिल्कुल बनाया है आपके रिवीजन पर्पस के लिए कि आप अच्छे से इस चैप्टर को रिवाइज कर लो। और अगर इसके नोट्स लेना चाहते हो, देखो जितना मैंने बोला नहीं उससे ज्यादा यहाँ लिखा हुआ है, तो जो आप नोट्स लेना चाहते हो वो आपको बैच में ही नोट्स मिल जाएंगे। पीडब्ल्यू की ऐप पे आप आओगे, chanakya 2.0 batch फ्री है आपके लिए। ये क्लास यहाँ देख रहे हो, ऐप पे भी दिख जाएगी, ठीक है, लेकिन नोट्स आपको वहीं मिल जाएंगे। तो आज की क्लास में दोस्तों इतना ही। प्यार की कोई कमी नहीं रहनी चाहिए, मैं देखना चाहता हूँ कमेंट सेक्शन में कितना प्यार करते हो आप। तो आज की क्लास में जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, धन्यवाद।